तो बेसिकली आज की क्लास का जो परपस है वो सिर्फ इतना है आज मेरा कि आपके जहन में वो पूरा स्ट्रक्चर CRPC का क्लियर होना चाहिए बेरेक्ट में आज सिर्फ हम कंटेंट पॉलेंगे और कुछ नहीं आप सब के पास CRPC का बेरेक्ट है आए वो आप सब बेरेक्ट लेके बैठे है फिलाल उसको बंद कर दीजिए उसकी कोई जरूरत नहीं है पहले हम कहानी समझेंगे उसके बाद प्रोविजन उसके बीच में डालेंगे कि कौन सा कहाँ प्रोविजन दिया है अब क्यूंकि जैसा में आपको कहा कि ये जया की क्रुमिनल लौका की क्रीमिनल लग का क्रूसीजरल लौ है चलम लग का जो सब्सवाटोयाग है जैनरल लौस में गारे सब्सवां कर इब substantive law, वो right or liability decide करता है, right or liability से मतलब, आपके पास एक mobile phone है? है की नहीं? अगर आप उसको own करते हैं, आपके पास उसकी possession का right है lawfully possession के लिए आपका जो mobile phone है, उसकी lawful possession के लिए कौन entitled है? आप हैं इस right को IPC recognize करता है कि आपका mobile phone आपके पास रहेगा अगर कोई दूसरा विक्ति बिना आपके consent के उस phone को dishonestly आपके पास से move करता है तो that will be an offense यह offense बना कि IPC में किया क्या? आपके उस possession के right को recognize कर दिया, करा की ने किया कि आपका mobile phone है तो you should keep it वो किसी और को नहीं दिया जाएगा वो आपके पास रहेगा वो जगर dishonestly उसको move करेगा तो वो एक offense माना जाएगा, वो act एक offense माना जाएगा और उस offense के लिए particular punishment दिया जाएगा section 378 IPC बताता है कि कब एक act theft कहलाएगा और section 379 उसका punishment बता देता है तो right भी recognize हो गया reliability भी बता दिया उस व्यक्ति के जो offense commit कर रहा है तो basically IPC कर क्या रहा है offense को define कर रहा है और उसका punishment बता रहा है IPC ये बता रहा है कि कब एक act offense माना जाएगा और उसका punishment क्या होगा यворå IPC ने बता दिया अब इसके आगे के कहाणी कौन बताएगा वो CRPC बताएगा एक act offense होगा या नहीं ये जानने के लिए आपको IPC पढ़ना पड़ेगा अब वो जो act commit हुआ है उसके बाद आगे कहानी होनी क्या है उसके लिए CRPC आएगा CRPC पूरा procedure बताएगा तो अगर इस scene को अपन समझें तो इसको कुछ इस तरीके से समझें सबसे पहले आएगा आपका scene में क्या IPC IPC क्या करेगा बताएगा कि पड़कर आप जो आपके साथ हुआ है या आपने किया है वो कौन सा offense है वो offense है भी या नहीं यह कहां से लिटर मही हो जाएगा तो IPC मैं आप definition पढ़ें या apply करेंगे समझा जाएगा अब मांगे जो आप कमेट हुआ है अब आगे प्रोसेस क्या होगा इसलिए CRPC प्रोसेजर लो है आगे के प्रोसेजर के लिए आपको जाना पड़ाएगा किसके पास CRPC CRPC पूरा प्रोसेजर बताएगा कि आपके साथ offense कमेट हुआ तो कहां जाओ कौन है authority, किसके पास जाके information दोगे क्या होगा, सारी कहानी चलेगी कहां तक पहुँचाना है इसको हमें IPC में जो second चीज़ दिए, पहले तो IPC ने offense को define किया है, दूसरा IPC ने punishment प्रोस्क्राइब किया है offense होगे, अब इससे हम punishment तक पहुचेंगे, उसके बीच में पूरा यह CRPC है, IPC से जो हमें punishment तक पहुचना है उसके बीच में इधर आगया CRPC और यहां से हम आके बढ़ेंगे तो फिर हम जाएंगे कहां punishment पर, punish कराओगे ना पिर accused को, जो भी बिक्ति है जिसने वो offense commit किया है फेले अपन देखेंगे, आक्ट वो offense है, यह नहीं offense हुआ, offense commit हुआ, जैसा IPC ने बताया फिर बीच में आया CRPC, यह पूरी कहाणी बताएगा, क्या-क्या होगा कहा information दोगे, कौन investigate करेगा कहाँ trial चलेगी, trial का procedure क्या होगा evidence कैसे लिए, सब कुछ बाताएगा और उसमें फिर evidence भी आएगा, कि trial में evidence कौन से लेंगे नहीं लेंगे, वो अपना separate procedure लाएगा, इसका जो process है क्या होना है, कब होना है, कैसे होना है, कौन करेगा कि सब CRPC ने बताया, यहां से अपन पहुँचे punishment तक, व्यक्ति को punish किया गया, अगर वो guilty है, तो वो convict हो गया, पहले accused था, क्योंकि allegation लगे थे, the moment he is found guilty, now he is a convicted person conviction हो गया, अब उसको punishment दिया जाएगा, इतने पर CRPC खतम नहीं होगा, punishment IPC ने जो बताया, वो मिलेगा, punishment कौन सा मिलेगा, जो IPC ने बताया, कोई चीज offense है या नहीं, कहां से determine हुआ, जो IPC ने बताया, offense है या नहीं, यह धर बताया, IPC ने, बीच में आया CRPC और punishment तक अपन लेगा है उस कहानी को, इसके बाद की कहानी भी CRPC में है, माल लिचे उसको sentence दिया गया, उसके बाद उसको appeal में जाना है, उसको revision में जाना है, माल लिचे उसको convict करके punishment सुना दिया, अब उसको अपनी साजा माफ करानी है, commutation कराना punishment कर, वो भी CRPC है, तो ऐसा नहीं कि इधर खतम, बस इतना ही CRPC, इसके आगे भी CRPC, आप convict हो गए, आपकी सजा execute होगी, और या तो आप imprisonment काट रहे हैं, तो आपको government से maafi भी मिल सकती है, यह भी है, यह trial court का judgment है, उसके against आप higher court के पास appeal करने भी जाएंगे, यह भी CRPC बताएंगे, तो यह सारी कहानी, आप इसके बीच में बहुत कोच है, इसके बीच में आरेस्ट होगा, इसके बीच में बंदा बेल लेगा, यह जो बड़े अराम से यहां मैंने छोटा सा CRPC लिख दिया, यह बहुत बड़ा है, उस बेरेक में आप देखेंगे, तो बहुत बड़ा है, सैंतिस चक्टर ने से, और वो पूरी कहानी यहां आपको, बताई गई है, और अभी जैसे मैंने आप से कहा, बेरेक खोलने की बिल्कुल जबरोत नहीं है, बंद करके एक गम, साइड में अभी रखेंगे, जब खोलना होगा, तो मैं बताना है, अब अपन यहां से, जो लौ में लिखा है, वो कोई अधिभुद बात में लिखी है, कोई जादो नहीं दिखा है, या सी RPC लिखेंगे जिसी, आप बात समझ रहे हैं, जो common sense आपका कहता है, क्या होना चाहिए एक offense के बात, वही सारी चीज़ें लिखके codify करी गई है, बस हाँ, उसकी framing, क्योंकि interconnectivity है, तो उसकी framing जोड़ी ऐसी अतरंगी सी है, जिसके कारण आप इस बात को, उस correlation को, या उन चीज़ों को समझने में कई बार कल्थी कर देते हैं, तो माल लेजे, एक offense commit होता है, किसी का murder होता है, कहीं theft commit होता है, कोई भी एक offense आप उठा लेजे, IPC अगर आपने पढ़ रखा है, आप दुनिया बर के offense चांद दे हैं, आप imagine करिए, एक offense commit होगा, आप सबसे पहले offense commit होने के बाद क्या किया जाएगा, चनरल अपने prudence से बता है, ये offense commit होगा, अब आपको क्या लगता है, क्या होना चाहिए, offense से, देखो, कोई भी act offense कब होता है, जो वो public wrong होता है, आपने 7 और criminal law का difference पढ़ा होगा, civil law deal करता है with private wrongs, criminal law deal करता है public wrong के साथ, public wrong मतलब जो जनता जनारदन को उफेट करे, private wrong जो individual को उफेट करें, उसके लिए civil laws है, है की नहीं, contract, civil, दो पार्टीस के बीच की बात है, तीसरे से मतलब नहीं है, लेकिन जो serious nature के wrong से, उनको public wrong categorize किया गया, और उसके लिए criminal law, क्योंकि वो public eyes large को उफेट करता है, इस classroom में किसी बच्चे का murder हो जाए, वोट तो दिया है, वोट तो दिया है, सरकार की responsibility आपकी protection, society, social order, यह सब, किसका, किसकी duty है, state, इसी लिए criminal में सारे कहानी कौन करता है, state, offense commit होता है, तो scene में आता है, state, आपना contract का breach हुआ है, तो आपकी जिम्मेदारी, आप जाए, civil suit file करिए, प्लेंट बनाईए, आप प्लेंटेफ है, जाके civil court में case करिए, लेकिन जब offense होता है, काई गमिट होता है, वहाँ क्या कहानी होती है, वहाँ state आएगा scene में, state की responsibility है ना भाई, आपकी तरफ से case कौन लड़ेगा, सरकार, prosecution is open के अथमें, आपको ने लड़ना case होता है, prosecution करने के लिए state government है, वह करेंगी, तो एक offense अगर commit हुआ है, तो आप क्या करेंगे, इस बात की आप information देंगे, सरकार ते पहुचा होगे, तो ना बात अपनी की भाईया, ऐसा होगे है, आप आगे की कहानी देखो आप, एक offense commit हुआ है, तो offense commit होने के बाद, सबसे पहली चीज जो होती है, वो होती आपकी information उस offense की, आप इस information में भी कहानी समझते जाना, दो, तीन अलग-अलग चीज़ें साइमल्टेनियसली चलेंगी, मैं कोशिश पूरी करूँ आपको उसे, अलग-अलग तरीके से बता तुम, लेकिन क्योंकि इतनी intermingled चीज़ें, थोड़ा सा बुद्धी खुली रखिएगा आपनी, अब ये जो information आपको देनी हैं, चाहे आप victim है, या आप नॉर्मल एक informant है, जिसमें वो offense देखा या उसकी जानकारी रखता है, वोई भी जाके information देगा, information देने के लिए, क्या क्या options ERPC आपको देता है, कि आप कहां कहां inform कर सकते हैं, proceeding initiate कराने के लिए, आगे की कहानी कारिकरम चालू कराने के लिए, तो उसके लिए आपके पास दो option है, बताएगा क्या दो option है आपके पास, या तो पुलिस के पास जाईए, या तो पुलिस के पास जाईए, या फिर सीधे चले जाईए, magistrate के पास, judicial magistrate की बात कर रहे हैं आपकर, magistrate भी दो तरीके जो होता है, executive or judicial, या तो सीधे जिस भी area में वो चीज कमिट होई है, वहाँ जिस भी magistrate का jurisdiction है, आप चाहें, तो सीधे उस magistrate के पास भी जा सकते हैं, तो या तो आप पुलिस के पास चले जाईए, या आप magistrate को जाके inform कर दीजे, तोनों का प्रावधान आपको CRPC में में जाएगा, information आप दोनों में से किसी को भी दे सकते हैं, ची, अगर आप magistrate के पास गए, तो magistrate को जिस form में आप information देते हैं, उसको कहा जाता है, magistrate को जिस form में आप information देते हैं, उसको क्या कहते हैं, complaint, जब किसी offense के commission की information आप magistrate को देते हैं, उसको क्या कहते हैं, complaint अगर आप police के पास information लेके गए हैं, अब यहाँ दो category फिर आईगी पुलीस के पास अगर आप information लेके गए है तो वो information जो है जिस offense की है उसको दो category में divide की आगया है यह हैं दो category कोई बताएगा जो भी offense commit हुआ है जिसकी information आप पुलीस के पास ले जा रहे हैं या तो वो cognizable है या तो वो non-cognizable है दो अलग-अलग तरीके की information आप लेके जा रहे हैं अब यहाँ समझिएगा अगर वो non-cognizable पहले लिख लगता हूँ और इदार लिख लगते हैं अपन अगर वो non-cognizable offense की information है तो इस non-cognizable offense की information को NCR एक register होता है पुलीस station में उसमें लिख लिया जाता है उस NCR में इस information को लिख लिया जाता है ठीक एक register होता है जब offense की information आती है पुलीस needs to determine किये जो offense की information आई है यह cognizable offense की है या फिर यह non-cognizable की अगर non-cognizable offense क्या होता है जिसमें police बिना warrant के arrest नहीं कर सकती जिसमें police कुछ से investigate नहीं कर सकती less serious उटने है Cognizable offense थोड़े serious nature के है IPC में जब offense को define किया गया punishment बताया गया वहीं वो categorization भी बताया गया है कि offense cognizable होगा या non-cognizable होगा available होगा या non-vailable होगा यह categorization IPC में बताया गया है along with all the offenses ठीक तो cognizable offense जहाँ police बिना warrant के arrest कर सकती investigation बिना magistrate का order के कर सकती अगर non-cognizable है तो यहाँ police खुद से investigate नहीं कर सकती यह non-cognizable का मतलब है बिना order के arrest नहीं कर सकती investigate नहीं कर सकती यही मतलब है non-cognizable का तो भाई साब जब non-cognizable offense होगा उसके लिए प्रागधान है कि यह जो police है यह खुद कुछ नहीं करके informant को किदर forward कर देगी non-cognizable के case में किदर forward कर देगी magistrate के पास की जाओ लिखेगी NCR में और उठा के बोल देगी जाओ magistrate साब के पास वो करेंगे इसमें जो करना हो अब magistrate चाहे तो police से investigation करा है चाहे तो नहीं करा वो फ़रा पूरा outlook किसका है वो पूरा magistrate का लेकिन अगर जो information police को आपने DHS offense के commission के information if that offense is a cognizable offense if that offense is a cognizable offense इधर पे police ही राजा है जैसे cognizable offense की information police के पास आई cognizable का मतलब क्या है जहाँ police बिना warrant के arrest कर लेगी जहाँ police बिना magistrate का order के investigation चालू कर देगी तो जैसे information आई cognizable offense के आप police जो है investigation चालू अपना कर सकती है हाँ लेकिन cognizable की जब information आई है तो इधर magistrate भी है यह आप है traditional magistrate तीन state का exam निकाल के वो आदमी वहाँ बैठे ज़रोगा तो एक pre और physical देखे बने है लेकिन यह जो है जो आप गरीब लोग बैठे है इस तयारी में आपने जिंदगी का काफी समय ब्रतीत किया तो इन इस चेज का exam निकाला है प्री में सेंटर वो थोड़ी जट तो होनी चाहिए उनी चाहिए कि नहीं इसलिए police investigation तो कर सकती है cognizable में लेकिन जैसे ही cognizable offense के commission की information police को मिलती है police की ये responsibility है कि area के magistrate के पास किस बात को हम पुरुचाएं इसको कहा जाता है occurrence report जो FIR होती उसी के copy भेज़ देते है magistrate के पास magistrate से कोई permission नहीं मांगनी उनको इदर कि हम investigation करें की नहीं कुछ नहीं ये सिर्फ एक intimation है कि साब आमारे बास cognizable offense की information आई है और हम उसमें वो यह भी लिखेंगे investigation करना है या नहीं करना है cognizable के case में investigation करना है या नहीं करना है it is the power of the police only बस यह क्या करेंगे जैसे information आई information आने के बाद occurrence report भेज़ देते हैं यह normally FIR की copy होती है किसको भेजते है magistrate को area के magistrate को occurrence report भेज़ेंगे और investigation चालू करते हैंगे अगर उन लगता है serious matter है या तो investigation नहीं करेंग या तो करेंगे investigation अगर करना investigation होता प्लाँ collection of evidence by police police जब evidence जुटाती है किसी विक्ति के against उस पूरी process को अपन कहते है investigation आप समझेगा occurrence report आपने भेज़ दी आपने inform कर दी है magistrate साब को कि साब हम investigation कर रहे हैं अब उस investigation में बहुत कुछ होगा investigation में क्या करेंगी police लोगों से पूछताच करेंगी उसके लिए attendance रिक्वार कराईगी पहले लोगों को बुलाईगी तो police क्या करेंगी attendance रिक्वार कराईगी उनका examination करेंगी जो witness आईगी उनको examine करेंगी करेंगी कि ने पूछताच करेंगी उनसे फिर रोज का जो investigation की proceeding हो रही है उसको record करेंगा पुलिस वाला रोज वो case से related जो भी investigation कर रहा है किसी से पूछताच कर रहा है जो भी कर रहा है उसको record रखेंगा एक diary में उसको क्या बोलते है police diary तो इधर क्या हो गया ये examination ये सब police diary ये सारी रोज की investigation की proceedings है इसको वो police वाला एक diary में लिखता है जिसको बन गता है एसे करके उनका investigation का process पूरा खतम होगा सब पुछताच हो गई evidence जो टा लिए सब हो गया investigation complete जैसे investigation complete होगा अब एक completion की report बनेगी आपने investigation किया है आपने evidences जोटाए है एक accused के against इसकी आप एक report बनाएंगे जिसको हम कहते है police report PR police report police report बनेगी एक जो भी accused है एक है दो है पाँच है whatever आपने सब के against तत्य जोटाए है investigation करके आपने evidences जोटाए उसकी आप एक report end में तयार करेंगे what is your conclusion on that police उसमें यह लगएगे हमें लगता है कि इस वक्ती ने offense किया है या फिर नहीं लगता है कि offense इस वक्ती ने नहीं किया दो में से कुछ एक ही चीज़ होगी बाई एक accused वक्ती है F.I.R.I.E. उसके थूँ accused बन सकता है या police ने investigation उनको लगा कि इसने किया होगा ठीक तो जो भी वक्ती यहां accused है सारा जब investigation police का complete होगा तो दो में से किसी एक conclusion पे ही तो police पहुँचेगी ना दो में से कोई एक ही conclusion होगा या तो उन्हें वो वक्ती लगेगा कि हाँ इसने offense commit किया है या फिर उन्हें लगेगा है कि हाँ इस वक्ती ने offense commit किया है तो उसके against क्या file करा जाता है इसको दो parts में divide करना पड़ेगा उसके against file की जाती है charge sheet क्या बोलते हैं उसे charge sheet बोलते हैं if they find कि हाँ भीया जिसको पकड़ गया थे यही है offender इसने किया है उन्हें sufficient evidence मिले हैं उस वक्ती के against तो उसके charges लगा जाएं उसको क्या क्या जाएगा charge sheet अगर उन्हें लगता है evidences लेने के बाद अपना पूरा investigation complete करने के बाद अगर police को लगता है कि नहीं साविस वक्ती ने तो यह offense नहीं commit किया तो क्या करेंगे वो closure report submit करेंगे in that case वो क्या submit करेंगे वो करेंगे closure report submit कि नहीं साविस ने नहीं किया दुनमेंसे कुछ भी कर सकते है I hope this is clear अभी अपन C-RPC के वेरट पर नहीं गा है अभी हमने वेरट खोला भी नहीं अभी तो हम normal बात कर रहे हैं यह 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 होना है होना चाहिए अब इसके बीच में और भी बहुत सारी चीज़े आएंगी कैसे उसको भी समझे जब FIR होगी जब information आएगी पुलीस के पास हो सकता है कोई particular वेक्ति के अगेंस्ट आए फाया है जो भी informant है या victim हो बताए कि साब इसने offense किया है या investigation के दौरां पुलिस को समझ में आए कि आए इसने किया है तो उस वक्ति को arrest कर सकते हैं क्योंकि अपन इसकी बात कर रहे है cognizable और cognizable offense का मतलब क्या होता है जहां पुलिस बिना warrant के arrest कर सकते हैं तो इस पूरे इसमें कहीं पे भी पुलिस अरेस्ट कर लेगी जहां उनको समझ में आया कि हाँ इसने किया है तो इसी के simultaneously इदर एक process क्या होगा आपका arrest का एक अलग से यहीं पे चीज़ कर चल जाएगी इस पूरे में कहीं भी हो सकता है जहां उनको समझ में आया वो क्या होगा आपका वो होगा arrest एक separate चीज़ अब आगे बात समझना यहां पे हो गया police report यह एक तरीके का conclusion है किस बात का conclusion police के investigation का conclusion है यह police report है तो नहीं पूरा उन्होंने उनके पास information आई उन्होंने सा conclusion है after the investigation कि क्या कहनी आ रही है so that is police report अब या तो यह काम police ने करा है पूरा और या फिर हमने कहा था दोनों में से कहीं भी आप जा सकते हैं तो police के पास या तो magistrate जब आप magistrate के पास जाते हैं तो magistrate अपनी अलग कहानी करता है अगर आप complaint लेके magistrate के पास गहें है तो magistrate complaint को एक्जामिन करेगा witnesses को एक्जामिन करेगा authenticity चेक करेगा कि वाकए आप में कुछ आपकी चाहिए भाई पुलिस तो अपना investigate करके report बना लेगी magistrate क्या करेगा magistrate भी तो काम करेगा अपना तो वो complaint को एक्जामिन करेगा वो witnesses को एक्जामिन करेगा authenticity चेक करेगा केस में कुछ ड़म है की नहीं तब आगे बढ़ेंगे नहीं तो नहीं बढ़ेंगे yes or no तो ये है complaint की गहानी अब चाहे complaint हो चाहे police report police report का end कैसे होगा दो में से एक या तो closure report या तो चाहशी अब यहाँ से proceeding आगे बढ़ेगे यहाँ से proceeding कहाँ पहुचेगी magistrate के पास जिसको ट्राइल करवा है जिसको court की पूरी वो proceeding चलानी है जिसको पूरी ट्राइल करनी है इसके पहले एक चीज होती है अभी ट्राइल शुरू नहीं हो रही है अभी तो अपन यहाँ तक पहुचे कि या तो police में report बनाई या complaint को examine कर लिया अगर direct magistrate में के पास से बात चाली हुई है तो वो examine करेगा इसके बाद एक stage होती है जिसको कहते है cognizance शायद आपने CRPC कभी सोना पड़ा हो तो आपने यह word सोना होगा cognizance cognizance क्या होता है तो भाई जब यह police report बन जाती है यह area का जिस भी magistrate का महा jurisdiction है investigation वगेरा तो मैं आपको बताया है क्योंकि cognizable offense है तो वो खुद से कर लेती है police permission नहीं मानती है intimation ज़रूर देती है आप बताते हैं ज़रूर है occurrence report के form में किसा आप हमारे का cognizable offense के commission की report आई है लेकिन आप कोई पूछते नहीं है कुछ उससे वो आपका पावार है investigation करने का आपने तो बना के report बनाती है police report था year कर दी है आपने तो आपको लगा यह इस complaint के basis पे या इस charge sheet के basis पे या I should say police report के basis पे magistrate क्या करेगा cognizance लेगा magistrate क्या करेगा cognizance लेगा magistrate जो है वो cognizance लेगा अब यहां तक समझ में आया ना इन्फरमेशन लेकिए आप या तो police के पास गयते है magistrate के पास उसने अपना संतुष्टी कर लिए police ने investigation कर लिया अब जा रहे है अपना magistrate के पास further proceeding के लिए उसके आगे की कहनी के लिए अब magistrate के पास जब यह चार शीट पहुंचेगी यह complaint उसने जो सब अपना कर लिया है examin में examin अब आगे कहानी वो decide करेगा whether I want to move forward or not this is to be decided by the magistrate जब magistrate तक कोई चीज़ कोई matter पहुचता है in his judicial capacity इसको कहते है cognizance किसी भी matter का cognizance का मतलब होता है संग्यान लेना उसकी information judicially judicial process के तो जब उसके पास इस बात का knowledge पहुचता है या information पहुचती है उसको कहते है cognizance जब उस बात को recognize करता है इसको कहते है cognizance अपने notice में लेता है magistrate matter को उसको कहते है cognizance कैसे कैसे लेगा notice में तो CRPC तो तीन मातें बताता है अभी तो मैंने दो ही बता ही आपको लेकिन CRPC cognizance लेने के तीन थरीके के बताता है magistrate के तीसरा थरीका क्योंकि कहानी का बाइट नहीं था इसलिए अभी तक मैंने आपको नहीं बताया तो या तो यह जो पुलिस ने पूरा cognizable case में अपनी पुलिस रिपोर्ट बनाई है इसके बैसस पर magistrate cognizance लेगा या तो इस complaint के बैसस पर cognizance लेगा या खुद के own knowledge पर cognizance लेगा complainant भी नहीं आया कोई उसके पास magistrate के सामने offense commit हुआ है या magistrate को यह और से पता चला है offense के बारे में उस पर भी वो cognizance ले सकता है और आगे प्रूसीड कर सकता है तो तीन तरीके से cognizance लेगा magistrate या तो इस पुलिस रिपोर्ट पे या फिर complaint पे या own has own knowledge तीनों में से किसी भी तरीके से लेने का मतलब समझ में आया जब वो उसके notice में लाएगा बात जोडिशल के पासेटी में जब उसके notice में वह बात आईगी अब यह जो उसके जोडिशल नोटिस में आ गई अगर वो डिसाइड करेगा विदर आगे लेना है या नहीं लेना है लेना है अगर आगशाइड करेंगे लिए है को मैं थोड़ा सा और शोटा कर दूं तो यह हो गया आपका कोगनिशन्स अब माल लेजिए आपने कोगनिशन्स लिया कोगनिशन्स आपने लिया एक उफिंस का अब आगे क्या करेंगे, आगे क्या process होगा, भाई देखो, पहले कहां से चाल हुए थे अपन, एक offense commit हुआ, उसके information लेके जाने के आपके पास दो रास्ते थे, या तो सीधे पुलिस के पास जाईए, information लेके, या magistrate के पास जाईए, अगर आप magistrate के पास गए, तो वो complaint क्या है कि पुलिस के पास गए, cognizable case है, तो इसको कहते है, F.I.R. यह जो information आई है, यह जो information, cognizable case की अगर आई है, तो इसको क्या कहते है, F.I.R. कहते है, और उस F.I.R. के basis पे investigation चालू होगा, उस F.I.R. की एक copy, magistrate को भेजेंगे, और पुलिस अपना पूरा कारेकरम कर लेगी इ उसको ट्राइल चलाना है, भाई, investigation हो गया, complaint complaint आके कारेकरम हो गया, अब उसको आगे ट्राइल चलाना है, लोगों के against चलेगी, accused के against चलेगी, उसको court में बुलाना पड़ेगा पहले, magistrate को या session court को जो भी trial करने वाला है आगे, उसके सामने production होगा, कि produce होना है, गति को, ज तो वो या तो police के पास है, या तो भाग रहा है, अगर पता ही नहीं है, पकड़ा नहीं गया तो भाग रहा है, पुझ को शकता है, तो cognizant लेने के बाद, magistrate जो करता है, उसको कहते है, issue of process, का मतलब होता है, process इशू करने से मतलब है, या तो समन इशू करेगा, या तो warrant है, क्या करना है आमें अक्यू सको बुलाना है तो चला नहीं भाई तु सको बुलाना है न बुलाइते कैसे हैं इसल्कु प्राइल लिए तो इसल्लय में थोड़ासा वैसा मोड है बुलाने का और समन जो है विच्छत वाधे 2022 मख़्ज्ट होन समन कास है तो समन इशू होगी वॉरंट के से तो वॉरंट इशू होगा इसको कहते है इशु O EPरॉइ प्रोसेस तो इशू प्रोसेस अब इह से देखंगे के। चेप्टर में दिया है ट्रायल और वहां से कारेकरम चालू होता है अभी आपको इंवेस्टिगेशन इंक्वाइरी और ट्राइल का डिफरेंस भी बताऊंगा लेकिन एक एक करके अपन इसलिए चल रहे है क्योंकि सारी चीज़ें इंटर्मिन नहीं हो रही है तो मैंने चाहरा हूँ कि उस जाल में वापस भसे हैं लेकिन आप जो जन्रल बात कर रहे हैंगे पहले कोगिशन हुआ इशू अफ प्रोसेस के बाद आदमी आएगा कोट में अब उसकी प्राइल वाइली प्रोसेडिंग जो है उस पे पारेकरम चालू होगा उसमें होगा क्या सबसे पहले तो आप कोई भी ट्राइल का प्रोव क्यों कैसेल सब्सेडिंग करता है थ्युल क्योंकि वो अपक्यूज बना के लाएं हैं जिशुक्त में उनको प्रोव करना है कि इसको क्योग बना के लिए सबिक्टी वो अपने allegations बताते हैं अपने प्राइम अफिसी evidences बताते हैं लिस्ट विटनिस बताते हैं हमार पस यह यह लोग हैं जिसके वेस्ट में हम इसको ठाके लिए आए हैं यह करेंगी ना पुलीस यही पुलीस करती है लेकिन अगर लगता है कि नहीं दम है इसके केस में अगर लगता है कि नहीं दम है इसके केस में तो diss-charge की जगे क्या करेंगे? Charge framing. क्या करेंगे? Charge framing. Framing of charges होगी फिर. Magistrate जो भी ट्राइल करना, वो charges frame करेगा. उस accused के against कि तुमारी ओपर यह यह charges लगाए गाएं हैं. इसका separate chapter है से charges कैसे frame होते हैं? क्या-क्या charges frame कर रहा हैं? अब आप charges frame करेंगे, उसके बाद उस accused से, उस व्यक्ति से पूछेंगे, do you plead guilty for these charges or not, क्योंकि अगर वो खुदी मान ले अपने आपको guilty, तो आगे कारे करने की जरुवत नहीं न, समय और पैसा दूने मचाएंगे, तो इसके बाद charge के बाद क्या होता है, charge framing के बाद क्या होता अब प्रोसेस पूरा वो ट्राइल का चलेगा, अब prosecution के जो witnesses है, उनका examination होगा, अब एक एक करके बुलाया जाएगा, वो picture में देखते न, खड़गरे में, खड़गर करके और सवाल जवाब होँगे, अब वो कारे करम चालूब होगा, इधर से, अगर, अगर, plea of guilt में, accused अपने को guilty नहीं मानता है, तो फिर prosecution के witness आते हैं, prosecution witness, prosecution का case, उनका examination चालूब होग इस तरीके से trial conclude होगी, end में या तो conviction होगा, या तो acquittal हो जाएगा, या तो conviction हो जाएगा, guilty proof हो गया तो, या फिर acquittal हो जाएगा, और विहा कर दिया जाएगा, अब conviction हो चाहे है acquittal, उसके बाद appeal हो सकती है, appeal में जाएए, अभी भी CRPC चल रहा है, अपील के बारे में CRPC ब है, बहुत जादा लिख दिया है मैंने इसा लग रहा है, तो यह समझ में आया आए न आपके, यह क्या चल रहा है, अब इसको अपन हटाएं इदर से, उसके पहले अब खोली हो जाए अपना CRPC का बेरेक्ट, content वाले portion खोलना है बस, पढ़ना अभी नहीं है, अभी तो बनता है, पहले चार भीया लोगों से बात होगी, तीन दीदी के इंटर्व्यू देखेंगे, है ना, फिर दो चार दिन, रजिस्टर, ब्लेक पैन, रेड पैन, नीला पैन आएगा, यह नोट्स बनाके पढ़ेंगे, फिर बढ़ने बैठे तो देखा रहे, हाईलाइटर न यह आपकी कहानी है, तो मैं भी ऐसा है, बस माहूल बना रहा हूँ अदी CRPC का, विपन ने पढ़ना एक्चुली चालू नहीं किया, अब कंटेंट वाला पोर्शन जरा निकालिया, हमें यह देखना है कि यह सब जो मैंने आपको कहानी सुना, यह CRPC में किदर है, तो देखत जाहिए साथ साथ, मैंने कहा साब, information दी जाएगी, offense की, information किसको दी जाएगी, या तो police को, या तो magistrate को, अगर आप police के पास information लेके पहुँचे है, तो content वाले portion में देखिये जरा, chapter 12 है, information to the police and their powers to investigate, section 154, police के पास information जा रहे है, किसके, informational, cognizable case, उसके बारे में कहानी इदर दी है 155 देखिए information as to non-cognizable cases तो यह non-cognizable क्या कर देंगे magistrate के पास बेद देंगे खतम उसके बाद देखिए 156 police officers power to investigate cognizable case मैंने क्या बताया information आई पिर आप क्या करेंगे आपके पास power investigate करने का लेकिन magistrate को intimate भी करना है 157 देखिए procedure for investigation इसमें ये बात लिखी है कि आपको मैं इरिश्टर्ट को बताना भी है कि हमर रपस cognizable की information आई है और फिर so on आगे के पूरे provision वही सब 160 देखिए 161 देखिए अभी इसमें 159 भी है उसके अभी मैं आता हूँ उसकी बात हमने अभी नहीं करी है 160 examination of witness by police sorry 160 attendance of witness जो मैंने आपको बताया कि आप बुलाएंगे witnesses को फिर उनका examination करें सारी कहान इदर 172 देखिए police diary 173 देखिए police report यही सब लिखा है उदर कुछ अलग नहीं है यह जो अपनने बात कह रही यही सब लिखा है इसके बाद हम आते हैं इदर complaint कि मत या तो आप magistrate के पास गए complaint लेगे section 200 निकाल लिखा लिखा है complaint to magistrate chapter 15 इसमें यही सब है examination of complaint witness यह जब complaint आती है magistrate के पास initially वो क्या करेगा वो सारी काहनी 200 से 200 तीन में लिखी हुई है अब या तो पुलिस रिपोर्ट या तो complaint दोनों में से किसी एक चीज़ के पर इस पर cognizance होगा या फिर उन नॉलेज़ पे section 190 देखिए section 190 chapter 14 conditions requisite for initiation of proceeding cognizance of offense by magistrate या तो इस पुलिस रिपोर्ट पे complaint पे या उन नॉलेज़ पे यह लिखाए हो दे और उससे related बाकी के provision है आप को क्रिजिंस लेने के बात क्या होगा issue of process या तो क्यों उसको magistrate के सामने proceeding चालू होगी है यही बताया था भी मैंने आपको वही चीज़ 204 onwards लिखी हुई है यह issue of process तो यह पूरा chapter हिदर करता हम फिर issue of process के बाद मैंने क्या बताया prosecution अपना case open डरेगा उसके बाद charge यह सा बात देखना है तो आप 225 निकाल लिया तो आप कुछ दम है तो आगे बढ़ेंगे नहीं तो आप कुछ दम है तो आगे बढ़ेंगे नहीं कर देंगे खतम डिस्चाइज नहीं किया तो आगे क्या लिखा है framing of charge charge frame होंगे और उसके बाद conviction on plea of guilt लिखा है उससे पूछा जाएगा do you plead guilty or not charge framing के बाद और technically यहां से ट्राइल चालू होता है charge framing के बाद plea of guilt से ट्राइल चालू होता है इसके पहले जो रहा था that was inquiry अब उसके बारे में अलग से बात करोगा तो यह जो पूरी कहानी है अब इसमें जैसे charge framing की बात ही framing of charges उसके लिए separate chapter 211 section देखिए section 211 chapter 17 the charge कैसे charge frame करेगा quote उसके बारे में पूरा ग्यान इस chapter में मिले आपको इतना समझ में आ रहा है कहानी भी समझ में आ गई CRPC में कहा मिल रहा है वो भी समझ में आ गया अब आप content उठाके अगर ठंडे दिमाग से बैठेंगे class के बाद भी तो आपको समझ में आएगा कि चल के रहा CRPC जो मैं आपसे पहले class के starting में बात कही थी ना कि provision पढ़के समझ में तो आता है कि लिखा क्या है लेकिन वो उस process में कहां आएगा यह समझ नहीं आता है इसलिए यह चतर बनाया है कि उस process में कहां क्या आ रहा है आप समझ में आ रहा है आपके content देखे तो यह एक कहानी है इस जैसी दो तीन कहानी simultaneously चल रही है CRPC अब एक दूसरी कहानी लिखते है अरेस्ट वाली इसलिए अपवारे में अपन ने बात नहीं करी तो अब आपन बात करेंगे अब क्योंकि cognizable offense अगर है police के पास power है किसी वीवक्ति को arrest करने का बिना magistrate के warrant के order के आप arrest कर सकते है इस arrest कैसे होगा किन cases में कर लेंगे क्या procedure अपना आना इसके लिए separate chapter CRPC में content वापस देखिए चैप्टर फाइव अरेस्ट ऑफ परसन कैसे अरेस्ट होगा इस पूरे चैप्टर के हिसाब सिए अरेस्ट होगा इसको comply करना ही करना है इस चैप्टर को आपको अरेस्ट कराना है तो अब जो investigation वाला chapter था उसकी भी दो-तीन बातें और समझना भी वो एक अला कानी चल रही है arrest की रिमांड की वो investigation के अंदर की अभी तो मैंने overall आपको picture समझाई अब उसके अंदर की एक picture और समझी है जो इसके अंदर चल रही है arrest related police के पास information आई accused के against police क्या करेगी उस accused को arrest करेगी information आने के बाद police क्या करेगी उस accused को यहाँ से अपन चलू करते है इस process को सबसे पहले police क्या करेगी arrest कर लेगी उस वक्ति को arrest करेगी आप सबको पता है आपने constitution में fundamental right में भी पढ़ा है कि arrest करने के बाद 24 गंटे के इंडर present के magistrate के सामने पेश करना होता है इस से ज़्यादा police अपने से रख नहीं सकती उसे कितनी देर 24 गंटे 24 गंटे से जदा आप रख नहीं सकते किसी वक्ति को arrest करने के बाद तो एक बाद समझ लिए गाई दरब ये हो गए आपका 24 गंटे हो गए मान लीजे और आपका investigation अभी complete नहीं हुआ arrest क्यों करते हैं वक्ति को investigation में सहूलियत हो जाए किसी लिए ये arrest करते हैं 24 गंटे हो गए arrest के बाद के ये जो duration है this is 24 आर्स लेकिन आपका investigation अभी खतम नहीं हुआ अब आपको क्या करना पड़ेगा किसी magistrate के पास उसको लेके जाना पड़ेगा जरूर है नहीं कि उस magistrate के पास ले जाए जिसका jurisdiction है उस offense पर किसी भी magistrate के पास ले जाएए और आगे अगर आपको custody और चाहिए उस वक्ति की तो उसके लिए आपको permission लेनी पड़ेगी magistrate की 24 गंटे सादा आप खुद से उसको नहीं रख सकते हैं अब यह क्या करेंगे magistrate के पास लेके जाएए magistrate के पास क्या option है या तो custody बढ़ा दे या तो छोड़े छोड़े तो बाती खतम हो गई custody अगर बढ़ाना है तो maximum कितने दिन की बढ़ा सकता है वो magistrate यह सारी अब जो मैं कहानी बताने जा रहा हूँ यह CRPC के 167 में दी है आप जो magistrate custody बनाएगा वो maximum 15 गंटे 24 गंटे में खतम नहीं हुआ है इसलिए उस 24 गंटे खतम होने के पहले आप magistrate के पास ले गए विदिन 24 आपको लेके जाना है अब वो आपको custody authorized करेगा वो custody maximum कितने दिन की होगी तो वो custody होगी आपकी maximum 15 दिन की तो मान लीजिए यहाँ पे वो custody आपकी complete हो रही यह कितना होगे आपका 15 days 15 दिन की custody मिली police को किसने authorized करी है custody magistrate में judicial magistrate भी कर सकता है executive के बारे में भी provision है बढ़ उसको 7 दिन की limit है पिकनिकality में फिलहाल नहीं जा रहे provision पढ़ेंगे तो तो देखेंगे अभी इतना समझे magistrate के पास custody बढ़ाने का अधिकार है जब आप arrested person को produce करेंगे अब यहाँ 15 दिन की यह जो custody है इस से related एक important बात यह है कि यह जो 15 दिन की custody है it can be these 15 days can be police custody और judicial custody what is the difference between the two custodies मताइए judicial और police custody में क्या difference है भीया police custody में police station में रहेंगे और judicial custody में jail में रहेंगे पुलिस custody मतलब वो police station में होता है police जब चाहे तब interrogate करती है रोज जो आ रहा है ना duty पे चार लपाड़े लगा रहा है यह कारकरम होता है police custody लेकिन judicial custody क्या है जो jail होता है jail authorities separate है जो investigation करता है थाना जो होता है उससे अलग होती है jail authorities वो होती है judicial custody वो magistrate के supervision में होती है वहाँ अगर इने पूछता आच interrogation रिमांड करनी है तो permission लेनी पड़ती है जब तक वो police custody में कोई permission में जो आ रहा वो चावला पड़े लगाएगा यह सीन होता है police custody का एक बात ध्यान रखना arrest होने के बाद पहले 15 दिन में ही सिर्फ इस पहले 15 दिन में ही police custody दी जा सकती है इसके अलावा police custody नहीं दी जा सकती police custody सिर्फ इन 15 दिन में मिलेगी it can be either police custody it can be either judicial custody mix भी हो सकता है 3 दिन की police custody, 4 दिन की judicial custody कुछ भी दे सकता है लेकिन इस 15 दिन के बाद जो custody अभी और extend होगी custody लेकिन इस 15 दिन में जो custody मिल सकती है वो police भी हो सकती police custody भी मिल सकती और police custody सिर्फ इस 15 दिन में मिलेगी इसके बाद में अब ये तो किसी भी magistrate ने authorized कहो थी 15 दिन की custody police को जो nearby magistrate मिला वो arrested person के उसके पास लेगा और उससे उन्होंने custody extend करना ली for 15 days लेकिन आप उसके बाद magistrate forward कर देता है कि उसको किस के पास यह magistrate जिसको case की ट्राइल करनी है जिसके jurisdiction का case है उस magistrate के पास ले जाएंगे अब further अगर इसकी custody बढ़ाना है police कह रही साहब अभी तो investigation अभी कहां complete होगा 15 दिन होगा पंदरा दिन कंप्लेट होगा लेकिन investigation कंप्लेट नहीं हो और police का कहना साहब इसको अभी और extend करिए इसका study को वी तो और बढ़ा है इसको और चलेगा investigation तो ऐसे कि मैं इस पंदरा दिन से बढ़ा के फर्दे यह हो गए थे आपके 15 देज इसको फर्दर इंक्रीस किया जा सकता है इसको फर्दर कितने दिन के लिए इंक्रीस किया जा सकता है तो उस बात को समझे यह पहुचेगा इधर इट विल बी इधर 60 देज और 90 देज टोटल मिला के टोटल मिला के 60 देज और 90 देज अरे से, 60 देज अगर 10 साल तक पनिशेबल उफिंस है, 10 साल के उपर पनिशेबल उफिंस का क्यों ज़िए, 90 देज, इंक्लूडिंग इस 15 ने, 15 तो होई गा थे, 45 और बढ़ा दिये, 15 तो होई गा थे, 75 और बढ़ा दिये, 21 तो होई णाषब कर दिये, या तो तो नहीं होगा, वो पीलिस अपनी रिपोर्ड बना लए जा लै हो, तो गांबिट हो जाएग या तो नहीं होगा, default bail करते हैं mandatory bail करते है यहां accused entitled है क्या लेने के लिए bail और इसको क्या करते है mandatory bail या default bail देना ही देना है right हो गया उसका इससे ज़्यादा आप उसको jail में नहीं रख सकते investigation में इसलिए ये check है police के उपर इतने इन्मेस्टिकेशन complete करो इस कहानी के बीच में कुछ दो चार बाते हैं हो सकते जब यह 24 गंटे के लिए लेके आए पहली बार में जब आरेस्ट करके हैं पुलिस लेके आई गया आरेस्ट के चार गंटे के अंदर उन्हें समझ में आगया कि या ये वक्ती तो निर्दोश है जो पहले के जो चार गंटे अरेस्ट करते ही लाए अभी 24 गंटे complete नहीं हुआ है और इसी वे समझ में आगया है कि साब ये तो तोशी नहीं है फाल तू पकड़ आए क्या पुलिस छोड़ सकती है magistrate के पास तो तब ले जाना है अपने को जब 24 गंटे में investigation complete नहीं हो रहा 24 से जादा रखना है अगर उसके पहले अगर आप कुछ लग रहा है कि यार ठीके जाने दो कोई मतलब नहीं है इसको रख के अगर इन दाट किस आप क्या करेंगे लेकिन मान लीजे 24 गंटे में investigation complete नहीं हुआ था आपने उसको magistrate के सामने produce किया और magistrate से आपने authorized कराई है का study 15 दिन महली अब मान लीजे इधर कहीं पे कहीं इस किसी stage पे आपका investigation complete हो गया मान लीजे यहां कहीं आपका investigation complete हो गया और आपने investigation में यह पाया कि यह वक्तिदोशिल नहीं है closure report तो क्या police छोड़ देगी और state person को नहीं छोड़ेगी क्यों क्योंकि custody authorized किसने करी है magistrate अब छोड़ने का power किसका है पेमें जंटर तीन एज़ान निकाल के बैठा है वाल तो चिजद करूँ तो जो magistrate है अगर उसने custody बढ़ाई है देगो 24 वेंटे आपके क्ये इसमें जो आपने किया आप पकड़े चोड़े वो कर सकते हैं अब आप नहीं छोड़ेंगे अब magistrate छोड़ेगा चलो आपने देखा होगा जो hero police वाला होता है उसके पास जब उपर से phone आता है कि वो जिसको अरेस्ट किया चोड़ दो क्या बलता है मेरा हाथ में नहीं है अब तो magistrate के हाथ में छोड़ना और पकड़ना क्यों? क्योंकि हमने उसको produce कर दिया है magistrate के सामने और custody instant करा लिए अब release करने का फावर किसका है magistrate अब पैसे किसको देने पढ़ेंगे magistrate अब पुलिस वाला नहीं छोड़ वाला है रिलीज नहीं कर सब्सक्राइब अज समिझे रहो? यह पूरी कहान ही यहां तक चल रही है अब आप छोड़े नहीं सकते है closure report आप फाईल करो अगर आप चार्शीट फाईल कर देते हैं इस बीच में कहीं पे भी यह तो मैं कहीं रहा हूँ आपने closure report फाईल कर दी पुलिस रिपोर्ट में अगर आपने चार्शीट फाईल कर दी बस अब तो कहानी अब यह mandatory बेल खतम अगर आपने इधर पे कहीं पे भी इधर कहीं पे आपने चार्शीट अगर फाईल कर दी है sufficient evidences हैं आपके पास बस अब तो वह जुटिशल का study है यह आपके पास अब उसको regular बेल लेनी पड़ेगी अगर उसको निकलना बार तो यह वाली बेल खतम अब उसको regular बेल लेनी पड़ेगी अलग से उसके अलग प्रावधान यह CRPC में और उसके थू वह बहार होगा यह जो कहानी 60 दिन नभ्य दिन 15 दिन की है यह 167 में मिलेगी यह CRPC अब यह जो छोड़ने पकड़ने के कहानी है 169 170 में दी है 169 और 170 प्रोविजिन अभी उदर जाने है में उसमें 169 में लेखा है release of accused when evidence deficient यहने का मतलब closure report file कर दी आपने sufficient evidence छोड़ देगी खोद नहीं छोड़ेगी police छोड़ेंगे magistrate आप closure report file करेंगे चोड़ देंगे सत्तर एक सत्तर केसस तो पी सेंट तो मेजिस्ट्रेट वन एविटेंस इस सफीशंट चार्श शीट है सफीशंट है तो फिर आप लेके जाना पड़ा का मेजिस्ट्रेट का आगी कहानी चालो हाँ कुछ कह रहें तो यह अपनने किसके सेंट्रिक कहानी देखी अभी पुलिस के सेंट्रिक अभी अपन किसका सब पावर और किसकी बात कर रहें पुलिस की बात कर रहें अब सुमारा जो डाउट है कि जब closure report पुलिस ने तो फाइल कर दी लेकिन माल लीचे मजिस्ट्रेट को तो मजिस्ट्रेट के पास क्या पावर है कि या तो वो इन्वेस्टिकेशन फिर से करा दे और या तो वो उसको complaint case की तरह ले ले वह अलग कहानी है उसके पास complaint वाली ज़रूरी थोड़ी कि पुलिस रपोर्ट पे कि पुलिस रपोर्ट सम्मेट होगी कि लेना है नहीं लेना किसका डिसिजन है मैजिस्ट्रेट का आप आपने तो अपको लग रहा है कि नहीं इस पर चलना चाहिए उनके पास सब है कि कंप्लेंड केस की तरह ट्रीट कर देंगे इंवस्टिकेशन ओडर कर देंगे फिर से किसा करके लाओ यह कानी और हो सकती है जगे और हो सकती है का समझे लिए तो आपको थोड़ा सा हो समझ वहाएगा वह रिलेशन, इंवस्टीगेशन, इंवस्टीगेशन, इंवस्टेशन,ी Jaguare कि नहीं करना है तुह आप इंवेस्टीगेट करेंगे एंटम करेंग तो नी करेंगे इंवेस्टीगे趣टर में विचते पूरी करानी मिएम ने सुन लिए जब इंदोर्स्मेंबगेज़ते हैं पुलीस एक इंडेस्टेगेट गेजती है, whether we are investigating this case or not. अगर आप investigate कर रहे हैं तो फिर यह सारी कहानी हो जाएगी. अगर आपने endorsement report में लखा है कि साथ हम investigate नहीं कर रहे है क्योंकि हमको information तो आई है इसमें कुछ substantive नहीं लग रहा. जहां पुलिस ने ये बोल दिया उस endorsement में ये कर दिया कि हम investigate नहीं कर रहे हैं. इधर किसका power चालू हो जाएगा? Magistrate का. अब magistrate या तो investigation करा सकता है या खुद inquiry करेगा. जब पुलिस collection of evidence करती है उस process को investigation कहता है magistrate जब यही काम करता है उसको कहते है inquiry. ट्राइल के अलाबाद जितना कुछ magistrate करता है वो सब inquiry होती है. और इस inquiry और investigation के बारे में कि अगर मान लीजे पुलिस अगर investigate कर रहे है तो magistrate का कोई power नहीं है होदा. आप चुचाब बैठिए जब तक आपके पास अब report नहीं आ रही cognizance लेने के लिए. तब तक आप बीच में नहीं बोलेंगे. कैसे investigate करना, क्या करना, किसका power है? पुलिस का power है. तो पूरा power किसका? पुलिस का. लेकिन मान लीजे पुलिस ने कहा है हम तो investigate नहीं करेंगे तो कि case में कोई दम नहीं है. In that case the magistrate will come into picture और यहाँ प्राफधान आता है आपका 159. देखिए जरा, content में. 159. Power to hold investigation और preliminary inquiry. Magistrate का power है. लेकिन यह काब exercise होता है when the police denies to investigate. यह वहाँ के लिए कावा है. कि आप या तो investigation कराईए या तो inquiry कराईए. करिये खुद. और किस वागे माईए? इन्फर्मेंट गया था पुलिस के पास information लेके. पुलिस ने F.I.R. लेकिन फिर बोल दिया कि या रहे कोई मतलम नहीं है तो investigate नहीं कर रहे है. उसके लिए भी से RPC में प्राफधान है कि अगर आपको लगता है कि investigate नहीं कर रहे हैं. इन्फर्मेंट को आपको इन्फर्म करना है इस बात का. इस बात की information आपको इस informant को देनी है कि आपको उस case में दम नहीं लगी है और आप investigate आगे नहीं करेंगे. ये बात आप informant को भी बताएंगे. और ये जो informant है अभ इसके पास क्या option है? यह जाएगा Magistrate के पास तो कि पुलिस नहीं हो तो Magistrate यह जाएगा किसके पास Magistrate के पास और उकम धिन्ट गेस की तरह Magistrate तो करी सब्सक्राइब यह स्ट्रक्चर आपके CRPC करी बिसिकले इसके बीच में भी बहुत कुछ है अब एक बार content वाले portion से इसके पहले कई सारी चीज़ें उसके बारे में अभी एक बार बात करेँगे और उसके बारे में बात करेंगे content के फोजरा में एक दो doubt है वो देखनो जगार पुलिस ने पैसे लेके report बनाई है तो Magistrate दुबारा order क करेगा भी investigation का, तो अभी police क्यों करेगी सही investigation, यही तो बात है, कि क्यों करेगी, बिटा किसी और से करा सकता है, जरूरी नहीं है कि वो उसी police officer से investigation करा है, वो दूसरे से करा सकता है, और इसलिए उसके पास power है, या तो investigation या inquiry, अगर magistrate को लगता है कि police तो मक्कारी ही करेगी, त तो यह समझ में आया आपके, यह स्ट्रक्चर आपके समझ में आया, अब जरा एक बार कंटेंट निकाली अपने बेरेट में, तो जो और दो-चार-पांच चीजे हैं, सबका एक ब्राड आइडिया में आपको देते हैं, देखें, CRPC स्कार्ट हो रहा है, अब यह सब तो बीच में आ गहीं थी चीजे हैं, इधर की उदर, एक बार बेरेट के कंटेंट में, और्गनाइज तरीके से पहले चेप्टर से पन देखते ह पहला चेप्टर है, preliminary एक से चार, definition दी है, section 2 में बहुत important है, complaint क्या होता है, investigation क्या होता है, inquiry क्या होता है, सब बताया उदर, तो एक से चार preliminary हो गया, फिर आप चेप्टर 2 देखिए, constitution of criminal courts and officers, इसमें इस पूरे चेप्टर में यह बताया है कि कौन-कौन से court होते हैं, कौन-क prosecutor होगा, यह सब कहां बताया है, इस पूरे चेप्टर में बताया है, इनको कौन-appoint करेगा, कितने court होंगे, सारी बात है, chapter 3 देखिए, power of court, किस court के पास कितना power होगा, power को कैसे measure किया जाता है, territorial jurisdiction की बात नहीं है, यह, power की बात है, power कैसे measure होगा, कितना punishment आप दे पाएंगे, किसे magistrate class 1, JMFC, judicial magistrate first class, कितना punishment जे सकता है, imprisonment कितने दिन का, JMFC, 3 years, judicial magistrate second class, 1 साल, CJM 7 साल, assistant session judge, assistant session judge, 10 साल, यह power बताया है, इस पूरे चक्टर में, अगला चेप्टर लेखिए, power of superior officer of police, superior officer, एक सबसे important officer है, officer in charge of police station, CRPC में, जो police station का in charge होता है, उसके उपर जो officers होते हैं, उनके लिए प्राफधान बस यह कहता है, कि उनके पास भी same power होंगे, जैसे officer in charge of police station के पास जो power होते हैं, अपने police station के jurisdiction में, वो सारे के सारे power, उसके senior officer के पास भी होते हैं, जितना उसका territorial jurisdiction ह जैसे SP पूरे जिले का होता है, तो पूरे जिले में उसके पास वो power है, जो एक police station in charge के पास अपने jurisdiction में होते हैं, बस इतना बता है, अगला chapter देखिए, उसी में जो B part है, A to magistrate and the police, यह आपकी जिम्मेदारी, लोगों के उपर जिम्मेदारी दी, AC, RPC ने, कि आपको किसी ब पूलेंगे अबन chapter 6, process to compel appearance, इस chapter को समझना, process to compel appearance, एक व्यक्ति की appearance कैसे compel करता है court, कैसे court बुलाएंगे आपको, तो मैंने कहा था, पहले एजजद से बुलाएंगे, यह पार्ट देखिए, summon, summon बेजेंगे, summon किसको address होती, उसी व्यक्ति को address होती है summons, कि भाई साब, आ अलापाले लगाएं, आपको लेके नहीं आएगी, इसलिए थोड़ा विजजदी के साथ लाएंगे, अगर आपका arrest warrant भी है, या मान लीजे, आप उसके बाद भी मिल नहीं रहे हैं, तो आपका proclamation और attachment हो सकता है C part में, proclamation में declaration कर दिये जाता है, कि इस समय आपको आना है court, और सांत में property attach हो सकती है, उसके बाद आपकी property attach हो सकती है, property attach करने का purpose क्या है court का, आपकी property में को interest भी मोल इन्टरस्च नहीं court को, आपकी appearance में interest है, chapter का naam कह है appearance, court क्या चाता है, कि आप court के सामने आ जाएं, इसलिए वो आपकी property attach कर लेता है, कि आप ऐसे तो नहीं तो नहीं बाना है उसको कैसे बुलबाय जाएगा उसके लिए भी या तो समण भेजा जाएगा या तो वारेंट फिर टून के लिए आऊ जिसके पास से उसको समण भेज देंगे तू लिया आना है जीज वार वाजी डोकुमेंट इकोड में लाना है इस दिन और अगर रिकोर्ड को इस चेप्टर को ही नहीं पढ़ना आपको अगला चेप्टर देखिए चेप्टर एट सेक्यॉरिटी फॉर कीपिंग दी पीस और गोड बहेवियर अब यह उफेंस वाली बात में नहीं आता जो अभी मैंने आपको यह कहानी सुना ही कि उफेंस हुआ फिर कहानी चलू हुई क्या अलग है यह अलग कहानी है यह करें मेशर के तहट आता है अभी जो दो-चार चीज ने दर है यह प्रृइंट प्रवेंस मतलब एक तो है कि आईपीसी के साब से ऐको औफेंस क्मेट हो गया तब क्या करेंगे वो कहानी सुन ली ऑफेंस होने से बचाना भी तो है तो उ इसा लगता है जहां भी कि यह विक्ति कुछ अलग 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 प्राफधन है अलग चीजों के लिए विक्ति से बॉंड भर वा लिया जाता है आप तुछ स्पसेटे कॉफरेंस के कन्विक्त हैं अगली बार बेटा यह हुना नहीं चेलिए बॉंड भर के दो इत्ते दिन कहा और अगर आपने एक्जीकूट किया उसके बाद आपने उसका वाइलेशन किया तो यह पूरी कहानी उससे रिलेटेड है यह प्रवंटर मेशर के तहरे आता है इसके बाद अगला चेप्टर रेखिए चैट्टर 9 maintenance यह CRPC का सब्स्टेंटर पार्ट भी डियल करता है अधिकार है husband से maintenance लेने खा माइनर चाहिल के पास अधिकार है पिरेंट से माइनर चाहिल के पास यह जो रोज पापा से मांग लेते हो ना दोस्तों लपाड़ा मार देंगे किसी दुन पापा को भगा देंगे माइनर थे तब तक ठीक है अब नहीं इसलिए थोड़ा ही समय ह यह भी बंद हो जाएंगे और आप लेगली मांग नहीं सकते हैं और पता ही होगा ancestral प्रपरटी जो है उसमें जरूर आपका अधिकार है बट परेंट्स की जो सेल्फ एक्वाइन प्रपरटी होती है उसमें आपका कोई अधिकार नहीं है पापा किसी भी दिन लातमार के भा में पराइन से मेंटेनंस में प्रोविजन है जैसे फैंबली लौज में है जो परस्नल लॉज है वहां में प्रावदान है यह क्रमिनल उसमें इसलिए चोड़ दिया गया ताकि उसको मेंटेरली अपलाय कराया जा सके जिए लम्म चलेगा तब तक आदमी क्या करेगा तब यह तर्मिनल परसीड देंगा है इधर अरेस्ट परेस्ट होता है यह फड़े परते हैं इसके बाद देखिए नेक्स चेप्टर चेप्टर टेन्स पॉब्लिक और इंट्रिंग क्वालिटी यह वही प्रवेंटर मेजर्स हैं लग रहा है बीड़ बाले खट्टी हो गई है यह सब और इधर के जो काम है जैसे यह चेप्टर 8 में अपने देखा यह जो सिक्योरिटी के बांड भरवार हैं यह सारा काम एक्जिक्यूटर मजिस्टरेट करने हैं इसके बाद जो आप देख रहा है इसमें भी एक्जेक्योटर मजिस्टरेट का ही रोल है धारा 146 आपने सुनी होगी बूस यारपीसी की इस पूरे चप्टर में बताया है अगला चप्र देखिए प्रवेंटेव अग्शन पुलीस का प्रवेंट अभी तक एक्जेक्योटर मजिस्टरेट कर रहे थे प्रव प्रवेंटेव अक्शन ले सकती है अगर उन्हें अंदेशा है उनके पास इंफरमेशन है कि आप आप कर सकते हैं या करने वाले हैं तो पुलीस पहले अरेस्ट कर लेगा अईसा नहीं कि आपने अफेंस कमिट किया या इंफोमेशन है आप अक्यूजन तभी अरेस्ट फिर अपना वोल चेप्टर आगया, चेप्टर बारा, Information to the Police and Investigation, यह तो मैंने आपको, इसके तो कुछ प्रोविजन भी बता दिये, जो उस प्रोसेस में आ रहे थे, तो यह पूरा चेप्टर आएगा, उसके बाद अगला चेप्टर देखिए, इसके बाद अगला चेप्टर देखिए, इनिसियेशन आफ प्रोसेडिंग, जो मैंने आपको बता है न यह, इधर से प्रोसेस इनिसियेट हो रहे है, यह वाली इसकी बात चल रहे है, तो कॉगनिजन्स के बारे में इस चेप्टर में बताया है, और इसकी प्री रिक्विजट्स बताई है, कब कॉगनिजन्स लेना है, कब नहीं लेना, वो सब बताई है, क्या रिक्वार्मेंट फुल्फिल होनी है कॉगनिजन्स के पहले, यह सारी कहनी इस चेप्टर में बत देख चुके हैं उसके बाद अगला चैप्टर कमेंस्मेंट प्रॉसीडिंग विफोर मजस्ट्रेट यह पूरा कि समंड केश में वारेंट केसमें वारेंट इशू करेंगे कि उसके बाद देखिए चार्ज यहां बताया है कि चार्ज फ्रेमिγ कैसे होनी है उसका तरीका यह जो fray Hu ठर चायर करेंगे और ऊगर पुछेंगे विपलीटिय यह सारी कहानी इस है हैन को से उसके बाद इगला चेह्टर दीट के ट्राइल ओव और इन दो अःग अलग हैं समनकेश कितने साल तक पनिशेबल ओफिन्स के ओते हैं कि समनकेश कि ऑपा बहुंत ह्योड आदी नच्छा हुटे योट्यूब पेस फड़ा हाता वे कुछ दिन पेले रात को अड़ को आज जाके देखना फेले लाइक करेंगे पाँच सब्सक्राइबर वलमाना उसके बाद देखना यह पलेश करेंगे तुम यह नहीं पता कि समन और वारेंट केस क्या है पूरे CRPC अभी मैंने रिवाइस करा था यह न हाँ वाई बताईए बाकी तो बताओ हाँ दो साल अब हैu समन केस वारंट केस to issueov process के कहानिया अप सबसलिए इसके बाद देखिये is तो यह है मजिस्ट्रेट की ट्राइल वारेंट केश की ट्राइल ऑफ समना केश बाइट अगला चेप्टर अल्मुस्स प्रॉससेस बीच में थूड़ थूड़ कम कर दिया जै छोटा केस कम प्रॉसेस बड़ा की सिर्या केस लमब प्रॉसस उसके बाद नेक्स चेट्टर ऑः सब्सक्राइब इसके बाद नेक्स देखिए अलग प्रोसेस अब इसको लेके बड़ा विवाद भी है कि कॉंसिटिटूशनल है की नहीं क्या हो जाता है मोलभा हो जाता है पनिश्मेंट का अक्यूस से कहते हैं अब वो कुछ सेटलमेंट होता है प्रोसेक्यूशन और प्रोसेक्यूशन के बीच में छोड़ दिया जाता है अब यह सब पढ़ा देंगे तो यह सब प्ली बार गेनिग इसके बाद नेक्स चैप्टर अटेंड़न सफ परसें नेक्स प्रसन कोई विवक्ति जेल में है तो इसके इंपोर्टेंट नहीं है काट दीजिए चैप्टर अगला देखिए अविडेंस इंक्वाइरी अंट्राइल यह अलग से कुछ प्रोविजन से कम चीज़ें पढ़नी है इसमें से बट चैप्टर आप छोड़ नहीं सकते पढ़ना है इसमें कैसे लिए जाएंगे इंक्वा हो गया तो दुबारा नहीं करेंगे पाड़न देना है जो आपने सुना है पुलिस बोलती है कि चलो तुमको सरकारी गावा बनवा देंगे यह सुना है आपने यह सारी कहानी इदर है तीन सुछे से स्टार्ट होती है पाड़न देना इसके लावा इदर और चीज़े हैं कि कि जब inquiry और trial होगी तो court अपने से सवाल कर सकता है कि इन witness को बुला सकता है court को लगता है कि जिसको police accuse बना के लावा कोई और ही असली खिला ली तो कोई और ही है तो magistrate जिसको चाहे order करके court में बुला लेंगे समन बेजेंगे जट से आगए तो टीक नहीं तो warrant बेज के बुला लेंगे तो watch general provision trial inquiry से related इस पूरे चेक्टर में miscellaneous provisions है compounding of offenses है इधार compounding समझते है mutual settlement party settle कर लेती है matter उसको कहते है compounding of offense 320 में है इधार ही इसी में तो इधा chapter miscellaneous प्रवधिन रिखती है नहीं है बाकि general उसके लिए थोड़ा आपका भी इंटर्वी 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 तो उसने read जरूर कर लिजेगा इसके ब्रावधान बहुत ज्यादा important लेकिन यह नहीं है कि अगर मान लेजे attendance रिक्वाइर करा या आप नहीं आये तो क्या हो आई यह सब थोड़ा बैस चीज़े है आई पीसी में भी हमने पड़ा है court justice और public servant की authority के contents related offenses तो वैसी कुछ चीज़ें कि तरह है अगला चेप्टर देखिया judgment इस इंपर्मेशन क्या होता है किस language में लिखा जाता है क्या क्या content होता है वो सारी बात नहीं इदर पर है जो मैंने बताया कि ट्राइल कोट ने कंविट किया हो एकुटल किया हो कुछ भी किया हो उस अपील जाएगी हाइर कोट में हुद अपने जीधिमेंट को दुबारा देखे यही पावर क्रमिल कोट के पास में है रिव्यू करने का सीपिसी में पडाला चेप्टर देखिए के पावरर के सिज्ज़न को तरह है mods-5 में अगला चेप्टर देखिए ट्रांसवर करना है एक जगे से दूसरे जगे ट्रांसवर करना है पूरा भारत जहां से चाहें उठाएं के पूरा चेप्टर इसके बारे में इसके बाद देखिए इसके बारे में ख्यांस करदेंगे कम कर देंगे खताम करदेंगे सेंटेंस उससे चाह्ता है नेक्स चाहर सो चक्तिश्टीर करना यह लागती डिया है जो इधर मैंने बताया थो आपको यह वाली जो बेल है या अलग है इसके अलावा क्योंकि यहां चार्ज शीट फाइल हो गई है अब वाकि उसके अलावा अगर आपको रेगुलर बेल लेनी है तो इस चेप्टर के प्राफधन के हिसाब से आप रेगुलर बेल ले पाएंगे यह जो चेप्टर दिया है 436 उसके बाद the disposal of property से related chapter है कुछ एक दो section पढ़ना है बस जो property अटाच होती है documents वगएरा impound करता है court उनका disposal कैसे होगा कैसे उनको निप्टाया जाएगा कि इसके बाद उससे related प्राफधान है कुछ चीज़ है important अब क्योंकि CRPC procedural law है बहुत सारे rules बताता है यह करना है यह नहीं करना है यह करना यह नहीं करना है अगर उसका violation हुआ तो उसका impact क्या होगा क्या उससे proceeding ratio हो जाएगी या correct करके काम चला सकते है इसके बारे में जानकारी इधर मिलेगी यह जो पूरा चक्तर है irregularly proceeding कि आपने CRPC में प्राफधान किस magistrate को क्या कर हो जाएगी कौन सीसी irregularities है जिससे पर सब्सक्राइट नहीं होगी फूरी कहानी इस chapter में आपको मिल जाएगी अगला chapter देखिए next limitation for taking cognizance of certain offense cognizance लेना है magistrate को yes उसकी समय सीमा जैसे limitation act है civil के लिए कि civil sort किते दिन में फाइल होना चाहिए उसके बाद आपका अधिकार खतम हो जाता है remedy लेने का court से ऐसे ही यहाँ इस chapter में limitation दिये criminal cases की कि occurrence होने के बाद offense कमेट होने के बाद किते दिन में cognizance होना है तो up to three years punishable जो offense है उनीक की limit है तीन साल से उपर punishable जो offense है उनकी कोई limit नहीं है उसके बारे में पूरे प्राध्धान इस chapter में है detail में पढ़ा जाएगा इस अगला chapter miscellaneous है इन हरन पावर है important है दर वाकी miscellaneous दो अब बताईए हाँ कि के पास बिज़ दिया जाएगा और मजिस्ट्रे आगे डिसाइड करेगा कि इसकेस में क्योंकि non-cognizable बहुत less serious होते है ले स्पने डिसाइड करता है और अगर मीश्ट्रेट को लगता है कि नहीं होना चाहिए तो वह investigation order कर सकता है बस permission magistrate की चाहिए, बागी होगा सब कुछ यही। तो भाई साथ यही सिर्पीचर आपने अपने अब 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 आगर ऑपड़ीजर हैं है। पिच्चर बनाई है, अभी तो अंदर छोटी-छोटी जैसे ही है, एक अरेस्ट की पिच्चर अलग हमने देखी, तो ऐसी बहुत सारी पिच्चर हैं, अभी बेल में आपको अलग एक पिच्चर दिखाऊंगा, मैं, कि वो डिफॉल्ट बेल अलग, फिर इन्वेस्टिगेशन जो magistrate करता है, other than trial, वो inquiry और उसके word trial, तो investigation तो चलिए separate है, वो तो आपके थोड़ा समझ में आ गया यहां से, यह जो कहानी अपन ने देखी है, आपके समझ में आ यहां से, अब एक सवाल है मेरा आप से, कि अगर मालीजे पुलिस रपॉर्ट फाइल हो गई है, पुलिस पाइल में नहीं तो हमारा केस और मजबूत हो, को कि investigation कर सकते हैं, कहां दिया है, CRPC यह प्रागधान, 156 में तो power है, कि हाँ आप investigate कर सकते हैं, that's correct, कि हाँ 156 के तहत ही करेगी investigation, बट इस बात का recognition किदार है, 173 clause 8, वो कोई अलग से investigation का power नहीं दे रहा है, यह बात बिलकुल स यह नहीं कि अपने investigation का power खतम हो गया, अभी आप further continue कर सकते हैं, इस तरीके के सवाल interview हम पूछ लेते हैं, तो हमें जब पढ़ना है CRPC, काई दे हम पढ़ना है, pre-man's interview साथ, and not only pre-man's interview, कहीं बाइचांस judge बन गए, तो अधर भी काम करना ही है, काम करना ही जा रहा है, काम करना चाहिए है, तो यह सरफ pre-man's interview नहीं है, यह anyways important है, उसके बाद भी काम आना है, इसलिए जड़ा तरीके से पढ़ी है, हवा में नहीं, चीट, तो यह सारी जो कहानी थी, अब इसमें जैसे मैंने आपको बता रहे है, कुछ-कुछ और चीज़ां बीच में आएंगी, जैसे bail- इसे कहानी 309 में भी आपको मिलेगी, तो अभी और जो वो तार कनेक्ट होते हैं इधर के उदर, वो है अभी CRBC में, और भी कई सारी इस तरीके की चीज़ें यहां आपको देखने को मिलेंगी, Confession अपने आप में एक बड़ा topic है, लगभाग एक class पूरी लग जाती है, मुझे Confession बढ़ाने में से, इतना कुछ है उसमें चानने के लिए, FIR एक बड़ा topic है, बहुत कुछ है उसमें जानने के लिए, अभी तो अपने ब्रीफ में बात कर लेकिए, इंफर्मेशन देते हैं पन पुलीस को, ऐसा नहीं है, उसमें भी कहानिया है, एक ही केस की तिन जगें, FIR हो गई, तब क्या करेंगे, क्या ओफीशली खाने जाके FIR ल information record करने के लिए, FIR करने के लिए, क्या मना कर सकते हैं, बहुत कुछ है, एक एक topic को detail में पढ़ना है, अभी तो मैंने आपको सिरफ ए picture दिखाई, इस CRPC, इस CRPC पढ़ना कैसे और क्या क्या पढ़ना इसके ते, अब आप provision पढ़ेंगे न, तो इस पूरी कहानी कंदरी कहीना क नहीं, वो चीज़ें fit होती जाएं, यह overall picture अगर समझ में नहीं आती है, तो CRPC से subject पढ़ने में कश्ट जादा है, अगर यह समझ में आगया है, तो फिर ज्यादा कुछ नहीं है, चिक, तो अब इसके आगे कहानी अपन discuss करेंगे, कल हम start करेंगे with investigation inquiry trial, अभी मैंने उसको इस के बीच में नहीं लाया हूँ, आज इतना पचा लीजिए, उसके बाद एक दूसरी, इसी में अब division हो जाएगा, क्योंकि इनी में investigation है, कहीं, कुछ inquiry का part है, और कहीं trial चालू हो गई है, उसके बारे में आज बात नहीं करी, उसके बारे में बात करूँगा, कल, कहा investigation, कितना investigation, inquiry, trial, mains का question है, mains में सवाल आता है, investigation, inquiry, trial को differentiate करने का, तो उसको हमें समझना है, कल हम उसके बारे में बात करेंगे, और उसके बाद हम start करेंगे, एक-एक करके provision wise पढ़ना, शुरू के जो chapter है, arrest से पहले तक के, जो आपका दिया हुए composition of courts, क्या-क्या मिला के definition clause, क्या-क्या म से means का generally चालू होता है, तो बहां फिर मैं आपको notes जैसे मैं दे, और CRPC के लिए, किताबे हैं, बटुकलाल है, केलकर है, किताबे हैं, बट उन किताबों को कितना आप grasp कर पाएंगे, that is to be seen, इसलिए यहाँ जब मैं यह CRPC पूरा पढ़ा हुआ, तो मैं आपको एक-एक-ची के notes नहीं है, class notes, और CRPC, CPC में तो वही सब कुछ माले लेना, आपको कहीं जाने की जरुरत नहीं पढ़ेगी, आपको किताब इताब पंसर करने की as such जरुरत नहीं पढ़ेगी, जत्ता मैं यहाँ class में लिखा हूँआ, that would be sufficient for you, वो समझने के लिए भी sufficient है, answer लिखने के पस ये ensure कर लेना, कि रोज class attend करके, वो notes अपने बनाते जाना, उसमें चोक मत जाना, तो आपके पास एक बढ़िया सा end में register तयार हो जाएगा, CRPC, फिर उससे ही पढ़ना है, G1 में जब भी पढ़ना है, चीक, तो एक एक चीज़ के, जहां जहां required है, मैं notes आपको, जहां ज investigation trial बताऊंगा, तो पूरा लिखाऊंगा भी, तो कि ये कहानी ज़्यादा दिन आपके जहन में रहेगी ने, ये तो रह सकती है, बढ़ अब अंदर जब अपन जाएंगे, तो दो-चार दिन के बाद तोड़ जाएगी, अभी new air आ जाएगा, 31st के बाद थोड़ी रुख प जाना की होनी है, वैसे होनी तो नहीं चाहिए, मेरे खाल, आप समझने के बाद, इस चार्ट को ज़रूर आप बना लें अपने पाइस, या फोटो ले लें, जो भी आप करना चाहिए, तो चली, आप स्वाट करते हैं, प्रोवेशन वाइस, चेप्टर 1 के आते हैं, जैसा क हर आप का होता है, चेप्टर 1 बड़ा ही जनरल है, प्रिलिमनरी ये होता है, कहाँ अप्लिकेबल है, CRPC, ये सारी चीज़े हैं, इसमें आएंगी, नाम क्या है, कब कमिन्स हुआ, तो वही बेसिक डेटेल है, चेप्टर 1 निकाल लीजे अपने बेरेक्ट में जरा प्रिलिम पहले जम्मु एन कश्मीर पे नहीं था, लेकिन रिया अप्लिकेबल हो गया है, चीक है, इसके बाद जो प्रोवाइजों में दिया हुआ है, प्रोवाइडिट दाट अप्रोविजिन अप्रोड अधर देन दोस रिलेटिंग तू चेप्टर 8, 10 और 11 देर उफ शाल नॉट अप्लाइ, यह स्पेसिफिक चेप्टर जो है, इसके अलावा जो चेप्टर है, इनको छोड़ के बाकी जो हैं, वो यहाँ एप्लिकेबल जनरल ही नहीं होते, कहां कहां पे, स्टेट ऑफ नागलेंड या ट्राइबल अरिया जनरल ही नहीं होते, आगे दिया है, बड़ दा चीज ध्यान रिखना, स्टेट ऑफ नागलेंड और दूसरे ट्राइबल अरियास में, पूरा सी आरपीसी, अप्लाइबल नहीं होता, स्टेट गर्मेंट चाहे तो, नोटिफिकेशन के थुरू वो करेंगे, सब सेक्शन 3 बहुत जादा इंपरेंट है परी के लिए, इट इसमें से जो definitions important है, वो मैं आपको बताते जाता हूं, यहांसे दो तरीके से सवाल पूछे जाते हैं, section 2 से prelims में, एक तो clauses पूछे जाएंगे, कि यह definition केs clause में, कई बार उस definition का essence भी पूछ लिया जाता है, कि क्या मतलब है इसका, तो जहां जो required है, वो मैं आपको बता देत section 2 clause A बहुत important है, इसमें क्या है भाई, आपका available offense भी यहीं बताया है और non-vailable भी, available offense means an offense which is shown as available in the first schedule, जो schedule जो दिये है, CRPC में, पीछे आप बेरेट में देखेंगे, schedule दिये है, वहाँ पूरा classification है, कि यह offense, कौनसा offense cognizable होगा, कौनसा offense available होगा, कौनसा offense non-cognizable है, कौनसा offense non-vailable है, कि सब यहाँ पर बताया हुआ है, schedule में आपको, तो जो aim and definition है, उस में बस इतना लखा है कि first schedule में, जिनने available बनाया गया है, वो available होगे, और which is made available by any other law, या फिर किसी other law में, अगर किसी act को available, किसी offense को available बनाया गया, इस CRPC के schedule के अलावा भी, जो special laws है, उन में अगर किसी particular offense को available बनाया गया है, तो available माना जाएगा, for the time being enforced and non-bailable offense means any other offense, और non-bailable कौन से होंगे, जो available नहीं है, वो सब के सब non-bailable होंगे, तो यह आपको definition दी है, as such meaning नहीं बताया है, सिर्फ यह बताया है कि available offense कहां mention है, basically होता क्या है available और non-bailable का difference वो भी समझ लीजिए, available offense वो होते है, जिसमें bail is a matter of right, आपको मिलेगा ही, it's not a discretion of court, non-bailable offenses में bail is a matter of discretion of the court, bailable वो होते हैं, जहां आपका right है, आपको मिलनी ही है bail, और जो विक्ती, जो police officer arrest करना है, वो भी bail दे सकता है, court भी दे सकता है, क्योंकि it's a matter of right, लेकिन non-bailable offenses, थोड़े ज्यादा serious nature के हैं, वो सब non-bailable है बailable है, जो less serious nature के हैं, वो बailable है, तो bailable offense में bail is a matter of right, whereas in non-bailable, bail is not a matter of right, it is a discretion of the court, court को लगेगा तो bail देंगे, otherwise नहीं देंगे, अब एक सवाल prelims में और यहां से बनता है, bailable, non-bailable से, कि वो कौन सी situation होती है, जहां in case of non-bailable offense also, bail becomes a matter of right, mandatory bail जिसको करते हैं, वो अपन अभी आप बता सकते हैं, बाकि इसके बारे में आपन बात करेंगे, पिछल अगर आपने वो जो इसकी में बात कर रहा हूँ, introductory video CRPC का देख रखा है, तो you may be knowing that, और मैंने इसको शायद mention किया था, इसके बारे में मैं आके बता हूँ आपको, so this is about section 2 clause A, important है, meaning भी पूछा जा सकता है, available, non-vailable का, और clause तो पूछा ही जाता है, B में दिया है, charge, charge को asset define नहीं किया है, अलग से charge का पूरा chapter है, तो वो हम देखेंगे, इसके definition important नहीं है, सिर्फ clause important है, कि charge किस clause में दिया है, क्योंकि यहाँ define नहीं किया, clause C देखिए, तो याद तो आपको ये भी रखना है, और तो आपको C भी रखना है, C बहुत important है, cognizable offense है, और जैसे A में available और non-bailable दोनों बताए है, C में cognizable, non-cognizable दोनों नहीं बताए है, C में सिर्फ cognizable offense बताए है, so C देखिए, cognizable offense means an offense for which, and cognizable case means a case in which, a police officer may in accordance with the first schedule or under any other law for the timing and force, arrest without warrant, सबसे important चीज़ यह है, उसको underline कर लीजए, arrest without warrant, cognizable offense वो category of offenses है, जिन offenses के case में, police, accused को या किसी भी suspect को बिना warrant के arrest कर सकती है, वो है cognizable offense, जहां police के पास अधिकार होता है, बिना warrant के arrest करने का, दोनों सवाल बनते है, cognizable offense किस clause में दिया है, और होते क्या है, non-cognizable में बिना warrant के, magistrate के order के arrest नहीं कर सकती, but cognizable में कर सकते हैं, that is non-cognizable, जैसा मैंने आपको कहा यह बात ध्यान रखना है, बेलेबल, नौन बेलेबल, दोनों A में दिया है, लेकिन C में सिरफ cognizable दिया है, और L में दिया है, non-cognizable, clauses के question क्योंकि यहां पूछे जाते है, तो non-cognizable का मतलब वो होगा, जहां police बिना arrest के, arrest नहीं कर सकती, य non-cognizable offense means an offense for which a non-cognizable case means a case in which a police officer has no authority to arrest without warrant, बिना warrant के जहां police अरस नहीं कर सकती, वो आपका non-cognizable है, तो C के साथ हमको क्या याद रखना है, to ill याद रखना है, क्योंकि इसमें cognizable है, उसमें non-cognizable, इसके बाद वापस आ जाईए sequence पे, तो sequence is D, complaint, complaint से दोनों तरीके के सवाल बनते हैं, clause का भी question पूछा जाता है, कि complaint किस clause में है, complaint होती क्या है, और इसका explanation भी important है, so complaint means any allegation made orally, ये भी पूछा जाता है, प्री में कि complaint orally होगी या writing में, तो ध्यान रखना दोनों, ये सारी बातें underline करते जाहिए आप, complaint means any allegation made orally or in writing, दोनों तरीके से complaint हो सकती है, orally भी हो सकती है, writing भी हो सकती है, to a magistrate, complaint किसको होती है, magistrate को, ये बात ध्यान रखिएगा, ये प्री में सबाल पूछा जाता है, F.I.R. आप पुलीस को लिखवाते हैं, जब आप सीधे किसी offense, कोई offense commit हुआ है, सीधे इसकी information आप magistrate को दे रहे हैं, तो इसको कहते है, complaint, चाहे police report include नहीं होती, जो 173 में submit करती है police, क्योंकि जब information police के पास आई है, किसी offense की, तो वो investigate, अगर वो offense कुदने से बल है, तो वो खुद से उसे investigate करती है, investigation के बाद एक report बना के magistrate के पास ले के जाते हैं, उसको कहते है, police report जो की 173 में बताई गई है, वो police report complaint नहीं मानी जाएग a report made by a police officer in case which discloses after investigation, the commission of a non-cognizable offense shall be deemed to be a complaint and the police officer by whom such report is made shall be deemed to be the complainant, this explanation को जड़ा brief में समझ लेजे, जाधा आपको ये 155 और 156 पर लेंगे तब समझ में आएगा, but brief इसका आप समझ लेजे, explanation ये कह रहा है, ये होता क्या है, cognizable case अगर है, cognizable case थोड़े जादा serious है, non-cognizable थोड़ without the order of magistrate, investigation भी कर सकती है, लेकिन non-cognizable में ऐसा नहीं कर सकती है, तो मान लीजे, police के पास information आई और prima face ही, वो cognizable case लग रहा था, इन्होंने उस पर investigation किया, लेकिन investigation करने के बाद, police को ऐसा लगा कि case was non-cognizable, तो इस बात की report अब वो magistrate के पास submit करेंगे, जो police report submit करते हैं investigation के बा अगे की कारवाई कैसे होगी, magistrate के through, non-cognizable में हर जगे magistrate आता है, तो ये जो आपकी police report investigation के बाद, आप submit कर रहे हैं, इसको क्या मान लिया जाएगा, इसको complaint consider किया जाएगा, अगर investigation के बाद, ये disclose होता है, that the offense, जिसका ये investigation था, that offense was non-cognizable, in that case, इसको police report की तरह treat करने की इसकी तरह treat किया जाएगा, ये बात अगर आप बहुत जाद आप नहीं भी समझ पा रहे हैं, तो इसके लिए गवराईए, अभी 155-156 में दुबारा इसका जिक्र में करूँगा, और वहाँ शायद आप इस बात को थोड़ा सा और जादा समझ पाएंगे, इसके बाद दे इंक्वाईरी, other than a trial, conducted under this court by a magistrate or court, सीधी बात ध्यान रखना, inquiry का मतलब कौन कंड़र कर रहा है, magistrate या court, court या magistrate, जो भी कर रहे है, other than inquiry, इसको थोड़ा सा न, इस तरीके से, residency type का बताया है, कि inquiry, वो हर चीज है, जो trial से अलग है, trial के अलावा, trial तो करता है, court या magistrate, trial के अलावा, जो भी चीज वो कर रहा है, वो सब inquiry है, basically, जैसे police investigate करती है, case के बारे ने जादा जानकारी जोटाती है, evidence collect करके, similar काम अगर magistrate कर रहा है, तो वो inquiry होता है, trial के अलावा, जो कुछ magistrate केस में कर रहा है, या court case में कर रहा है, वो सब क्या क्या क्यलाता है, inquiry, और यही चीज़ें जब police करती है, तो वो क्यलाता है, investigation, इसके बाद देखिए, next, H, तो G के बाद, H भी important है, investigation, so investigation includes all the proceedings under this code for the collection of evidence conducted by a police officer or by any person other than a magistrate who is authorized by a magistrate on this behalf, investigation कौन करता है, ये बाद थ् Markus deficIES हो जाते है, other person भी हो सकता है, जिसको magistrateई एन करते, कोई दूसरा वक्ति भी police के अलावा भी कोई दूसरा वक्ति investigation कर सकता है, और magistrate से, empowered है, authorized है, तो हमने देखिए लिया है, होता क्या है, collection of evidence होता है, कौन करता है, police या कोई दूसरा वक्ति भी कर सकता है, अगर empowered by a magistrate र इसके बाद L हमने देखी लिया इसके बाद आईए N 2N define करता है offense IPC में तुरंट बताईए comment box में IPC में offense के section में defined है वहां मैंने सारी बाते बताई भी थी आपको कि कैसे CRPC की जो offense की definition है वो थोड़ी जादा broad है IPC की थोड़ी narrow definition है offense की सब मैंने उस section को बताते हूँ आपको बताईए कि किस section में है 40 that's correct 40 में है offense और IPC की offense की definition कहती है हर वो act जो IPC से punishable है वो offense है CRPC की definition थोड़ी जादा broad है 2N देखिए offense means any act or omission made punishable by any law for the time being enforced and includes any act in respect of which a complaint may be made under section 20 तो भाई साब यह आप समझे है कि वहां तो सिरफ यह लिखाता 40 में कि ऐसे acts जिनको punishable बनाता है IPC वो offense माने जाएंगे बट CRPC का section 2N कहता है हर वो act जो किसी भी law से punishable है और वो force में होना चाहिए law law अगर force में है तो किसी भी law से punishable act offense माना जाएगा इसलिए CRPC की जो offense की definition है वो थोड़ी जादा broad है rather than IPC एन माकर आपने इसके बाद आ जाईए R, R होता है police report सिर्फ clause का question आता है क्योंकि आप से पूछा नहीं जाएगा क्योंकि इसको जो detailed है वो है section 173 और वोपन पढ़ेंगे तो सिर्फ report से R याद रखिएगा report 2R में दिया हुआ है police report होती ही क्या है लिखा यहाँ पर भई है police report means a report forwarded by a police officer to a magistrate under subsection 2 of section 173 जो subsection 2 of section 173 में forward करती है police magistrate को उसे police report कहते है इसके बारे में detail में थोड़ा पर देखेंगे जब वो provision पढ़ेंगे तब इसके बाद सीधे mark कर लीजे W इसके बाद आजाएगे 2W summons case this is very important और इसी के साथ आपको पढ़ना है 2X भी इसी के साथ आपको पढ़ना है 2X दोनों बहुत important W और X so W में है summons case क्या होते है summons case summons case means a case relating to an offense and not being a warrant case offense है related होना चाहिए और warrant case नहीं होना चाहिए तो summons case वो है जो warrant case नहीं है कितनी बढ़ी आतरंगे definition बनाई है summons case की दी हुई है हर वो case जो warrant case नहीं है वो summons case है तो इसके लिए देखना पढ़ेगा कि warrant case क्या होता है और वो दिया है 2X में इसलिए मैंने उसके साथ warrant case लिखा है चिक warrant case means a case relating to an offense punishable with death imprisonment for life और imprisonment for a term exceeding two years दो साल से ज़्यादा punishment जिस भी offense का है अगर case ऐसे offense से related है जिसका punishment दो साल से ज़्यादा है वो सारे case होंगे warrant case और जो case warrant नहीं है वो summons case तो summons case automatically हो जाएंगे दो साल या उससे कम imprisonment से punishable वाले समन और दो साल से ज़्यादा वाले सारे warrant case चिक तो ये दोनों clauses भी याद रखिएगा होता क्या है वो भी ध्यान रखिएगा नजरीन कहा रही है कि video stop हो रहा है किसी और का video तो stop नहीं हो रहा है I guess तो बेट आपके इसमें निटवा किशो हो सकता है थोड़ा सा internet connection चेक करिए ये हो गया आपका definition इतने clauses important है ये meaning important है ये सब आपको ध्यान रखना है प्री के लिए वहुँआट important section है section 2 इसके बाद आजाईए आप सीधे section 6 पे अगले chapter पे आजाईए बाकी बहुत जादा important नहीं है बाकी के जो provision है जैसे section 4 आप सिर्फ समझने के लिए जान लीजिए trial of offenses under the Indian penal code and other laws तो भाई CRPC जो है IPC पे भी applicable है और दूसरे laws पे भी applicable है IPC क्योंकि अपना procedure नहीं बताता है इसलिए उस case में CRPC होगा अगर मान लिजे कोई special law आता है जो अलग procedure बताता है तो वो जो अलग procedure अगर मान लिजे कोई contradiction होता है CRPC के provisions में और किसी special law में दिये हुए procedure में in that case प्रविल कौन से करेगा special law का जो procedure होगा वो प्रविल करेगा over CRPC हमेशा है ध्यान रखेगा बागी बहुत जादा प्री के point of view से important नहीं है सीधा आजाए चेप्टर 2 पे Constitution of Criminal Courts and Offices कौन कौन से Criminal Court होते हैं क्या क्या offices होती ही this is very important सबसे पहले देखिए Constitution of Criminal Court and Offices में Section 6 Classes of Criminal Court कौन कौन से Class of Criminal Court होती है Section 6 is very important Section number भी पूछा जाता है और Classes of Criminal Court भी पूछा जा सकते हैं option में देखे So besides the High Court and the Courts Constituted under any law other than this court there shall be in every state the following Classes of Criminal Court High Court के अलाबा और Special Laws में अगर कोई Courts Constitute करे गए हैं उनको छोड़के उसके अलाबा ये Classes of Court हर state में होंगे सबसे पहले है Court of Sessions फिर है Judicial Magistrate of First Class और Metropolitan Area में Judicial Magistrate First Class की जगे होगा Metropolitan Magistrate Third है Judicial Magistrate of Second Class Metropolitan Area में Second Class नहीं होता and last है Fourth Executive Magistrate अब समझे Judicial Magistrate जो आप लोग बनना चाह रहे हैं Executive Magistrate वो होते हैं जो Administrative Services से आते हैं Administration का ज़्यादा काम है Judicial काम उनका जनरली ज़्यादा नहीं होता बट CRPC में उनके रोल है Especially Preventive Actions वगेरा जो है उनमें Executive Magistrate का थोड़ा ज़ादा रोल है इसलिए यहाँ पे Mention किया गया है कि ये भी Class of Magistrate है Executive Magistrate जैसमें DMSDM आते हैं जनरली इसके मैं आपको Hierarchy वगेरा सब बताऊँगा बट वो मैं बताऊँगा अभी Power में जैसे अपन 28-29 पढ़ेंगे न तो मैं आपको पूरा भना के बताऊँगा कि क्या Hierarchy होती है कौन किसके Under होता है किसका कितना Power है वो मैं भी थोड़े देर मैं आपको बताऊँगा तो अगर पूछा जाए कि Apart from High Court कितनी Classes है तो ये Total Classes of Quartz है इसके बाद आजाईए सीधे Section 8 पे सीधे आजाईए Section 8 This is important Section 8 से Pre में 2-3 Question बनते हैं मैं आपको इसका GIST और वो Question बता देता हूँ Section 8 डील करता है Metropolitan Area में जैसा हमने Section 6 में पड़ा इसका जो Clause 2 है कहता है Judicial Minister of First Class and in any Metropolitan Area में Metropolitan Magistrate वहां Judicial Minister of First Class नहीं होगा या आपने Section 6 में देखा अब ये Metropolitan Area क्या होगा उसके लिए देखिए Section 8 तो दो-तीन Question बनते हैं सबसे पहला Section Number का कि Metropolitan Area कि सेक्शन में दिया हुआ है कौन स्टाबलिश करता है तो clearly लिखा है State Government सबसे पहले आप देखिए The State Government May By Notification Declare that As from such date as may be specified in the notification Any area in the state comprising a city or town Underline कर लीजे Whose population exceeds 1 million Whose population exceeds 1 million Shall be a Metropolitan Area For the purposes of this code तो-तीन सबसे पहले Section ध्यान रखिएगा कौन से Section में दिया है Metropolitan Area Section 8 कौन स्टाबलिश करता है State Government करती है किस area को Metropolitan बनाया जा सकता है किस town या city को बनाया जा सकता है जहां कि population exceed करती है 1 million 10 lakh से जाधा population जिस भी शेयर की है उसको बना सकती है State Government Notification से Metropolitan Area बस जानने लाया को बाते इसमें इतनी ही है इसके बाद जो दूसरे sub clauses है उसमें multiple चीज़ें दी है Brief मैं आपको कर देता हूँ वहाँ यह बताया है कि अगर किसी area को Metropolitan Area बना दिया गया है तो अगर उसकी population कम होती है तो फिर उसको change भी कर सकते है अगर किसी area को Metropolitan Area बना रहे है अभी Metropolitan नहीं था और एक case उसमें चल रहा था और बाद में वह Metropolitan Area बन जाता है तो जो initiate हो गया है case वो उस हिसाब से चलेगा जब वो case initiate हुआ था तब वो कौन सा area था मतलब जो initiate हुआ है case उस पे impact नहीं होगा इस बात का कि अब वो area metropolitan हो गया है इस से regarding पूरी बातें दूसरे अब sections में दी हुई है जो exam point of view से as such important नहीं है pre के लिए pre के लिए सिर्फ ये 2-3 सवाल important है जो आपको ध्यान रखने है section number state government declare करती है किस area को declare करती है ध्यान रखने है अब आते हैं अपन courts की तरफ जैसा मैंने कहा ना कि CRPC क्योंकि बता रहा है कि court को try करनी है magistrate है session court ये सब कौन establish करेगा इनमें appointments कौन करेगा ये सारी बातें अब हम पढ़ने जा रहे है section 9 is very important it deals with court of session तो देखिए section 9 court of session कौन establish करेगा एक general बात यहाँ समझ लीजिए सारे इन provisions में कि जितने भी court है उनका establishment generally generally court establish करती है state government और जो appointment होता है जिसका वो generally करती है high court ये common rule है आपको majority of provision में मिलेगा तो section 9 देखिए the state government shall establish court of session for every session division तो भाई अलग-अलग session division होते है इसका districts से directly लिना देना नहीं district दूसरे administrative purposes के लिए बनी है revenue purposes के लिए बनाई गई है criminal courts के लिए session बनाया जाते है हो सकता है दो अलग-अलग जगे के मिला के एक session हो या एक उसमें दो ऐसा हो सकता है common होता है district and session court common भी होता है तो criminal purposes के लिए session division अलग से constitute किया जाता है एक area लेके और वहां का एक session court बनाया जाता है session court establish कौन करेगा तो state government करेगा और subsection 2 important है every court of session shall be presided over by a judge to be appointed by the high court this is very important session court में जो judges बैठेंगे जो session judges होंगे उनका appointment करेगा high court दो बातें यहाँ basically ध्यान रखनी है court established हर जगे majority of provision में आप देखेंगे court establish करने का काम state government करती है appointment का काम judges के high court करती है जो बता रहा हूं उसके करने पूरे याद नहीं करने मैं आपको especially बता रहा हूं section 2 के clauses जो याद करने हो बता दी है उसके बाद 3, 4, 5 से मतलब नहीं था 6 से मतलब था 6 आपको याद करना है 8 आपको याद करना है section number 9 आपको याद रखना है section जो जो बता रहा हूं वो याद रखना है बागी जोड़ दीजे court of session दिया है 9 में ये ध्यान रखियेगा court of session कौन establish करता है और judges का appointment कौन करता है ये देखियेगा बागी के जितने subsection है उनमें फिर और अलग-अलग बाते हैं सी से related है कि additional भी appointment कर सकते हैं एक से काम नहीं हो रहा तो additional session judges भी appointment कर सकते हैं है ना और इन सब को मिला के court of session बनते हैं वो सब बातें बहुत important नहीं है सिर्फ subsection 1-2 important है इसके बाद सीधे आप आजाएए 11 पे 10 में बस इत्ता दिया है subordination of assistant session judge assistant session additional भी बनाए जा सकते हैं और assistant भी additional ध्यान रखना हमेशा equivalent होते हैं additional का power आप देखोगे जितना session judge का power उत्ता है additional का power लेकिन assistant session judge जो होते हैं वो subordinate होते हैं 9 में इसके बाद section 11 और section 11 में है court of magistrate in every district not being a metropolitan area metropolitan area पे भी ये applicable नहीं है metropolitan area कौन सा होते है जो section 8 में बनाया गया है so in every district there shall be established as many courts of judicial magistrates of the first class and of the second class and at such places as the state government में after consultation with the high court by notification specify जितने चाहें उतने court of judicial magistrate first class और judicial magistrate second class establish करे जा सकते हैं establish कौन करेगा तो सेम बाद state government establish करेगी और judges का appointment किस से होगा वो आपका करेंगे high court इसका भी आप proviso भी देखिए ये भी important है फिर अपन subsection 2 पे आते है proviso बहुत important है provided that the state government may after consultation with the court with the high court establish for any local area one or more underline कर लीजिए special courts of judicial magistrates of the first class or second class to try any particular case or particular class of cases लेकि section 11 का general जो provision है वो आप से ही करता है कि state government जितने चाहे एक district में JMFC judicial magistrate first class और JMSC judicial magistrate second class के जितने चाहे court बना सकती है ठीक फिर proviso में लेका है कि special court भी बनाए जा सकते है को deal करने के लिए जैसे आपने क्योंकि अपन कर्मिनल की बात कर रहे है मान लीजे NDPS court अलग बना दिया जो नार्कोटेक्स और वह वाले matter deal करेगा STST के लिए आपने separate offenses against STST उनको atrocities against STST उनको deal करने के लिए आपने एक separate court बना दिया क्योंकि इसके लिए हमने separate special court बना दिया है तो अब यह जो subject matter है इसके बाद देखिए इसके बाद देखिए subsection 2 जैसा मैंने कहा court established करने का काम state government का और judges appoint करने काम हाई court का इसके बाद सीधे आ जाईए 12 पे 12 12 is important Chief Judicial Magistrate and additional Chief Judicial Magistrate इसमें बस इतना ध्यान रखिएगा कि JMFC में ही Judicial Magistrate First Class Judicial Magistrate First Class में से ही एक Magistrate को बना दिया जाता है क्या CJM जिसको हम कहते है Chief Judicial Magistrate इनमें सही जो senior most होता है उसको बना दिया जाता है 12 का subsection 1 देखिए in every district not being a metropolitan area the high court shall appoint a judicial magistrate for the First Class to be the Chief Judicial Magistrate JMFC को ही CJM बना दिया लता है CJM head करता है Magistrates को Magistrates का पूरा supervision किसके अंदर होता है CJM के अंदर अभी power पर पनाएंगे तो वहां मैं आपको पूरा ये hierarchy और category सारा बताऊँगा जैसा मैंने आपको कहा तो वह मैं अभी आपको थोड़ी दिर में बताता हूँ section number ध्यान रखना है इदर बस इसके बाद section 13 special judicial magistrate this is again important आप दो चीज़ों में different समझना section 11 का proviso जो हमने पढ़ा अभी वो एक अलग चीज है वो special court की बात कर रहा था इसका जो proviso है वो special court की बात करना था whereas अगर आप मैं बात करूँ आप से section 13 की section 13 एक अलग बात कर रहा है section 13 बात करना है special judicial magistrate की so ये है special special judicial magistrate और ये किसकी बात कर रहा था ये बात कर रहा था special court की एक specific subject matter को deal करने के लिए JMFC और JMFC के court में से किसी एक court को आपने designate कर दिया अलग से 13 special judicial magistrate एक अलग चीज है the high court may is requested by the central or state government so to do confer upon any person underline कर लिजे इस बात को confer upon any person who holds or has held any post under the government government के अंडर कोई भी ऐसा वेक्ति जिसने state government या central government के अंडर कोई post hold करी हो ऐसे वेक्ति को high court जो है इस government की request पे सारे power दे सकता है जो एक judicial magistrate के होते हैं आज रहता है all or any of the powers comfort or comfort by or under this code on a judicial method of the first class or of the second class in respect to particular cases or to particular classes of cases in any local area not being a metropolitan area किसी specific area में वो सारे power जो जैमर्सी है जैमर्सी को दिये जाते हैं high court अगर state government or central government high court से request करें तो high court किसी ऐसे वेक्ति को यह power दे सकता है जो कोई भी government post hold कर चुका है उसको special judicial magistrate बनाने का power यहां पर high court का है special court अलग है बीटा समझना वो already designated जेमर्सी और जेमर्सी के court है उनको हमने क्योंकि subject matter specify कर दिया है इसलिए वो special court है और यह special judicial में एक ऐसा विक्ति जो गर्मेंट का कोई position hold कर रहा था उसको वन magistrate के सारे power देने लेकिन यहां एक constraint हो जो कि बहुत important है subsection 2 में आप देखेंगे यह बहुत important है such magistrate shall be called special judicial magistrate and shall be appointed for such term underline कर लीजे not exceeding one year at a time एक साल से ज़्यादा के लिए नहीं होगा यह confirmant power का देखे basically मान लीजे कि state government को लगता है central government को की sufficient judges नहीं है इस area में judicial magistrate नहीं है हमारे पास कामी पढ़ रही है बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहा है इसलिए उनका paper crack नहीं हो रहा है और competent judges हमको नहीं मिल पा रहा है क्योंकि बच्चे तो दिन भर बैटके वीडियो देख रहा है उसको आप power confer कर दीजिए लेकन यह कितन के लिए होगा है एक साल के लिए यह सर्फ एक साल के लिए होगा उसके बाद वो खतम हो जाएगा तो कि फिर अगली वाली बैच को chance देना है हो सकता है वो काम के वीडियो देख लेए हो सकता हो पढ़ाई कर लें और इसी लिए सिर्फ एक साल के लिए पावर जन्रली गन पर किया जाता है तो 13 याद रखिएगा इसके बाद सीधे मार्क कर लेजिए अब देखो मैं आपको थोड़ा सा सीक्वेंस बताता हूँ हर सेक्षन आगे इंपॉर्टेंट नहीं है जैसे अपनने 13 तक पढ़ लिया अब 14 तो लोकल जुरोजिक्षन बताता है बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है 15 सब ओडिनेशन जुडिशल मजिस्ट्रेट बताता है यह भी इंपॉर्टेंट नहीं है 16 से आप दिखोगे तो Court of Metropolitan Magistrate की बात है जैसे अपनने Court of Magistrate पढ़ा वैसे 16 11 में अपनने Court of Magistrate पढ़ा वैसे 16 में Court of Metropolitan Magistrate है जैसे हमने Section 12 में Chief Judicial Magistrate पढ़ा CGM वैसे इधर 17 में Chief Metropolitan Magistrate की बात करी गई है और जैसे हमने 13 में Special Judicial Magistrate पढ़ा वैसे ही यहाँ पर 18 में special metropolitan magistrate की बात है बट इन sections को अगर आप बाकी याद कर चुके हैं दूसरी तीसरी बार CRPC पढ़ रहा है और कोई कसा फिर नहीं चोड़ना चाहते हैं तो इन section को याद करने की कोशिश करिएगा अगर आपको अल्रेडी वो वाली चीज़ें याद नहीं है तो प्राइमरली आप उनको करिए जो मैंने especially बताए हैं जैसा मैं आपको अल्रेडी बता चुका हूँ executive magistrate कौन होते हैं तो देखिए in every district and in every metropolitan area the state government may appoint as many person as it things fit to be executive magistrate and shall appoint one of them to be the district magistrate अभी तक अपन क्या पढ़ रहे थे जत्ते भी judges magistrate की appointment है वो कौन करता कर रहा था है यह बात हो रही है executive की और executive की appointment कौन करता है अपने पावर से यहां जैसा मैंने आपको बताया है उस पर अभी अपनाते है इसके अलागा इसमें कुछ भी जानने लायक याद रखने लायक बहुत ज्यादा substantive point है नहीं section 20 में एक इसका subsection 5 आप देख सकते हैं जिसमें लिखा है कि nothing in this section shall preclude the state government from conferring under any law for the timing in force on a commissioner of police all or any of the powers of an executive magistrate in relation to a metropolitan area metropolitan area के relation में police commissioner जो है उस पे भी power confer किये जा सकते है executive magistrate के police commissioner के उटकर भी executive magistrate के power confer किये जा सकते है that's it इसके बाद सीधे आ जाईए 24 पे this is very important अब यहां से वापस परी के बहुत important सवाल है 24 बहुत जादा important है section 24 बात करता है public prosecutor की दो-तीन सवाल बनते है कि section में दिया है public prosecutor कौन appoint करेगा कैसे होगा जो जो सवाल है expressly मैं आपको बता देता हूं देखिए public prosecutor के लिए लिखा है for every high court the central government or the state government shall after consultation with the high court appoint a public prosecutor तो high court के लिए central या फिर state government को करना ही करना है mandatory है शाल लिखा है ठीक तो public prosecutor high court में appoint होगा ही state government या central government जोनों करने से कोई भी कर सकता है and may also appoint one or more additional public prosecutors for conducting in such court any prosecution appeal और other proceeding government के बिहाफ पे case लड़ने के लिए basically public prosecutor का appointment होता है यह आप चांगते है criminal cases में क्योंकि जो proceeding करनी है या जो prosecution करना है वो state को करना है government को करना है क्योंकि society को protect करने की responsibility किसकी है government की है तो government को prosecution करना उसके लिए उसे लोग चाहिए वकील चाहिए तो वो क्या करते है public prosecutor appoint करते है उनका appointment 24 में दिया हुआ हुआ है करेगा कौन तो यह चीज़ क्लियर लिख है लिखी है high court में तो central यह state government करेगा ही इसके बाद इसके लाबा जो question यहां अगला बनता है वो subsection 5 से बनता है यह बहुत important है public prosecutor के appointment के लिए जो panel बनाया जाता है वो कौन prepare करता है तो subsection 5 देखिए no person shall be appointed by the state government as the public prosecutor addition public prosecutor for the district unless his name appears in the panel of names prepared by the underline कर लिए district magistrate under subsection 4 subsection 4 में जो दिया हुआ है कि DM के panel से आपको appointment करना है जो panel बनाया है DM ने जो पैनल बनाया वो in consultation with session judge बनाया है 4-5 को आप पढ़ेंगे तो उसमें यह दिया basically इस कहानी को समझ देजए कि हो क्या रहा है public prosecutor का एक तो होता है regular cadder जहां एक regular cadder के through appointment होते हैं जहां यह regular cadder नहीं है वहाँ appointment public prosecutor का कैसे होगा DM जो भी lawyers के नाम है उसका एक panel prepare करेगा और यह काम होगा in concurrence with in consultation with session judge जो subsection 4 में दिया है session judge के साथ consultation में DM name of lawyers prepare करता है panel prepare करता है उन में से किसी का appointment state government करती है as a public prosecutor उन में से किसी वक्ति का जिसका नाम उस DM के list में तो दो-तीन सवाल यहां पूछे जाते हैं कि अगर regular cadder नहीं है तो जो panel prepare होना है जो वो कौन करेगा तो वो DM करेगा ठीक public prosecutor कि section में पॉइंट होता है यह ध्यान रखियेगा और panel prepare करना है तो वो कौन करेगा यह बहुत important question है इसके बाद सीधे आजाए subsection 7 इस बहुत ही जादा important है यह a person shall be eligible to be appointed as a public prosecutor और अधिशन पॉब्लिक यह सबसे important सवाल है कम से कम seven years of practice चाहिए अगर आपको बनना है क्या public prosecutor अगर बनना है तो कम से कम साथ साल की practice as an advocate चाहिए यह सबसे important सवाल है तो प्री के दो-तीन सवाल हो गए सबसे पहला किस section में दिया है public prosecutor पैनल अगर prepare करना है तो कौन करेगा DM करेगा advocate का eligible होगा public prosecutor बनने के लिए कम से कम साथ साल की practice करी हो ऐसे ही subsection 8 भी बहुत important है यह बात करता है special public prosecutor की state government special public prosecutor भी appoint करेगा और यह जो special public prosecutor है इसके लिए चाहिए practice 10 साल की 10 years यह भी बहुत important है not less than 10 years subsection 8 में लिखा हुआ है जैसे हमने special court बनाये specific subject matter को deal करने के लिए ऐसे ही specific subject matter को deal करने के लिए special public prosecutor बनाये जाते हैं और उसके लिए चाहिए हमें 10 साल की practice ठीक तो यह दो चार सवाल जो है बहुत important है यहां से इसके बाद सीधे आईए 25 25 is equally important बहुत जाधे important है 25 बहुत जादे इंपोटन है 25 बहुत करता है assistant public prosecutor की अब इस section 25 में देखिए क्या क्या question बनते हैं अभी हमने बात करी public prosecutor की और public prosecutor के लिए तो practice चाहिए बिना उसके आप नहीं बन सकते इसलिए जो ADPO या APO का exam होता है assistant prosecution officer होता है APO यह ADPO वही चीज़ है कि यह assistant होता है public prosecutor के लिए तो क्योंकि 7 साल की practice चाहिए after graduation आप जिस exam में अपियर होते हैं सरकारी वकील कि वह assistant होता है उसके बारे हैं 25 में दिया है तो देखिए the state government shall appoint in every district appointment कौन करेगा एक तो section number याद रखिए appointment करेगा state government बनाएगी हा district में एक assistant public prosecutor या उससे जाधा बना सकती है इसके बाद बने बहुत important नहीं है central government के लिए obligatory नहीं है mandatory नहीं है चाहे तो बनाए या तो ना बनाए यहां important है subsection 2 और 3 यह बहुत important है अब इसका जो subsection 2 है यह आपको clearly कह देता है कि police वाला जो है police officer जो है यह eligible नहीं है assistant public prosecutor बनने के लिए लेकिन subsection 3 इसके बारे में एक exception बताता है वो condition बताता है कि कब police officer को आप assistant public prosecutor बना सकते हो so subsection 3 देखिए where no assistant public prosecutor is available for the purposes of any particular case underline कर लीजे the district magistrate may appoint कौन करेगा DM किसी और जहां public prosecutor available नहीं है assistant public prosecutor जहां available नहीं है DM वहां किसी भी वेक्ती को assistant public prosecutor appoint कर सकता है लेकिन हमने subsection 2 में पढ़ा है कि police वाला तो appoint नहीं होगा तो 3 उसके exception बताता है कि police वाला कब होगा so यहां लेका है that district magistrate may appoint any other person to be the assistant public prosecutor in charge of that case 2 कह रहा है कि police वाले को आपको नहीं बनाना है assistant public prosecutor लेकिन subsection 3 कह रहा है कि किसी भी वेक्ती को DM बना सकता है आप किसी भी वेक्ती में तो सावा जाएंगे पुलिस वाला भी आ जाएगा तो उसके लिए प्रवाइचो देखिए प्रवाइड थाट पुलिस officer shall not be so appointed first if he has taken any part in the investigation into the offense with respect to which the accused is being prosecuted पहली condition है अगर किसी police officer को assistant public prosecutor बनना है तो पहली condition है कि उस police officer ने investigation में part ना लिया हो उस case के जिस case के लिए उससे assistant public prosecutor बनाया जा रहा है उस case के investigation में part ना लिया हो और इसके बाद है second if he is below the rank of inspector, inspector की rank से कम का है तब भी नहीं बनाया जाएगा और अगर investigation में part लिया है तब भी नहीं बनाया जाएगा करते हुए that is 25 बहुत important है इसके बाद 25A this is also again important 25A भी important है काफी जाधा section number भी याद रखिएगा direct rate of prosecution की बात करता है 25A कौन बनायेगा कौन होगा eligible कौन होगा क्या काम होगा सारी बात ने है दो तीन question important है 25A से the state government may establish a direct rate of prosecution consisting of a director of prosecution as many deputy director of prosecution as it think fit तो बनायेगा कौन state government establish करेगा direct rate of prosecution यह पूरे state के prosecution को head करने के लिए basically होता है direct rate of prosecution और जितने चाहे deputy director बना सकते हैं कौन विक्ती eligible होगा यह director of prosecution बनने के लिए तो उसके लिए देखिए subsection 2 में दिया है अब वसंचाल भी eligible to be appointed as a director of prosecution और a deputy director of prosecution only if he has been in practice underline कर लीजे as an advocate for not less than 10 years जो special public prosecutor की requirement ती same requirement है director of prosecution बनने के लिए 10 साल की practice चाहिए कम से कम and such appointment shall be made with the concurrence of the chief justice of the high court high court के chief justice के concurrence में होगा यह appointment director का वाकि subsection 3 और onwards बताया कि यह काम करता है जो prosecution department जो home department है उसके अंदर यह directorate of prosecution काम करेगा सारे जितने भी prosecution officers होंगे public prosecutor additional public prosecutor assistant public prosecutor वो सब इसके under काम करेंगे यह बताया वो सब subordinate होंगे directorate of prosecution की यह आपको subsection 5 बता देता है 8 एक mark कर लीजिया बहुत ज्यादा important तो नहीं है बट थोड़ा से कभी यह पूछा जा सकता है subsection 8 the provision of this section shall not apply to advocate general for the state while performing the function of a public prosecutor advocate general पे इस section के provision apply नहीं हो कहने का मतलब हमने क्योंकि यह लिख दिया कि director of prosecution के subordinate होंगे बाकी सारे prosecutors बट अगर advocate general state के बहाफ पर plead कर रहा है तो वो इस director of prosecution का subordinate नहीं होंगा क्योंकि advocate general जो post है वो constitutional post है वो constitutional body है advocate general इसलिए वो इसके अंडर खान नहीं करेंगा यह provision इस section के उस पर applicable नहीं होंगे यह और एक important बात इसके अब यहां में आपको वो चीज़ें बताऊंगा जो मैं हिरार की आपसे बात कर रहा था हिरार की जिसके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा था वह हम पढ़ेंगे इस chapter 3 में power of courts दिया हुआ है देखिए हमने अभी classes of court पड़ा section 6 नहीं में बताया कितने तरीके के high court के लावर courts होंगे अब हम जानने जा रहे हैं इनके powers क्या क्या है या फिर कोई दूसरा court जो first schedule में mention है कि ये वक्ति ट्राइल कर सकता है वो होगा इसका proviso important है कि रेप के जितनी भी ट्राइल होंगी रेप से related जितनी भी आप section देखके आब आपको IPC recollect होना चाहिए हमने पूरा IPC पड़ा है तो proviso में ने section mention है 376 और उसके सारे variant और रेप का punishment बता रहे है तो रेप की जो भी ट्राइल होगी इसके लिए एक शाल भी ट्राइब आपके केबल बाया court presided over by a woman जहां तक संभव हो उसका proceeding officer कौन होगा रेप की ट्राइल का woman जज होनी चाहिए है इसके बाद subsection या clause B जो है इसका जो 26 का clause B है any offense under any other law shall when any court is mentioned in this behalf in such law be tried by such court and when no court is so mentioned may be tried by high court और any other court तो देखिए special law में अगर कोई mention किया गया special court अगर कोई mention किया गया special law में तो वो try करेगा और अगर mention नहीं है in that case special laws होते हैं उसमें अलग से बताया गया है कि किसको try करनी है तो यह तो basic detail है यहां से सवाल सिरिफ important है आपका वह प्रभाईशर वाला कि juvenile होगा कौन दो तीन सवाल है 27 में एक तो section number दूसरा juvenile कौन होगा 16 साल तक का बच्चा juvenile होगा इस purposes के लिए और court of chief judicial magistrate को आप mark कर लिए section 21 में court of chief judicial magistrate CGM का जो court होगा वो especially empowered वो माना जाएगा juvenile cases को try करने के लिए उसका jurisdiction होगा generally CGM का होगा या फिर जो अलग से court बनाया गया है उसके बारे में भी 27 बात करता है और by any court specially in part under the children's act children's act में अगर अलग से बनाया गया है तो वो होगा तो या तो CGM या फिर आपको sum up कर दूँ यहां जो सारी बात ने 28 और 29 में बताई गई है उसी से मैं आपको hierarchy समझा देता हूं और वो पूरब तो देखिए starting from high court 28 बात करता है देखिए कई बार यह सवाल आता है कि highest court criminal court कौन सा है इंडिया में तो वो तो supreme court है बले वो court of appeal है लेकिन highest court तो supreme court है आपके यहां तो वो तो supreme court ही होगा अगर objective सवाल पूचा जाता है बाकि जो trial के matter की बात है तो यहां high court से start किया है और high court का एक में लिख देता हूं hierarchy और उसके बाद आपके power तो high court तो भाई सब बहुत ही अलगा आ लिए high court तो state में सबसे बड़ा court है power के sense में जिसके हम बात कर रहे हैं कि कितना court का power है power के sense में तो देखिए दो तरीक से होता है jurisdiction या power के बात करते है तो एक होता है territorial jurisdiction उसके लिए अलग से दिया है कि किस offense में किसका territorial jurisdiction आएगा उसके लिए separate chapter S.E.R.P.C. में और जिस area के लिए बना जाता है उतने geographical area में power होता है लेकिन हम यहां इस chapter में जिस power की बात कर रहे हैं वो इस sense में कर रहे हैं कि punishment कितना दे सकता है यहां इस particular 28-29 में जो हम power की बात कर रहे हैं वो इस sense में कर रहे हैं कि एक particular court या magistrate कितना punishment दे सकता है उस sense में तो high quote के लिए लिखा है any sentence, कोई भी sentence जो authorized by law हो, जो law में prescribed हो maximum, वो sentence दे सकता है high quote, any sentence, ठीक ये धान रखिये ला, जो भी highest available in law में high quote वो sentence दे सकता है, इसके बाद आते हैं पन, structure of session की अगर मैं बात करूँ, तो उसमें होता है सबसे पहले एक तो session judge, और एक होता है additional session judge, इनका same है power, session judge और additional session judge, इनका power कितना है, तो same इनके लिए भी है any sentence, कोई भी sentence ये दे सकते हैं, वो जैसा मैंने कहाता है additional वाला हमेशा बरावर power रखता है, तो कोई भी sentence हो सकता है, लेकिन एक condition है additional session और session judge में, कि अगर मालने जिए इन्होंने death penalty दी है, तो it is subject to the confirmation of high quote, session judge है additional session judge के प power है, जो भी law में authorized punishment है maximum, जिस भी offense के लिए वो दे सकते हैं, लेकिन अगर है death sentence दिया है, तो उसका execution तब तक नहीं होगा, जब तक high quote से confirmation ना हो जाए, ये एक चीज़ यहाँ पे additionally mention करी गई है, जो आपको ध्यान रखना है, it is subject to confirmation by the high quote, इसके बाद आते हैं अपन assistant session judge, assistant session judge का जो cover बताया गया है, वो है आपका up to 10 years, आप उसको पढ़ेंगे, तो आपके समझ में आएगा, it is up to 10 years of imprisonment, फाइन कुछ भी दे सकते हैं, जो दिया है, so 10 साल तक का imprisonment आपका assistant session judge दे सकता है, जैसा मैंने कहा, additional equivalency होता है, इसलिए बराबार power है, assistant जो था वो subordinate होता है उसका power कम है, इन तीनों को मिला के, generally अपन कहते है, court of session, court of session जो होता है, वो इनको मिला के होता है, इसलिए जो section 9 था, उसमें सब कुछ दिया था, court of session कहां दिया था, section 9, तो इन सब के बारे में वहाँ बात करे गई हो, 10 ने बताया है कि assistant जो हो subordinate होंगे, बड़ इसको collectively कहत कहते है, court of session, इसके बाद आप आते है, नीचे, आप 29 पे आएंगे, जो magistrates की बात करता है, तो उसके कहांनी ऐसी है, कि magistrates में सबसे उपर होता है, आपका CJM, इसका power बताया है, जो मैं आपको बता जुका हूँ, section 12 में दिया है, CJM के बारे में, अच्छा एक चीज और simultaneously ध्य और इसका जो power है, punishment देने का, this is 7 years, up to 7 years, not exceeding 7 years हर जगे लिखा है, so this is up to 7 years, imprisonment ये दे सकते हैं, दोनों, चाहे वो CJM हो या CMM, क्योंकि आप 29 का, subsection 4 देखुगे तो वहां लिखा है, कि जो CJM का power है, वही CMM का है, और जो JMFC का power है, वही MM का है, तो वो चीज में आपको इसल judicial magistrate first class, JMFC, और metropolitan area में आ जाएगा आपका MM, metropolitan magistrate होता है, JMFC की जगा, इसका जो power है, that is up to 3 years imprisonment है, तो imprisonment की बात करें, तो up to 3 years, और fine की भी इनकी limit है, तो इनकी limit है, 10,000, 10,000 तक का ये fine लगा सकते हैं, चिक, 3 years imprisonment और 10,000 तक का fine, इसके बाद hierarchy में नीचे होते हैं, judicial magistrate second class, मत्रदेश में अगर आप बनते हैं, तो आप JMFC, UP में भी अगर आप बनते हैं, initially आप JMFC ही बनते हैं, judicial magistrate second class, उसके बाद आप JMFC होते हैं generally, और metropolitan area में तो ये rule ही नहीं है, वहाँ सिरफ CMM और MM होता है, इनका जो jurisdiction है, that is up to 1 year, imprisonment जो दे सकते हैं, वो up to 1 year है, और fine जो अब इनको collective अपन क्या कहते है, इनको अपन कहते है, court of magistrate, court of magistrate, court of magistrate, इनको कहा जाता है, court of magistrate, ठीक, तो ये हैं आपके, ये हो गया court of session, ये हो गया आपका court of magistrate, इसमें ये officers, इनके ये powers, that's how 28 and 29 comes to an end, और ये बहुत जादा important है, इधर Supreme में बिलकुल सवाल पूछे जाने कि सो प्रतिशत संभावना होती है, कि एक आतका तो पूछे लेंगे, CGM का पूछे लेंगे, MFC का पूछे लेंगे, Assistant, Session, Judge का पूछे लेंगे, ये बहुत जादा important है, इस सवाल आपको बिलकुल मिल जाते है, इसके बाद आईए section 30, ये बहुत जादा important provision है, section 30, जो है, this is very important, so section 30, sentence of imprisonment and default of fine, अब अगर आपने IPC की classes attend करी है, तो जो section 30 का head note है, इस से आप वाक्यस है, इसके बारे में आप जरूर जानते हैं, इसलिए मैं ये मान के आगे बढ़ रहा हूँ, कि भाई, जो यहाँ पे sentence दिया हुआ है, जो section 30 में हम पढ़ने जा रहे हैं, मैं ये मान क के चल रहा हूँ, कि आप आगे का already, IPC जो हमने पढ़ा था, default of payment of fine, वो बिलकुल आपने पढ़ा हुआ है, वो मैं मान के चल रहा हूँ, इधर पर कि आपने वो वाला already पढ़ लिया है, जो हमने पढ़ा था, punishment वाला जो chapter 3 उसके बारे में, so इधर पर थोड़ा समझना, section 30 क थोड़ा से समझना कि ये कहना क्या चारा है, और कैसे ये दोनों correlate होता है, क्योंकि यहां से थोड़े से application-based सवाल भी बनते हैं, आपको application-based सवाल पूछे जाएंगे, और वहां आपको दोनों apply करना पढ़ेगा, वहां पे आपको CRPC भी apply करना पढ़ेगा, और वहां पे such term of imprisonment in default of payment of fine as is authorized by law, जो भी law ने authorized किया है magistrate को, वो यहां पे रक्ती कर सकता है, ये चीज यहां दी हुई है, जो भी magistrate को हमने अभी जो पढ़ा 28-29 में जो power है, वो आप देख सकते हैं, इसके बाद है provided that the term, this is very important, जैसे इसका clause A है, is not in excess of the powers of the magistrate under section 29, लेकिन हम ये तो कह र जाना है, ये वो बात चल रही है, आप fine नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए आपके ओपर imprisonment लगाया जाना है, वो कितना होगा, इस ते reddit IPC में आपने already जैसा की जाना जाना है, तो यहां पे जो आप default के case में जतना लगाएंगे, that should also not exceed the power of a magistrate, magistrate का जो power है, उससे जाधा वो नहीं होना चाहिए, और similar provision आपको IPC में भी मिलता है, तो दोनों का correlation थोड़ा सा अपन देखने वाले है, so यहां सबसे पहले, A में तो इतना ही दे दिया है, कि जो authorized उससे जाधा नहीं होगा, B देखिए, shall not where imprisonment has been awarded as part of the substantive sentence, exceed one-fourth of the term of imprisonment which the magistrate is competent to inflict, अब यह बात ध्यान दे punishable with imprisonment as well as fine, और वहाँ पर fine ना देने के लिए आपको अपके उपर imprisonment लगना है, आपको imprisonment दिया जाना है, वो कितना हो सकता है, तो IPC में हमने देखा था, यहां लिखा था one-fourth, किस बात का one-fourth, offense के लिए जो prescribed है one-fourth, कौन सा prescribed, maximum का one-fourth, उस offense के लिए जो maximum punishment prescribed है, उसका one- one-fourth of the competency of magistrate, competency of magistrate, का one-fourth, अब यहां एक conflict आ सकता है, कि जब दोनों को अपने को चेक करना है, तो कैसे करोगे, जिसे मान लिए CJM है, अब CJM का जो maximum है, वो seven years है, मान लिए जिए, just for an example, कि एक CJM को अगर ट्राइल करनी है, किसी थिफ्ट के offense की, और उसमें उने default of fine के लिए imprisonment देना है अगर, तो वो कितना होगा, तो अगर अगर अपन CRPC देखेंगे, तो CJM का maximum तो 7 साल है, उसका one-fourth, लेकिन अगर अगर अपन IPC देखेंगे, 65 में, तो यहां लिखा है, 3 साल का one-fourth, तो कि a theft का maximum punishment, 3 साल है, उसका one-fourth, तो applicable कौन सा होगा, जो भी कम इस तरीके के application-based question इदर आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए दोनों का वो जो comparison है, 65 का और section 30 का, this should be kept in mind, ठीक है, तो भाई, यह जो मैंने आपको बताया था, शायद यह जो अपरेचिब जी मैं पहली बार आएं क्लास में, मैंने आपको यह चीज बताई थी, कि this is not a revision, अ अगर आप कड़ चुके हैं, आपको सब आता है, तब तो यह class बहुत जादा आपके लिए significance की नहीं है, और MP, ADPO के जो मैंने live lectures लिये थे, उसमें मैंने revision ही करा है, दो class में CRPC खतम है, उसमें पूरा, तो अगर आपकी preference या आपकी priority वो है, तो आप वो CRPC के सिर्फ दो lecture है, इसमें पूरा CRPC complete है, you can watch that as well, अगर आपकी requirement वो है, तो, this is for some other requirement, जोनोंने बहुत basic preparation भी जोनोंने नहीं की है, this is for them, that's why it is named as a crash course, rather than revision, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चें जोनोंने CRPC कभी पढ़ा ही नहीं है, दंग से, उन्हें समझ में ही नहीं है provision का मतलब, that's why I am going in that pace, और जैसे IPC में भी, जो MP, ADP के लिए कराया था, that was revision, दो क्लास में पूरा IPC खतम, लेकिन वहाँ मेरे पास scope नहीं था, ये समझाने का, कि culpable homicide होता क्या है, और murder क्या होता है, वो समझने के लिए आपको crash course वाली क्लास ही देखनी पढ़ेगी, तभी आपको वो conceptual clarity आईगी, अब ये जो दोनों का distinction मैंने अपको भी समझाया, section 30 CRPC और IPC का 65, ये उस CRPC की क्लास में इतने धंग से मैंने नहीं पढ़ाया है, क्योंकि purpose अलग है, तो आपका जो purpose है, accordingly you can select कि हमें क्या चीज़ देखनी है, चाहिक है, so there is difference, there is difference in the purpose of the thing, चाहिक है, इसके बाद आते हैं, अरे ठीक, I don't, I'm not worrying about that, कुशान, मैं बिल्कुल वरीड नहीं हूँ, उस चीज़ बटे मेरे को बता है, मैं क्या कर रहा हूँ, अभी अगर आफ, जैसा मैंने का न, एक CRPC की क्लास है, और कौने दो गंटे में सिर्फ ये बता है, कि CRPC पढ़ा कैसे जाता है, तो purpose अलग है, foundation अलग है, उन बच्चों के लिए जन्हें एकदम बेसिक से स्क्राच से तैयारी करनी है, उनके लिए foundation है, purpose की बात है, वो clarity होनी चाहिए आपके जहन में, तभी आप कुछ गेंट करपाएंगे, otherwise तो मश्किल है, इसके बाद आईए आप, अच्छा, ये एक चीज हो गई अब उपर हमने कह दिया कि जहां offense punishable था with imprisonment as well as fine, वहां हमने बोल दिया कि in default of fine अगर आपको imprisonment देना है तो वो कितना होगा या क्या होगा, तो वो जो होगा आपका one-fourth होगा competency of magistrate के हिसाब से, लेकिन subsection 2 ज़रा पढ़िए, ये कहता है, the imprisonment awarded under this section may be in addition to a substantive sentence of imprisonment for the maximum term avoidable by the magistrate under section 29, और उपर अगर आप देखें, जो provisor में a लिखा है, अब दोनों के बीच का थोड़ा सा comparison हमको समझने की ज़रूरत है, provisor में जो clause a लिखा है, और जो subsection 2 लिखा है, इन दोनों के correlation को ज़रा समझिए, क्योंकि a कह रहा है, is not in excess of the powers of the magistrate under section 29, जो भी आप default के बदले मे imprisonment देने वाले है, it should not exceed your power, आपका जो 29 में पावर है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जब कि subsection 2 कह रहा है, कि अगर आपने substantive sentence भी दिया है, और default of fine के बदले में भी आप imprisonment दे रहा है, it can exceed your power, आप 29 में जितना authorized है, उससे ज़्यादा दे सकते हैं, subsection 2 basically ये कह रहा है the imprisonment awarded under this section may be in addition to a substantive sentence of imprisonment for the maximum term available by magistrate under 29, तो भईया यहाँ उससे ज़्यादा देने की बात कर रहा है, अब इन दोनों के बीच का difference क्या है, अरे चलिया आप इतर आ जाईए, आप उस comparison में मच जाईए, आप इस comparison को समझिये, ये ज़्यादा जरूरी है, ठीक है, उस लडाई में म पड़िया, ये जो बात चल रही है, ये सब हमारा ही create किया है, ठीक है, अब बात करेंगे इसके बारे में, यहाँ देखिया आप ये comparison देखो आप ये आपके लिए ज़्यादा जरूरी है, clause A और subsection 2 समझना, clause A जो बात कर रहा है कि यहाँ जो आप punish कर रहे है, section 30 में जो default के case में देने वाले है, जो default के बदले में देने वाले है, जैसे माल लिजिये, किसी एक sentence में, एक magistrate ने 3 साल का imprisonment दिया, जो की normally वो दे सकते थे, माल लिजिये, 3 साल तक का imprisonment दिया है, plus fine लगाया है 5000 रोकेटा, अब बंदा अगर fine नहीं देगा, तो default के case में उन्होंने imprisonment क से जादा नहीं दे सकते, माल लिजिये, JMFC कर रहे हैं, इसकी try, तो JMFC का पावर 3 साल है, उससे जादा आप नहीं दे सकते, तो ठीक है, आपने माल लिजिये, 2 साल दे दिया, माल लिजिये, आपने 2 साल दे दिया, या आपने 3 ही दे दिया, whatever, अब subsection 2 यह बता रहा है, कि आपके 5 साल, which exceeds the power of JMFC, अब यह 5 साल तो जादा हो गया, यह बात subsection 2 actually कह रहा है, कि यह दोनों मिलाके exceed कर सकता है, लेकिन जो clause A है, वो expressly किस के बाद कर रहा है, इस default की, इस 5000 के बदले में किता दे सकते हैं, तो उसमें आपको 3 से जादा नहीं देना है, अगर आप JMFC हैं, तो 3 से जादा नहीं देना है, लेकिन जो aggregate होगा, जो overall होगा substantive punishment plus in case of default, दोनों मिलाके आप exceed कर सकते हैं, ठीप, so that's what subsection 2 is, section 30 इतना मजात नहीं यह जनता नहीं लिया है, तो इस बात को ज़रा थोड़ा समझना, इसके बाद आते हैं अपन section 31 पे, यह है sentence in cases of conviction of several offenses at one trial, यह भ होता है, वो भी पूछा जाएगा, तो इसका जो पूरा provision है, इसको मैं आपके लिए summarize कर दूँ और इसका मतलब समझना बहुत जरूरी है, आपको 31 का, so देखिए, section 31 basically बात कर रहा है, ऐसे convictions की, जहां एक वेक्ती को convict किया गया है, several offenses के लिए, एक ही trial में, अलग-अलग offenses के किया गया, तो punishment अलग-अलग है, अब एक सवाल ही आता है, कि वो punishment run कैसे करेंगे, concurrently run करेंगे, या फिर consecutively run करेंगे, consecutively का मतलब एक के बाद एक run करेंगे, या फिर एक साथ run करेंगे, तो उस पे section 31 का ये कहना है, कि generally वो एक के बाद एक, जैसे मान लिजे, एक same trial में, एक person को, एक offense के लिए सजा दी गई तीन साल की, एक offense के लिए सजा दी गई दो साल की, और एक offense के लिए सजा दी गई एक साल की, तो अब ये punishment run कैसे करेंगा, क्या वो पहले तीन साल रहेगा, एक particular offense के लिए, उसके बाद दो साल और रहेगा, दूसरे offense के लिए, उसके बाद एक स इसके लिए एक साल, क्या टोटल इतने साल जेल में रहेगा, या फिर हम ये कर लें, कि भाई ये जो शुरू के तीन साल है, इसी में आप, क्योंकि दो साल भी आप रहे और एक साल भी, जब आप पहले साल एक जेल में रहे, तो हम ये माल लें, कि एक साल इसका आपने बिता ल तो general rule under 31 would be कि इस तरीके से run करेगा, पहले तीन साल, फिर दो साल, फिर एक, that will be the general rule, लेकिन अगर साथ में run कराना है, तो court जो convict कर रहा है, वो order में ये बात specify करेगा, कि जब multiple offenses के लिए trial चली है, तो जो punishment run करेंगे, वो साथ में, एक साथ run करेंगे, ये बात court अगर specify करता है, तो applicable है, otherwise ने, otherwise एक के बाद एक, भी run करेंगे, इसके अलावा जो important question, prelims के यहां से है, ये है subsection 2, और subsection 2, aggregate punishment की बात करता है, क्योंकि same trial में आपने अलग-अलग offenses के लिए punish किया है, अब जैसे इसका आपन example ले रहे है, मान लिजे ये trial JMFC ने करी है, तो JMFC एक offense के लिए maximum 3 सा punishment दे सकते हैं, तो इन्होंने total तो 3 offenses के लिए convert किया है, एक विक्ति को same trial में, अब total punishment तो 6 साल का हो गया, total punishment 6 साल, जबकि JMFC का तो maximum power जो हमने पढ़ा 29 में, वो सिरफ 3 साल है, तो क्या JMFC को इसकी trial करने के बाद, अपने उपर वाले magistrate को भेजना पड़ेगा, CGM को भेजना प देखिये, subsection 2, in the case of consecutive sentences, it shall not be necessary for the court by reason only of the aggregate punishment for the several offenses being in excess of the punishment, which it is competent to inflict on conviction of a single offense to send the offender for trial before a higher court, सिर्फ इसलिए कि aggregate punishment आपकी competency से उपर जा रहा है, इसलिए आपको case transfer नहीं करना पड़ेगा, आप दिल्कुल उसमें punishment दे सकते हैं, हाँ, बस single offense इसके लिए आप punish कर रहे हैं, वो आपकी competency के अंदर हुना चाहिए, इसका प्रवाई जो बहुत important है, यहां से सवाल पूछा जाते हैं, so provided that, in no case, shall such person be sentenced to imprisonment for a longer period than 14 years, this is very important, जो aggregate के हम बात करने है, total कित्वे साल जेल में, 14 से जादा नहीं होगा, अगर आपने एकी ट्राइल में लग-लग offenses के लिए गन्विट किया है मतब सारी, एक साल आपकी जो competency है, offense के लिए punish करने की, उसके double से जादा नहीं होना चाहिए, जैसे, JMFC की competency है, 3 साल, तो total मिला कि जो aggregate punishment ही एक ट्राइल में दो सकते हैं, it should not exceed 6 years, twice the competency of the magistrate, जतना आप competent हैं, उसके double से जादा नहीं, यह चीज, और यह जो दूसरी चीज, 14 years वा 20 हो जाएगा, लेकिन provision जो A लिखा हुआ है, वह वह applicable होगा, aggregate punishment 14 सल से जादा नहीं होगा, so this is the provision, यह है आपका 31, which is quite important, बहुत important है यह, इसके बाद 32 से लेके आप छोड़ दीजिए, 35 तर, chapter 4 पर आईए, Pagos of Superior Officers of Police, अब यह थोड़ी सी ऐसी चीज है हो, जो आपको बताय चीज है, उसके अलावा भी कुछ चीजे हैं, जिनका ध्यान रखना है, जो चीजे हो नहीं है, उसी से related यह chapter 4, इसका जो A part है, यह अलगलग part में divided है, इसका जो A part है, यह power of Superior Officer of Police है, बहुत जादा important नहीं है, exam point of view के लिए, बस इसमें इतना लिखा है, कि Officer in Charge of Police Station जो है, उस territorial jurisdiction जादा होता है, और Office and In Charge of Police Station का territorial jurisdiction सिर्फ अपने Police Station के territorial boundaries में, तो Superior Officers के लिए 36 expressly कहता है, कि उनके पास वो सारे power, उस पुरे territory में होंगे, जिसके वो in charge है, जो powers Police Officer in charge होते हैं, इसके बाद जो second part है, यह important है, aid to the Magistrate and the Police, this is important, कब आप bound है, Magistrate या Police की मदद करने के लिए, आपने Offense-Offense Commit नहीं किया, लेकर आपको जानकारी है कहीं किसी ना किसी चीज़ की, तो उन सबसे related यह बात यहां पे दी हुई है, section 37 onwards यह चीज़ बताई गई है, यहां से questions आते हैं, जिसे अभी recently MPADPO में आप देखोगे, CRPC के कुल मिला के 4 question 5 question है, उसमें यहां से question पूछ magistrates and police, कब जनता को help करनी है, magistrate और police की, every person is bound to assist a magistrate और police officer reasonably demanding his aid, कोई भी magistrate, police officer आपकी aid मांग रहा है, तो आपको मदद करनी है, किन cases में, in the taking or preventing the escape of any other person, whom such magistrate और police officer is authorized to arrest, जो भी police officer या magistrate आपकी मांग रहा है, अगर वो authorized किसी वक्ति को arrest करने के लिए, और वो भाग रहा है, उसके escape को prevent करने के लिए, वो आपकी मदद मांग सकता है, इसके बाद है, in the prevention and suppression of a breach of the peace, locality का peace disturbed ना हो, उसके लिए अगर वो मदद मांग रहा है, तो आपको करना है, तीसरा in the prevention of any injury attempted to be committed to railway channel, telegraph और public property, basically public properties ही है, सारी railway channel और telegraph, तो इन सारी public property को अगर कोई damage पहुचा रहा है या injury attempt कर रहा है, उसको prevent करने के लिए, अगर कोई magistrate या police officer आपकी मदद मांग रहा है, तो आपको वो मदद करनी है, क्योंकि starting में लिखाता, every person is bound to assist, bound to assist मतलब करना ही है, mandatory है आपके लिए, otherwise IPC में पूरा chapter हमने पढ़ा है, punishment से related, कि अगर आप किसी public servant की authority का breach करते हैं, उसक ये जंदली पूछा जाता है, इसलिए ध्यान रखना, ये terms सारे important time के लिए, इसके बाद सीथे 39 देखिए, public to give information of certain offenses, अब कई बार आपको जानकारी है कोई offense commit होने वाला है, कोई विक्ति करने वाला है, in that case also you are bound to give that information, कहां कहां bound है, information देने के लिए, वो list of offenses दी है, generally ऐसा न नहीं है, इसलिए general overview सिर्फ ले लिए, कि option देखके आप समझ जाए, कि कौन सा इसमें नहीं है, तो specific list दी है, और जैसा मैंने कहा है, यहां पर आप bound है, क्योंकि इस list के बाद, जो list का last point है, 12th point, उसके बाद आप देखेंगे तो लिखा हुआ है, shall in the absence of any reasonable excuse, the burden of proving which excuse shall lie upon the person so aware forth with give information to the nearest minister or police of search commissioner or intention, अगर आपको पता है, आप aware है, कि कहीं ऐसा कुछ होने वाला है, इन में से कोई एक offense commit होने वाला है, कोई व्यक्ति करने वाला है, तो आप bound है, उसकी जानकारी nearest authority को देने के लिए, अगर बिना reasonable excuse के आप ये काम नहीं करते हैं, तो that may be considered as an offense, और जैसा मै नहीं कहा, IPC के अलग-अलग उसमें, इसके लिए punishment भी दिये हुए है, so you may be liable for that, एक superficial reading आप इन offenses की ले लिजे, IPC में अगर आपने attend किया है और पढ़ा है, तो basic idea आपके पास है, जैसे सबसे पहले लिखा है, 121 to 126, offense against state हमने clearly पढ़ा था, ये वो है, उसके बाद public tranquility से related ह थर्ड में illegal gratification जो लेते हैं, ये अब normally वहाँ से हट चुका है, इसलिए relevance नहीं है, इसके बाद 272 से 278, registration of public news से उससे related था, ये सारा, ये लाइफ को affect करने वाले 302 और उससे related, इसके बाद kidnapping और ransom, kidnapping for ransom, 364A, especially मैं आपको IPC में बताया था, this provision is important, इसके बाद section 382, इसके इसमे भी upbound है, 92, 99, ये सारा, डेकोईटी, रॉबरी इन सबसे related हैं, अलग-अलग variant है उसके, इसके बाद criminal breach of trust by public servant 409, expressly breach of trust का एक variant है, इसके अलावा mischief against property 431 से 439, ये भी mischief के specific variant की बाद है, house trespass specific, 449 और 50, इनके लिए है, इसके बाद offensive section 456 to 460, lurking house trespass के बारे में है, और उसके 489, currency notes and bank note, इधर से भी सवाल कुछा जा सकता है, इसलिए एक superficial reading के तुरू इसको आप बस याद रखिये, that will be sufficient for you, so that's all about this chapter, that is chapter 4, इसके बाद chapter 5 है, arrest of person, this is very very important, बहुत ही जादा important chapter है ये, arrest of person, और इसके provisions थोड़े से आपको जैसे section 41 आप पढ़ेंगे, तो ठीक है, आप य रसते हैं, वो समझी लेंगे, लेकिन 41 का जो clause B है, subsection 1 का clause B और clause BA, इसमें basic difference है, तो वो थोड़ा सा आप देखना, अनुकम बस आज के लिए मैं इतना ही करूँ है, चेटर जो हमने अभी किया, 4, चेटर 5 से हम कल पढ़ेंगे, अभी तक तो ये basic बातें थी, जिन में से pre के question तो definitely बनते हैं, इसमें कोई doubt ही नहीं है, बट ये थोड़े से basic बातें हैं, जो अभी core CRPC इदर पर start बिल्कुल नहीं हुआ है, अभी arrest भी उसका part नहीं है, बट हाँ, arrest से थोड़ा ज्यादा significance आपका चालू हो जाएगा, arrest और उसके बाद जैसा मैंने कहा, आगे के जो chapters है process to compel appearance, इन सब में problem ये होती है कि इनके provision आपको याद क्यों नहीं होती है, आपने दुनिया भर की किताबें पड़ लिया है, बहुत बार आपने ये भी कर लिया है, revision barrett से, और video तो आपने पता नहीं कितने देख लिया है, revision के, लेकिन फिर भी चीज़ें आपको याद नही नहीं होगी, और जैसे process to compel appearance, उसके बाद जो bond बाला पूरा chapter है, अलग-अलग जो bonds भरवाए जाते हैं, वो सारी चीज़ें, इनको थोड़ा सा आपको जहन में रखना पड़ेगा कि ये क्या है, चल क्या ना picture है, क्या chapter में, कब वो provision याद रखने में आपके लिए थोड़ साइस का purpose समझी है, कि क्या purpose है इस chapter का, तो मेरे खाल से आप थोड़ा सा जादा बेहतर connect कर पाएंगे with the provisions, एक case बहुत important है, इस पूरे chapter से, arrest of person जो है, इससे बहुत बहुत लामा judgment है, मेरे खाल आप सब इससे बाखे फोंगे, comment box में आप बतातीजिए, कौन सा किस case की में ब लडेता कुमारी is regarding FIR, लडेता कुमारी is concerned with FIR, उसको पर 114 में पढ़ेंगे, D.K.Bassu, that's correct करती, D.K.Bassu versus State of West Bengal, this is one of the most important judgments, अब जाना फोड़ा एक बात समझना कि D.K.Bassu में main issue क्या था, मतब जो concern था, story में में निका हुआ हुआ, मैं जाना हूँ उसके major concern पे, जो judgment था, D. इस बात में हमें कोई doubt नहीं है कि arrest होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे offenses है, इतने grave offenses है, इस तरीके के चीज़े society में हो रही है, इस तरीके के fringe element society में already है, जिनका arrest होना चाहिए, सवाल ये नहीं है कि arrest सही है या नहीं, conflict किस चीज़ का होता है थोड़ा सा उसको समझना, जब एक बती को arrest किया जाता है, तो किस चीज़ में conflict है, समझते है क्या है arrest में, क्यों ये question raise होता है कि arrest होना चाहिए या नहीं, या फिर arrest कैसे होना चाहिए, ये सवाल आता ही क्यों है, या ये legal fraternity में question है ही क्यों, इस बात को ज़रा समझे, जब एक बती को arrest किया जाता है, तो आप उसका right to life and personal liberty, जो आर्टिकल 21 में दिया है, उस personal liberty के साथ interfere करते हैं, जिक बती की, क्योंकि arrest के थुआ, एक बती की liberty ही actually hinder कर रहे है, तो वो एक conflict है, लेकिन अगर procedure reasonable है, और सारी चीज़े सही है, lawful तरीके से आप कर रहे है, justified reason के लिए तो वो valid हो जाएगा, ये भी mandatory एक जगे ऐसा जरूरी है कि arrest होना चाहिए, सवाल ये ही नहीं कि arrest होना चाहिए या नहीं, एक बती का, that is not the question, arrest तो होना चाहिए, but the issue is कि जो arrest है, वो किस तरीके से होना चाहिए, हमने ये तो जान लिया कि arrest is fine, आप arrest कर ये किसी वक्ति को समझ्या नहीं है, लेकिन ये जो arrest है, ये arbitrary नहीं होना चाहिए, arrest में transparency होनी चाहिए, proper होना चाहिए, procedure के थू होना चाहिए, समस्या कहा है, contract किस चीज़ का है, उसको समझ्या, जब एक वक्ति को आप arrest करते हैं, इसका अपना right है, arrested person का 21 में, personal liberty का अधी का है, arrested वक्ति का, दूसरा right जो है, वक्ति को arrest क्यों किय जा रहा है, arrest क्यों होता है, तकि वो available रहे, investigation के तौरान, court में ले जाना हो, तब available रहे, ये सब आप क्यों करते हैं, आप एक offense में investigation क्यों करते हैं, आप trial क्यों चलाते हैं, आपको वो बनना क्यों चाहिए वहाँ, क्योंकि एक social interest है, society का क्या interest है, कि justice होना चाहिए, हर case में, Society का क्या interest है कि हार case में justice होना चाहिए और उस justice को करने के लिए जरूरी है जो भी चीज उस procedure में आ रही है उसमें जो भी चीज होनी चाहिए वो सब हो यह interest है society का हर offense के लिए proper investigation हो पाए और culprit को सजा मिले यह किसका interest society का जो वेक्ति arrest हो रहा है individual वेक्ति उसका क्या interest उसका personal liberty किसी एक तरफ आपको नहीं जाना है आपको एक balance ट्रॉ करना है जिसमें इस बंदे का भी interest प्रोटेक्ट हो और society का भी interest प्रोटेक्ट हो justice लेने का इस तरीके से arrest का procedure होना चाहिए that was held in that particular case कि यह जो procedure है अगर उसमें transparency है अगर उसमें proper checks है तो वो arbitrary नहीं होगा तब हम यह नहीं कहेंगे कि वेक्ति की personal liberty इंटर हो रही है इसको बैलेंस बनाने की कोशिश करी गई है और आप देखेंगे अर्स चेप्टर में significant amendments है 2009 के बहुत सारे amendments है इस पूरे चेप्टर में और इन amendments को करने के पीछे का कारण ही यह था कि इस balance को और प्रफर किया जाए दोनों का interest बराबर देखा जाए इसलिए क्या होता है कि जो चोटे less serious offenses है उनमें arrest पे चेक जादा है आपको क्या देखने को मिलेगा कि एक accused अगर ऐसे offense का accused है एक प्रविजन पे चला जाओ तो 7 साल तक punishable जो offense है उसका अगर कोई accused है तो उसके arrest पे जादा चेक है जिम्मेदारी जादा है पुलिस पे या बस ऐसे उठा के arrest निकर जो कि उसके लिए जादा चेक है ताकि arbitrary arrest नहीं हो लेकर अगर मालनी जाओ कोई वेक्ती accused है serious offense का which is perishable with more than 7 years of imprisonment पे थोड़ी जादा लिबर्टी है पुलिस के पास तो वहां बहुत जादा चेक नहीं है थोड़ा सा उनको space दिया गया है तो उस पे भी आप बहुत करेंगे तो प्यों society का interest effect हो जागा, individual का interest नहीं प्रोटेट करनी है कि छोटे offenses है वहाँ proper transparency और जादा checks रखेंगे, that's how the balance is made, इसके बाद अब provisions के आएंगे तो यह भी है position to better understand these provisions, अब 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 यहाँ एक chance है कि यह जो interest है यह hinder हो सकता है, व्यत्ति का जो personal liberty का अधिकार है उसको police arbitrary तरीके से hinder कर सकती है, यह possibility है, इसलिए जब without warrant arrest हो रहा है, वहाँ check होना जादा जादा हो लिए, तो 41 अधिदार देता है police को बिना warrant के arrest करने का, किस case में क्या right है, थोड़ा से provision नहीं इतना सा नहीं है कि बच्चे बस जो grounds दिये हैं, आट दो इनको रटे लिए आपने काम हो गया, आपको समझना पढ़ेगा यहाँ पर कैसे यहाँ पर execute किया गया, तब actually आपने process के बीच का difference थोड़ा समझ करेंगे, और जैसा मैंने पहले भी आपको काया है, this is a crash course, तो मैं क any person, in following conditions में बिना वारंट के अरस्ट कर सकते हैं, यह तो बहुत ही simple है, who commits in the presence of a police officer or cognizable offense, आप बहुत अच्छे से जानते है, definition clause में section 2 में पर चुके, cognizable offense वो होते हैं, जहाँ पुलिस के पास अधिकार होता है, बिना वारंट के अरस्ट करने का, तो अगर आपने कोई offense, police officer की presence में, उसके सामने, अगर आपने कोई cognizable offense commit किया है, तब तो वो beyond any doubt आपको उठा के ले जाएगा, पर इसके लिएगा, ठीक बिना वारंट, अगर आपने उसके सामने, कोई भी cognizable offense किया हो, किसे भी punishment से punishable हो, intensity कुछ भी हो, बैति एरस कर लेगा आपको, भी देखिए इसके Against whom, a reasonable complaint has been made, और credible information has been received, और a reasonable suspicion exists, यह तीन चीज़े, अब यहाँ एक चीज से सवाल बनते हैं, परी में, और यह है difference भी है, और यहीं से, थोड़ो से conceptual questions, या अंदर के penitent से questions आपके बनना चाले होते हैं, यह जो B है न, clause, यह उन offenses को डिल टाया है, जो punishable है, अप टू, 7 years, किसकी बात कर रहा है, यह, offenses punishable up to 7 years, साथ साल तर, और मैंने कहा, क्या कहा, यह उतने ग्रेव नहीं है, साथ के उपर वाले ज्यादा ग्रेव है, यह बात कर रहा है, साथ साल तर punishable offenses की जो clause भी है, इसमें इसलिए क्या लेखा है, पुलिस officer का परस्ट करेगा, तो सबसे पहल किया हो, that he has committed a cognizable offense, punishable with, imprisonment for a term which may be, I tell you, which may be less than 7 years, or which may extend to 7 years, so up to 7 year की बात इदर पर चल वाई है, अपको 7 year में यह तीन खरीके की information पर अरेस्ट करेंगे, लिगें ऐसे ही नहीं कर लेखा है, जो कम punishments है, punishable offense है, जो थोड़े कम serious offense है, उनमें चेक ज्यादा होगा, पुलिस के पर कैसे होगा, आगे देखिए, फिर लिखाए, इसमें 10 to 7 years, whether, without, without, fine, if the following conditions are satisfied, सिर्फ information आने से अरस्ट में कर लोगे, या complaint आने से, ये following conditions satisfy होने चाहिए, because the offense is punishable up to 7 years, तो इसमें ये conditions भी follow होनी चाहिए, इनमें से कोई एक condition, आगे जो दो points दिये, दोनों follow होनी चाहिए, तो फो उसकी sub conditions, तो basic बात ये है कि यहां पे सिर्फ information आई है, या complaint आई है, या आपको suspicion है, मेर ली इस ground पर आप उठाके किसी वक्ति को arrest कर लेंगे, तो ये उसकी personal liberty के से अत्याचार है, इसके अलाबा भी आपको satisfy होना पड़ेगा, तब जाके आप साथ साल तक punishable offense की case में किसी वक्ति को बिनावरण के arrest करेंगे, क्या है वो conditions को satisfy होनी चाहिए, तो आपके देखिए, first point है, the police officer has reason to believe, on the basis of such complaint, information or suspicion that such person has committed the said offense, police officer के पास reason to believe होना चाहिए, reason to believe का मतलब चानते है, IPC में पड़ाया था, कोई बता ते जाए, section number में जे, comment में, reason to believe कोई से section में है, IPC के definition समझाया भी था, state of mind में समझाया था, मैंसरिया में भी समझाया था, नहीं बता, 27 नहीं है, Shalini, 27 नहीं है, 26, that's correct, तो result to believe का अफलब होता है, you should have sufficient ground to believe, sufficient cause to believe, आपके पास sufficient कारण होना चाहिए, किसी चीज को believe करने का, तो वो भी required है, तो आपके पास information आई है, where the offense is punishable up to 7, information आई है, plus आपके पास sufficient ground उस बाद को believe करने का, उसके बाद देखिए, second में कितरे से भी काम नहीं होगा, अभी आग तो यह अगर इसको आइस नहीं किया, तो यह और offense करेगा जाके, इसलिए further offense करने से प्रवेंट करने के लिए, और या फिर इनमसे इसलिए कुछ एक, और for proper investigation of the offense, ता कि properly investigation किया जाए, or C, to prevent such person from causing the evidence of the offense, 2, disappear or tempering with such evidence, ता कि वो evidences के साथ चिर्चाल ना कर पाए, D, to prevent such person from making any inducement threat or promise to any person, acquainted with the fact, जो witness है, उनको denied हमका है, ना, पता चले इसको arrest अगर नहीं किया, अगर हमने इसको खोड़ दिया, तो यह witness अगर यह लगता है, अगर यह लगता है, तू भी आपिस कर सकता है, इसके बाद लास्ट है, as unless such person is arrested, his presence in the court whenever required cannot be insured, कि अगर इस वक्ती को arrest नी यह code आएगा नी, यह जो second clause है, इसका, subsection 1 का, B का sub clause 2 जो मैं भी पढ़ रहा था, I hope you are following that, उसमें से कोई एक condition, plus reason to belief, plus information आईए, इतनी चीज़े चाहिए, तब जाके बिना warrant के आप ऐसे वक्ती को arrest करेंगे, जिसके उपर acquisition लगा है, किसी ऐसे offense के commission पा, जो punishable have to seven years, तो आप अगे भी point जो लेखा, उसके आगे भी बहुत important चीज़ है, and the police officer shall record while making such arrest as reason in writing, इसमें भी अगर आप arrest कर रहे हैं, तो reason लिखना है rating में, पिस को offense is punishable, आपको seven, आपको writing में reason लिखना है, यह क्यों करवार है हो आप, reason लिखो के writing में, तो obviously transparency आजाएगी, तो arbitrary ने सब रहेगी प्रोवाइशो कहता है, अगर आप arrest नहीं कर रहे हैं, क्योंकि भाई, यह सब चीज़ें satisfy होंगी, information तो आपके पास आई है, यह condition satisfy होंगी, तब आप arrest करेंगे, अगर आप arrest नहीं कर रहे है, तो भी आपको reason लिखना है in writing, information आई फिर भी आपने arrest को नहीं किया, तो उसमें police officer को लिखना पढ़े है, कि condition satisfy हो रही थी, इसलिए हमने arrest नहीं किया, तो यहां पे भी एक check आगया, transparency आगया, इसके बाद BA देखिए, BA में लिखा है, against whom credible information has been received, credible information आई हो वेक्ती के, against किस चीज़े, that he has committed a cognizable offense punishable with imprisonment for a term which may extend to more than 7 years, whether or without frame, 7 साथ साल से जागा, तो अगला जो यह जो clause है आपका BA, it deals with more than 7 years, imprisonment more than 7 years, 7 साथ साल से ज्यादा, अब इधर पर उत्ते चेक नहीं होंगे, police officer बेग्योंके serious offense है, आप सुसाइटी का interest भी तो देखना है, भाल, परसन की liberty तो ठीक है, social interest भी तो देखेंगा है, इसलिए यहां देखिए, against whom credible information has been received that he has committed a cognizable offense punishable with imprisonment for a term which may extend to more than 7 years, whether with or without fine or with a death sentence and the police officer, उसके बाद देखिए, and the police officer has reason to believe, on the basis of that information that such person has committed the state offense, तो से अब दो चीज़ें चाहिए है, that carnival information होनी चाहिए, और reason to believe, क्या है इसने किया, बाकि वो condition satisfy करने ती जवात नहीं है, जो पनने B clause में बहुत सारी करी है, यहां बस यह यह दो आइडिया कि कहा वो सेटार्ट जाद है, कहां कहां है, क्योंकि हमको दोनों का इंटरस देखना है, that's why such provisions are framed, I hope that is clear, बाकि के, clause is simple है, C, D, E, F, G, H, I, D, करके मैं ब्रीफ में बता देता हूँ, क्या है, क्योंकि इदर से question बनते हैं, कि किन cases में arrest आप कर सकते हैं, बिना वरि इसके बाद E है, अगर कोई police officer को obstruct करता है, अपनी duty करने में, E का जयता है, कोई रखती है, police officer को ही obstruct कर रहा है, duty करने में, तो police वाला तो लपाड़े लगाएगा, आपको, arrest भी करेगा, F, F में दिया है, कोई deserted रखती है, armed forces से, ऐसे वक्ति को भी arrest कर सकते हैं, deserted मतलब जिन के छोड़ के भाग जाते हैं, इसके बाद G, G, extradition से रिएंड़ है, पकरने का किसी वक्ति को कहीं और offense कमिट कर के आए, किसी दूसरी country में, और extradition की treaty है, उस country के साथ और उसके तहट अलगा पर इसकर सकते हैं, तो जी में, आपके पास अधिकार है, गिन अवर इंट कर सकते हैं, एच बात करता है, जिसने ब्रीच किया है, सब सेक्शन 5 और सेक्शन 356 का, तो ध्यान रखिएगा, रिलीजड कन्वेक्ट जो है, जिनको छोड़ दिया जाता है, पो फेंडिशन पे, लेकिन वो कंडिशन ब्रीच कर देते हैं, तो फिर उनका भी अरस्ट हो जाएगा, इसके बाद आई मैं है जो किसी पुलिस ऑफिसर ने दूसरे विक्ती से रिक्वस्ट कर दिया, मैं लेजे, मैं पुलिस ऑफिसर हूँ, I was authorized to arrest a person without warrant, मैं ने किसी दूसरे विक्ती को रिक्वस्ट कर दी है, जो फिर विक्ती को रिक्वस्ट कर दिया, तो उस पुलिस वाले के पास भी अधिकार है, बगादने का राइटिंग में और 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 किसी भी तरीके से ही रिक्वस्ट हो सकती है इन सारे कैसेज में आप बेना वरेंट कर सकते हैं यहा जो मेंजर समझने वाली वाक थी वोती ब और ब ए अना वोग अथी तो एवरीवान यस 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 सवर नो को किसे लिए पर्वेशनाओ हो पर्वेशन grantsमें नॉंपर तो बिना वारंट के अरस्त नहीं करिंगे. The police officer shall in all cases where the arrest of a person is not required. ज़रूरी नहीं लगा उसी, क्योंकि वहाम ने पड़ा है. डिस्क्रिशन है ना, ज़रूरी थोड़ी यह की करना है. आपको लग रहा है, condition satisfy रहे हैं, तो करूँ. अगर अपने arrest नहीं किया है, फिर भी आपको लगता है, कि आगे इस वक्ति की ज़रूर्ट पड़ सकती हो, तो आप उसको क्या करते हैं, बोल देते हैं, कि भी यह जब बुलाया जाएगा, आज आना. जो भी पुलीस ओफिसर किसी वक्ति को arrest करने गया है, वो अपना clear, visible identification होना चाहिए, accurate, clear or visible identification होना चाहिए, कहने का मतलब जो nameplate लगे होती है, वरदी पे वो दिखनी चाहिए, बहुता अलगना चाहिए, सामने वाले को आप कौन है, आपकी identity वहाँ, clear, दिखनी चाहिए, ची नहीं है, यह clauses wise हम लोग पढ़ रहे हैं, चुकि इस तरीके के भी प्री में आपको questions मिलेंगे, इसके बाद देखिए, prepare a memorandum of arrest, जब भी आप किसी वक्ति पर रिस के जाना, एक memorandum prepare होगा, memorandum attest होना चाहिए by at least one witness, first point देखिए इसका, attested by at least one witness, कोई एक witness attest करेगा, यह का important सवाल है, कि arrest का memorandum है, उसमें कितने witness का attestation दरोरी है, एक, बोर family member हो सकता है, अगर family member है, मौझूद, family member मौझूद नहीं है, तो फिर लेखा है, कोई भी respectable member of the locality, उस locality का कोई भी एक respectable सम्मालनी अव्यक्ती, कैसे युवानिता अच कल आपने बहुत सारे देखिए हों मौझा उगर भू ही रहें, तो उनको बना सकते हैं, witness यहां, चलो यहीं करो, फोटो और नाम बाम आजाएगा, वैसे अपने देखा हूँगा, जितने युवानिता है, बड़े पारिशान देते हैं, बड़े पारिशान देते हैं, मेरी फ्रेंडलेस्ट में सारे युवानि मेरी पारिशान देता ही है, मुझा बड़े आता है, उनकी प्रोफाइल देते हैं, आज मानिये विधायक जी से महतपूर्न विश्यों पर चैचा हूँगा, विधायक जी उसकी तरफ दिल भी नहीं है, और कैप्शन डाल लिया है, तो इसी जो जनता हजएगा, आपको मिली जाएगे, अगर फामिली मेंबर नहीं है, तो फूल जैसा रिस्पेट्ट्रेवल मेंबर, उसको विधायक बनाया जागा, बसके रान अपना ने की चाहिए ऐसा, तो इसी लिए पर विटनेस चाहिए अरस्त के केसमें, आभी आगे विटनेस की कहानी और आई थी कि सर्च ए इसके पास C भी बहुत इंपटन भी इसका, इंफर्म भी परसं अरस्टाइब नहीं है, तो जो भी पुलीस ऑफिसर अरस्ट कर रहा है वेक्ती को, उस अरस्त अरस्त वेक्ती को उसे यह भी बताना है कि भी यह तुमारे पास अधिकार है कि तुम किसी फ्रेंड या अपने क किसी रिलेटर्व को ये बात बता दो कि तुम्हारे स्टुराइब ये इन्फॉर्म करने क्या कि अपॉर्चुनिटी ये आपको देनी है उस अरेस्टेड परसन के बारे में ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये सारे वो सेफगार्ड्स है आप देख रहे हैं ये सार इसके बाद 41C है control room at districts ये भी बहुत important है कि 2009 के बाद ये चीज़ आड़ी है कि आप control room बनेगे state government बनेगे कहां कहां एक state में और एक district level पे होगा single और हर district में control room होगा इसके बाद 41D very very important बहुत ही जादा important है ये तो right of arrested person to meet an advocate of his choice during interrogation ये fundamental right भी है इससे related fundamental right कौन से article में है जरा बताईए बताईए fundamental right कौन से article में है हाँ that's correct 22 में है तो भाई 41D भी जो fundamental right वहां दिया है कि आपको अधिकार है अपनी choice के advocate से मिलने का उसी को यहाँ भी recognize किया गया है 41D में कि आपको मौका दिया जाएगा कि इंटरोगेशन के वारा आप मिल सकता है कि throughout इंटरोगेशन के वारा आपको वकील बैठा नहीं रहेगा ये कि opportunity होगी आपको consult करने की अपने वकील से वो fundamental right भी ये भी ये बेसिक डिफरेंस क्या है दोनों में वहां भी लिखा है यहां भी लिखा है डिफरेंस क्या है ये आप से नजने में कई बार मिस कर देते हैं आप अरेस्टेट परसंट के यहां तो बहुत सारे अधिकार है लेकिन वहां पे मेचली तीन ही है ग्राउंड बताना है अरेस्ट करते है समय और दूसरा 24 गंटे है मजिस्टरेट के पास ले जाना है और तीसरा एड़ोकेट से त सब्सक्राबने का अधिकार. फंडमेंटल गार यह थीन है इन तीन मेश बाटनी पास यह गाल्रेस नहीं है बहुत चाहदा से क्टीन नंबर बस याद रखियागा लेकिं अर्यर्श्ट और विसरते धूर्फिसर तो नंगनिसरा घर उनको बता दिया कि नौन गॉनिसरा और अगर किसी ने किया है, तो arrest नहीं होना है without word, वो बात सही है, लेकिन section 42 कहता है, कि बहले किसी ने non-cognizable offense commit किया हूँ, अगर कोई police officer, उससे उसका नाम बता और whereabouts पूछ रहा है, अगर वो वक्ति नहीं बताता है, या police officer को ये suspicion है कि गलत बता रहा है, in that case, वो arrest कर सकता है, तो basically 42 is an exception to that, कि non-cognizable में arrest नहीं कर सकते हैं, अगर 42 की condition fulfill हुई, तो बिल्कुल कर लेंगे, कर सकते हैं, इसके बात 43 बहुत ज़्यादा important है, section number बहुत ज़्यादा important है, arrest by private person and procedure on such arrest, private person का बारेस्ट करेगा, वहली चीज, private person मता कोई भी, police officer के लाबा कोई भी भी arrest कर सकता है, त सब के provision नहीं है, so 43 is regarding, arrest by private person, 2-3 question बनते हैं, section number याद रखिएगा, किन cases में private person arrest करता है, ये भी सवाल बनता है, उसके आपको पढ़ना पढ़ेगा, subjection 1, any private person may arrest or was to be arrested, any person, who in his presence, commits underling कर लेजे, commits a non-bailable and cognizable offense, उस वक्ती के presence में, किसी ने non-bailable or cognizable offense किया हूँ, और any proclaimed offender, या फ or cognizable offense commit किया हो, या फिर कोई proclient offender है, proclient offender कौन होता है, भी आगे आजाएगा, CRPC में काना, इसे वक्ती को आप पकड़ सकते हैं, private person पकड़ सकता है, पकड़ने के बाद, ये नहीं कि खुदी सिंवाम बन रहा है, जब जस्ती, आपने arrest किया, जितने ही जल्दी possible हो, police को ब करेगा, दो सबसेक्शन है, दोनों में लगए बात है, सबसेक्शन 1 कहता है, when any offense is committed in the presence of a magistrate, magistrate के presence में आपने कोई भी offense कर दिया हो, चाहे executive magistrate और judicial, और magistrate अपने local jurisdiction में होना चाहिए, अगर एक magistrate की presence में, आपने उसके local jurisdiction में कोई भी offense commit कर दिया, तो वो आपको या तो खु है, warrant issue करने का, तो ऐसे case में, अगर वो वक्ती मौजूद है, magistrate के सामने, तो वो खुद भी arrest कर सकता है, या किसी वक्ती से arrest करवा सकता है, तो magistrate दो cases में arrest करेगा, जहां उसके सामने किसी ने कोई भी offense commit किया हो, या फिर magistrate के पास, जिस वक्ती को पकरवाने का, arrest करवाने का बहुत इशू करने का अधिकार है, उसका भी arrest magistrate खुद कर सकता है, ये हैं तो subsections, 45 बहुत important है, as a provision, it is important, check, बहुत चाहिए नहीं सही है, magistrate से बूप करने बहे हैं, और इनके सामने किसी ने किसी ने offense commit किया, तो बहुत करवा सकता है, लोकल jurisdiction में लेके, बहुत बहुत बहु government की permission के armed forces personal को arrest नहीं किया जाएगा, अगर जिस case में, जिस incidents या जिस act के लिए arrest किया जाना है, वो act उस person ने अपने official duty के discharge में किया हो, personal acts के लिए ये rule अपने के बल नहीं है, 45 minutes, और कि जब वो official duty discharge करने में, और उनने कोई ऐसा act commit किया है, जिसके लिए arrest करना है, तो पिर central government क कि यहां पर permission obtain करनी पड़ेगी, subsection 2 यह भी कहता है, कि state government के पास अधिकार है, कि वो अपनी किसी forces को भी same immunity दे सकते है, notification निकाल के, armed forces के पास को है, या army ने भी air force, और कि state government अपनी किसी force को भी same immunity दे सकता है, section number बहुत important है, बताने है, तो यह बुछा जाता है, 46 arrest how made, this is again important, किस तरीके से arrest करना है, एक बात इसमें बहुत important है, जो सबसे major questionator बनता है, वैसे तो brief में आप 46 को देखे हैंगे, तो आप कोई समय कारना है, तो simply, subsection 1 और 2 में, especially 1 में, तो simply बस यह लिखा है, कि अगा कोई विक्ति खुद सरेंडर कर रहा है अपने आपको, तो फिर आपको जबर जस्ती, confine नहीं करना है, अगर वो खुछ से surrender नहीं करना है, अगर वो खुछ से surrender नहीं करना था, अब actually उसकी body को touch करिये, उसको पकार ये, then it is fine अगर वो submission नहीं कर रहा है, in that case, इसका प्रवाइशा बहुत important है, subsection 1 का, प्रवाइशा बहुत important है, इसको जड़ा करना है, तो ये काम सिरफ female police officer करेगा, woman police officer ही arrest करेगी एक woman को, ये प्रवाइशा कहता है, and this is very very important, इसके बाद subsection 2 पे आजाईए, तो subsection 2 बस simply बताते हैं, कि arrest करने के लिए जो भी जरूरी efforts है, वो police officer करेगा, आप इस्जत से चल रहे हैं साथ में तो ठीक है, नहीं तो पर ज इसके बाद बहुत important है, इसका subsection 4, बहुत जादा important है subsection 4, किसी भी woman को sunset के बाद और sunrise के पहले arrest नहीं किया जाएगा, किसी भी woman को रात के समय अरिस्ट नहीं किया जाएगा, जब तक extreme circumstances नहीं हो, और अगर यसे circumstances हैं, कि arrest करना है, इसके बाद 47 बहुत जादा important नहीं है, बहुत जादा important नहीं है, search of place entered by person sought to be arrested, माल लिजए किसी भी woman को arrest करना है, वो किसी confined place में चला गया है, तो बहाँ जाके police officer, जिसके पास power है arrest करने का, जो authorized जा arrest करने के लिए, वो उस confined place में जा सकता है, अगर कोई दूसरा वक्ति उस place को occupy कर रहा है, तो पहले तो एक जच्छ प्लेस में अगर कोई वक्ति छोपा है, in that case, 48 भी बहुत जादा important नहीं है, pursuit of surrender into other jurisdiction, हो यसा वक्ति, जिसको arrest करने के लिए, police officer authorized है, तो वो अपने jurisdiction के बाहर जाके भी उसे pursue कर सकता है, पकड़ सकता है, उसमों कोई समस्या नहीं है, 49 भी exam point of view के लिए बहुत important नहीं है, no unnecessary restraint, जितने जरूरी है, उतना ही force लागाना है, जरूरत से ज़्यादा restraint नहीं करना है, कि जब अरजस्ती चेन से बान दी है, किसी को यह समनी करना है, 50 important है, section number पूसा जा सकता है, 50 का, 50 is important, person arrested को भी informed of grounds of arrest, ground of right to bail, यह आपका fundamental right भी है, article 22 में, कि जिसक्ती को arrest किया जाना है, उसको ground बताए जाएंगे, यहां भी ground बताए जाएंगे, और अगर उसके पास bail का right हमाली जे बेलेबल offense है, तो उसको यह भी बताए जाएगा, कि तुम्हार पास bail का right है, तुम अपनी bail security furnish कर दो, और bail लेके छूट सकते हो, यह बताना है, ground भी बताना है, और bail का right भी बताना है, 50A बहुत जादा important नहीं है, obligation of person making arrest to inform about the arrested sector to a nominated person, 50A section number कभी by chance पूछा जा सकता है, बहुत जादा significant नहीं है, जैसे बागी कुछ मैंने बता है, बट फिर भी section number आप बस याद रखिए 50A का, कि जब भी किसी बती को arrest किया जा रहा है, और उस arrested person से पूसा जाएगा, कि भी यह त बता दो, जिसको हम इस बात की information दे दें खुझ से, तो वो 50A में दिया हुआ है, 51 है search of arrested person, तो जिस भी बती को arrest किया जाता है, उसको search किया जाएगा, उसके पास जो भी चीजें मिलेंगी, वो सब ले ली जाएगी, उसको उसकी list बनाए जाएगी, और चितनी भी चीजें उ जाएगी, उसके list बनाके रखा जाएगा, ताकि जब वो छूटेगा और इसके उसे वो सब वापस कर दिया जाएगा, 52 कहता है, पाइट उसी offensive weapon, अगर माल लीजे किसी बती को arrest किया जारा, और उससा में उसको search किया गया, कोई offensive weapon मिला, चाको चोरी बंदुक, ऐसा कुस मिल तो वो seize करके ऐसा weapon magistrate के सामने पेश किया जाएगा, इसके बाद 53 very important, 53, 53A और 54, इन तीनों के difference को समझ लेजिए, तो तीनों याद रहेंगे, 53, 53A और 54, चारों medical examination की बात करते हैं, arrested लक्ती के, arrested person के medical examination से related है, पाइट पाइट समझ लेजिए, 53 कहता है कि अगर किसी police officer को, ज उसे अगर ये लगता है, कि जिस बक्ती को हमने arrest किया है, उसका medical examination कराना ठीक है, या उसका medical examination कराना चाहिए, उससे कुछ evidences मिल सकते हैं, कि इसमे, medical examination कराने से, कुछ evidences मिल सकते हैं, तो 53 authorized करता है, ऐसे police officer को, कि वो doctor के, registered medical practitioner के पास ले जाके medical examination करा ले, तो 53 का purpose क्या है, evidences उठाना, similar है 53 A, this is also same, 53 A, the only thing is, कि इसको 2005 में add किया गया है, बाद में, और ये rape cases की बाता है, rape accused अगर है, तो उसका medical examination भी करवा सकता है, police officer, अगर उसे लगता है, कि इससे evidences मिल जाएंगे, अगर कोई rape accused है, और जो जिस police officer में arrest किया है, इस accused को, अगर उसे लगता है, कि इ medical examination कराने से evidences मिलेंगे, तो 53 A में वो है, बास difference यह है, तो 53 A में आप देखोगे, तो इसका तो subsection 2 है, उसमे guidelines भी है medical practitioner के लिए, जो examination कर रहा है कि क्या क्या चीज़ें आपको check करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको लिखन है उस medical report में, वजट दिया, ना, अड्रस, एज, इ इसके mandatory है, क्योंकि इसमें क्या लिखा है, शाल, 54 के ता है कि हर अरस्टेट वक्ती का mandatory medical examination करवाना है, यह difference है, 54 mandatory examination है, किसी भी वक्ती को arrest किया गया, तो उसका medical examination कराना है, इसका basic purpose क्या है, इस 54 का basic purpose, थोड़ा सा आप समझ लीजे, कि क्या purpose है इस examination के पीछे, यह basically है कि जब एक वक्ती arrest होता है, तो उसके mark of injuries तो नहीं है, injury के कुछ marks तो नहीं है, क्या उसकी physical condition है, क्योंकि यह हो सकता है, कि जब इसको arrest करके custody में दिया जाए, तो इसके साथ कुछ torture हो सकता है, मार बटाई तो बंदी है, और arrest हो हो तो पुड़ा हो तो मिले रही आपको dose, तो ऐसा यह determine करने के लिए basically कि जब arrest हो है, तब आप की क्या physical condition, ताकि बाद में ऐसा allegations लगते है कि का study में दौर चाहिए, तो वो identify फो पाए, इसलिए यह mandatory examination है, तो 54 is a mandatory examination, 54 A, this is again important, 54 A को देखिए, identification of person arrested, section number, बहुत important है, प्री में कुछा जाता है, इसलिए बहुत important है, कौन करा सकता है, यह दो-तीन साबाल है, तो section 1 में आपको मिल जाएंगे, इसके request पे हो गाए, so officer in charge of police station, यह बहुत important officer है, आप पूरा देखो गे रहा, तो आपको समझ में आएगा, police officer in charge of police station, बहुत important officer है, so officer in charge of police station की request पे identification कराए रहा सकता, identification समझते हो है, identification पर रहा कर देते है, accused को, और उसकी similar करद करटी के दो-चार और लोगों को और witness को बला के पूचा जाता है, पैचानों इनने से कौन है, that is identification, ठीक, तो यह आपका कराया जा सकता, इसके request पे, प्रवाइशो important है, जहां जो person identify करने आया है, जिस वेक्ति को जो भी witness है, या victim है, जिसको आपने identify करने के इसके बात देखे 55 बहुत जादा important नहीं है, procedure when police officer depute subordinate to arrest without warrant, simply बस यह बताया है, कि जो वेक्ति authorized, जो police officer authorized to arrest करने के लिए, अगर वो अपने subordinate को बोलता है, कि जाओ तुम आरेस्ट करके लाओ, तो उसके ओपर भी same सारे rules applicable होंगे, जब वो arrest करने गया है किसी वेक्ति को, अ जो वेक्ति को आप arrest करने कहें हैं, अगर को कहता है कि मुझे वो देखना है, तो आप से बिल्कुल बोल सकता है order दिखाने के लिए, और order दिखाने के लिए, बहुत important नहीं है, 55 is very important, लेकि मैं सारे section आपको बता रहा हूँ, क्योंकि arrest के एक इसा chapter है, इसमें सो कुछ भी पुछा गया है, बहुत जादा इंपॉर्टेंट है, प्री में काई बार पूछा गया है, अलग एक सेट्स में, health and safety of arrested person, जिसकी भी custody में वो है, जिसकी officer की custody में arrested person है, उसकी health और safety की responsibility, उस officer की है, इसलिए आपने देखा होगा, सरकारी अस्पतारों में jail ward होता है, अलग से, इसके बाद 56 person arrested to be taken before magistrate or officer in charge of police station, बहुत जादा important नहीं है, जिसमें व्यक्तिक और arrest किया गया है, as soon as possible, officer in charge के पास ले जाना है, या magistrate के सामने ले जाना है, 57 is very very important, किसी भी व्यक्तिक और arrest किया गया है, तो 24 घंटे के अंदर उसको magistrate के पास ले के जाना है, that is very important, person arrested not to be detained more than 24 hours, किसे भी व्यक्तिक और arrest किया गया, तो 24 घंटे में magistrate के सामने ले के जाना है, यह fundamental right भी है, और यहां statutory right भी है, जो भी बहुत इंपोर्टन नहीं है, police report apprehension को पकड़ा गया है, इसकी report भेजी जाएगी, DM को, district magistrate को बताया जाएगा, जो भी police station है, जो भी DM है, उसको बता discharge नहीं करेंगे, या तो bond के discharge किया जाएगा, या बेल पे होगा, या फिर magistrate के special order पे, अगर arrest किया है, तो फिर उसको अपने से discharge नहीं किया जाएगा, इन में से कुछ एक होना चाहिए, तब भी discharge होगा, इसके बाद 60 A, power on escape to pursue and retake, यह भी बहुत जादा important नहीं है, अगर मान मैं आपको पहले बताया था, कली मैं आपको ये चीज़ बतायी थी पहली क्लास में, कि जो 4 IPC होगा, इस चेप्टर 12 से चाली होगा, 154 से, यह अलग से चीज़ें बताई गहीं है, तो arrest से related सब को चिदव लिग दिया है, और यह comprehensive chapter है, अगर किसी रखती का arrest होना है, तो इस चेप्टर के हिसाब से होगा, इसके violation में arrest नहीं किया जागा, पूरे CRTC में आपको कहीं दिया arrest करना है, arrest कहा होगा, क्या नहीं होगा, यह इस चेप्टर में नहीं बताया, इस चेप्टर में सिर्फ हमें यह बताया, कि अगर arrest होना है, तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ें comply होनी चाहिए, तो जितने भी arrest करे जाएंगे, वो सब इस चेप्टर के हिसाब सी होंगे, यह इस चेप्टर के कहता है, सेक्शन बहुत जादा important आपको बता दिये, क्या-क्या चीज़ें, सवाल पूछे रहते हैं, वो भी मैंने आपको बता दिये, अब आते हैं अपन अग देखिए, चेप्टर का नाम है process to compel appearance, किस चीज की process है, एक बती की appearance compel करानी की process, court को किसी बती को बुलाना है, तो भाई, court का अपना decorum, अपनी respect है, तो नहीं किसी बती को बुलाना है, ऐसा तो नहीं होगा कि court किसी को बुलार और और वो आयना, तो उसके लिए पूरा procedure य यहां दी हुई है, जैसा कि आप chapter में देखेंगे, तीन तरीके हैं किसी बती को court तक लाने के या court में बुलाने के, वो चोहे witness हो, चाहे accused हो, कोई भी बती हो, अगर court को किसी को बुलाना है, court में किसी की presence ensure करानी है, तो यह पूरा procedure यहां इस chapter में दिया है, जैसा आप देख पारे होंगे, सबसे पहले a point लेकर summons, तो पहला तरीका क्या है, समन बेच के बुलाने का, समन जिनरली थोड़ा सा respectable manner है, समन में यह होता है, एक order आपके पास, जिस भी व्यक्ति को बुलाना है court को, उसी व्यक्ति को समन सर्व करा जाएगा, उसको date और time बता दिया जाएग और बहुत इज़त पाले तरीके से बुलाया जाता है, इसके बाएद आप देखिए, section 70 के उपर एक headache एक है, warrant of arrest, बी पार्ट जो है इसका, एक तो समन है बुलाने का तरीका, दूसरा तरीका है warrant of arrest, यह उतनी इज़त के साथ आपको नहीं बुलाया जाता है warrant में, क्योंकि warrant या तो police को दिया जाता है, किसी दूसरे person को, और police या उस person को यह order दिया जाता है, कि इस वक्ति को arrest करके ले आओ, तो जब किसी और को बोल रहे हैं कि इसको पकड़ के लाओ, तो obviously, यह बहुत respectable manner तो नहीं होगा, समन की तरह, यह थोड़ा सा harsh manner है, ठीक, तो कि भाई, proclamation and attachment, माल लिजिए वारंट के बाद, अब भाई, वारंट तो तब execute होगा है, जब पता होगा कि तो कोई भी जाके आपको आप गाया भी है, पता ही हो किदा रहा, ऐसे case में court क्या करेगा, attachment and, sorry, proclamation and attachment, proclamation मतला भूशना कर दी जाती है, भागोड़ा, इस यह वक्ति escape कर रहा आपकी फोटो, कि आपकी presence code में required है at a particular time, on a particular day, यह होता है proclamation, attachment, माल लिजिए, इन सब के भाज भी आपने ही आ रहे है, अज़रीट रहती है, ऐसे case में क्या करेंगे, आपकी property attach कर लेगी, जो property मेलेगी, उसको attach कर लिया जाएगा, आपकी property को, ठीक, तो अब यह जो तरीका आप समझना है, इसलिए मैंने का था कि chapter का नाम जो है, जो purpose है, वो बहुत important है, purpose क्या है, व्यक्ति को की present secure करनी है हमें, हम property भी attach, court जो property attach कर रहा है, तो court कोई property broker नहीं है, उसको कोई interest नहीं है, आपकी property में, court का सिर्फ इतना interest है कि आप court आ जाए, क्योंकि आप सीधे तरीक UPSC का question है कि, साहना, CRP से कितने दिन चलेगा, अजय मैं बढ़ लो या, कितने दिन चलेगा से क्या है, जन्ता का थीजन्वारी के पहले कहतम गजाएगा, साथ से 8 क्लासिस होंगी, CRP से किरोज क्लासिस हो रहने, 7-8 क्लासिस में खताम हो जाएगा CRP से क्लासिस में जाएग क्या-क्या question बनते है, pre में, summon or warrant से बहुत जादा question नहीं बनते हैं, but proclamation attachment से थोड़े से जादा questions बनते हैं, तो उसको फोड़ा समझते है, अब summon में देखिए, सबसे पहले 61 में form of summon लिया है, pre के लिए important है, section number में कुछे लिए लेकिन summon के essential, summon के लिए क्या-क्या यह जरूर सवाल आपसे किया जाएगा, तो वो आप देखिए जरा, every summon issued by a quote shall be in writing, पहले अंडरलें करने जाएगा, जूसरा है in duplicate, हमेशा 2 copy में होगा, इसलिए इसको हमेशा summons कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है, summons कहा जाता है, क्योंकि हमेशा 2 copy होंगी, जो भी वक्ती समन सर्व करने जाएगा, जिसको समन सर्व करने एक copy उसको देगा, दूसरी जो कॉपी है, उसके sign लेगा, acknowledgement कि समन सर्व होगी, और वो लाके बाप इस court में देगा, कि जाब हमने summons कर दी है, इसलिए हमेशा duplicate, तो कैसे होगा, writing में होगा summon, duplicate होगा, signed by the presiding officer of the court, जो court issue कर रह चाहिए, और presiding officer के sign होने चाहिए, और last line में देखिए, shall bear the seal of the court, court की seal भी होनी चाहिए, तो चार चीज़े है, जिक, writing, duplicate, presiding officer के sign, और seal, यह होना चाहिए, जहां तक संभव हो, personally करना है, that is the general rule, इसके exception आगए, आपको, मिलेंगे, इसके बाद देखिए, मिलेंगे, 63 में service of summon on corporate bodies and society, जही बाद section number पूछ लिया जाता है, corporate bodies भी serve करने के लिए summon कौन सा section है, या फिर किसको दी जाएगी, तो जो भी principal officer, secretary है, या कोई local manager, या principal officer, जो भी है, उस corporate body का, corporate body is association of person, it's an artificial person, तो उस case में किसको, जो भी उसका head है, basically आप control करेंगे, पूरा बढ़के, तो जो भी head है, उसको दे दिया जाएगा, और अगर समझ में नहीं आ रहा है, local area में कोई इसा व्यक्ति नहीं है, तो registered post के थूँ इंडिया में, उस corporate body का, उस organization का, इंडिया में, जो head है, उसके पास registered post के थूँ भी पहुंचाया जा सकता है, इसके बाद देखे 64, service when person summoned cannot be found, now this is very important, 64, section का भी question आता है, उसर से एक question हो रहता है, यह हमने क्या पढ़ा अभी, general rule हमने क्या पढ़ा 62 में कि जहां तर सम्भाव को समन, personally serve हो नहीं, उस व्यक्ति को ही दे नहीं है, लेकिन वो व्यक्ति नहीं मिला तो क्या करेंगे, तो 64 उसके घर में घर के, किसी भी adult male member, यह चीज़ आप 64 में underline करने हैं, third line में लिखा है, with some adult male member of his family residing with him, कोई भी ऐसा adult male member of the family, जो उसके साथ रहता है, साथ में रहता है, यह भी ज़रूरी है, उसको समन दे जा सकती, adult male member, क्योंकि आप CPC में देखेंगे, civil जो समन होती है, वो किसी भी member of the family को दे जा सकती है, बट criminal समन adult male member को दे जाती है, यह बा वो भी नहीं हो पाया, तो फिर क्या करेंगे, तो फिर 65 कहता है, कि उसके घर के किसी conspicuous place पे चिपका किया जाईए, चस्पा कर दीजिए वहाँ जाके, उसके घर के किसी पार्ट पे जहाए से properly visible हो, और कोट में भी चिपका दी जाएगी समन, और मान लिया जाएगा कि समन स करते हैं, एक section का कि इस section में दिया है, government servant पे, अगर समन सर्व करानी है, दूसरा, government servant के लिए अगर समन है, तो वो किसको address होगी, तो ध्यान रखिएगा, government servant अगर है, तो जिस भी department में वो काम कर रहा है, उसके head हो, उस department के head को दी जाएगी, और वो फिर personally serve कर वाएगा, government servant के तो यह दो चीज़े ध्यान रखिएगा, section number and to the head of the office, इसके बाद 67 service of someone outside local limit, court की जो local limit है, उसके बाहर अगर समन सर्व करवाना है, जिस court को समन भेजना है, उसकी local limit यह है, इस local limit के बाहर अगर सर्व कराना है, तो किसको दी जाएगी, section बहुत important नहीं है, number, लेकिन किसको दी जाएगी, यह important है, तो ध्यान रखिए, magistrate, 67 में clear भी लिखा है, magistrate को दी जाएगी, जिसके local area में वो वक्ति रहता है, जिसके लिए समन है, जिसके लिए समन है, जिसके लिए समन है, लेकिन वो वक्ति यहां रहता है, और यह जो है, यह court 2 है, का jurisdiction है, दूसरे magistrate का, तो यहा 65 बिटा की है, कि personally serve नहीं हुई, 62 कहता है, in person करेंगे, आप मिल नहीं है, तो serve नहीं हो पाई, 64 कहता है, कि आप नहीं मिल रहा है, तो घर पे कोई adult member मिल जाए, meal member, अगर माल लिए से वो भी नहीं हो पाया, अभी तक जितने means पोड़े, इन में से कोई नहीं हो पाया, तो फ वाला magistrate serve कराएगा, 68 के तरह, proof of service in such cases and when serving officer not present, अब 68 की कहानी इदर थोड़ा सा, समझ लेना, यहाँ पर एक चीज़ यह ध्यान दीजिए, कि जब जिस court में issue करा है, वो तो यह है समन, गया दोसरे के jurisdiction में, यहाँ के magistrate के पास, अब magistrate क्या करेगा, यहाँ सर्व करवाएगा कैसे serve करवाएगा, सेम, किसी police officer के समन सर्व कराएगा, यहाँ का magistrate, अब यह जो police officer है, जिसने जा के summon serve करी है, इस बात का acknowledgement इस court के पास कैसे पहुँचेगा, इस बात के रेसे equally क्यों कि बात के पास कैसे पहुँचेगा, आपके क्योंकि करी तो इस magistrate के jurisdiction में है, इस magistrate के साम तो इसके आप यहां पेश हो के नहीं बताएगा कि मैने समनसर कर दिये तो वो इसके सामने जाके एफट एफट देगा और वह बात यहां कर दी जाएगे जिस वोड ने इशू करा है समना हो गारस की अधाट 68 इसके बाद 69 असर्थ समयरा विटनस्थ बाइप पोस्ट 69 कहता है कि आपने परस्टनली समनसर कर आई तैस फाइन या पिर इडिल में बेल मेंबर को दी दिए इन एडिशन पूदाट और यू अव थाट दो नो नो सब्सक्राइब आप क्या कर सकते हैं रजेटेश्ट में बेंअ पर नहीं है कि यह बता दीगा जो नहीं मिला यू ऊसमे लेने से मना कर दिया टो यह जो तो पोस्ट आफिस है यह बाद अग्नॉलेज कर देगा कि मैने सर्व कर थी बट उसने लेने से मना करतिया समन्द तो भी मान लिया जाएगा कि समन्सर हो गई है वापके अगेंस तो आक्शन सोने दूसरे एक डूसरे एक डूसरे एक देख लिजे 62 इंपर्टेंट है सेक्शन जैसा मैंने कहा भी पार्ट बात करेगा और समन से तो आप आए नहीं हिस्जत से बुलाना चाह रहे थे आप आए नहीं ऐसे में क्या होगा वारंट या फिरियस उफ्रेंटर से अक्यूस्ट है उनको भेज दिया जाएगा वारंट और वारंट मैंने आपको बताया थोड़ इसको कहते हैं वारंट का इसमें अर्स करने के लिए एक रक्ति को आपने भेजा है पुलीस ऑफिसर को आपने भेजा अर्स करने के लिए लेकिन आप साथ में ये भी लिख देते हैं कि जिस वक्ति को आप अर्स करने जा रहे है अगर वो सिक्यूरिटी फर्निश करने को रेडी है अर्स का पर्पस क्या है हमें ये इंशॉर करना है कि आप कोड के सामने आई पुलाया जाएगा ठीक है अर्स का भी तो वरिंट ऑफ अर्स जब लेके एक वक्ति गया है किसी किसी परसन के पास बहार सेवेंटी वन ये कहता है कि जिस कोड ने इशू किया है वारिंट वो ये प्रोविशन भी डाल सकता है उस पुलीस ऑफिसर के लिए कि अगर ये तु ये बात यहां पर दी हुई यह डिस्क्रेशन है क कोड का कि वो इस तरीका का वॉरंट भी दे सकते हैं इसके बाद क्या क्या होगा इस इंडॉश्मन में उस सब ले नंबर ऑसुर आप होगे कि किता अमांट है किस दीन प्रेज़ेंट हो नहीं सब बहुत इंपरिटन नहीं इसके बाद 72 है वारंस to whom directed, किसको direct होगा वारंस, जैसे हमने पड़ा समन्धों सीधे कहा है कि जहां तक संभव हो, वहाँ personally ही स्था हुट करनी है, लेकिन वारंस को direct किया जाएगा तो याद रखिए, जनरली पुलीस को दिया जाता है, पुलीस में है तो किसी बुजरे बक्त जैसे से सब्सक्राइब नहीं है, तो फिर किसी भी वारंस को किया जा सकता है, इसके बाद 73 है वारंस में भी दिलिए तो एनी परसन, कि आप जब किसी भी वारंस को दे रहे हैं तो कौन देने के लिए ओथराइज है, यह धान रखिएगा, 73 में से यह सावाल पूछा जा सक जो फिर को बेद के केस में प्रोक्लेम ऑफिंडर के केस में या फिर कोई ऐसा अक्यूस जो नौन बेड़ ऑफिंस का अक्यूस ए और अर्स से भाग रहा है, यह धान रखिएगा, 73 में एक तो कौन इशू कर सकता है प्राइज परसन को अधर दन पूलीस किसी परसन को वारं इसका और अरस से भाग रहा है, ऐसे वक्ती को पकड़ने के लिए, किसी को भी warrant execution के लिए दिया जा सकता है, इसके बाद सिथे आजे ये 74 पे warrant directed to a police officer, तो जैसा मैंने कहा, generally जिस police officer को दिया होगा है, वो खुद execute करेगा, या फिर endorse कर देगा किसी दूसरे police officer को, कि warrant उसको आया ह वो इंडोस कर देगा किसी दूसरे police officer का नाम, subordinate का, उसको बोल देगा, तुम execute करके आजो, that is also, that will also be valid execution, 75 बहुत इंपर्टन नहीं है, notification of substance or warrant, बहुत दिखाना है, substance बताना है, वारंट में क्या लिखा, या फिर वारंट जो करना है, बहुत इंपर्टन नहीं है, 76 परस्ट to be brought before court without delay, यह तो important है, यह 57 की तरह, जैसे arrest में पढ़ा है, वैसे ही 76 है, कि वारंट के थुरू अगर आपने किसी को arrest किया है, तो उसको भी 24 गंटे में आपको magistrate के सामने ले के जाना है, 77 है वारंट में भी executed, कहां execute कर सकते हैं, तो एक वारंट को भारत में कहीं भी execute किया ज सकता है, ठीक, इसके बात देखिए, 78 और 79, तो उन्हों के difference को मैं बता देता हूँ, without reading the provision, उसको थोड़ा brief आप समझ लीजिए, कि difference क्या है, 78 में और 79 में, head note देखिए, 78 का कहता है, warrant forwarded for execution outside jurisdiction, देखिए, यह ही court है, court 1, इसको warrant देना है, किसी ऐसे वक्ति को पकड़ने का, जो इसके jurisdiction से बाहर है, जो कि इसके jurisdiction से बाहर है, ऐसे कि इसमें, 78 कहता है, warrant forwarded for execution outside jurisdiction, इस court में क्या किया, warrant सीधे forward कर दिया, इस jurisdiction में, क्योंकि यह jurisdiction किसी दूसरे का है, यह जो jurisdiction है, यह किसी दूसरे court का है, इसलिए वो क्या कर रहा है, सीधे इधर भेच देगा execution के लिए, अब अगर वो सीधे उस jurisdiction में forward, आप head note से ही समझे, warrant forwarded for execution outside jurisdiction, warranty forward कर दिया आपने दर, तो यहां आपको किसको forward करना है, उसके लिए तीन, मैं से की officers दिये हुएं, subsection 1 में, executive magistrate, SP या commissioner, इन तीनों में से किसी एक को देना है, किस-किस को देना है, जब इधर देंगे तो executive magistrate, या फिर SP, या फिर commissioner of police, इन में से किसी एक को direct करना है, जब यह court इन में से किसी एक को देगा execution के लिए warrant के, तो यह execution करवाएंगे, और यह लोग इस वर्ति को पकड़वाएंगे, यह 78 कहता है, on the other hand, 79 क्या कहता है, warrant directed to police officer for execution outside jurisdiction, 79 कह रहे, कि आपको एक warrant execute कराना है, दूसरे jurisdiction में, जूसरे jurisdiction के बाहर, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने हे jurisdiction के, किसी police officer को आप दे दीजिए, execution के लिए, और इसको वो लिए, कि जब वहा 79 में provision है, पूरा, और इसमें यह चीज़ दिय हुई है, कि अगर यह वक्ति जा रहा है, यहां execute करने, तो सीधे जाके नहीं पकड़ना है, जनरली, यहां जाके उसे, कुछ लोगों से, इस warrant को, किसी वक्ति से, endorse कराना है, कौन है वो वक्ति, तो 79 का, subjection 1 कहता है, किसी executive magistrate से या फिर, किसी police officer in charge, वहां के, जिस वक्ति वापको पकड़ना है, वहां के police officer in charge, of police station, ठीक है, उस police station के in charge, जिससे, endorse कराना है, उस warrant को, फिर execute करना है, कहने का मतले, इनको confidence में लेना है, और फिर arrest करना है, क्योंकि आप दूसरे jurisdiction में करना है, लेकिन 79 यह भी कहता है, subjection 3, कि अगर मानली जी लगता है police officer को कि यह सब कारेकरम करने जाएंगे, इतनी दिर में तो यह वक्ति भागी जाएगा, है ना, अगर ऐसा लगता है, in that case, यह directly जाके execute भी कर सकता है, यह भी सब section 3 बताता है, so I hope you got the difference between 78 and 79, ठीक है, इसके बाद section 80 है, procedure on arrest of person against home warrant issued, arrest हो गया, तो फि किसी वक्ति के against warrant issue किया गया था, थोड़ा सा voice में issue, thank you for informing this, कि audio, थोड़ा सा कुछ sound का problem है, बाकी लोगों का क्या opinion है, am I audible, all right, no issues, all good, all right, थोड़ा बात हो सकता है, by chance, कुछ हो फोड़ा network check करना, जो law studies नाम से जोगी person है, फोड़ा से अपना network change कर चेकर होगे था, I guess, it'll be fine because others can hear me, थोड़ा बात ही निशे ही था, I guess, but it is reasonably fine, कुछ glitch है, all right, हो सकता है, थोड़ा बात हो सकता है, थोड़ा बात हो सकता है, by chance, कुछ, person, थोड़ा बात हो सकता है, by chance, कुछ, person, थोड़ा एक बार अपना, गोभी थो भी थोड़ा लोगों को प्रपरली भी सुना ही दे है, तो अगर किसी तक पहुच रहा है, तो अगर किसी तक पहुच रहा है, इसका मतलब आपके यहां से हो सकता है, थोड़ा यहां से हो सकता है, यह अगर बात है, but at least understandable है, then it is fine. वाकि नेक्स जो लाइब होंगे उसमें उसके पहले वी चेक देस अभी ये लाइब खातम होने के बाद विलाइब कम्लीट चेक अबाउट इस वाइब इस वाइटी देखिये प्रोसीजर और अरेस्ट ऑफ परसन अगें जू वारंट इशू अब जिस सक्ति के अगें अगें इस वाइब बात है जिस पॉर्ट ने शू किया उसके पास लेका आएगे दो सेक्शन इटी में थोड़ी टेखने का लिटी है अगर आप समझना जाए बरीफ में बस इस बात को समझ लेजिए कि उसको पकड़ने के बात कहा ले जाया जाएगा तो अगर मान लेजिए जो को अगर वो विदिन 30 किलोमेटर से अरेस्टेड वक्ति तब तो आप सीधे यहां लेएगे कुछ देखना ही नहीं है अगर 30 किलोमेटर के अंदर है थोड़ा और दूर है इस 30 किलोमेटर के रेंज में नहीं है मान लीजिए यहां पकड़ा गया है वो वक्ति तो फिर यह जूद है क्या अधर ऐसा है तो इसको वहां ले जाएगे और फिर वहां से वह फॉर्वर्ड कर देंगे जोड़ कर देंगे जिए बहुत इंपोर्टन बट नहीं है अब मान लीजिए जिस भी मेजिस्ट्रेट के सामने अरेस्ट्रेट विक्ति को लाया गया है और वो मेजि जिसके नाम का एशॉर करेंगा कि जिसके नाम का वारंट इसी वक्ति हो पकड़ा गया है अगर वह यह शॉर होगा बहुत लॉजिकल और सिम्पल सी बात है कि भाई आप उस वक्ति को फॉर्वर्ड कर देए इस पूर्ड के पास जिसने वरांट इंशू किया है और अगर मा आप देखें यह तो हो गया वारंट समन आपने पढ़ लिया वारंट थोड़ा सा हार्श तरीका आपने देख लिया कि कैसे किसी व्यक्ति की प्रिजिंस इंशार करानी है हमें कोर्ट के सामने तो एक टी टू देखिए बहुत जादा कि आपको बुलाया है क्योंकि आप ना तो समझ से आय ना वारंट एक्जिक्ट हो पा रहा आपके अगे इस बात का देखिए में कि आपको पूर्ट ने बुलाया है तो देखिए इस एनी परसन अगेंस वारंट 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 अल्रडी आपके अगेंस इसू हो चुका है अगर को लगता है जिस्विक्ति अगेंस वारंट इसू किया है वह कुछ चुपा रहा है एसे किस में कोट क्या करेगा सुधा यह बहुत इंपॉर्टेंट के सामने पेश होना है जो देट आपको दिजाएगी ना कोट के सामने पेश होने की कि देट और आपके अपिरंस की डेट में कम से कम 30 दिन का फासला होना चाहिए इससे पहले की डेट नहीं दी जाएगी प्रक्रामेशन में समय मिलना चाहिए आपको फोट तक पहुचने का बेसिक है तो आज एकर प्रक्रामेशन इशू हुआ है राइटिंग में तो आपको कि अपिर होनी की डेट दी जाएगी कि कम से कम 30 दिन बात की होगी शाल नॉट बी प्रक्रामेशन होता कैसा है भी ब्रीफ आपको बता दू अलग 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 तरीके दिया हुआ है एक तो यह कि जहां आप रहते हैं जिस भी वक्ती के को अरेस्ट करना है जिस भी वक्ती को इस देन को बुला या गया है इस तरीके से रीडाउट कर दिया जाएगा पॉलिक प्लेस में उसके बाद आगे लिखा और उसमें भी आपके नाम का प्रक्लेमेशन निकाला जा सकता है इसके बाद सीधर important है इतरा subsection 4, 82 का subsection 4 ध्यान रखिएगा बहुत ही जादा important है, ये बताता है कि proclaimed offender कौन होगा, ये बहुत important सवाल है कि proclaimed offender किस section के किस subsection में दिया है, तो section 80 के subsection 4 में बताया है, proclaimed offender कौन होगा, ये बहुत important नहीं है लेकर अपन समझने के लिए पढ़े गए बढ़ सवाल ही आता है कि कहा दिया नया है, तो देखिए, वेरा proclamation published under subsection 1 is in respect of a person accused of an offense punishable under section 302, 304, murder, culpable, homicide, जिसा बढ़े serious offenses है, kidnapping अगेरा है ना, उनसे related, फिर देखोईटी से related, robbery से related, ये सारे provisions हैं इधर, इन में से किसी एक offense के लिए, कि अगर आप accused हैं और आपके against a proclamation issue कि गया है, तो आप हो गए, proclaimed offender, आपके against proclamation issue किया गया है, और आप accused case offense के हैं, इन में से किसी एक offense के accused है, in that case you are a proclaimed offender, तो ये 82 से important है, इसके बाद आईए 83 पे, अब जैसा मैंने बताया, सबसे पहले हमने समन बेजा, बलाने के लिए, फिर हमने थोड़ा harsh method अपनाया, that is warrant, उस लेकिन इसके बाद भी आप नहीं आ रहे हैं, तो फिर क्या करेगा, कोई property attach करेगा, लेकि ऐसा नहीं है कि proclamation के बाद, जैसे proclamation के लिए जरूर है कि warrant आपने दिया हो, और warrant issue करने के बाद आपको लग रहे हो कि आप नहीं आ रहे हैं, in that case proclamation होगा, अब जो attachment of property है, जो proclamation होन समझी है, proclamation के बाद भी attachment हो सकता है, या proclamation के साथ भी simultaneously हो सकता है, उसकी क्या conditions है, वो दिखते है 83 में, तो इधर लिखा है, the court issue in the proclamation under section 82, may for reason to be recorded in writing, at any time, after the issue of the proclamation, after the issue of the proclamation, ठीक है, order the attachment of any property, movable or immovable or both belonging to the person proclamed, belonging to the proclamed person, तो proclamation issue करने के बाद कभी भी attachment issue कर सकते हैं, जो भी इन में से किसी कंडिशन से, कौन सी है कंडिशन, ए रिखिये, is about to dispose of the whole or any part of his property, अगर जिस वक्ति के इस proclamation issue कर रहा है, और proclamation issue करते समय है, को लगता है, कि ये वक्ति अपनी property dispose of करने वाला है, बेजवाच के भागने वाला है ये, या और, second, is about to remove the whole or any part of his property from the local jurisdiction of the court, या फिर आप अपनी property, court के local jurisdiction से हटाने वाले हैं, कहीं दूसी जगे shift करने वाले हैं, किसी दूसरी court के jurisdiction में ले जाने वाले हैं, ताकि फ़र attachment में problem हूँ, बेसिक बात आप समझ गया, तो कि proclamation के बाद जो attachment है, वो भी आपके attendance require करवाने के लिए है, और proclamation के समय अगर court satisfy हो जाता है, कि आप अपनी property या तो dispose of करने वाले हैं, या court के jurisdiction से बाहर ले जाने वाले हैं, in that case court क्या करेगा, तो उसके लिए आगे लिखा है, इतमे order the attachment simultaneously with the issue of the proclamation, इतमे order the attachment simultaneously with the issue of the proclamation के साथ ही attachment order कर देंगे, अगर इन दोनों में से कोई भी condition satisfy होती हुई दिप्ती है court को, court अगर satisfy हो जाता है, कि इन में से कुछ आप कर सकते हैं, in that case proclamation के साथ ही attachment की बात जाएगा, तो आगे, तो सबसेक्शन 2 में यह बताया है, अग किसी दूसरी district में, जहां court है, उससे किसी दूसरी district में अगर attachment होना है property का, तो वो DM के थुरू करा जाएगा, यह ध्यान रखिएगा, subsection 2 में, district magistrate जो लेखा है, subsection 3 में तरीके बताया है, कि movable property को कैसे attach किया जाता है, तो इधर से भी question आता है, prelims में, क्या-क्या methods होंगी, mode क्या होंगे property attach करने के, तो पहला है seizure के थुरू, दूसरा है by the appointment of a receiver, receiver appoint करके, या फिर by an order in writing prohibiting the delivery of such property, अगर मान लिचे, mobile property किसी और के पास है आपकी, तो उस रख्ती को instruct कर दिया जाएगा, कि भी इसको मत देना, तो कि इसके नाम का already proclamation है, और properties की हम attach कर रहा है, को कि court के सा या जा सकता है, इनने से किनी दो मोग से या जा सकता है attachment, ऐसा ही mobile property attachment के बारे में fourth है, उनले difference है, पहला है by taking possession, उस mobile property की possession ले लेगा, या फिर receiver appoint कर देगा, receiver मतला एक वक्ती होता है, जो देख भाल करेगा, उसको कह दिया आप देखना है property, जब तक वो वक्ती आनी रहा, या प्रोड में दो, ताकि वो court जाए, उस income को receive करने के लिए, इसेम है by all or any of the two methods, तो section 5 बहुत important नहीं है, perishable nature के अगर property है, in that case, immediately sale करी जा सकते, अगर perishable nature की property attached हुए, को वेजेटेबल से हैं, कुछ ऐसा जो खराब हो सकता है, उसको तुरन सेल किया जा सकता है, उसको तुरन से तीन चार question बनते हैं, देखे क्या क्या है, तीन से अग्जेक्शन फोड़ा समझ प्रवेशन को आपके कर देटेल में ऐसी बता दूँआ, एक वेक्ति जो की एपस्कंडिंग है, जो की पोस्पोर्ट के सामने आनी रहा है, उसको court बुलाने के लिए हमने property attached कर लिए, court ने property attached कर लिए, अब हो सकता उस property में कुछ और भी लोगों का इंट्रेस्ट हो, माल लेजिए, एक building attached हो गई है, उसका owner क्योंकी एपस्कंड देंगे, अब माल लेजिए, वो single owner में है, joint owner उस property का, दूसरे लोगों का इंट्रेस्ट है, तो इसे लोगों के पास एक opportunity दी गई है, 54 मे कि जिस भी code ने property attached करी है, उस code के पास जाके वो अपना objection raise कर सकते हैं, या अपना claim raise कर सकते हैं, कि साब हमारा भी interest है, आप जो property ले जा रहे हो, उसमें वह तो ठीक है, जिसके चकर में आप यह property attach कर रहा है, हम भारीवों का पर भी तो घ्यान दो, हमारा interest में तो protect होना चाहि है, तो ऐसे claim से objection file हो सकते है, section 84 में, दो-तीर बातें इदर धान रखने वाली है, कि अगर objection file करना है, किसी वक्ति को कितने दिन में करना है, third line में लिखा हुआ है, within six months from the date of such attachment, जिस दिन attachment हुआ है, उस से 6 मेने के अंदर objection file होना चाहिए, पहला question claim और objection कि section में फाइल होता है, attachment के against, 84, कितने दिन में होना है, तो 6 मेने के अंदर होना चाहिए, attachment होने के बाद, कहा होना है, just what an attachment किया वो, या फिर अगर माल लेजिए, वो वक्ति दूसरी district में है, तो ऐसे में वहाँ के CGM के पास कर सकते है, इन प्रकरटी के दूसरी district में situated है, in that case, वहाँ के CGM के पास क में जो code attach कर रहा है, अगर माल लेजिए, वो ये application, objection लेके जाता है, उस code के सामने, जिसने attachment order किया है, और वो code, माल लेजिए, objection disallow कर देता है, वो कहता है, तो ये तो criminal code है, जो attachment कर रहा है, क्योंकि अपन पढ़ रहा है CRPC, तो अगर माल लेजिए, उस ने disallow कर दिया, आपक case आपके पास किया remedy है, जिस दिन यह order आया है, जिस दिन आपका objection, या claim, disallow कर दिया गया है, उस दिन से, एक साल के अंदर, अधर civil suit, परे कर सकते है, इस order of disallowance के अगेंस, आप क्या कर सकते है, आप कर सकते हैं, आप कर सकते हैं, सब्सक्राइब करते रहें इसके बाद देखिए 85 इस इंपर्टेशन और तीसरा है आपका रिस्टोरेशन है क्या यह यह मैं आपको ब्रीफ में तीनों बाते बता देता हूं इसके रिलीस की दिखिए प्रपर्टी अधाश करने आपको निश्कुराइन खरदेंगे कोड के सामने आप पेश हो जाते हैं तो आपकी प्रपर्टी को रिलीस कर देंगे चोड़ दिया जाएगा एक एक बर्पर्पस पापको पूलाना था अगर आप कोड में पेश हो गये तो प्रपर्टी रिलीस हो जाएगी सब्सक्शन 2 केता है अगर आप नहीं आए इन दाट केसं आपकी प्रपर्टी जो है बेच देगी है से लिकर दी जाएगी लेकिन कितना दिन बाद होगी अटाच्चमेंट के कम से कम 6 मेने बाद बेच जाएगी या फिर अगर कोई अब्जेक्शन रेस हुआ था सेक्शन 84 में कोई केम रेस हुआ था जब तक वो केम सेटल नहीं होगा तब तक नहीं बेखेगी और अगर अगर अब्जेक्शन नहीं है तो 6 मेने का टाइम यह द्यान रटी के पहले नहीं बेची जाएगी प्रपर्टी अटाच्मेंट से कम से कम 6 मेने रुपना उसके बाद बेचना है परे जो रिस्टोरेशन ने इस सबस्ट्शन 3 में दिया है रिस्टोरेशन क्या होता है ने मिलेगा और प्रपर्टी हो सकता है जो प्रपर्टी बेच के जो पैसा वो पैसा वो पैसा, फोट के पास आ गया, आउक्षन में बेच दिया आपकी प्रोपर्टी, या तो हो सकता आधी प्रोपर्टी विक्यों आधी अभी रख़ियो, तो थोड़ा नेट प्रोपर्टी, जो कुछ में बचाए, अगर अटाच्मेंट की देट से 2 साल के अंदर, चैनल में हो जानकारी ही नहीं मिल पाई थी, आप किसी ऐसी धुलिहा में थे, कि आपको इस वरंट की या प्रोक्लमेशन की या अटाच्मेंट की खावार ही नहीं थी, आप जान बुच के नहीं भाग रहे थे, आपकी कोई गलती ही नहीं थी, अगर ये आप कोट को सटेस्फाइ कर दे आए जाएगा, यह है सबसेक्शन 3, सेक्शन 85 का, इस हो केते हैं, रिस्टोरेशन, अगर मान लीजिए, 85 के सबसेक्शन 3 में आप आए दो साल के अंदर, और आपने पूरी कोशिच करी कोट को ये बात समझाने की, कि आप एप्सकर नहीं कर रहे थे, आप जान बुच के नह अपील करेंगे, जस भी कोट में आपकी प्रपर्टी अटाज करी थी, और आप जब आए रिस्टोरेशन के लिए उसने बात नहीं मानी, और इस बात की भी अपील लाए करती है, वहीं इस बात की भी अपील लेकर आपको जाना है, तो 85 में तीनों चीज़ इंपॉर्टन है रिलीज, सेल और रिस्टोरेशन, तीनों ध्यान रखिएगा, 87, section number ध्यान रखिएगा, issue of warrant in you of or in addition to summon, section 87 बस यह बताता है कि जहाँ पे भी summon issue करी गई है, वहाँ पे summon की, या summon issue कर सकता है, वहाँ समन की जगे warrant issue कर सकता है, या फिर summon के साथ-साथ, जैसे आपन ने बढ़ा कि प्रोक्लेमेशन के साथ-साथ attachment भी हो सकता है, ऐसे ही यहाँ पे summon के साथ-साथ warrant भी issue हो सकता है, arrest का, यह बिल्कुल valid है, 88, 89 बहुत जादा important नहीं है, इसके बाद आजाए सीधे अगले chapter पे, तो जैसे अभी पिछने chapter में हमने पढ़ा, किसी भी व्यक्ते की appearance आपे कैसे compel करेंगे court के सामने, ऐसे ही हम आगे chapter में हमें देखना है, कि अगर किसी चीज, कोई thing बुलानी है, या कोई document produce कराना है court को अपने सामने, तो वो कैसे खराएगा, कोई object, कोई thing, अभी तो वक्ती को बला रहे थे, अब चीज़े कैसे बुलवाएगा court अपने पास, उसका procedure या है chapter 7 में, आप देखिए जड़ा, आगेला जो chapter है, इसमें भी देखो अले देला part है, यह part बात करता है, समन, क्योंकि पहले तो भाई समन ही भेजा जाता है, समन से अगर नहीं मेर पाएगा, तो फिर इसका भी part आएगा, सार्च वारेंट भेजा जाएगा, जैसे वारं ले आओ, इसे मिला प्रसीजर है, परपस थारज देजिए, वहाँ विक्ति को बलाना था कोट में, इसर आपको क्या बलाना है, चीज़ें बलवानी है कोट में, तो उसके लिए क्या प्रसीजर है, यहां से भी important question पूछे जाते है, प्री में, यह provisions काफी important है, 91 देखिए सब to produce document or thing, दो लोगों की बात है, whenever any court or any officer in charge of police station, तो सबसे पहले तो यह धान रखिए है, कि समन किस section में भेजी जाती है, thing यह document बलाने के लिए, 91 में, कौन भेज सकता है, court भी भेज सकता है, या police officer in charge भी समन भेज सकता है, किसी चीज़ को बलाने के लिए, इसका subsection 2 बहुत important है subsection 2 यह कहता है, कि जब में कोई चीज बलवानी है, आपको कोई thing बलवानी है, तो जिस व्यक्ति की custody में उसको obviously आप भेजेंगे समन, उसमें आप दोनों तरीके के order दे सकता है, या तो आप यह order दे सकता है, कि वह चीज लेके आप खुद आईए court में पेश हो, या फिर सिर subsection 1 की last line देखिए, requiring him to attend and produce it or to produce it, या तो हम उस व्यक्ति को समन बेजेंगे, जिसके पास वो document या चीज है, उसमें हम दो में से कोई एक order देंगे, या तो यह order कि वह चीज लेके court में आईए court attend करिए, या फिर यह कि उस चीज को आप court में produce करवा दीजे, जो आपके पास है तो हमें से कुछ भी order, अब subsection 2 कहता है, कि जहां आपको second वा order मिला है, just to produce the thing, आपको present होने का order नहीं मिला है, in that case आपको खुद present होने की ज़रुरत नहीं है, आप से वो चीज पहुचा दीजे court के पास, that will be sufficient, तो subsection 2 कहता है, any person required under this section, may need to produce a document or other thing, shall be deemed to have complied with the requisition, if he causes such document or thing to be produced, instead of attending, personally to produce the same, तो भी compliance मान लिया जाएगा, अगर आप सिर्व चीज फोट तक पहुचा देगा, क्योंकि order क्या मिला था, produce करने का, अगर order मिला है, खुद पेश होके produce करना है, वहाँ खुद पेश होना है, बहाँ खुद पेश होना है, otherwise नहीं, इंदे रेविटेंस आपको जहाँ आपको सिर्फ चीज प्रोड्यूस करने के लिए बोला गया था, कोई तो वहाँ आप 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 से पूछ पाच नहीं होगी उस केस में, इसका सबसेक्शन 3 कहता है, कि postal authorities पे यह applicable नहीं है, जो समन वाला पार्ट हमने पड़ा, कि police officer या कोई भी कोई समन देश के बिल करा सकते हैं, तो इसके लिए सबसेक्शन 1 और 2 है, दोनों में difference समझ लेना, आपको brief कर देता हूं, सबसेक्शन 1 कहता है कि यह जो officer सबसेक्शन 1 में mentioned है, सिर्फ यह telegraph या postal authority को order दे सकते हैं, उन्हें instruct कर सकते हैं, कोई भी चीज प्रोड्यूस करने के लिए, जो authority के possession में है Postal authorities के पास अगर कोई चीज है, जो court को चाहिए, तो सिर्फ यह specific person है, जो उन्हें से बुलवा सकते हैं, कोई भी court नहीं बुलवा सकता, 91 क्या कह रहा था, कोई भी court या फिर कोई police officer in charge of police station बुलवा सकता है, बट 92, तो के भी subsection 3 में कह दिया था कि Postal authority भी applicable नहीं है, और 92 कहत है, Postal authority से कुछ मगाने के लिए, ये भी important है, इसके बाद subsection 2 क्या कहता है, इनको छोड़के, जो अभी हमने बात करी, DM, CJM, court of station, high court, इनके अलावा गर किसी magistrate को बुलवाना है, या commissioner of police या SP को, या किसी executive magistrate को को कोई चीज required है, by the Postal authorities अपने investigation के लिए, अपनी inquiry के लिए, अ आप उस चीज को ढूंड के रफिये, हमें ये चीज required है, आप उसको प्लीज ढूंड के रफिये जिए, और हम आपके पास order भीजवाएंगे, higher authority से, जो subsection 1 में थी है, that is DM, CJM, court of station, high court, ये उनका order जब तक पेंडिंग है, वो उनको बोलेंगे, कि Postal authority को order करें, और ये चीज धूंड के रख लो, जिपनको order आना है, तब तर हम पर जैसी आजाए, हमको वो इते देना, चीज, so this is 92, है ना, the studies का सवाल है कि कितने provision cover होंगे, तो बटा ये chapter खतम करूंगा, मैं बस आज और, ये chapter हम खतम करूंगे, इसके बाद 12, sorry, 7A important नहीं है, और कलसे में start करूंगा chapter 8, 7A बिखुल नहीं पढ़ना, कुछ नहीं आता, उसमें अगला, जो chapter 7, उसमें कुछ है नहीं आता, पूरा chapter शोड़ सकते हैं, बस ये chapter में complete करूंगा, उसके बाद, the session will end, generally 11 बजे के आस-पास, 11-11, जैसा भी chapter अलाओ करता है, हम bind up करेंगे, कल हम वापस resume करेंगे, chapter 8, 7 session, तो अभी जो provision है, को देख लिए जहांगे के, तो ये तो होगे 92, अब तो वाप ही समन की, 91 में जनरल कोई भी court बेस सकता है, police officer in charge बेस सकता है, 92 specifically, postal authorities की कहानी बता रहा है, इसके बाद आते है, chapter के second part पर, that is search warrant, B, search warrant कब भी जाजाएगा, तो जैसे समन में है, कि सब इज तो बिलीव, that a person to whom a summon or order under section 91 or a requisition under section 1 of section 92 has been or might be addressed, underline करीजे, ये ये बहुत important है कि search warrant कब भी जाएगा, तो अगर court को लगता है, कि जिन लोगों को हमने उपर समन बेजी, चाहे 91 की समन हो, चाहे 92 subsection 1 की समन हो, अगर court को लगता है, will not or would not produce the document or thing, कि जिसको हमने समन बेजी है, वो ये चीज प्रोड्यूस नहीं करेगा, in that case, आप search warrant issue कर सकते है, और thing as required by search summon or requisition, और, तो पहला तो होगे, आप पहली condition क्या है, जहां search warrant issue की आजा सकता है, जहां court satisfied हो, कि समन का compliance नहीं होगा, हमने जो इज़त समन बेज के चीज बलवाई है, वो हमें नहीं मिलेगी, in that case, आप search warrant भेज देंगे, second, देखिये, where such document or thing is not known to the court to be in the position of any person, court को यहीं पता कि वो चीज किस की position में हो, अब भाई, समन तो आप तब भेजोगे न, जब आपको पता हो कि वो चीज किस की position में है, अगर आपको पता ही नहीं है, कि वो चीज किस person के पास है, उस case में तो search warranty जा चीज प्रोड्यूस करवाना चाते है, उसका purpose fulfill नहीं होगा बिना search के, तो ऐसे case में भी आप search and seizure करा सकते है, तीन condition है, पहला, जहाँ court को ऐसा लगे कि समन तंप्लाई नहीं होगी, समन मेज के भिलवाया है, तो वक्ती लाएगा नहीं, ऐसा एगर लगता है, in that case, आप warranty अब इसका जो subsection 2 है, भी, sorry, subsection 3 important है, 2 तो नहीं, subsection 3 देखिए, जैसे 91 में हमने देखा कि poster authorities पे applicable नहीं था, search का जो समन है, 92 अलग से provision है, ऐसे यहाँ जो search warrant के अपनने बाग करी है, भी subsection 1 में, यह generally applicable poster authorities पे नहीं है, उसके लिए subsection 3 में अलग से दिया है, कि अगर poster authorities के लि DM और Chief Judicial Magistrate to grant a warrant to search for a document parcel or other thing, अगर तो पोस्टल और तेलिगराफ authority में अगर सर्च होना है, किसी चीज़ का, उसका order कौन देगा, सिर्फ और सिर्फ DM या फिर CJM, District Magistrate या Chief Judicial Magistrate का ही order होना चाहिए, बागी सब के लिए कोई भी code कर सकता है, इसके बाद देखिए 94, this is very very important, section 94 is very important, 94 चाहता है, search of place suspected to contain stolen property, false document, etc, अब यहां पे कुछ बाद देखिए, अगर यह ऐसा लगता है, कि यह चीज़ें किसी जगे पर मिल सकती है, तो वहां उस जगे का search warrant issue किया जा सकता है, 94 में, यह articles क्या है, यह stolen property हो सकती है, false document हो सकता है, counterfeit currency हो सकती है, और other चीज़े, व यह इसलिए, 94 में पहले क्या पढ़ेंगे, पहले subsection 2 देखो कि किन articles की search के लिए, यह section applicable होगा, तो subsection 2 देखिए 94 का, the objectionable articles to which the section applies are, किन-किन चीज़ों पर apply होता है, सबसे पहले counterfeit coin, उसके बाद है, metal token act के contravention में अगर कोई pieces हैं, इसके बाद सी है, counterfeit currency note, counterfeit stamp, false document, false seal, इसके इसके बाद है, obscene object, 292, IPC में पढ़ा था, I clean test, उसके हिसाब से कोई obscene object है, या फिर जी कहता है, कोई ऐसा material जो इनमें से किसी चीज़ को produce करने के लिए है, तो वाज साब यह जो सारी चीज़े हैं, आपकी, इन चीज़ों को designate किया गया है, as objectionable article, अगर लगता है कि यह च SDM या कोई दूसरा, sorry, DM, SDM या फिर GMFC, traditional magistrate, first class, इन तीनों में से किसी को भी अगर लगता है, कि ऐसा कोई objectionable article किसी किसी place पे हो सकता है, तो वो किसको authorize करेंगे, जो A clause लिखा है, उसके उपर की line में लिखा है, देखिए, he may by warrant authorize any police officer above the rank of constable, constable सिर्की rank से उपर के किसी भी कर सकते है, police officer को कि वढ़ना जाए, उस जगह पर enter करे, search करे, वो सब A, B, C, D में है, क्या-क्या power आप दे सकते है, जनरल बाते है, जाके search करिए, अगर वो चीज़ मिल की, तो custody में लिज़े, कोई suspicious वक्ती वहाँ मिलता है, तो उसको arrest कर लो, ये सारे power दे सकते है, दो तीन स कोई भी newspaper, book, document कर कोई भी publication है, जिसमें court को ऐसा लगता है, कि ये कोई objectionable content carry कर रहा है, वो publication, किसको लगता है, state government, तो 95 में, पूरा रोल किसका है, 95 is about state government, अगर state government को लगता है, कि कोई particular publication है, और उसमें कैसा content publish किया गया है, तो इधार आप देखेंगे, subsection 1 में, जो A, B के बा the publication of which is punishable under 124A, seditious matter है, 153A, जो different groups के बीच में enmity फैलाते है, IPC के provision recall करते जाना है, इसके साथ ये सब पड़ा है, मैंने आपको इनी series में, 153B, 292, 293, 295, religious feelings hurt करने वाला, इस से related कोई publication है, कोई material contain कर रहा है, कोई content दिया गया है, किसी भी publication में, तो state government order निकाल सकती है, ऐसी हर copy को forfeit करने का, उस book की, उस pamphlet की, उस newspaper की, हर copy को forfeit करने का notification, state government 95 में निकाल सकती है, और इस notification को comply करने के लिए, magistrate warrant भी दे सकता है, police officer को जाके search करने का, ये है 95, इसकी remedy जो है, वो 96 में, जैसे माल लीजिए, किसी publication के against 95 का notification, state government ने तो निकाल दिया, लेकिन जिस वक्ति का व कि वो किताब है, ये जिसने वो newspaper में article लिखा रहा है, ये content जिसने बनाया है, अगर उस वक्ति का ये opinion है, कि साब state government ने जो notification निकाला है, साही नहीं है, क्योंकि मेरा जो publication उसमें सी कोई चीज हैंगी नहीं, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं हुए, जो इस से related हो, जो आप बात कह कि उसमें seditious content है, obscene content है, वैसा कुछ नहीं है, अगर उसकी ये plea है, तो वो remedy मांगने कहा जाएगा, तो ध्यान रखना, section 96 में वो remedy मान सकता है, किस से high court से, high court के पास वो appeal कर सकता है, इसके against, ठीक, इसके against वो, high court में जाके appeal कर सकता है, ये दिया है, 96 में application to high court to set aside declaration, एक चीज तो ये जो notification निकला है, for feature का, उसके within 2 months, 2 मेने के अंदर वो जा सकता है, ये बात ध्याग रखिएगा, subsection 1 में आपको मिल जाएगा, 96 के within 2 months from the date of publication in the official visit, जिस दिन ये declaration निकला है, उसके 2 मेने के अंदर आप, high court के पास जाके, ये application दे सकता है, कि ऐसा कुछ नहीं है, जो ये लिजिए, habeas corpus, जो आपने रिट्स में पढ़ा होगा, constitution में, habeas corpus, it is the same, similar provision, उसी की तरह है, habeas corpus का मतला है, to present the body or to present the person, किसी भी विक्ति को अगर unlawfully detain करा गया है, तो उसको present करने के लिए रिट होती है, habeas corpus, 97 is a similar provision, 97 कहता है, search for persons wrongfully confined, किसी विक्ति को अगर wrongfully confined कर लिय गया है, if any district magistrate, sub-divisional magistrate, magistrate of first class, कौन-कौन ये order pass कर सकता है, ये भी इंपॉर्टन इटी है, MSTM, J MFC, अगर उन्हें लगता है, कि किसी विक्ति को detain किया गया है, और वो detention unlawful है, तो वो search warrant निकाल सकते है, और police officer को direct कर सकते हैं, कि इस विक्ति को ढूंड के लाओ, that is 97, इ और उस female को इस purpose के लिए कि, अगर माली जी वो woman है, या कोई भी child है, 18 साल से कम का, और उसको illicit relationship के purposes के लिए, अगर abduct कर लिया गया है, in that case, same DM, SDM, या JMFC, उसको चुड़वा सकते हैं, और उसको अपने lawful गार जन्या, parents के बाद बिजवाएंगे, that is 98, कि, similar provision है, बड़ बड इसके बाद आते हैं, section 100 पे, persons in charge of closed place to allow search, this is also important, कि अगर किसी closed place में search होना है, तो वहां के लिए क्या guidelines है, क्या procedure है, कोई closed place है, वहां पे अगर search होना है, तो जो विक्ति सर्च करने गया है, उसकी क्या responsibility है, तो जिस भी रिक्ति की possession में, वो जगया है, ये बाद हैं उसको पहले तो जाके आपको उसे बताना है, कि भाई साब हमें ये ये place सर्च करनी है, और with due respect उसको आपको बताना, और वो अगर आपको without hindrance allow करता है, तो फिर आप आराम से अपनी search conduct करिए, और अगर माली जी आपको hindrance पादा करता है, तो फिर आपके पास सारे right, जिसे arrested person को 47 में थे, कि confined place पे कोई आसा वक्ति है, जिसको arrest करना है, तो 47 मताया था, मैंने दरवाईर फिर खड़की तोड़के घुज़ जाईए, same provision 100 में भी apply होगा, अगर वो without difficulty आपको करने दे रहा है, तो आराम से search करिए, अगर वो obstruct कर रहा है, तो फिर आप force use करिए, और वहाँ witness कितने होने चाहिए यहाँ पे, यह एक important है, तो subsection 4 देखिए ज़रा, subsection 4 में लगा हो दो attesting witness, local residence होंगे, वहाँ के कोई भी दो independent and respectable inhabitants होने चाहिए, उस locality के, कोई भी दो independent, उनको आपको इस search का witness बनाना है, sir, जब होगे, जो भी सामान seize होगा, उसकी पूरी list बनेगी, उस इन witnesses के sign होंगे, जो person उस जगे की possession में है, उसके sign होंगे, और तो भी उसको भी दो गया आप list ही, क्योंकि आपने सामान अगर seize किया है, वहाँ से कुछ, तो यह चीज़े उस व्यक्ति को भी पता होनी चाहिए, क्या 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 आप लेके जा रहे हैं, important question यही है, section 100 ध्यान यहां पिर confined place का search अगर करना और कितने witness चाहिए, जैसे arrest के memorandum में एक attesting witness चाहिए, search में दो attesting witness चाहिए, यह धान रखियेगा, आप यह जो विटनेस बन माल लीजिए, जो भी person search करने क्या है, अगर वो किसी से request करता है, witness बनने क्या है, वो बिना reasonable justification के मना करते है witness बनने से, तो that may be a punishable offense under IPC, कि आप एक public servant के order को disobey करने है, और यह भी रिखा हुआ है यहां, कि जो रिक्ती search का witness बना है, उसको unnecessary court नहीं बना है, उसको जबर दिसकी सचा, सताना नहीं है, इसलिए तो फिर लोग support नहीं करते है, इसलिए यह नहीं करना है, 100 important नहीं है, 102 बहुत important है, पुलीस officer to see certain property, कब एक पुलीस officer बिना किसी की permission के, अभी तका जगे magistrate permission दे रहे थे, 102 बताता है, पुलीस officer का अपना power, independent power किसका, पुलीस officer का, सर्च और सीजर का, यह बहुत important provision है, यह किसका power है, पुलीस का अपना power, देखिए, किन केन cases में पुलीस यह कर सकती है, 102, तो any police officer may seize any property, which may be alleged or suspected have been stolen, अगर वो property stolen है, पहला कब कर सकते है, अगर वो property stolen, कोई भी property उन्हें लगता है, चुराई होई है, सीज का सकते, यह फिर उन्हें लगता है, विच में भी found in the circumstances, which creates suspicion of the commission of any offense, उस property के साथ, कोई offense commit हुआ है, या तो वो stolen property है, या कोई offense commit हुआ है, ऐसे case में, police officer ऐसी property को seize कर सकता है, बिना किसी magistrate के order के यह थान रखियेगा, असलिए मैंने खाता है, police के काफी wide powers है, CRPC में, ठीक है, इसके बाद अब बाकी basic provision है, कि जब आपने seize किया, तो अगर कोई subordinate police officer है, तो officer in charge of police station को report करेगा, magistrate के पास उसकी report जाएगी, यह सारी कहानी है, बस आपको दो चीज़े लान अपनी है, 102 में, किस section में दिया है police का power, seize करने का बिना order के, फिर किन cases में वो कर सकते है, तो property stolen है, यह उसके साथ कोई offense किया गया, दोनों cases में आप seize कर सकते है, इसके बाद एक section और बस section number यान रखिए, 104, impounding of document, power to impound document, etc. produce, court के सामने जो भी चीज court के सामने produce हुई है, court के पास power, उसे जप्त करने का, that's all for this chapter, और कुछ इसमें important नहीं है, इसके बाद आगेला जो chapter है, जिसमें आपको कहा, 7 है बिल्कुल important नहीं है, पढ़ना ही नहीं है, हमें पूरा chapter, शोड़ दीजे, कल में smart करूमा chapter 8, security for keeping the peace and for good behavior, यह chapter जब आप देंगे, तो provision तो आपको याद होंगे, 106 में conviction के case में convicted person से bond भरवाया जाता है, 107 में इसके लिए 108 में, but इसका basic purpose और पूरी chronology क्या है, यह थोड़ा समझना है हमें कल, when we will start with this, कि यह जो हमने कहा bond भरवाने की बात, फिर आगे आप इसके provision देखेंगे 111 के बाद के, तो अब बात कर रहे हैं, 122 की कि अगर default कर दिया, तब क्या हो थी, पुरी कहानी क्या है, यह आपको brief में बताके, जो important provision है, सीधे में उन पे आ जाओंगा, चीक, तो यह चीज, जो चेप्टर है, यह जो अगला चेप्टर है, इसको बन start करेंगे, तो इक ना बेजे, law studies cut out है, sir it's very hard to remember all the power of Liam Jam in these sections, at least we still have to remember, जितनी बार कड़ोगे, उत्ता बेटा है, और थोड़ी सी chronology draw करने की कोशिश करोगे, that will be better, इसलिए इन चीजों को बार बार आपको recall करना होता है, बेरेट बंद करके, जैसे आपने पढ़ लिया, समझ लिया, एक बार यहाँ पढ़ लिया, आपको सोने के पहले बेरेट बंद करके जवाब रख देते हैं, उसके बाद जो जो आपने पढ़ाना दिन में उसको recall करा करो, बेरेट बंद करके जितनी बार recall करने की कोशिश करोगे, वो chronology अपने दिमाग में सेट करने की कोशिश करोगे, उतना बेतर है, यह याद करने आपको समझ में तो आएगा, क्या लिखाए, लिटरल मीनिंग, बट शायद कई बार जो मैंने observe किया है, उसके connection को समझने में fail होते हैं, यह चल गया रहा है, तो पहले जारा उसको समझ यह, कि chapter 8 है किस बारे में, जैसा कि आप chapter का नाम देख पा रहे हैं, security for keeping the peace and for good behavior, हम security furnish करवा रहे हैं, कुछ लोगों से किस लिए, peace keep करने के लिए, and good behavior के लिए, ताकि समाज में शा जितने भी समाज के उपत्रवी तत्व है, जनको हम समाज एक तत्व भी आप कहते हैं, और इधर पर जो major role है, आप देखेंगे, executive magistrate का है, एक provision में judicial magistrate भी है, बट बाकी के provisions में, यहां major role किसका है, executive magistrate का, और executive magistrate क्या करता है, जो भी ऐसा suspicious विप्ति उसे लगता है, कि यह क हम एक bond भरवा लेते हैं, security furnish करवा लेते हैं, यह assurance ले लेते हैं basically, कि अगले कुछ समय तक, एक निरधारित अवधी तक आपका जो conduct होगा, वो सही होगा, आप ऐसी कोई हरकत नहीं करेंगे, जिससे society का peace disturb हो, आपको अपने behavior को अच्छा रख, क्योंगे हमें आपके भरोसा नहीं है, आप suspicious वक्ती हमें लग रहे हैं, हमें आप पे विश्वास कता ही नहीं है, हमें पूरा भरोसा है कि आप कुछ ना कुछ हरकत करेंगे, इस बात कि हमारे पास evidence है या खबर हमें मिली है, अब आप हमें बताईए, अच्छा आप एक बात जो सबसे important किदर है, directly आप security नहीं करा लेंगे ऐसे, आपको लग रहा हो ना, यह तो अब नेचरल जस्टिस वस्टिस कहां गया भाई, ऐसे आप किसी भी वक्ती के against, आपको अगर suspicion है तो उससे आप security फरनिश कराएंगे, क्या, यह सही तो नहीं है, इसलिए होता क्या है इस chapter में उस process को समझना, जहां यह suspicion होता है किसी वक्ती के against, कि भाई यह peace disturb कर सकता है, आप सीथे उसको security फरनिश करने को generally नहीं बोलेंगे, क्योंकि आप इसा कर सकते हैं, ऐसे कि इसमें magistrate क्या करता है, अगर उसके पास ऐसे खबर है, अगर उसके पास ऐसे evidences हैं, कि यह वक्ती peace disturb कर सकता है समाज का, तो वो क्या करता है, उस गती को बुलाता है, और उस वक्ती से बोलता है कि तुम हमें बताओ कि क्यों हम तुम से security furnish ना कराएं, क्योंकि भाई यह हमें तो विश्वास नहीं है तुमारे उपर, हमारे पास तो यह खबर है, यह हमें तो यह suspicion है, कि आप in future, जो peace है इदर का, वो कराएं, आप सीधे किसी को नहीं बोल देंगे उठाके, suspicion के business पर किलाओ security दो, क्योंकि तुम समाझ का, माहुल खराब कर सकते हो, उसको अपनी बात रखने का मौका देना है हमें, इसलिए पहले क्या होता है, executive magistrate क्या करता है, उसको बलाता है, उसकी बात सुनता है, उसके ब क्या करेगा, फिर वो उसके security furnish कराएगा, और अगर magistrate को उस वक्ति की बात सुनने के बाद लगता है कि नहीं यार, फालतू में किसी नहीं information दे दी है, या कोई ये ऐसा असा magic तत्व नहीं लग रहा है, ये तो ठीठ ठाक बड़ी आदमी लग रहा है, तो ऐसे में वो आग हरकत करी, तो वो forfeit हो जाएगा, अगर आपने मानली जी ये order pass कर दिया है, आप satisfy नहीं हो पाए उस वक्ति की बात से, और magistrate को लगता है कि नहीं यार, ये वक्ति महुल खराब करेगा, इसलिए इससे हमें bond बर्माना चाहिए, security furnish करवानी चाहिए, तो फिर वो order करेंगे, security security furnish करने के लिए, अगर आप उस order का violation करेंगे, तो ये disobedience है, public servant के order का, आपको punishment में लेगा, या फिर आपने security furnish करी, आपने bond बर्माना उसके बाद भी आपने वो हरकत करी, जो आपको नहीं करनी चाहिए थी, जिसके लिए आपको warn किया था कि public peace आप disturb नहीं करेंगे, फिर आपको prison में डाल देंगे, ये पूरी कहानी है इस chapter की, अब आप provision पढ़ेंगे, तो थोड़ा ज्यादा मेरे खाल आपके समझ आया, क्योंकि हर जला शो कॉस लिखा है, यह समने है कि बस हमें suspicion हुऊ हमने उटा कि उससे security furnish कर ली, that's not the thing, एक section इसका, 106 जो है, ये थोड़ा ये थोड़े similar है, क्योंकि यहाँ action कौन ले रहा है, यहाँ action ले रहा है आपका executive magistrate, और यहाँ court action लेता है, ये किस case में होता है, conviction के case में, conviction के case में, अभी मैंने आपको कहानी किस की बताई, कि हमें suspicion है कि आप कुछ कर सकते हैं, in that case आपको शोकास करने, आपको बुला रहे ह कि आप हमें satisfy कर दीजे, आप ये बात proof कर दीजे, कि आप महुल खराब नहीं करेंगे, तो आपसे board नहीं बर्माईगे, आपसे security formation नहीं कराएंगे, लेकर अगर कोई वक्ति convict हो गया है, इस तरीके के similar offenses के लिए, जिससे उसने public peace disturb किया हो, इस तरीके के offenses के लिए, अगर ए security मान लिया एक मामले में, जब आपका conviction हो गया है, आप conviction हुआ है, तो आपको हो सकता punishment मिले, imprisonment मिले कुछ समय का, तो उतने समय तो आप शांत रहेंगे, क्योंकि उतने समय आप imprisonment जेल में हैं, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद आप हरकत से बास तो आएंगे नहीं, क्योंक हो चुक है, ऐसे वक्ति से भी security furnish कराई जा सकती है, उसके जो security का period होगा, जिस period के लिए उससे good behavior expect किया जाएगा, या उससे security furnish कराई जाएगी, वो बहुत obvious सी बात ये समझना, कि imprisonment उसका खतम होने के बाद, क्योंकि वो वक्ति already convicted है, मान लिजे conviction के बाद, तीन साल का उस में तो वो तीन साल जेल में रहेगा, उधर तो कोई security लेने की जरुवती नहीं है, हमें उस वक्ति से, क्योंकि जेल में भेजा ही उसको इसको इसलिए है, लेकिन तीन साल बात जब को बाहर आएगा, उसके बाद की guarantee नहीं है, तो उसके बाद के period के लिए हम इसको बोलेंग जो समझा रहा हूं, निकी, bail bond और bond में क्या difference है, तो बेटा, bail यह होता है, कि आप already custody में, वहां से बाहर आने के लिए आप एक undertaking देते हैं, and bond is just an undertaking, कि मैं ऐसा नहीं करूँगा, bail जो होता है, वो procedure है, कि आप already custody में आपको release कर दिया जाए, वहां भी आप एक undertaking दे रहे है, कि हमें release कर तो जब बुलाओगे आ जाएंगे, जब बुलाओगे आ जाएंगे, यह assurance, यह undertaking, so bond is basically an undertaking that you care, पाकी इसके बारे में detail में बात मैं करूँगा, जब अपन bail पे आएंगे, separate chapter है, तो हां मैं आपको detail में इस बारे में बात करूँगा, इस chapter का focus उस पे नहीं है, and I hope जो मैं आपको बात convey करना चाह रहा था, इस chapter का, जो overall outlook है, वो मैं आपको basically यहां समझाना चाह रहा था, क्योंकि जो observance है मेरा वो यह है, chapter के मतलब तो समझ लिया है, मगर वो कहानी में बैटी नहीं, और आप जानते हैं अब जिस level का lethal competition problems में होने लगा है, अब सिर्फ वो section number औ जोनी चाहिए, ठीक है, चलिए, अब आजाते हैं अपन provision पे, कहानी मैंने आपको पूरी सुना दिये, यह सारी बात ने कहा किस provision में है, बस अब वो देखना और चपकर हमारा हो जाएगा, यूँ खतम, 106 देखिए, security for keeping the peace on conviction, यह किसकी बात कर रहा है, security for keeping the peace on conviction, आपको already conviction क आने वालने, लेकिन बाहर निकल के आप दुबारा हरकत करेंगे, इसलिए आप से, हम security मागेंगे इस बात की, कि बाहर निकलने के बाद आप हरकत नहीं करेंगे, यह दुबारा, so देखिए, when a court of session, कौन-कौन कर सकता है, 106 में कौन-कौन security furnish करने का order दे सकता है, this is an important question, य MFC और Sessions Court, यह बरवा सकते हैं, यह security यह bond, when a court of session, or court of a magistrate of the first class convicts a person of any of the offenses specified in subsection 2, or of abitting any such offense, and is of opinion that, it is necessary to take security from such person for keeping the peace, आपने convict तो कर दिया है, इन में से किसी एक offense के लिए, कौन से offense, जो subsection 2 में लिखे है, 106 के, subsection 2 में लिखे है, इन में से अगर किसी एक offense के लिए, आपने आपको convict किया गया है, तो आपसे यह security furnish कराई जा सकती है, the court may at the time of passing sentence on such person, जब sentence सुनाया जाएगा, जब punish किया जाएगा, उसी समय आपसे security furnish करा ली जाएगी, order him to execute a bond, with or without charities, for keeping the peace for such period, underline कर लीजे, not exceeding 3 years, किते साल तक का bond भरवायदा सकता है, 3 साल, कित 3 साल आप commencement है, वो कब होगा, तो बहुत ही natural सी बात है, बंदे को आपने convict किया है, तो अभी तो वो already हो सकता, जेल में जा रहा हो, अगर वो imprisonment में जा रहा है, तो यह जो 3 साल की अवधी है, चालू कब होगी, जब वो jail से बाहर आएगा, तो जब तक जेल में है, तब तक तो उसका conduct वैसी बढ़िया रहने वाला है, जिल से बाहर आने के बाद के गारंटी नहीं है, उसके लिए अपन security से ले रहे हैं, इस बात को अगर आपको समझना है, तो आप जारा section 119 खुली जे बेरिट में, इतने थाड़ी है, बस डिटेर्म नी जाएंगे, अपन 119 का hit note पढ़िए commencement of period for which security is required, इसको आप पढ़ेंगे तो मेरी बात आपको समझ में जाएगे, कि imprisonment अगर already है, तो वो खतम होगा, फिर आपका security वाला period शालू होगा, इसके बाद subsection 2 जो है, 206 पे वापस आईए, subsection 2 उन offences के list दे रहा है, जिनके case में, कमभुशन को case में, यह security furnish कराएगी, यह basically public peace or tranquility से related है, तो देखिए, जितने भी offences chapter 8 में है, IPC के वो, उसके बाद assault, criminal force, criminal intimidation या breach of peace, इन से related offence में, अगर आप convict हुआ है, तो आप से security, और यहाँ देखिए, सीधे security furnish कराने की बात लिखी है, ठीक security from such person, जो मैं आप को अंडलन के, सीधे security furnish करा लो, यहाँ को focus, focus की जरूरत नहीं है, because you are a proven misbehavior, आप तो proof हो चुका है, आप तो convict हो चुके हैं ऐसे offence के लिए, तो यह तो proved है कि आप असामाजिक तत्व हैं, चीक है, और subsection 3 बस यह बताता है, कि अगर appeal में आपका conviction set aside कर दिया गया, जिस भी offence के लिए आप convict हुए तो और आप से security furn furnish कराई गी ती, अगर वो conviction set aside हो गया, appeal में, appeal में यह proof हो गया, कि आप guilty नहीं थे, तो bond भी खतम हो जाएगा, अब विसी बात है, क्योंकि bond बरवाय इसलिए था, क्योंकि यहां तो यह proof हो है, कि आपने वो हरकत करी, आपने वो offense commit किया, अगर appeal में वो set aside हो जाता है, तो यह सवाल आते हैं, और कौन सा magistrate करवाएगा, तो बहुत हो simple है अपकी executive है, when an executive magistrate receives information that any person is likely, underline कर लीजे, likely to commit a breach of the peace or disturb the public tranquility, executive magistrate को लगता है कि कोई वेक्ती public peace disturb कर सकता है, या public tranquility disturb कर सकता है, in that case वो क्या करेगा, were to do any wrongful act that may probably occasion a breach of the peace or disturb the public tranquility and is of opinion that there is sufficient ground for proceeding, he may in the manner here and after provided, underline करिए, require such person to show cause, आप उससे direct security furnish नहीं करा रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, require such person to show cause, why he should not be ordered to execute a bond, हम उससे उसको बुला के सामने पोच रहे हैं कि तुम मता हो हमें, क्यों तुम से security furnish ना कराई जाए, direct नहीं कराएंगे, क्योंकि this is merely a suspicion, ठीक, और इसकी जो duration है यह भी important है, executing a bond for keeping the peace for such period not exceeding one year, इसको underline कर लिए, यह प्री का बहुत important सवाल है, तो 107 में साथ सवाल क्यों दो तीन आएंगे, 107 किस बारे में बात करता है, तो कोई भी ऐसा वक्ति, जिसके यह suspicion है, likely है कि वो public peace यह tranquility disturb कर सकता है, executive magistrate show cause करेगा, कितने time तक के bond के लिए, ए duration कितनी होगी, अगर बाद में executive magistrate के सामने वो वक्ति आता है, और magistrate को लगता है कि यह तो भकवास आदमी, यह पक्का पीस disturb करेगा, तो फिर जो वो security furnish करवाएगा, कितने साल की करवाएगा, एक साल की करवाएगा, इसके बाद subsection 2 बताता है, कि कौन से executive magistrate का jurisdiction है, बहुत important नहीं है, बस इतना ध्यान रखना, वो वक्ति जहां रह रह रहा है, वहाँ जिस executive magistrate का jurisdiction है, वो भी भरवा सकता है, या फिर जहां का piece वो disturb करने वाला है, उस जगे का executive magistrate भी इससे यह bond या so calls कर सकता है, यह बहुत जादा important नहीं है, meaning मैं आपको बता लिए, इसके बाद आ यह suspicion है, कि यह seditious matter disseminate कर सकता है, फैला सकता है, distribute कर सकता है, कोई कैसा material, seditious material, and this is not confined to seditious, उसके अलावा भी चीज़ें है, intimidate और obscene content, अभी उस पर मैं आता हूँ, इस तरीके की चीज़ें promote या distribute कर सकता है, disseminate कर सकता है, यह likelihood है, तो 108 मैं आपको show calls किया जाएगा, अब कहानी वो सेम है, जो मैं आपको समझा रहा था, जो मैं आपको पहले बताया, सीधे इदर security नहीं furnish कराएंगे, show calls करेंगे, चिक, तो 108 में करेगा कौन, executive magistrate द्यान रखियेगा, इसके बाद किन matters में होगा, तो उसके लिए यह जो subsection के clauses है, 1 और 2, यह आपको देखने है, brief में बत सारी चीज़े 94 में पढ़ी थी, जहां सर्शन सीजर का order होता है, similar बाते हैं इंदर, कि अगर suspicion है, इस से related material आप disseminate कर सकते हैं, distribute कर सकते हैं, तो आपको show calls करके बुलाया जाएगा, और same, आप से पूछा जाएगा कि क्यों आपके against, एक order pass ना किया जाए, आपके against, आपसे security furn क्यों ना कराई जाए, और कितने साल का है, तो इसमें आप देखिए, subsection 1 जहां end हो रहा है, last line में लिखा है, not exceeding one year, इस बात को आप या, तो अलग से लिख लेजे, underline कर लेजे, 108 में भी कितने दिन के लिए आप security furnish कराते हैं, एक साल, सिर्फ 106 में तीन साल है, और 110 में, बाकी 107, 108, 109, सब में एक साल है, तीनों में, इसके बाद आईए 109, security for good behavior from suspected person, 109 में security furnish करा जाती है, शोकास करा जाता है उस व्यक्ति को, किसी suspected person, अब ये किस बात का suspect है, कि ये व्यक्ति cognizable offense commit कर सकता है, कि ये व्यक्ति को पर गर ये suspicion है, कि ये व्यक्ति cognizable offense commit कर सकता है, एक particular jurisdiction में और इस purpose से वो अपने आपको conceal कर रहा है, अपने आपको छुपा रहा है, क्योंकि उसे एक cognizable offense commit करना है, अगर ये suspicion है, executive magistrate को, ये भी करेगा, अगर executive magistrate को ये suspicion है, कि कोई रक्ति उसके jurisdiction में छुपा हुआ है, जो cognizable offense commit करने के intention से खुद को conceal कर रहा है, ऐसे कि इसम section में किस बात के लिए security furnish करा रहा है, कितने दिन के लिए करवा रहा है, और कौन करवा सकता है, ये pre-k questions है, तो 109 में भी executive magistrate है, suspicion है कि कोई विक्ति अपने को छुपा रहा है, conceal कर रहा है, और cognizable offense करने का intention है, plus one year के लिए security furnish करने का order दिया जा सकता है, पहले तो show false करेंगे उसके बाद आईए 110, security for good behavior from habitual offender, ये किन से करवाया जा रहा है, habitual offender, आदत न अपराधी, habitual offender होते हैं, आदत न अपराधी जो regularly इस तरिकी की activities में involved रहते हैं, देखिए, when an executive magistrate receives information that there is within his local jurisdiction, a person who is by habit a robber, housebreaker, three-four forger, आदत है उसकी ये करता ही है, वो चोरी करता है, रॉबरी कर है, forgery करता है, आगे बहुत सारे offenses की list दी है, kidnapping करता है, thieves को harbor करता है, stolen property में deal करता है, चोरी के सामान में deal करता है, kidnapping, abduction करता है, breach of peace में involved रहता है, इस तरीके कि किसी भी activity में habitual ही, अगर कोई वेक्ति involved रहता है, तो उसको कहते हैं, habitual offender, ऐसे habitual offender को भी क्या किया जाएगा, हो, तुम से हम security formation ना करना है, क्योंकि तुमारी हरकते तो ऐसी है, अगर वो satisfy कर देगा magistrate को, कि साहब, अब हम सुधर रखाएं, अब हम ऐसा काम नहीं करते हैं, अगर ये आपने satisfy कर दिया, तो security formation नहीं करोगे, नहीं कर पाए, तो फिर security formation करना पड़ेगा, 110 में याद रख रही है, कि आप ये हरकते नहीं करेंगे, और बाकी में, 107, 108, 109 में एक साल का assurance रही है, अब अगर आपने वो मेरी कहानी समझी है, कि पहले हम show cause करते हैं, बुलाते हैं, उसको मौका देते हैं, अपनी बात रखने का, उसके बाद आएगा 111 का order, अब सिरफ हेड़ मोट कैसे देगा, राइटिंग में देगा, उस वक्ति को, बाकी 112, 13, important नहीं है, अगर वक्ति court में मौझूद है, तो महीं दे देंगे, मौझूद नहीं है, तो समन करके बुला लेंगे, ये सारी बाते हैं इधर लिखी हुए है, बहुत important नहीं है, personal attendant dispense करा सकते हैं, 115 में, बिल करती है, थोड़ा इस type का, लेकिन कितनी सा चाहिए है उस information में, वो सब inquiry magistrate करता है, 116 के अंदर, और जब वो ये inquiry कर लेगा, उसके बाद आएगा, order to give security 117, अब अगर inquiry करने के बाद, magistrate को लगा है, कि यार ये तो है वक्ति, जैसी इसके बारे में information मिली थी, ये उस तरीके का अतरंगी व्यक्ति है, और पूरी संभावना है, कि ये peace disturb करेगा, ऐसे में, executive magistrate क्या करेगा, अब order कर देगा, कि चलो, security furnish करो, तो कि तुम पे हमें विश्वास पहले नहीं था, और अब सामने आगा है हो, तो शकल देखके, तो एकमी नल्ले लग रहे हुआ पर पका भी इसा मेरकातें करोगे, तो अब तो थोड़ा बहुत जो विश्वास था, वो भी हमारा उट गया है आपसे, इसलिए अब आप क्या करो, चुप चाप security furnish कर दो, तो security furnish करने का order जो होता है, वो 117 में है, इसलिए वहाँ show cause है, इसलिए security order करना है, 117, इसके बाद 118 है, discharge of person informed against, जिस वक्ति के अगेंस, information मिली थी, अगर मालनी जिया, वो जब court के सामने, I'm sorry, executive magistrate के सामने जब आया, और executive magistrate ने inquiry करी, उसके बाद अगर लगता है, कि नहीं यार, ये वक्ति तो ठीक्टा काइदमी, ऐसा कुछ नहीं है, जैसी information मिली थी, और there is no likelihood कि ये वक्ति peace disturb करें, ऐसे कि इसमें आप उसको discharge करती है, खात हम कोई security, security बलवने की ज़रूरत नहीं है, एक सोनलिस मैंने बताई दिया, commencement के बारे में बात करता है, बहुत important नहीं है, 120, bond के content बताता है, क्या-क्या बरवा सकते हैं, बिल्कुल important नहीं है, सिधे आ जाईए इसके बाद 112 पे, imprisonment and default of security, यह जो मैंने आपको बताया था, हमने 117 में order करा है, security furnish करने को, या फिर security furnish करने का order कहाँ पास होगा, 106 में, यहां तो हम शोक वाजोक वाजो करी नहीं रहें न, क्योंकि आप तो already proved है, कि गड़बड देखती हैं, तो यहां तो यहां security furnish करने का order होगा, या फिर security furnish क करने का order होगा, 117 में, दोनों में से किसी एक में, इसलिए आप 122 में देखेंगे, तो यह दोनों section mention किये गए हैं, subsection 1 में, यहां लिखा है, if any person ordered to give security under section 106, और section 117, does not give such security, अब यहां 107 क्यों नहीं लिखा, 108, 910 क्यों नहीं लिखा, क्योंकि वहां security furnish नहीं कराते, वहां स security furnish नहीं करी है, तो अब वस्ती बात है, जितने दिन का हम आपसे bond वरवारे थे न, एक साल या तीन साल, जितने आपको jail में डाल देंगे, क्योंकि यह security furnish करवाने का purpose क्या था, कि आप महौल कराब ना करें, आप peace disturb ना करें, तो आप security नहीं दे रहे हैं, तो फिर हम कुछ से security ले लेंगे, आपको अंदर डाल दिया जाएगा, इसमें बस subsection 3 के बाद जो प्रवाईशों दिया है, उसको underline कर लेंगे, इसमें लिखा है, provided that the period for which any person is imprisonment for failure to give security shall not exceed 3 years, 3 साल से जाधा नहीं होगा यह, जो आप imprisonment दे रहे हैं, यहां 3 साल, क्योंकि जो आप bond भी भरवा So that is how this chapter is, बाकी कुछ important नहीं है, इसमें important section कौन-कौन से है, 106 से 110, 117, 112, बाकी कहानी आप पूरी, I hope, समझ गए, इसके बाद आईए अगले chapter पे, chapter 9, order for maintenance of wives, children and parents, before we move on to the provisions, इसका भी थोड़ा महुल समझ लीजी, क्या है, तो फेर provision पढ़ने मुश्किल नहीं होगे, वैसे इसके जो provision से बहुत कम section है, इसमें 125, 125, 125, तो ऐसा है कि एक-एक शब्द important है, परी के लिए, इसलिए इसको पूरा पढ़ेंगे, एक-एक शब्द important है, जिससे सवाल बनते हैं, 127, 126, जित बहुत, 125 तो पूरा ही important है, चीक? निक्की का क्याना है, डीटेल में study करने की जरूरत नहीं है, 111 onwards, बिल्कुल बिल्कुल बटा, नहीं है जरूरत, समझने की जरूरत थी, वो मैंने आपको समझा दिया है, बाकि आपका discussion है, पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजेगा, जो लिखा है, वो मैंने आपको आपको आ दिया गया है, पर्सनल लॉज में, आप पर्सनल लॉज देखिए, हर रिलेजन वाइस है, पर्सनल लॉज, वहां मेंटेनेंस का अधिकार दिया गया है, जो माइनर बच्चे है, उनका मेंटेनेंस का अधिकार है, पेरेंट से, जो वाइफ है, वाइफ का मेंटेनेंस का तो फिर 125 इधर क्यों है तो इस बात के लिए यह पार्ट तो है CRPC का इस बात बुजरा समझना कि यह जो चेप्टर है आपका चेप्टर 9 जो सेक्शन 125 है यह पार्ट तो है CRPC का मतलब न सब्सक्राइबर दोनों है यह थोड़ा थोड़ा क्योंकि इसमें जै से रिमेडी रहा है और मैंटनेंटर इसले रिमेड़ papo का है क्योंकि तो तब दिया जाया गा जब सामने ताइम समय लगता है उसके प्रसेडिंग्स लंबी चलती है और भाई साब मेंटेनेंस के लिए कोई व्यक्ति कोड पहुचा और मेंटेनेंस का सूट डिसाइड होने में लग रहा है बारा साल दस साल आठ साल तब तब तो मेंटेनेंस की जरुती खतम हो जाएगी उस वक्ति फिर वो मेंटेनेंस लेके खरेगा क्या इसलिए एक स्पीडियर मोड चाहिए था और इस परफस से ये चेप्टर से आरपीसी में रखा गया है स्पीडियर मोड देने करें और साथ ही जो परसनल लॉज है वो वेरी करते हैं सिमिलारिटी नहीं है उनमें यूनिफॉर्मिट तो है नहीं अभी पूरे बारत में तो जो परसनल लॉज है वहां जो राइट्स है वो वेरी करते हैं बट क्रिमिनल लॉज जो सी आरपीसी जो है इस सेक्यूलर प्रविजिन अप्लाइज तो एवरीवन इर्रिस्पेटिव और रिलिजिन यही बात शाहबानो केस में कही थ तो शाहबानो केस में जब कहा गया कि Muslim women जब आई maintenance मंगने तो उन्होंने यह कहा कि यह applicable है फिर उसको nullify करने के लिए एक act लाया गया था राजीव गांधी government सी जब क्योंकि Muslim majority ने उसको अपोस किया तो उसके लिए एक separate act लाया गया divorced Muslim women से related और वहां यह चीज कर दी गई कि कि आप एक certain period तक ही maintenance ले सकते हैं यह चीज वहां करके उस effect को शाबानों के nullify करने की कोशिश करेंगे हैं यह से याद रखिर प्री के लिए उतना detail वैसे required नहीं है इसलिए उस detail में मैं नहीं जाओ बात यह है कि यह provision criminal law में क्यों रखा आपने इस तरीके की remedy का maintenance दिलाने का तो basic purpose यह है कि uniformity है irrespective of religion सब पे applicable है plus speedier mode है और क्योंकि criminal proceeding है इसलिए थोड़ी सी यहाँ पे वो भी जादा होता है जादा strong होता है यह criminal law थोड़ा सा deterrence होता है इसमें क्योंकि imprisonment भी मिल सकता है इसलिए इसको criminal law के तहत रखा गया है और यहाँ CRPC में यह provision आप देखते हैं यह right भी create कर रहा है इसलिए it is not only procedural यहाँ पे right भी create हो रहा है substantive भी है यह provision तो कि यहीं से right create कर रहे हैं किस किस का right है अब एक चीज़ और समझना before we move on literally to the provision एक चीज़ समझना है हमें कि किस किस के पास अधिकार है अभी हम जब language पढ़ेंगे इसके जो आप clauses देख पारे हुआ 125 के तहट जो maintenance का है एक होता है minor daughter जिसकी शादी हो चुकिया और दूसरा होता है parents उनका बच्चों से maintenance लेने का अधिकार कब ले सकता है कौन ले सकता है थोड़ा सा उसमें doubt रहता है कई बार तो I'll try my best to clear that बाकि तो फिर simple है provision सीधे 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 प्री के question है लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ इस provision का एक एक शब्द important है बहुत सारे प्री के question इस 125 में है तो चली 125 पढ़ते है order for maintenance of wife, children, parent किसको maintenance दिलाया जाएगा wife को, parents को, children को, minor children को generally wife को दिलाया जाएगा और parents को if any person having sufficient means, neglect or refuses to maintain, कोई भी ऐसा वक्ति जिसके पास sufficient means है वो अगर neglect or refuse करता है किसी को maintenance देने से, किसको हो तो आगे देखिए, A है his wife unable to maintain herself, एक husband अपनी wife को maintain करने से मना करता है, sufficient means होने के बाद भी, तो wife approach कर सकती है criminal court under 125, B देखिए, his legitimate or illegitimate minor child, तो सबसे पहले हमने किसकी बात क करी, minor child की, इसमें दोनों आ जाएंगे, minor child, legitimate, illegitimate, दोनों, illicit relationship से born child है, उसका भी अधिकार है, maintenance लेने का, his legitimate और illegitimate minor child, whether married or not, unable to maintain itself, अब इसमें legitimate, illegitimate भी आ गया, married, unmarried, दोनों की बात है, married minor child भी ले सकता है, married daughter अगर है तो वो भी ले सकता है, minor होना चाहिए, ये लिखा है, इसके बाद आगे देखिये, c, his legitimate और illegitimate child, not being a married daughter, who has attained majority, where such child is by reason of any physical or mental abnormality or injury, unable to maintain itself, अब बात कर रहे हैं major, major child, minor तो मैंने आपको बता दिया, major child, तो major child के लिए condition है, major child, तब जब physically या mentally disabled हो, physically और mentally disabled, सिर्फ उस case में major child maintenance मांग सकता है, पेरेंट से, अधरवाइज नहीं, तो पेरेंट्स की जो responsibility है, अपने child को maintenance देने की या maintain करने की वो तब तब तक है, जब तक child major ना हो जाए, generally, minor child के लिए responsibility है, major की नहीं है, major की सिर्फ तब है, जब वो disabled हो, physically or mentally, और उसके current maintain करने में, सक्षम ना हो अपने आपको, in that case only, तो I hope कि आप सब जो इस lecture को सुन रहे हैं, अगर आप judiciary की तायरी कर रहे हैं, तो आप सब major है, तो पेटर इस बात, ये provision में, इसलिए हमेशा कहता हूँ, कि this is not only important for exam, जीवन में भी बहुत जरूरी है, ये provision, तो अगर आप major हो गए हैं, तो ये बात ध्यान रखिएगा कि आपके parents के responsibility, इसलिए कोशिश करिए कि जल्द से जल्द इस विरोज़गारी से बाहर आए, तो कि पापा किसी भी दिन लात्मार के बाह सकते हैं, और आपक इस फादर और मदर अपने बच्चों से मांग सकते हैं, अब एक सवाल इस होता है, कि husband तो wife को देगा, और जो parents है, वो उनका अधिकार है, father का duty है, कि वो minor child को mental है, जो parents का अधिकार है अपने child के लिए, तो क्या सिरफ male child का अधिकार है, कि अधिकार है parents के पास, क्या सिरफ son की responsibility है maintenance देने की, या daughter भी आजाएगी 125 में, daughter को भी देना पड़ेगा, बताइए, बताइए, क्या daughter को भी देना पड़ेगा, maintenance, या सिरफ son की responsibility है, और आप जानते हैं, 2005 के जैसे amendment के थ्रू, daughter को भी entitle कर दिया ancestral property है, तो भाई, इसके लि के जे, विजय मनुहर वर्सिस काशी राओ, विजय मनुहर वर्सिस काशी राओ, इसमें held किया है, कि यहाँ, it is the responsibility of not only the son, but the daughter as well, daughter से भी parents मांग सकते हैं, maintenance, विजय मनुहर वर्सिस काशी राओ, भाई बिखियेगा, ठीक, तो daughter और son, दोनों responsible हैं, parents को minding करने के लिए, अब आप अगर सिरफ इन A, B, C, D, 4 clauses को देखेंगे, तो आप यह conclude करेंगे, wife entitled है husband से मांगने के लिए, minor child entitled है, चाहे legitimate हो, illegitimate हो, married हो, unmarried हो, minor होना चाहिए, entitled है, major child के case में सिरफ तब entitled है, जब physically है, mentally disabled हो, और married नहीं होना चाहिए, daughter, married daughter का major होने के बाद, father से maintenance मांगने का अधि कार नहीं है, अभी मैं daughter पे अलग से आँगा, क्योंकि वहाँ थोड़ी कहानी है, इसके बाद आके देखिए, इसके बाद जो लिखा हुआ है, अब magistrate of the first class में upon proof of such neglect और refusal, order such person to make a monthly allowance for the maintenance of his wife or such child, father और mother, at such monthly rate as such magistrate things fit, इस एक paragraph में दो प्री के question है, पहला कि 125 के अंदर maintenance का order ज्यान रखिएगा JMFC, judicial magistrate first class देता है order, दूसरा सवाल ये बनता है कि कितना maintenance दिलाया जा सकता है monthly, क्या limit है उसकी कितना amount monthly maintenance के लिए दिलाया जा सकता है by the JMFC, तो there is no such specified amount, जितना magistrate को सही लगे उतना, पहले fixed amounts थे, बट क्योंकि आप जान रहे है कि development हो रहा है, growth हो रही है, inflation बढ़ रहा है, तो बार-बार उसको revise करने की बजाए सीधे लिख दिया गया, तो जो magistrate को ठीक लगे, तो present situation के हिसाब से husband की condition, wife की condition, वो circumstances देखते हो, magistrate को जितना सही लगे, उतना maintenance दिला सकता है, यहाँ ये दो question prelims के है, इसके बाद इसका provision बहुत जादा important है, provided that the magistrate may order the father of a minor female child, this is very important, the magistrate may order the father of a minor female child, referred to in clause B, to make such allowance, until she attains her majority, if the magistrate is satisfied that the husband of such minor female child, if married, is not possessed of sufficient means, तो देखिए, अब इस provision में, minor married daughter की बार करी गई है, कि minor married daughter को father तब देगा, जब उसका husband, capable ना हो, maintain करने के लिए wife हो, in that case, जबकि हमने यहाँ B में क्या पढ़ा, जब हमने minor child पढ़ा, B में तो clearly लिखा है, legitimate हो या illegitimate minor child, married हो या unmarried, दोनों case में father की responsibility है, now what is the conclusion, अगर एक minor child है, daughter है, जो की married है, वो किस के पास जाए maintenance मांगने, अपने husband के पास जाए, या अपने father के पास जाए, क्योंकि पहले clause में लिखा, his wife unable to maintain, तो husband की responsibility है, और B ने बता दिया कि father की भी है, लेकिन provision ने उस चीज को clear कर दिया, कि primary responsibility husband की है, if the husband is unable to maintain, then father के पास जाना है, और यह किस की बात चल रही है, minor daughter की, major daughter का तो है ही नी father से, अगर major है और mentally, physically disabled नहीं है, तो फिर कोई right ही नहीं है major daughter का father से मागने का, इस बात को जारा समझना, यह जब मैं आपको बता रहा हूं को इससे related questions बनते हैं, तो अगर अपन minor daughter की या daughter क ही बात करें सिरफ, तो भाई साब, daughter के case में यह होगा, कि major और minor, तो आप simple एक बात यह समझिये, कि अगर married नहीं है, unmarried है, तो major के case में father की कोई responsibility ही नहीं, जब तक physically है mentally disabled नहीं, father की responsibility ही नहीं है, major होने के बाद तो ना daughter की यह ना son की है, लेकिन अगर minor है, उस case में सवाल ही दो में से कुछ एक हो सकता है, या तो married है, या तो unmarried है, तो भाई साब, अगर unmarried minor daughter है, तब तो father को maintain करना है, कोई सवाल ही नहीं है, लेकिन अगर married minor daughter है, तो इस married minor daughter का एक right तो अपने husband के against भी है ना maintenance का, यह बात भी तो clause A में पता चल रही है ना, कि wife का धिवकार है husband के against तो primary, जो responsibility है, वो किसकी है भाई साब, priority पे husband, यह इस बात को प्रवाईजो ने clear कर दिया, father is married minor daughter को तब maintenance देगा, जब उसका husband capable ना हो, otherwise नहीं देगा, पहली responsibility किसकी, husband की, so that is the significance of the provision here, I hope that is clear to everyone, yes or no, आगया भाई समझ में, इस चीज में थोड़ अचा कई बार confusion होता है, इस इसके बाद, अब आते हैं अपन, parents पर, maintenance का right किसका, parents का, parents में, father and mother, थोड़ अचा difference है, क्योंकि दोनों में, तो देखिए, father का जो right है, ये तो है ही, अपने child के against, अब अपने उसको son भी नहीं बोलेंगे, क्योंकि case भी मैंने आपको बता दिया, daughter के against भी है, तो father का तो right है, अपने child के against, maintenance माँगने का, if the father is unable to maintain himself, mother का जो, अब यहां भी वो same कहानी, कि mother के पास भी दो option है ना, अपने husband से माँगो, मतलब father से, इस बच्चे के, या फिर आप अपने child से माँगो, दोनो, भाई, mother का भी अगर husband जिन्दा है, if the husband is alive, इस child का father अगर जिन्दा है, तो इधर mother का भी पहला right किस से है, maintenance माँगने का, father से, हाँ, if the father is unable to maintain, या फिर जो mother है, वो widow है, अगर father के पास sufficient means नहीं है, या फिर mother widow है, if this father is not alive, in that case, mother अपने child से maintenance ले सकती है, I hope that is clear, yes, क्योंकि पहली responsibility किस की husband है, towards the wife, इसलिए mother के case में यह कहानी है, अब बाकि ये चीज़ें, हेल्ड करी गई है, कि चाहिए वो step father, step mother हूँ, या फिर legitimate, illegitimate, दोनों cases में, step father हूँ, adopted हूँ, सब में maintain करने की responsibility, child की generally रहती है, ची, I hope that is किया, पूजा का doubt है, daughter divorced your widow हो, in that case, देखो बाई, जब divorced है, तो अभी wife माना जाता है, जब तक remarriage नहीं है, और अगर marriage नहीं है, उसकी, मतलब जो status है, वो एक ही होगा, या तो married होगी, या तो not married, at one point of time, या तो वो daughter married होगी, या तो नहीं होगी, अगर वो divorced wife है, तो वो तो explanation में लिखा है, कि divorced wife wife मानी जाएगी, अगर जब तक दूसरी शादी नहीं है, तो अब तक husband की responsibility है, जिससे उसका divorce हुआ, उसके बाद father के पास आएगा, वो, सारी कहानी, और अगर major है, एक बाद ध्यान रखीगा, बाकी तो इसमें detailing और भी है, कि step father, किस child से मांग सकता है, लेकिन इतना detail, pre के लिए required नहीं है, इसके बाद आएए अगले provisor पर, that is again important, provided further that the magistrate may during the pendency, यह बहुत important है, यहाँ से pre के again, question है, एक question बहुत important है, दूसरे provisor से, pre का, provided further that the magistrate may during the pendency of the proceeding, regarding mantri aligns for the maintenance, under this subsection, order such person to make a mantri aligns for the, underlaying कर लीजे, interim maintenance, of his wife, और such child, father और mother, and the expenses of such proceedings, which the magistrate considers reasonable, and to pay the same to such person as the magistrate may from time to time direct, तो भाईजाब maintenance के लिए, अगर case file हुआ है, तो ठीक, criminal proceeding है, speedier तो होगा थोड़ा, लेकिन फिर भी, जब तक वो decide होगा final, maintenance तो ऐसे चीज़ है जो चाहिए, at that point of time only, अगर prime office, magistrate satisfy होता है, तो एक interim maintenance भी दिला सकता है, कि जब तक यह decide होगा case, उसके पहले ही, अभी interim maintenance की ए सकता है, actual judgment आने के पहले, interim, उसमें proceedings का खर्चा भी, क्योंकि वक्ति maintenance मांगने जा रहा है, उसके पास, जीने खाने के लिए पैसा नहीं है, वो, यह सब proceeding का खर्चा कैसे उठाए, इसलिए एक interim maintenance की application दी जा सकती है, कि final आये, उसके पहले, interim maintenance आप claim कर लो, उस वक्ति से, जि shall, as far as possible, underline करिये, be dispensed of within 60 days, जहां तक संभव हो, यह interim maintenance की जो application है, इसको magistrate 60 दिन के अंदर dispose of करेंगे, क्योंकि मैंने कहा है, maintenance ऐसी चीज है, जो immediately required है, immediately required है, तो immediately जब required है, तो गर जल्दी आप उसका disposal खरिये, चीक, explanation भी इदर important है, minor तो देखिए, क्या होगा, for the purpose of this chapter, minor होगा, as per majority act, 1875, इसे पोछे जाने की संभावना है, कम हो, तो भी आपको याद रखना चाहिए, minor हमेशा, आप इंडिया में कॉंसल आप देखिए, majority act, Indian majority act, भी इसका बहुत important है, explanation में जो B clause दिया, this is very important, wife includes a woman who has been divorced by, or has obtained a divorce from her husband, and has not remarried, divorce हो गया है, but remarriage नहीं हुई है, चीक है, divorce हो गया है, लेकिन दुबारा शादी नहीं हुए है, तो such women shall be considered as the wife of that husband, जिससे उसका divorce हुआ है, and she's entitled for maintenance, कब तक मिलेगा, जब तक remarriage ना हो जाए, दूसरी शादी ना हो जाए, और अगर divorced है, तो उस case में भी personal laws में भी remedy है, available कि जो husband की property है, या husband की जो father है, उनका जो ancestral properties है, husband का जो share है, वो सब उसमें right होता है, आप personal laws में पढ़ेंगे, year one, year two, class one, class two, year, और वो सारी चीज़े है, तो वो separate rights है, इसके बाद आजाईए, सीदे आप subsection 3 पह, जो important है, if any person so ordered fails without sufficient course to comply with the order, any such magistrate may for every breach of the order, issue a warrant for levying the amount due in the manner provided for levying fines and may sentence such person for the whole or any part of each month's allowance for the maintenance or the interim maintenance and expenses of proceedings as the case may be, remaining unfaid after the execution of the warrant to imprisonment for a term which may extend to, underline कर लेजे, which may extend to one month, और until payment is done, अगर आपके against maintenance का order pass हो गया, एक वक्ति के against maintenance का order pass हो गया है, कि उसे अपने किसी relative को, wife को, child को, parent को, किसी को maintenance देना है, अगर वो fail होता है उस order को comply करने में, तो for the next month उसको imprisonment में रहना पड़ सकता है, इसलिए मैंने का था कि civil remedies के होते हुए, CRPC में इसको क्यों डाला है, यह remedy के चक्कर में, इस criminal remedy के चक्कर में, कि maintenance नहीं दोगे, तो फिर imprisonment, इसलिए उसका execution ensure हो जाता है, basically, यहां से, ठीक, और इसके बाद इसका जो provisor है, subsection 3 का, यहां से भी सावाल बनता है, प्रिलिम्स का, provided that no warrant shall be issued for the recovery of any amount due under this section, unless application be made to the court to levize such amount within a period of one year from the date on which it became due, जिस दिन maintenance का amount due हुआ और सामने वाले वक्ती ने पेने किया है, एक साल के अंदर आपको जाना है, उस order को execute कराने, जो भी maintenance के लिए entitled है, उसके लिए limitation period है, basically, कि एक साल के अंदर जाना है, तब ही लिवाय कराया जाएगा, इस method से, otherwise नहीं, आपको, जिसको maintenance लेना है, उसको भी basically थोड़ा attentive तो रहना पड़ेगा, चिक, और उपर सब section 3 में यह चीस क्लिरली मेंचन थी, कि जो maintenance का amount है, कैसे निकलवाया जाएगा, फाइन की तरह लिवाय कराया जाएगा, और imprisonment भी रखा जा सकता है, इसके बाद अगला प्रवाई जो बहुत important है, provided further that, if such person offers to maintain his wife, on condition of her living with him, and she refuses to live with him, such magistrate may consider any ground of refusal stated by her, and me make an order under this section, notwithstanding such offer, if he satisfied that there is just ground for so doing, क्योंकि अगर एक wife, husband क्या रहा है, कि आप हमारे साथ रहो, तो हम maintenance देंगे, लेकिन wife separate रहना चाह रही है, और without reasonable ground, अगर बिना reasonable ground के wife, husband से अलग रह रही है, और फिर maintenance मांग रही है, तो maintenance के law entitled नहीं है, अगर उसके पास separate रहने के कोई reasonable ground नहीं है, लेकिन अगर wife के पास husband से separate होके रहने के reasonable ground है, in that case, magistrate उसको consider करेगा, और wife को maintenance दिलाएगा, इसके बाद आके देखी explanation भी important है, if a husband has contracted marriage with another woman or keeps a mistress, it shall be considered to be just ground for his wife's refusal to live, अगर husband ने दूसरी शादी कर ली है, या कोई mistress है, तो ये एक justified ground माना जाएगा, wife के separate रहने का, क्योंकि वो दूसरी woman के साथ रहा था, इसलिए जो पहली wife वो इस ground पे separate रह सकती है, और maintenance मांग सकती है, अपने husband से ये just ground होगा for claiming maintenance, subsection 4 भी बहुत important है, no wife shall be entitled to receive an allowance for the maintenance or the interim maintenance and expenses of proceeding as the case may be, from a husband under this section, underline कर लेज़े, if she is living in adultery, अगर wife adul में रह रह रही है, तो entitled नहीं है maintenance लेने के लिए, और if without any sufficient reason, she refuses to live with her husband, बिना sufficient reason के husband के साथ रहने से मना करती है, तो भी wife maintenance के लिए entitled नहीं है, और if they are living separately by mutual consent, या फिर mutual consent से दोनों आप सी सहमती से अलग रह रहे हैं, in that case also the wife is not entitled to claim maintenance, ये सवाल बहुत important है, pre के लिए भी कि कब wife entitled नहीं है, तो अगर divorced wife है, remarriage हो गई है, तब entitled नहीं है, अगर wife adultery में रह रही है, तब entitled नहीं है, बिना किसी reason के husband के साथ रहने से मना कर रही है, तो entitled नहीं है, या फिर दोनों mutual consent से separate हुए है, तब भी wife entitled नहीं है, ये ज़रूर धियान रखिये गा, this is really important, और subsection 5 कहता है, क अगर बाद में पता चलता है, कि wife adultery में रह रही है, तो magistrate cancel कर सकता है, this is a ground for cancellation of order of maintenance, अगर ये पता चलता है, कि wife adultery में रह रही है, तो maintenance cancel किया जा सकता है, इसलिए मैंने खाता है, हर चीज़ important है, एक सो पक्षिस में, आप देख रहे हैं, सारे subsection में questions हैं, prelims के, इसलिए व person in any district, किस district में, first है where he is, जिसको maintenance देना है, जिससे आप maintenance claim कर रहा है, वो जहां रहा है, और where he or his wife resides, जहां वो गरती जिससे maintenance लेना है, वो जहां रहती, दोनों में से कहीं भी कर सकते हैं, और C, where he last resided with his wife, और as the case may be with the mother of the illegitimate child, दोनों husband wife last जहां भी साथ में रहा है, वहां भ लास्ट वहां पर भी claim क्या जा सकता है, basically territorial jurisdiction बता रहा है, that's it, बहुत ज़्यादा सवाल 126 से बनने के chances नहीं होते हैं, क्योंकि 125 में हर subsection में pre का सवाल है, प्रोसीजर कौन सा होगा, subsection 2 में ये देख लेजिए, तो सारे जो evidences लिये जाएंगे, जो proceeding का procedure होगा, shall be recorded in the last line देखिए, subsection 2 की, shall be recorded in the माना प्रस्राइब और summons case, जैसे summons case में recording होती है, वैसे होगी, बस इतना जानना कि एक्स पार्टी भी हो सकती है, अगर मानली general rule तो अगर मानी कि आपके इस order pass नहीं होगा, ऐसे में ex-party order pass हो जाएगा, और subsection 3 आप देखिए, 126 का ये कहता है, cost से related order भी pass कर सकता है, magistrate, generally आपने देखा होगा, civil suit में होता है cost, CPC में पढ़ते है अपन cost, कि जो proceeding के cost है, वो भी दिलाई जाती है end में, criminal proceeding में इधर ये भी हो र किया जाएगा, तो देखिए, ये simple बात है, कि मानली जी, maintenance का order pass हो गया, एक maintenance का amount fixed कर दिया गया, कितना दे सकते है, तो उसकी कोई limit में, जितना magistrate को ठीक लगे, magistrate ना fix कर दिया, maintenance चालो हो गया, उसको अगर alter करना है, उसमें change करना है, तो कब करा जाएगा, जब दोनों में देखिए, on proof of a change in the circumstances of any person receiving, under section 125, a monthly allowance, for the maintenance, or order under the same section, to pay a monthly allowance, जिसको order किया गया है, maintenance पे करने के लिए, उसकी circumstances में change हो, या जो वेक्ती entitled है, maintenance लेने के लिए, उसकी circumstances में change हो, दोनों में से किसी की भी circumstance हो रही है, तो maintenance का जो order है, उसको alter किया जा सकता है, ठीक, इसके अलाबा, आ कि अगर मान लेजे, क्योंकि मैंने आपको starting में ये बता है, कि ये तो criminal proceeding, इसके अलाबा, civil laws में भी आपके पास right है, personal laws में आपके पास right है maintenance क्लेम करने के, अगर आपने वहां क्लेम कर लिया है, तो यहां order pass करते समय consider किया जाएगा, या मान लेजे आपने personal law में जाके, एक बार में ले लिया, लमसम maintenance एक बार में ले लिया है, तो फिर ये order आपका cancel कर दिया जाएगा, क्याने का मतला, mitigate हो जाएगा amount, अगर ऐसा नहीं होगा कि इधर से भी maintenance उठा रहे है, criminal proceeding, CRPC से भी और personal law से भी maintenance चल रहा है, ऐसा नहीं होगा, वो mitigate हो जाएगा, और जितना एक reasonable amount है, अगर वो personal law के तुरू आप already ले रहे हैं, तो यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, यह basically 2-3 आपको बताता है, exam के लिए बहुत जादा important नहीं है, यह होगा 127, 128 में कुछ भी नहीं है, section number बस याद रखिएगा, enforcement of order of maintenance, कहाँ enforce कराया जाएगा, तो पूरे भारत में कहीं भी enforce कर नहीं है, that's all for maintenance, और जैसा मैंने आप से कहा, 125 से बहुत question आ ले है, प्री के अच्छे खासे सवाल, उसी section में काफी है, उसके लाबा, 127 alteration भी खोड़ा important है, इसके बाद आते हैं, हम अगले chapter पे, that is chapter 10, maintenance of public order and tranquility, अब देखिए, ऐसा chapter आपने IPC में के बढ़ा था, offense against public tranquility, public order disturb ना हो, वो ना, उसके लिए है, तो ये भी basically, preventive actions है, generally, इनमें ऐसा नहीं है, कि किसी ने कुछ act commit कर दिया, होने की संभावना है, तो ये preventive action है, बहुत जादा important, ये chapter नहीं है, क्योंकि तो आप देखिए, maintenance बहुत important है, इसके पिछला जो chapter पढ़ा आपने, security, वो बहुत important ह नहीं है, brief में बता, बस आपको मैं hit note पढ़ के मतलब बता दे रहा हूं, बहुत जादा आने के chances नहीं होते, but, जैसा मैंने आपको ये भी खाया है, अब जिस level का competition हो गया है, you can't take chance, एक एक नंबर पर एक game हो जाता है, 36 गल में 90 के उपर भी cut off चला जाता है, आप consistently, जिन states क बहुत important chapter नहीं है, बट मैं आपको सिर्फ hit note से मतलब बता दे रहा हूं, आप चाहें तो बाद में उसको पढ़ सकते हैं, तो देखिए, जैसा मैंने आपको brief बताया है कि ये क्यों है, एक preventive action की तरह है, 129 कैता है, dispersal of assembly by use of civil force, अगर मान लीजे कोई कुछ लोग एखटा ये 129 कैता है, 130 कैता है, use of armed forces to disperse assembly, अगर मान लीजे ऐसा लगता है कि खतरना कि assembly के intensity इतनी ज्यादा है कि normal उससे काम नहीं चलेगा, armed forces चाहिए, armed forces आप समझते हैं, ये जो CRP, CFP, जो special forces हैं, ये भी armed forces हैं, कुछ अलग लग लग करी कि, तो अगर इनकी ज़रूरे थे, तो armed forces officers to disperse assembly, मान लीजे कोई executive magistrate मौझूद नहीं है, लेकिन लग रहा है कि एक assembly है, जो peace disturb कर सकती है, तो ये जो armed forces का कोई भी gazetted officer है, higher rank officer है, तो वो भी उस force का use करके assembly को disperse करा सकता है, ये है 29, 30, 31, एक जैसे provision, 132 में protection provided है, protection against prosecution for acts done under preceding section, अब किसी भी executive magistrate ने, police officer ने या armed forces के senior officer में action लिया है, 139, 31 में, अगर good faith में उनने वे action लिया है, तो उनके against कोई कारवाही नहीं होगी, इस ground पे कि उनका action justified नहीं था, थोड़ी सी security, थोड़ा protection होने भी चाहिए, ताकि वो free mind से decision ले पाए, that is 132, और जैसा मैंने का, बहुत जादा important नहीं है, लेकिन इसका, इस free के question आते ही है, conditional order, urgent cases में order, ये important part की तरफ हम बढ़ रहे है, तो इस पूरे chapter को अलग-अलग part में divide किया है, जैसे आप देख पा रहे है, ये part जो है unlawful assembly है, वो important नहीं है, लेकिन इसका जो B part है, section 133 onwards, this is very important, इसके बाद जो इसका C part आप देख पा रहे होंगे, अपने barret म C part केता है, urgent cases of nuisance, और apprehended danger, this is again important, और इसके बाद जो इसका D part है, 145 section के उपर की subheading, देखिये, disputes as to removal property, that is also important, तो मैं आपको brief में सारी बाते बताता हूं, pre के जो question पूछे दाते हैं, वो exactly आपको बता देता हूं, इस B, C, D part से, तो B part में देखिये, public nuisance की बात है, बाद कही कोई विक्ति public placement, nuisance create कर रहा है, तो हटवाना भी तो, हटवाने का काम किसका हुआ, judicial magistrate नहीं करेगा, यह, अब्रसी बात है, यह कौन करेगा, executive magistrate, इसलिए आप देखेंगे, यहाँ जो order pass कर रहे है, DMSDM या other executive magistrate जो empowered हूं, वो कर रहे है, 133 क्या है, conditional order, 133 क्या है, conditional order for removal of nu nuisance, कोई विक्ति अगर nuisance create कर रहा है, तो उसको एक conditional order, यह बिल्खुल उसकी तरह, जो भी मैंने आपको chapter पढ़ा रहा है, security furnish करने वाला, यहाँ पर आप directly nuisance हटवा नहीं देंगे वो, जो विक्ति nuisance create कर रहा है, उसको शोकवाज करेंगे, उसको बोलेंगे कि आओ और बत समझ लीजे कि यह order pass कौन करता है, तो executive magistrate करता है, DM, SDM, या फिर कोई और executive magistrate जो empowered हो, कब करता है, जब public nuisance create हो रहा है, किस-किस तरीके के public nuisance की बात है, तो इसके जो subsection 1 के अलग-अलग clauses आप देख रहे हैं, A, B, C, D, E, F, इन में लिखा है, अगर मान लीजे किसी ने public way प पास के लोगों को समस्या हो सकती है, उनको health issues हो सकते है, मान लीजे, आप किसी ऐसे chemical की factory residential area में लगा रहे है, जो environment में जाके नुकसान पहुचा सकता है, इस तरीके का nuisance आप create कर रहे है, या फिर मान लीजे, आप किसी building का construction करवा रहे है, या कोई ऐसा substance dispose of कर रहे है, जिससे आस-पास के लोगों की health खराब या environment खराब हो सकता है, या फिर कोई ऐसा structure है, कोई ऐसा building है, कोई ऐसा building है आपके premises में जो कभी भी गिर सकता है, जो बहुत परानी building हो जाती है, उनको गिरवादी दिया जाता है, और देखे, वो इसलिए, क्योंकि वो इतनी जरजर हालत में आपने कोई tank खुदवाया हुआ है, कुछ और गड़ा बड़ा सा कर रखा है आपने, जहां कोई आपके गिर सकता है, ऐसा nuisance अगर आप create कर रहे हैं, या फिर माल लीजिए, आपके पास आपकी possession में कोई खतरनाक animal है, कोई भाया ना, कुत्ता पाला हुआ है, आपने, मतलब पागल हो गया है, और वो destruction या harm कर सकता है, ऐसा animal अगर आपकी possession में है, तो आपके against क्या होगा, बात को समझना, होगा क्या action, वो समझना, इस में से कोई भी nuisance अगर आप create कर रहे हैं, आपके through create हो रहा है, तो क्या होगा, आपके against एक conditional order पास होगा, conditional order में यह option दिया आपको, कि भाई साब, आपके against यह information है, यह खबर है, कि आप यह nuisance create कर रहे है, अब यह conditional order में लिखा रहा है, या तो आप इस nuisance को remove कर दीजिए, अगर आपने किसी सलक को obstruct किया है, river channel को obstruct किया, तो obstruction हडा लीजिए, अगर आपके यहां कोई ऐसा structure है, जो गिर सकता है, तो उ फिर show calls है, उसमें एक option यह भी है, कि आप आईए और show calls करी, आप हमें आके यह बात satisfy कर दीजिए, हमारे सामने पेश होईए, कौन कहेगा यह, executive magistrate, कि आप सामने पेश होईए, और अपनी बात रखिए, या तो वो conditional order आप comply कर दीजिए, या फिर magistrate के सामने पेश हो जाईए अब फिर अगर आप magistrate को satisfy कर देते हैं, कि ऐसा कुछ नहीं है, या जिस पर right public पता, ऐसा भी हो सकता है, कि जंता कह रही है, कि यहां से जाने का right है, यहां से public way है, और यहां एक ऐसा structure है, जो गिर सकता है, जबकि जो वो रास्ता है, वो एक किसी की public property है, किसी का plot है वो, जंता की सिर्थी में अपने private land पर क्यों सोचूंगा, अगर वहां से कोई passage message नहीं है, ऐस सच, तो अगर ऐसा कुछ satisfaction एक्जेकूटी में जिटका आपको दे देंगे, तो यह जो conditional order ही है, यह satisfied कर दिया जाएगा, लेकिन अगर यह बात सही निकली कि आपने इस तरीके को निस absolute हो जाएगा, वो order अब absolute हो जाएगा, होगा क्या absolute होने के बाद वो अभी बताता हूँ, और या तो फिर आप पेश हुए, लेकिन आप magistrates आपको satisfy नहीं कर पाए, in that case also वो order क्या होगा, absolute हो जाएगा, अब देखिए आगे provision, यह सारी बात ने इस 133 में लिखी है, जो आप clauses 1, 2, 6 देख रहे हैं, वो सारी बात मैंने आपको समझा दी, उसके बाद वो सब लिखा हुआ है, जो मैंने आपको कहा कि यह conditional order होगा या आपको, फेश होने का मौका दिया जाएगा, और एक important चीज है, 133 का subsection 2 आप माख कर लेजे, कि magistrate ने इसमें जो conditional order पास किया है, executive magistrate न अकलब नहीं है, कि आप entitled है नहीं है, वो सब करने के लिए civil suit ताइल करें, civil court decide करेगा, executive magistrate के responsibility तो यह है कि public nuisance समस्चा नहीं होनी चाहिए जनता को, हमारा concern यह है, major concern, हमा title vital decide करने बैठे ही नहीं है, executive magistrate का काम वो है ही नहीं, यह बात आप अपने जहन में रखिये गा, इस service or notification of order कैसे सर्व होगा, वो बताया, 135 देखिये person to whom order is addressed to obey or show calls, यह बात मैंने आपको बता दी, जिसके against 133 का order pass हुआ है, जिसको instruction दिये गाए है कि आपके SS structure उसको गिरवाईए, तो या तो आप गिरवाई दीजिए, या फिर show calls करिये, सेम बात 135 में लेकि पढ़ने की ज़र जाए भी नहीं कर रहा है, show calls भी नहीं कर रहा है, तो order आपके against absolute हो जाएगा, 137 केता है, procedure where existence of public right is denied, मान लेजे वो आकर executive magistrate को यही satisfy कर देता है, कि साब कोई public right है नहीं, public nuisance तो तब होगा जब जनता का कोई अधिकार होगा, अधिकार ही नहीं है, तो किस बात का public nuisance, यह आ आता है, और उस executive magistrate को कोशिश करता है, यह बात समझाने की, यह satisfy करने की, जैसा मेरे against यह कहा जारा public nuisance है, वो ऐसा कुछ नहीं है, अब देखिए, दो में से कुछ एक चीज होगी, 138 में, जहां वो appear होगा, show calls करने के लिए, या तो वो satisfy कर देगा, executed magistrate को यह तो नहीं कर प यह executive magistrate को अधिकार दे दिया गया है, कि वो एक local investigation में करा सकता है, matter की सचा ही जानने के लिए, अगर वक्ती show calls करने आया है, वो कह रहा है कि साब ऐसा कुछ नहीं है, कोई public nuisance है ही नहीं, तो उसके लिए examination वगेरा सकते हैं, expert की help भी आप ले सकते हैं, ठीक, 140 कहता है, instructions वग comply करतो, बिना जादा बात करें, और या तो फिर आपके अपनी बात समझा दो, satisfy कर दोगे तो दो में से एक चीज़ होगी, या तो satisfy कर दोगे magistrate को, in that case, आपके against order set aside हो जाएगा, नहीं कर पाओगे, तो absolute हो जाएगा, absolute हो जाएगा, तो फिर आपको comply करना पड़ेगा, जो भी समय आपको दिया गया, उसमें अब आपको, जो भी order उस, conditional order में दिया था, जो कि अब absolute हो गया, वो action आपको लेना पड़ेगा, आपके कोई सी जरजर बिल्डिंगे तो उसको किरवाना पड़ेगा, कोई सा animal ले तो उसको dispose आप करना पड़ेगा, और अगर आप ये नही उसके बाद इंजंक्शन के बारें, बहुत ज़्यादा इंपोर्टन नहीं है, 43 इंपोर्टन नहीं है, सीधे आजाईए इसके बाद C पार्ट पे, तो ये हो गया आपका conditional order की पूरी स्टोरी, ठीक है, प्रोविजन स्वाइज मैंने आपको वो कहानी बता दी है, C पे आई होना चाहिए, ये है section 144 और यही वो common parlance में use होने वाला provision है, जिसको आप सब जानते हैं, धारा 144 के नाम से, धारा 144 लगा दी गई है, आचा जनता में यही मित है, कि धारा 144 का मतलब होता है, कि 5 या 5 से जादे लोग इखटे नहीं हो सकते, अभी अपन 144 पूरेंगे तो क्या order pass हो सकते हैं, ये सिरफ वो नहीं है कि 5 या 5 से जादा लोग इखटे नहीं होंगे, ये सब वोई बस्टेंट पे विखने वाली किताबों का ज्यान है, अपना अखेल खुद वन है, अधारा रूपिक किताब, 144 CRPC का इधर से पढ़िए, तो आपके समझ में आगा कि 144 म है, तो पहले तो सब सक्षिन 1 अपन देखेंगे, इन केसे वेर, इन केसे वेर, in the opinion of a district magistrate, a subdivisional magistrate, or any other executive magistrate, especially in part by the state government, in this behalf, there is sufficient ground for proceeding under this section, and underline कर लीजिये, immediate prevention or speedy remedy is desirable, ये कौन से केस है, जहां immediate remedy की जरूरत है, speedy remedy की जहां जरूरत है, such magistrate may buy a written order stating the material facts of the case and served in the manner provided by section 134, क्या direction मिल सकता है, ये समझ ये, so underline कर लीजिये इस चीज़ को, direct any person to abstain from a certain act, or to take certain order, with respect to certain property in his possession, किसी भी वेक्ति को, जिस property की possession में वो है, उससे related कोई भी order मिल सकता है, कि या तो इस property को खाली कर दो, या इस से बाहर आप नहीं आओगे, कुछ भी order हो सकता है, एक सुच अमाल इस में, और देखिए, और under his management, if such magistrate considers that, such direction is likely to prevent, or tends to prevent obstruction, annoyance, or injury, to any person, lawfully employed, or danger to human life, health, or safety, or a disturbance of the public tranquility, or a re-aught, or an affray, ये सब आएगा, इस तरीके का कोई भी खत्रा है, अगर आपकी किसी हरकत से, तो उसको रोका जा सकता है, आपको कुछ करने को बोला जा सकता है, जैसे आपने देखा, कोविट टाइम में, जितने भी DM के instructions आते थे, किसी भी city के लिए, वो 166 के अंदर आते थे, कि ये containment zone है, यहां के लोग बाहर नहीं जाएंगे, जिसको COVID हुआ है, वो quarantine होगा, वो घर से बाहर नहीं निकलेगा, सब जी की दुपान, बुधवार को खुलेगी, किराना की दुपान, मंगलवार को खुलेगी, इस सब order किसमें आ रहे थे, अगर आपने वो order पढ़े हो DM के, तो वो सब आ रहे थे, 106 के अंदर, तो बहुत स requirement है, बात सुननने का टाइम नहीं, ex-party भी हो सकता है, subsection 4 बहुत ज़्यादा important है, जो प्रीमे सवाल पूछा जाता है, कि 144 में अगर order pass किया है, किसी executive magistrate ने, तो कितने दिन वालिट रहेगा, underline कर लिजे, subsection 4 में दो महिने वालिटी होती है, DM का जो order आया है, maximum, दो महिने व सकती है, for next 6 months, ठीक, यह भी थोड़ा important है, बाकि इसको आप एक बार read करिएगा, substance जो था, वो मैंने आपको बता दिया, 144 A पे आईए, target to prohibit carrying arms and procession, और mass drill और mass training with arms, अब 144 A यह है कि कोई भी mass drill या training चल रही है, वहाँ DM, यह 144 A का power सिरफ DM का है, जबकि अभी अपनने जो 100 practice प urgent cases of nuisance, यह DM, SDM या कोई भी दूसरा executive magistrate जो empowered हो, पास कर सकता है, लेकिन 144 A में, it is only the DM, district magistrate, एक तो important बात यह है, किन cases में होता है, जहाँ mass drill या procession में यह है, कि लोग arms carry कर सकता है, तो वहाँ order pass कर देगा DM, कि कोई mass drill या training में arms carry नहीं करेगा, यह order 144 A में pass करेगा, अब मान लीचे कोई DM के इस 144 A के order को violate करता है, और arms carry करता है किसी mass drill या procession में, जहाँ DM ने इसे prohibit कर रखा है, तो क्या action होगा उसके against, बताइए क्या ये offense होगा, यह अपन अल्रेडी पढ़ चुके हैं, इसी crash course में, कोई बता सकता है आप में से, क्या होगा, अगर 144 A के under DM का order आया ह है, उसका violation होगा, तो क्या होगा, कहा punishable offense है ये, IPC पढ़ा था आपने, इधर YouTube पे आके खता सुनके मजे लेके जाने से कुछ नहीं होगा, चाहे वो quick revision हो, चाहे वो crash course हो, चाहे कुछ हो, मतलब तब निकलेगा जब दुबारा बेरेक उठा के पढ़ोगे, नहीं तो आप स पढ़ाई थी, that's correct, आयांच, 153 AA, 153 AA IPC का provision है, punishable offense है, अगर 144 A CRPC में DM के order का violation होगा, तो that's a punishable offense, under 153 AA है, 153 AA है, चाहे, तो बस ये है, इसमें भी same चीज़ है, बस एक चीज़ और ध्यान रखियेगा, 144 A में कि DM पास करता है, आम्स करी करने से related, और इसका subsection 3 जो है, वो कहता है, इसकी validity के बाद, तो वो है 3 months, जैसे 144 वाला 2 months है, ये 3 months है, ठीक, तस, इसके बाद आजाएगे, इस चप्तर के, disputes as to immovable property, अब इस subheading से आप समझ रहे होंगे, disputes as to immovable property, immovable property से related dispute, और role किसका है, again, executive magistrate का role है, order कौन प तो 145 और 147 में order कौन पास कर रहा है, executive magistrate, और अपने subheading क्या दे रहे है, dispute as to immovable property, तो भाई तक तो अपने को यही पता है, कि immovable property का dispute हो, civil court में, जो वहाँ लाई लाई लो, किसकी ownership है, किसका title है, किसकी possession है, ये सब लगाई कहा होगी, civil court में, क्योंकि आप, immovable property से बाद पर पास करेगा, इस बात को समझ लेना, फिर provision पर आते हैं, अगर मान लीजिए, किसी, अगर मैं specifically section 145 की बात करूं, इसका head note करता है, procedure where dispute concerning land or water is likely to cause breach of peace, एक land या water को लेके dispute है, ठीक है, land या water को लेके dispute है, और ये likelihood है, कि वो dispute ऐसा है, कि उस area का peace disturb कर सकता है, दो गुटों के बीच लड़ाई चल रही है, दो बड़े-बड़े परिवार है, उनके बीच एक जमीन को लेके लड़ाई चल रही है, गाहों में, अब भई, अगर उस land को लेके dispute होगा, उस से अगर public peace district, देखिए, वो land किसको belong करता है, किसका है, किसका नहीं है, ये सब कहानी से न, executive magistrate को के लड़े, यहाँ, उस जमीन का खड़े हो के लड़ाई मत लड़े, यह concern executive magistrate का, इसलिए 145 में एक बात ध्यान रखना, executive magistrate यहाँ title decide करने नहीं बैठा, वो ownership या उस dispute को सुल जाने नहीं बैठा है, उसका कहना बस इतना है, कि भाई साब, यह जो dispute होगा आप लोगों का, इसको ले के आप civil code जाएए, यहाँ, अमाशा मत करिये, यहाँ का peace disturb नहीं होगा आपकी लड़ाई की वज़े से, यह concern है executive magistrate का, और यह purpose है 145 का, और similar बात 147 में है, 147 का भी head note पढ़ लेजे, अभी मैं 45 आपको detail में भी बताऊंगा थोड़ा, but 147 similar है, dispute concerning right of use of land or water, the only difference है क use of land or use of water को लेके, कि एक बक्ष कह रहा है कि साब इस जमीन में से जाने का रास्ता है, हमारा हमारा अधिकार है, easementary right, right of way, उसका dispute है, और 145 में immovable property का dispute है, बस that is the only difference, बाकी कहानी सेल है, वहाँ भी ना, तो magistrate को उस title से मतलब है न, इस से, उसको तो अपने area का peace disturb होने से मत क्या करता है, दोनों parties को बुलाता है, जिनके बीस में dispute है, दोनों पक्षो को बुलाएगा, उनसे return statement माँएगा, अपनी अपनी बात रखिये सामने मेरे, दोनों पक्षो ने अगर अपनी बात रखी, उसके बाद वो क्या करेगा, माल लीजे ये piece of land है, जिसकी possession में अभी है और बी जो है, ये कहरा साथ, मेरा है बुलाएगा, इसने जबरदस्ती हतिया आया हुआ है, और इन दोनों के बीच में dispute है, इसने public piece disturb हो रहा है, तो executive magistrate क्या करेगा, दोनों को बुलाएगा, पक्षो रखिये, और उसके बाद executive magistrate ये order पास करेगा, जो अभी possession में है, अगर A अभी possession में है, तो let him keep the possession, let him continue with the possession, executive magistrate title में नहीं जाएगा, कि किसका अधिकार है, वो simply ये देखे रहा है, ये बनना है possession, इसको रहना तो, वो कहेगा, बी से, कि बटा, यहाँ दंगा मचाने की वजाए, आप correct remedy जाएगे, आप जाओ ना civil court, civil court जाओ, और वहाँ से order ले आ तो executive magistrate जाओर पास कर देगा, कि तुम continue करे, बस एक चीज यहाँ, जो subsection 4 के provision में है, जो generally थोड़ी सी समझने मुश्किल होती, दो मेने वाली कहानी, वो मैं आपको brief में बता देता हूँ, अगर मान लेजे ये dispute सुनने के बाद district magistrate को, सारी, executive magistrate को ये लगता है, कि यार A न immediately preceding two months, पिछले दो महने में ही इस A ने B को याटा, actually B था position में, पहले, लेकिन पिछले दो महने में ही A ने B को possession से हटाया और खुद possession हती आई है, ऐसे case में executive magistrate क्या करेगा, ऐसे case में वो possession देगा B को, इसको बोलेगा तेको अभी ताज अ-जा-जा हटाया है, A से कहेगा त तुमने अभी अभी इसको अटाया है, एक काम करो, वो पहले possession में था ना, उसको वापस लाओ, अगर पिछले दो महने में इसको अटाया गया है, तो तो बोलेगा B को वापस possession दो, और फिर A को ये बोलेगा, कि बटा तु जा civil court, और उधर से लिया डिकरे, तो फिर हम चले इसके बाद आगी अगले चेप्टर पर चेप्टर 11, प्रवेंटर अग्जने और पढ़ने लायक, एक्जाम में भी पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपोर्टन नहीं है, बढ़ा, आने की संबाबना है, पुलिस के प्रवेंटर अक्शन, मैं आपको पहली का था न, कि IPC पढ़ने के बाद law graduation के नने बच्चों को लगता है, बहुत बढ़िया, मगर अब CRPC पढ़ते हैं, तब समझ माता है कि पुलिस के खित्य पावर है, हमने इसके पहले section 141 पढ़ा, sorry, section 41 पढ़ा, जहां पुलिस बिना वरेंट के अरस्ट कर सकती है, वो situations देखिए, फिर ले जाकते हैं, यहां suspicion पे ले जाएंगे, इसलिए काफी wide powers है, so brief में देखिए sections, chapter 11, preventive action of the police, 149 है, police to prevent cognizable offense, police के responsibility है, cognizable offense को रोकनाग, every police officer may interpose for the purpose of preventing and shall to the best of his ability, prevent the commission of any cognizable, यह जम्मेदारी है यह पुलिस वाले की, की cognizable offense को रोके, 150 देखिए, information of design to commit cognizable offense, every police officer receiving information of a design to commit any cognizable offense, shall communicate such information to the police officer to whom, his subordinate, and to any other officer whose duty it is, to prevent or take cognizance of the commission of any such offense, किसी पे पुलिस वाले को information मिलती है, कि cognizable offense को सकता है, या होने वाला है, तो अपने superior के पास जाए, या किसी ऐसे वक्ति के पास जाए, जिसकी responsibility, ऐसे officer के पास जाए, जिसकी responsibility है, उस cognizable offense की occurrence को रोकना, तो आप, या तो आप, हर चीज़ ensure करनी है, कि आपके सामने cognizable offense कमिट ना हो, अगर आपको information मिली है, तो आपको सारी, जो भी चीज़ें आप कर सकते हैं, superior को बताईए, उसको रोकवाने की जिम्मेदारी आपके है, 151 देखिए, arrest to prevent the commission of cognizable offenses, cognizable offense होने से रोकने के लिए, आप arrest भी कर सकते हैं, police officer knowing of a design to commit any cognizable offense may arrest, बहुत important है, without orders from a magistrate and without a warrant, बिना magistrate के order के, बिना warrant के arrest कर सकते हैं, without a warrant, the person so designing, if it appears to such officer that the commission of the offense cannot be otherwise prevented, अगर पुलिस वाले को लगता है, कि arrest करने के अलाबा कोई दूसरा चारा नहीं है, अगर आपको arrest नहीं किया गया, तो आप cognizable offense commit कर सकते हैं, ऐसी situation में, बिना order of magistrate के, बिना warrant के, पुलिस आपको arrest कर सकती है, एक बहुत famous picture थी, गंग अजल, अगर आपने देखी हो, अजय देवगन, उसमें SP रहते हैं, बिहार के एक छिले में, साधु यादव, उसमें villain थे, उसमें दरोगा मंगनी राम था एक, जिसको निकल दिया जाता है, वो बैट क जब बस रुकवाता है, अगर वो सीन आपने देखा हो, अजय देवगन की, अजय देवगन आके वहाँ, hero बन रहे होते है, पहेंट सूट पहन लिए, तो लगे hero बनने, मंगनी राम डायलोग मारते हैं, उसमें वो कहता है, कि दरोगा मंगनी राम नाम है हमारा, जेल में ड कर सकते हैं, तो ऐसा किया जा सकता है, बिलकुल, subsection 2 देखिए, no personal standard, subsection 1, shall be detained in custody for a period exceeding 24, यह तो वही है, fundamental right ही है, कल भी बात करी थी, हमने article, जब arrest पढ़ रहे थे, तब भी बात करी थी, article 22, अगर आपको arrest किया गया, 24 घंटे में magistrate के पास, ले जाने ले जाना है, तो आप prevention के लिए arrest कर सकते हैं, लेकिन 24 घंटे में magistrate के पास को ले जाना ही हो, इसके बात 152 है, prevention of injury to public property, public property को injury ना हो, यह ensure करना भी police का काम है, उसके लिए जो भी preventive action लेना जरूरी है, वो अप ले सकते हैं, 153 बात करता है, inspection of weights and measures की, अगर माल लेजे, area के police officer को लगता है, कि कहीं प लीटर ना अपने का जो वो आता है equipment, उसको आपने इतना damage कर दिया है, कि एक लीटर की जगे उसमें 700 ML आ रहा है, आपने तराज़ों disbalance कर दिया है, ऐसी practices अगर होई कर रहा है, तो police officer के पास अधिकार है, वो inspect कर सकता है, और ऐसी चीज़ों को जिप्त कर सकता है, यह अधि 11 is completed, आज जो हम start कर रहे हैं chapter 12, तो इसके लिए पहले मैं आपको थोड़ा सा, जैसे हर chapter के लिए अपन करते हैं, कि चल क्या रहा है, थोड़ा सा वो समझना होता है, उसके बाद provision समझने में थोड़ी आसानी होती है, जैसा कल भी हमने जो chapters cover किये, तो उनमें पहले हमने यही किया था, कि उस chapter के बारे में थोड़ा समझ लिया, कि किस बारे में बात कर रहा है, परपस क्या है, यह अगर आपको समझना आ जाता है, तो फिर provision समझने में आपको उतनी मुश्किल या कठिना ही नहीं होती है, तो देखिया यह chapter है, क्या और क्यों मैं इसे कह रहा हूँ कि उसके बाद होगा क्या, जैसे माली जहें एक आक्त हुआ, कोई भी जो ओफिन्स हो सकता है, लग रहा है कि यह उफिन्स है, आप सड़क पर जा रहा है, सड़क पर एक वेक्ति, ने किसी दूसरे वेक्ति को चाको मार दिया और उसकी जान ले ली है, यह हट पर तुड़ दि जाती है, तो देखिए, ओफिन्स की जो इन्फर्मेशन है, यह या तो आप पुलीस को देंगे, क्योंकि यह सोसाइटी को क्राइम से प्रोटेक्ट करने की रिस्पॉंसिबिलिटी सरकार की हो है, और सरकार ने एक सेपरेट ओगनाइजेशन बनाई है, पुलीस इसके लिए तो इसकी इन्फर्मेशन पुलीस को दी जाएगी, या फिर CRPC में एक option और आपको दिया गया है, कि आप जाके सीधे magistrate को complaint फाइल कर सकते हैं, यह हमने पढ़ा है भाई, if you remember, section 2D में complaint पढ़ा है, वहाँ clearly लिखा है कि कि किसी भी offense की occurrence के बारे में, अगर आप oral या writing में magistrate को इन्फर्म करते हैं, तो that will be treated as complaint, अब मान लेजिए, अगर आप पुलीस को information दे रहे हैं, तो यहाँ दो चीज़े होंगी, जब आप information पुलीस के पास लेके जाएंगे, कि साब यह यह act कमिट हुआ है, और this can be an offense, और this is an offense, तो फिर यह जो information आपने पुलीस को दी है, यहाँ तो cognizable offense की या फिर non-cognizable offense की information होगी, इन दौन में से कुछ एक ही होगा, या तो वो cognizable offense की information होगी है, non-cognizable offense की information, magistrate में कोई लोट नहीं है, कुछ भी हो ले जाके दे दो, और वहाँ अपनी magistrate इस complaint के basis पे separate अपनी proceedings करेगा, इसके लिए अलग प्रावधान आगे CRPC में दिय हैं, वो proceedings चलेंगे, उसका अलग procedure है, उसके बारा में बाद में पढ़ेंगे, इसलिए फिलाल इसको अपने scene से हटा देते हैं, आज जो हमारा focus है, वो किस पर, इस पर, जब police के पास information दी जाएगी, या तो वो cognizable offense की होगी, या non-cognizable, अगर cognizable offense की है, तो आप जानते हैं कि cognizable offense होते क्या हैं, यह भी हमने definition clause में, पहली class में CRPC के पढ़ लिया था, cognizable offense बो है, जहां police बिना order of magistrate किया, बिना warrant के वक्ति को arrest कर सकती है, इतना ही नहीं, cognizable case में police बिना order of magistrate के investigate भी कर सकती है, investigation चालू हो जाएगा, बिना magistrate की permission के, अगर cognizable case की information है, तो लेकिन अगर non-cognizable case की information है, तो police इसको भी note down जरूर करेगी, और उसके बाद जो भी informant है, जिसने भी यह information दी है, उस वक्ति को forward कर देगी, किस के पास, magistrate के पास, और यह magistrate जो मैं लिख रहा हूँ, यह judicial magistrate है, दोनों वो भी और यह भी ध्यान रखियेगा, तो non-cognizable के case में police के अपने rights नहीं होते हैं, ना तो वो बिना magistrate के order के या warrant के arrest कर सकते हैं, और ना investigation खुद से करेंगे, यहाँ आप informant को किस के पास forward कर दीजे, non-cognizable generally, थोड़ बाकि फिर सारे, अगर magistrate नहीं यहाँ investigate करने का power दे दिया, तो फिर वो ठीक वैसा ही power है, जैसा cognizable के case में है, except one thing, कि police बिना warrant के arrest नहीं करेगी, बस, अगर वो cognizable case की information है, जो police के पास आई है, अगर वो cognizable offense है, in that case, police खुद से investigation भी करने लग जाएगी, और arrest भी कर सकती है, suspect को या accused को, चीक, तो ये दोनों तरीके से काम चलेगा, और वो एक अलगी चीज़ है, अब एक बात में छोड़ी आगे कि आपको बता दू, क्योंकि वो terminology इदर बार-बार use होने वाली है, जब ये पूरा investigation police करेगी, investigation होता है, collection of evidence जो करती है, case के बारे में, police, वो पूरा collection कर करेगी, जिस वक्ती पर acquisition लगे है, allegation लगे है, उसके against case बनाएगी और अपनी report फाइल करेगी, किस के पास, magistrate के पास, पूरा case का investigation करने के बाद, police एक report फाइल करेगी, magistrate के पास, court में, that will be police report, वो होती है, 173 में CRPC के, तो जब वो report फाइल होगी, उसके बाद, magistrate क्या कोगनिजन्स लेगा, एक word आएगा, कोगनिजन्स, और अगर आपने थोड़ा बहुत सी RPC पढ़ा है, तो आप जानते होंगे इस terminology का भी, basic मतलब की, कोगनिजन्स का मतलब क्या है, तो या तो कोगनिजन्स का मतलब होता है, जब भी कोई magistrate या court, किसी भी matter का judicial notice लेता है, ज को कहता है, कैसे कैसे हो सकता है, तो जो CRPC है, इसके 190 में ये बात दी होई है, कि कोगनिजन्स magistrate ले सकता है, section 190 में तीन तरीके से, एक तो ये, कि investigation के बाद जो police अपनी report फाइल करती है, उस report के basis पे cognizance लेगा, क्योंकि आब आगे की proceeding magistrate को करनी है, या फिर complaint के basis पे ले सकता है, अगर कोई informant सीधे magistrate के पास चला गया है, तो वो complaint case की तरह treat होगा, और magistrate वहाँ cognizance ले सकता है, उस complaint के basis पे, एक और mode जो 190 में दिया है, वो है own knowledge, magistrate को कहीं से खुद के knowledge से information मिली है, किसी offense के occurrence की, तो वो उस पे भी cognizance ले सकता है, अपनी personal information के basis पे भी magistrate cognizance ले सकता है, ये तीन तरीके से cognizance लेने का अधिकार magistrate को section 190 CRPC देता है, I hope that is clear, टीक, तीनों तरीके से cognizance हो जाएगा, और हम आज जो chapter पढ़ने वाले हैं, उसमें हम बात करने वाले हैं, ये जो investigation वाला पूरा कारिकरम है, इसकी बात हम आज करने वाले हैं, लेकिन वो overall picture समझना भ पुलिस के पास या सीधे magistrate के पास, पुलिस के पास आईती तो देखेंगे, cognizable है, non-cognizable, अगर non-cognizable है, तो उसमें power magistrate के साथ है, पुलिस के limited power है, पुलिस अपने से कुछ नहीं करेगी, ना arrest करेगी, ना investigate करेगी, magistrate अगर order करेंगे, तो करेगी पुलिस, otherwise नहीं, ठीक ये इतने परी limit है, इसके बाद है, सारी कहानी, cognizable case की, अगर cognizable case है, फिर अब पुलिस का अपना power है, कैसे investigate करना है, क्या करना, ये सारी बाते हैं, और investigation करके, जो final आप पुलिस report, जो file होगी, 173 में, वहां तक ये पूरा chapter deal करता है, उसके बाद inquest भी है, बट major portion उसका य जिन से conceptual question बनते हैं, इसी लिए, थोड़ा सा हम detail में जाके इन provisions को पढ़ेंगे, मैं वो काम इस पूरे crash course में आप जनते हैं, नहीं करवा रहा हूं, कि बस आपको ये बता दूँ कि इस section से ये question, वो समझना है, पूरा ये process के है, और आज हमारी कुशिश यही रहेगी, क्यो क्योंकि मैंने आज syllabus जो सोचा है, वो सिरफ 173 सोचा है, लेकिन if time allows, तो we can go with 176, पूरा chapter निप्टा सकते हैं, in fact, हो जाएगा बड़े आराम से, but, but, जो purpose है वो ये है, कि ये 154 से लेके 173 तक का जो कारिक्रम है, जो provisions की interlinking है, वो सब समझ मयानी चाहिए तरीके से, वो हव से पहले है, section 154, 154 बात करता है, information in cognizable cases, मैंने इसलिए पहले ही बता दिया, information अगर आई है, police के पास, या तो cognizable की होगी, या तो non-cognizable, so 154 talks about information in cognizable cases, अब देखिये, every information relating to the commission of a cognizable offense, if given orally to an officer in charge of a police station, shall be reduced to writing by him, or under his direction, and be read over to the informant, जब भी किसी cognizable case की information आएगी, किसके पास, police officer in charge के पास, तो लिखा है, बचाए वो orally आए, अगर orally आई है, तो officer in charge जो है, वो उसको लिखेगा in writing, और जो word यूज किया गया, उस पर ध्यान देना, क्योंकि इस पर अभी पूरी गहानी है, if given orally to an officer in charge of a police station, shall be reduced to writing by him, shall be reduced, in writing का मतलब, mandatory है लिखना, shall का मतलब आप आई है, उस information को आपको record करना ही है, चीक, आगे बस इस पूरे paragraph में सिर्थ बताया है कि essentials क्या क्या है, FIR के, तो दो-तीन बातें ध्यान रखिएगा, orally भी दे सकते हैं, return में भी दे सकते हैं, police officer in charge के पास, जब भी information आएगी, वो उसको रागर orally आई है, तो police officer in charge उसको लिख जाए जाएंगे, जिसने F.I.R. लिखवाई है, वो वेक्ति साइन करेगा, उस F.I.R. पे, और इस F.I.R. को record में रखा जाएगा, state government rule बनाती है, सबके पास अपना वो register होता है, F.I.R. का, वहाँ उस चीज़ को note down करके रख लिया जाएगा, police station में, चीक, तो अब एक जो दिया है, बहुत सिंपल सी चीज़ है, कि जो sexual offenses है, या asset attack है, या rape, कि आपको provision दिख रहे होंगे उस provision में, अगर आप बेरेक्ट सामने रखके बैठें, और नहीं है, तो भाई बेरेक्ट रख लेजे, क्योंकि बिना उसके CRPC या कोई भी flaw बढ़ने का मतलब नहीं है, त तो आप लोग इतने दिन से classes attend कर रहे हैं, अगर कोई नया है, तो let me remind you once again, कि आप बेरेक्ट लेके बैठें, जो भी subject चल रहा है, पैन और कॉपी लेके बैठें, additional information, record करने के लिए, तो शेबा के, रहे है, my internet today not working, अरे, switch to Airtel, नहीं मतलब मैं नहीं मिलता मुझे Airtel से, ब दूसरे, रेप, रेप के cases की बात करता, यहां लिखा है, कि इसके जो information आएगी, it shall be recorded by a woman police officer, यह important है, sexual offenses या रेप की जो information है, उसको थोड़ा, उसके लिए कुछ अलग provision इधर दिये हों, जो की बहुत important है, प्रीमेस से question बनते हैं, तो जब भी in offenses की information आएगी, it shall be recorded by a woman police officer, औ और any woman officer, अगर woman police officer available नहीं है, तो कोई दूसरा officer, जो की woman होगी, वो record करे, ठीक, एक और प्रवाइशो है, प्रवाइड फर्दर दाट, in the event that the person against whom an offense under section 354, section 354, A, B, वोई सारे sexual offenses, और जो इसका प्रवाइशो का A clause है, यह कहता है कि जो व्यक्ति, इसकी information दे रहा है, in offenses की, sexual offenses की, या rape की, अगर वो temporarily या permanently, physically, या mentally disabled है, अगर वो व्यक्ति information देने वाला mentally, physically, अगर disabled है, तो वो जो information है, कहां record करी जाएगी, उसके residence पे जाके, कहने का मतलब, अगर वो जो victim है, वो physically या mentally disabled है, तो उसको सताना नहीं है, आपको उसके residence पे जाके, record करना है, information, ठीक, यह हो गया A point, उसके बाद B देखेंग आप तो वहां लिखा है, the recording of such information shall be videographed, और उस information की videography भी होगी, C कहता है, the police officer shall get the statement of the person recorded by a traditional magistrate under clause A of subsection 5A of section 164 as soon as possible, और जब इन sexual offenses की जब भी information आएगी, तो police की responsibility है कि जतना जल्दी संभव हो, 164 आप यह पन पढ़ेंगे, magistrate के सामने statement record करवाया जाता है, वो statement जतना जल्दी संभव हो record करवाया, किन cases की बाद चल रहे है, यह sexual offenses, अगर mentally, physically disabled है तो residents पे जाना है, और सारे sexual offenses में यह ज़रूरी है कि as soon as possible, traditional magistrate के सामने statement record करवाया, यह police की responsibility है, इसके बाद subsection 2 और 3 general है, यह सर्फ sexual offenses के लिए नहीं है, बाकि अभी जो मैंने प्रवाई जो पढ़ा, that is related to sexual offenses only, लेकिन जो 154 में आप subsection 2 और 3 देख रहे हैं, यह हर तरीके की information पर applicable है, subsection 2 कहता है, a copy of the information as recorded under subsection 1 shall be given for 3, free of cost to the informant, जो सब भी F.I.R. लिखवाई है, जिसने वो information दी है, police station में, उस वेक्ति को, उस informant को एक copy दी जाएगी F.I.R. की, इसी को अपन F.I.R. कहते हैं, first information report, word use नहीं है, section में वो, but that is F.I.R. की, तो उसकी एक copy, जो informant है, उसको free of cost एक copy दी जाएगी, अब आप कहेंगे सर, आप बात कर रहे हो कि free में copy दी जाएगी, और हमारा तो personal experience है कि F.I.R. ही नहीं लिखी जाती है, तब आप जो practical है, वो अलग चीज है, इदर जो लिखा है, अब ऐसा नहीं है, ऐसा होता है, लिखी जाती है, F.I.R. आप जाएगे, बिलकुल F.I.R. लिखी जाएगे, in fact, एक सवाल है मेरा आप सेधर, कि अगर कोई sexual offense की F.I.R. लेखे, जाता है police officer, इन्चार्ज के पास, और वो police officer, अगर rape की F.I.R. लिखने से मना करता है, तो ज़ करिये, सिर्फ देखिये, मत, like करके जाएगे, share करिये, चैनल, subscribe करिये, वो सब तो खरो, आपने भी बाला करो थोड़ा, पड़ो भी बाद में जाके, yes, 166 A, that's correct, B नहीं है, बिटा, B is different, correct, correct, तो IPC में ये punishable offense है, 166 A, all right, चलिए, तो informant को एक copy देनी है, subsection 2, यह कहता है, sub पुलीस officer के पास गए है, FIR लिखाने और FIR लिखने से police officer in charge मना करता है, तो आपके पास एक option है, आप SP को by post information भेच सकते हैं, अगर police officer information लिखने से मना कर रहा है, FIR register करने से मना कर रहा है, तो आपके पास subsection 3 के हिसाब से एक remedy है, आप area के SP को post के थो information पहुँचा सकते हैं, फिर SP या तो कुद investigate करेंगे या police officer को forward करेंगे for investigation, ठीक, यह subsection 3 कहता है, तो यह हो गया आपका 154, यहाँ से जो question बनने हैं, वो यह simple है, जिनकी मैंने बात करी, कि section number याद रखिएगा, sexual offenses में police officer record करेगा, या फिर कोई दूसरा woman officer, woman police officer या दूसरा woman officer, sexual offenses की अगर FIR है, तो उसकी recording होनी है, plus as soon as possible, magistrate के सामने statement record होना है, और एगर informant physically or mentally disabled है, तो उसके residence पर recording होनी है, FIR की copy free of cost मिलनी है, informant को यह subsection 2 कहता है, subsection 3 कहता है, अगर police officer in charge FIR लगने से बना कर, तो आप writing में SP के पास कहुचा सकते हैं, अब जो कहानी इदार आती है, case laws की जो important है, FIR से related, सिर्फ provision से question न क्या है, देखें, यहां तो लिखा है कि जब भी, मैंने इसलिए चार्ट पहले बना दिया कि cognizable case की बात अपन कर रहा है, अगर cognizable offense के commission के information एक police officer के पास आती है, तो 154 कहता है, it shall be reduced into writing, आपको लिखना है, और information जो है, यहां पर सिर्फ word information लिखा है, अब एक थोड़ा सा different सम करना है, section 41 पढ़ा है हमने, section 41 किसकी बात करता है, arrest की बात करता है, और हमने पढ़ा है, कैसे कैसे arrest होगा, तो यह तो simple था कि police officer के सामने किसी ने को admissible offense commit किया, लेकिन B में हमने पढ़ा है कि police officer को information मिली है, कैसी information, credible information, वहां information के सामने एक word लिखाता, credible, credible मतलब थोड़ी लगनी चाहिए, तब आप arrest करेंगे, यह किस में लिखा है, 41 में, because it is related to arrest, यहां बात हो रही है, FIR दर्ज करने की, occurrence हुआ है, offense हुआ है, वेक्ति आके inform कर रहा है, उसको note down करना है, लेकिन 154 में कहीं credible word ने लिखा, यहां लिखा है, every information relating to the commission of a cognizable offense, if given orally to an officer in charge of a police station, shall be reduced to writing, ब quotes के सामने, कि अगर किसी cognizable case की information police को दी जा रही है, या किसी भी offense के occurrence की information police को दी जा रही है, तो क्या police bound है उस information को note down करने के लिए, लिखने के लिए, या फिर police पहले यह चेक करें कि कितनी authentic information है, कुछ है, विश्वास करने लायक है, नहीं उसके बाद F.I.R. लिखे, क्या य यह question बड़े आराम से answer नहीं हुआ, इसमें भी एक बास समझना है, इसमें conflict क्या था, conflict वो same arrest वाला, एक person जिसका arrest होना है, उसका right है liberty का, और society का अधिकार है justice लेने का, इंदो के बीच conflict, इधर भी यह है, अगर F.I.R. आप बिना सोचे समझे लिख लेंगे, तो जिस वेक् की बेच जती हो रही है, जबरजस्ती समाज में, यह एक चीज हो सकती है, और अगर F.I.R. नहीं लिखी जाएंगे, इस discretion का misuse police करती है, तो society का जो अधिकार है justice लेने का, वो hinder हो रहा है, यहाँ भी same question, तो इससे लेटेट जो cases ते, उसमें important cases, correct, तनवीर ने बताई दिया लेलेता कुमारी versus state of Uttar Pradesh, that is one of the most important case, इसमें कोई doubt ही नहीं है, लेकिन इसके पहले का थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, एक case का नाम लिख लिए, state of Haryana versus Bhajan Lal, state of Haryana versus Bhajan Lal, that is 1992, और इसमें court ने कहा था, कि mandatory है भाई साब, information लिखना, अगर आपके पास cognizable case की information आई ह में mandatory है, आप लिखिए, आपको उसमें authenticitivity check नहीं करना है, और code में exactly यही बात कही थी, जो मैंने अभी आपको समझाए, कि यहाँ जो word लिखा है, every information लिखा है, उसके credibility, reliability, check करने का discretion आपको नहीं दिया गया है, सीधे-सीधे, अगर legislature को, जब यह law बनाया जा रहा था, अगर आपको पास information है, यह था भजनलाल का judgment, लेकिन यह question फिर arise हुआ बार बार, और उसके बाद, जो इस question को answer finally किया गया, वो किया गया, ललिता कुमार versus state of उत्तर प्रदेश में, और पहले यह case जब आया है, ललिता कुमारी versus state of उत्तर प्रदेश, तो पहले इसा decide करने के लिए थी three judges bench, और उन्होंने यह कहा, कि वोई conflict वाली बात करी, interest के conflict की बात है, इसलिए यह opinion था यहां judges का, कि it should be decided, this case should be decided by a larger bench, एक constitutional bench इसके लिए constitute होनी चाहिए, और वहाँ इस सवाल को discuss किया जाना चाहिए, और इसलिए लेलिता कुमारी आप दो देखते हैं, 2012, 2013, तो पहले three judges bench के पास था, वहाँ से refer किया गया CJI को, फिर CJI ने five judges bench constitute करी, और फिर वो judgment दिया गया, landmark जो guidelines है, regarding recording of FIR, और उसमें क्या क्या कहा गया, brief में मैं आपको बस बता देता हूँ, वो यह है brief उसका, कि भाई, जब भी आपके पास information आएगी, police को सिरफ इतना discretion दिया है, कि आप यह जरूर चेक करिए, कि वो information, cognizable case से related है, या non-cognizable से, आपको उस information की authenticity नहीं चेक करना है, आपको उसके trustworthiness नहीं करना है, आपको सिर्फ information आपके पास आईए, तो आप बस यह देखिए, कि वो cognizable case की है, या non-cognizable, authentic है या नहीं, विश्वास करने लायक है, नहीं, यह तो चालू होता है, lodging of FIR के बाद से, पहले FIR lodge होती है, फिर investigation चालू होता है, that is the general rule, और इसलिए ललेता कुमारी में कहा गया, जब information आई है, आप बस इतना देखो, cognizable है या non-cognizable, अगर वो cognizable है, तो तुरंत record करिए, non-cognizable है, तो magistrate के पास भेज़ दीजे, उसको भी लिखा जाता है, NCR के form में, लेकिन पर magistrate के पास, transfer कर दिया जाता है, उस informant को, तो ललेता कुमारी में, basically यह कहाता है, कि आपके पास कोई discretion, यह देखने का नहीं है, authenticity का, एक चीज़ और यहां, landmark चीज़ जो कही गई, वो यह कि आप एक preliminary investigation कर सकते हैं, यह दे, before you lodge an FIR, उसके पहले आप यह preliminary investigation कर लिजिए, यह check करने के लिए, कि वो information cognizable case से related है या non cognizable, बस authenticity के लिए और यह भी 7 दिन के अंदर complete होना चाहिए, यह भी कहा गया था लेलिता कुमारी में, कि यह जो आप preliminary investigation करेंगे, information आने के बाद, यह देखने के लिए कि information cognizable है या नहीं, वो 7 दिन के अंदर complete होना है, और भी detailed guidelines है, सारा तो अपन इदर discuss नहीं करेंगे, यह से तो normally FIR, जब हम लोग पढ़ते हैं, foundation batch में, तो मुझे दो दिन लगते हैं, सिर्फ FIR पढ़ाने हैं, तो उतनी detail में तो अपन नहीं जाएंगे, पूरी guidelines तो अपन discuss नहीं करेंगे, यह major बात हैं, ललिता कु laws important नहीं हैं, आपन उस पर जाएंगे, यहां तो भाई सब FIR में तो यह, this is very important, this is very important, चीक, तो यह धान रखियागा है, दो तीन बातें important हैं दर, बस, इसके बाद, अब यह तो हो गया कि FIR आपको record करनी है, अगर वो cognizable case की है, तो, अब आई यह सेक्शन 155 और 156 की तरफ, FIR आई है, अगर cognizable case की information आई है, तो आपको record करना है, 155 बात करता है, information as to non-cognizable cases and investigation of such cases, अब देखिये, 154 किस information की बात कर रहा था, cognizable की information, non-cognizable की information की बात कौन सा section कर रहा है, 155, 155 केता है, information as to non-cognizable cases and investigation of such cases, अगर जब भी किसी officer in charge of police station के पास, non-cognizable offense के होने की information आईगी, तो यहां लिखा है, subsection 1 की second last line, देखिये, shall enter or cause to be entered the substance of the information in a book to be kept by such officer in such form as the state government may prescribe in this behalf and refer the informant to the magistrate, जब आपके पास non-cognizable offense के होने की information आईगी, तो आप क्या करेंगे, उसको एक register में लिखेंगे, उसको बोलते है NCR, इसके लिए क्या होता है NCR और उसके लिए FIR register होता है, इसमें आप entry करिए और उसके बाद क्या करिए, informant को forward कर दीजे, किसके पास, magistrate के पास, क्योंकि investigation आ जब आपको बताया, बिना magistrate के order के non-cognizable case में investigation police नहीं करेगी, subsection 3 भी important है, subsection 3 यह कहता है कि जब information आई है police officer के पास, और मान लिजिए, एक ही act में, दो तीन चीज़े हैं, जब आपको बताया, कि आगर बिना magistrate के power के आप आप खुद से investigate नहीं करेंगे non-cognizable में, लेकिन अगर magistrate के पास आपने forward के और magistrate ने आपको order दे दिया है, कि आप investigation कर सकते हैं, in that case आपके पास सारे power आ जाएंगे investigation के, जो आपके पास cognizable case में है, but except one that is power to arrest the abuse, आप बिना warrant के arrest नहीं करेंगे, that is the only thing which is different in non-cognizable case, इसके बा offense commit हो रहा है, अब हो सकता है, एक offense cognizable है, बाकी के दो non-cognizable है, यह हो सकता है कि दो offense cognizable है, एक non-cognizable है, तो उसके लिए subjection 4 clearly कहता है, जो भी आपके पास information आई है, जिस भी case की, उसमें अगर कोई एक भी offense cognizable है, अगर कोई एक offense भी cognizable है, तो उस पूरे case को कैसे treat किया अगर एक offense भी cognizable है तो वो पूरा case cognizable कहलाएगा और उसका investigation का power आपका बिल्कुल अलग होगा जो की 156 में दिया है तो अब आईए 156 पे police officers power to investigate cognizable case अब देखिए 155 में non-cognizable offense की information की recording के बारे में भी बता दिया है प्लस इसके investigation के बारे में भी बता दिया है कि investigation शुरू कैसे ह होगा तो magistrate की permission पे होगा यह सब कुछ 155 में डील कर लिया है लेकिन अगर अगर अपन non-cognizable sorry cognizable offense की अगर आप करें तो cognizable offense की जो information आई की उसके recording से related 154 है information की recording से related इसके investigation से related 156 है 156 पे आईए police officers power to investigate cognizable case any officer in charge of a police station में without the order of a magistrate investigate any cognizable case अब यहां इसको देखना थोड़ा कि यह क्या interpretations है और क्या-क्या relevancy है in terminologies की यहां लिखा है any officer in charge of a police station में word क्या use किया है में मतलब it is a discretion कर सकते हैं ऐसा नहीं कि आपको investigate करना ही है अगर cognizable case की information आपके पास आई है तो यह नहीं कि आपको investigation करना ही है FIR लिखनी है information को record करना है that is mandatory लेकिन investigation करना है यह आप decide करिए that will be the discretion so लिखा है police station में without the order of a magistrate investigate और बिना order of magistrate के आप investigate कर सकते हैं इसके लिए आपको magistrate की permission लेने की जरूरत नहीं है subsection 2 कहता है no proceeding of a police officer in any such case shall at any stage be called in question on the ground that the case was one which such officer was not empowered under this section to investigate और मान लीजिए अगर पुलीजिए इम्मिनिटी दी गई है police officer को कि अगर मान लीजिए cognizable case समझ में आया और police ने investigation कर लिया है तो इन्होंने जो investigation किया है यह बिसिकली इसलिए है कि भले ही वो उसके jurisdiction में नहीं था इस बात से उस investigation को question नहीं किया जाएगा उसको correct police station के पास transfer कर दिया जाएगा उस investigation को और उसको use किया जा सकता है सिर्फ इस बात से वो उस investigation पर question नहीं किया जाएगा कि वो police officer empowered नहीं था investigate करने के लिए इसके बात subsection 3 तो बहुत जादा important है दो वो बाती चीजों में काम आएगा भी आगे बहुत सारी ऐसी चीज़े ह जाओ 156 subsection 3 का relevance है यह magistrate के power को बताता है कि magistrate भी order कर सकता है investigation in case of cognizable offense 155 में हमने पढ़ा कि magistrate order करता है investigation in case of non cognizable offense 156 subsection 3 कहता है any magistrate empowered under section 190 में order such an investigation as above mentioned 190 में empowered कौन है उस magistrate की बात चल रहे है जो cognizance लेने के लिए किसी भी case का cognizance लेने के लिए जो magistrate empowered है वो magistrate investigation भी order कर सकता है police को बोल सकता है कि इस case को आप investigate करिए that is 156 3 अभी इसके बारे में मैं detail में बात करूँगा जब अपन 159 पहेंगे उसकी पूरी कहानी को समझेंगे तो यह तो हो गई अभी बात information की recording की और investigation कैसे शुरू होना है उसकी non cognizable है तो magistrate order करेगा तब investigation शुरू होगा cognizable case में permission की जरूरत नहीं है आप investigation चालू कर दीजे लेकिन एक बात समझी है कि police के पास information आई और investigation चालू कर दे रहे हैं तो magistrate क्या बैठा रहेगा जब उसे कोई मतलब नहीं है ऐसा नहीं होगा तो जब information आई है अगर आपके पास cognizable offense की information आई है police के पास तो इस बात का intimation has reason to suspect the commission of an offense which is empowered under section 156 to investigate he shall forthwith sender ये underline कर लीजे he shall forthwith send a report of the same to a magistrate तो जैसे ही आपके पास information आई है cognizable offense की और अगर आप ये suspect कर रहे है कि cognizable offense commit हुआ है जिसको investigate करने का अधिकार है आपके पास section 156 में 156 में अगर police के पास अधिकार है कहने का मतलब cognizable offense है वोगी cognizable के case में आप entitled है तो अगर आप investigation करने के लिए entitled है ऐसे किसी case की information police के पास आईगी तो एक copy इस चीज़ की वो किसको भेजेंगे magistrate को भी भेजेंगे एक copy आप investigation कर सकते हैं बिना order के magistrate के आप investigation चालू कर दो अगर cognizable offense है तो police बिना magistrate के order के investigation स्टार्ट कर देगी लेकिन जब आपके पास information आई है इस बात को आपको बताना है इसको कहते है occurrence report ये जो intimation किया जाता है judicial magistrate को ये जो बात convey करी जाती है किसके through करी जाती है occurrence report इसको कहा जाता है नॉर्मली प्राक्टिकली होता ये है कि FIR की ही एक copy magistrate के पास भेज दी जाती है इसलिए चार copies होती है FIR की एक थाने में रती है magistrate के पास जाती है ये धान रखिएगा इस occurrence report का purpose क्या है before we move on to this एक दो बाते है और occurrence report के बारे में समझ लिजे एक तो case important उनके नाम लिख लिजे तो occurrence report से related case लिखिए ज़रा महराज सिंग वर्स स्टेट अफ यूपी इसके नाम लिख लिजे महराज सिंग वर्स स्टेट अफ यूपी 1994 रविंदर महतो वर्स स्टेट ऑफ जहरकंड 2006 इन में बेसिकली purpose बताया है occurrence report का occurrence report भीजने का purpose क्या दे कि आपने पावर तो पुलिस को दे रखा investigate करने का कि आपके पास recognizable offense के occurrence के अगर information आई है तो आप तो investigate कर सकते हैं कि इस खुद से उसके लिए magistrate के order की ज़रुत तो है नहीं तो फिर या occurrence report क्यों भेज रहा है magistrate को तो उसका पर और यहां पर word जो use किया गया है इन words का importance आपको समझना चाहिए शायद आप जानते होंगे कि इंटर्व्यू में कई बार जैसे MP के इंटर्व्यू जो last year हुआ उसके पहले भी बेरेक्स रखे होते हैं और last year तो बहुत emphasis था honorable board का कि आप कोई answer अगर दे रहे हैं तो बेरेक्स खोल के बताईए कि यह चीज़ आप कहां से interpret कर रहे हैं यह कहां लिखिए तो यहां जो word ल इसका मतलब है तुरण आपके पास आये as soon as possible आप मजिस्ट्रेट के पास occurrence report भेजिए क्यों कर रहे हैं इसके बहुत सारे purposes हैं ताकि police information आने के बाद भी चुप चाप ना बैढ़ जाए inactive होके मान लीजे case ऐसा है जिसमें investigation होना चाहिए लेकिन यह चुप बैढ़ गए यह या फिर FIR में manipulation ना हो इसलिए FIR की copy ही occurrence report के form में जनरली भेजी जाती है magistrate के पास कि बाद में later on ऐसा ना हो कि यह उसमें छिडशार कर दें alterations कर दे police ऐसी कोई चीज़ें ना हूँ यह purpose है occurrence report भेजने का इसलिए within time यह भेजी जानी चाहिए occurrence report ठीक अचा एक बाद और ध्यान or not क्योंकि में लिखा जरूरी नहीं कि आप investigate करें अगर आपको investigate करने लाए case लगेगा तो आप करेंगा दरवाइस मत करें तो जब अकरन पहले आप investigate कर रहे है या नहीं कर रहे है अगर information आई है तो occurrence report तो भेजना है magistrate के पास और उस occurrence report में endorsement यह भी देना है कि आप investigate कर रह upon a police report and आगे लिखा है and shall proceed in person or shall depute one of his subordinate officers not being below such rank as the state government may by general or special order prescribed in this behalf to proceed to the spot to investigate the facts and circumstances of the case and if necessary to take measures for the discovery and arrest of the offender अब जब आपके पास यह recognizable case की information आई है और अगर आपको लगता है कि यह suspect आप करते है कि हां commission हुआ है तो आप occurrence report भेज़ दीजे magistrate को और उसके बाद खुद personally spot पे जाओ वहाँ या तो वो police officer खुद जाए या फिर किसी subordinate को भेज़े वहाँ जाके discovery करें चीज़ें देखें वहाँ से कुछ weapon मिल रहा है या कोई भी ऐसे discovery और यह वो करें और अगर कोई suspect रखती है तो उसको arrest कर यह basically investigation बता रहे है कि कैसे करना है इसके बाद सारी कहानी 156 ने बता दिया कि खुद से investigate आप कर सकते है लेकिन 157 उसमें कुछ बातें बता रहा है कुछ guidelines दे रहा है कि करना क्या है तो आपको वहाँ जाना है और वहाँ discovery और arrest तो नों करना है लेकिन इसका proviso है जो कि बहुत important है so provided that a कैता है when information as to the commission of any such offense is given against any person by name and the case is not a serious not of a serious nature the officer in charge of a police station need not proceed in person or depute a subordinate इसका देखिये proviso का जो a clause है अभी हमने general rule क्या पड़ा कि जब भी आपके पास cognizable offense के होने की information आईगी आप occurrence report बेजिये magistrate के पाद और खुच जाहिए वहाँ या किसी subordinate को बेजिये discovery करिये arrest करिये लेकिन प्रवाईजों कह रहा है कि अगर मानलेजे जो information आई है commission of offense की अगर वो किसी वक्ति के नाम के साथ आई है accused का नाम भी आया है information में किसा आप इस वक्ति ने ये offense commit किया है एक तो accused का नाम आया है और वो जो offense से जादा serious nature का नहीं है in that case जरूरी नहीं है कि आप personally चाहें या subordinate को भेजें वहाँ आप discretion use कर सकते हैं इसके बाद B देखिये if it appears to the officer in charge of a police station that there is no sufficient ground यह बहुत important आईसका clause B there is no sufficient ground for entering on an investigation he shall not investigate the case बी क्या power दे रहा है police को discretion दे रहा है आप देखिये वो जो information आई है अगर आपको लगता है कि investigate करने लाया case नहीं है तो आप मत करिय investigate और इसलिए मैंने कहा कि जब judicial magistrate के पास occurrence report भेजी जाएगी उसमें police endorsement यह भी लिखके देगी कि investigate कर रहे है case को यह हम investigate नहीं कर रहे हैं जो भी आप कर रहे हैं वो course of action आपको बताना है ठीक क्योंकि आपके पास यह भी discretion है कि आप investigate ना करें अगर आपको वाजब case नहीं ल अगर आपको लगता है कि अगर आपको लगता है कि आपको उस particular case को जिसकी information आपके पास आई है अगर आपको लगता है कि किसी के नाम के साथ information आई है और serious nature का नहीं है तो आप खुद personally जाने की ज़रुवत नहीं है या फिर आपको लगता है इन्वेस्टिगेट करने की ज़रुवत ही नहीं है तो मत करो investigate दोनों cases में आपको अपने report में reason लिखने पढ़ेंगे अगर आप ये description यूज कर रहे हैं कि आप खुद personally जान नहीं रहे है क्योंकि serious nature का नहीं है और नाम आ गया कि उसका या फिर आपको altogether investigate करने लायक case ही नहीं लग रहा दोनों cases में आपको reason record करने है अपनी report में चेक तो रहे हैं और वाइस description का फायदा उठाने लग जाए police इसलिए चेक तो रहेगा इसलिए आपको reason record करना है that is one thing दूसरी चीज जो subsection 2 कहता है कि अगर मान लीजे police officer भी वाला option चूज कर रही है police officer के हिसाब से जो information है उसमें investigate करने की जरूरत नहीं है investigation करने लायक case उनको नहीं इस case में भी इस बात की information police officer को इस informant को देनी है जिसने information दी है cognizable offense की उस informant को आपको बताना पड़ेगा कि आप investigate नहीं कर रहे हैं इसलिए चेक है तो अगर आप investigate नहीं कर रहे हैं तो informant जो थार उसको आपको यह बतानी पड़ेगी यह देखिए आगे लिखाए subsection 2 में in each of the cases mentioned in clauses A and B of the proviso to subjection 1 the officer in charge of the police station shall state in his report his reasons for not fully complying with the requirement to that subjection and in the case mentioned in clause B जहाँ आप investigate नहीं कर रहे हैं of the state proviso the officer shall also forthwith notify to the informant if any in such manner is may be prescribed by the state government the fact that he will not investigate अगर आप वी वाला option exercise कर रहे हैं वो discussion exercise कर रहे हैं कि आप investigation नहीं करेंगे तो इस बात को आपको informant को भी notify करना है अब यहां से दो तीन अलग चीज़ें निकलेंगी उसको जरा समझते हैं देखिए भाई अब थोड़ा ध्यान से सुनिए आगे की कहानी जो मैं आपको बता करेंगे तो कि आपके पास यह discussion में है कि आप investigate ना करें अब यहां से दो तीन चीज़ें आती है जो इस provision में आपको नहीं मिलेगी बट actually वो important है जैसे occurrence report जब magistrate के पास आई है तो magistrate के पास क्या power है उस case में तो एक बात यह समझेगा अगर occurrence report में police officer ने लिखा है कि हम investigate कर रह रही है case या नहीं कर रही है अगर वो investigate कर रहे है police अगर investigate कर रही है इन that case magistrate का कोई अधिकार नहीं है उसमें magistrate interfere नहीं करेंगे उस वो फिर police का पावार है वो अपना investigation करके जब तक report submit नहीं करेंगे आप कुछ नहीं करेंगे यह बात हो गई जहां police investigation कर रही है लेकिन अगर मान लीजिए occurrence report के साथ police ने ये endorsement दिया है कि वो इस case को investigate नहीं करेंगे जो discretion आपने भी में already दिया रखा है कि ज़रूरी तो नहीं investigate करेंगे तो अगर वो case को investigate नहीं करते हैं ये endorsement magistrate के पास आया है तो फिर magistrate के पास अपने discretions है फिर वो power exercise करेगा कौन सा section 159 का जरा 159 पढ़िये limited application है 159 की so 159 जरा देखे 58 पर में फिर आऊंगा बाद में वहले 159 देखे power to hold investigation or preliminary inquiry such magistrate on receiving such report किस report की पाद चल रहे है वह occurrence report such magistrate on receiving such report may direct an investigation or if he thinks fit at once proceed or depute any magistrate subordinate to him to proceed to hold a preliminary inquiry into or otherwise to dispose of the case in the manner provided in this code 159 में magistrate के पास अलग अलग power है जब occurrence report magistrate के पास आएगी तो वो investigation order कर सकते हैं खुद inquiry कर सकते हैं या फिर किसी और तरीके से dispose of कर सकते हैं लेकर एक बलत ध्यांग रखिएगा 159 के power वही exercise करते हैं जहाँ पुलिस केस को investigate नहीं कर रही है अगर 157 में occurrence report में पुलिस ने लिखा है कि हम investigate कर रहे हैं वहाँ य सिर्फ कब है जब police case को investigate ना करे तब फिर magistrate order कर सकते हैं investigation या फिर inquiry खुद करते हैं या आपने किसी subordinate से क्योंकि inquiry magistrate करता है या आपने पढ़ा है definition में तो या तो investigation कराएंगे फिर या फिर inquiry करेंगे और या फिर तीसरा तरीका क्या होगा informant को बला लेंगे कि बड़ा तू इधर पुलिस नहीं कर रही investigation तू एक काम कर इधर और मेरे को आके complaint दे और फिर complaint case की तरह उसको treat कर लेंगे जो मैंने पहले चार्ट बनाया था क्योंकि 159 के end में यह भी लिखा है और otherwise to dispose of the case in the manner provided in this court किसी और तरीके से भी case को dispose of कर सकते है तो और तरीका क्या होगा यह होगा अगर देखो occurrence report में जब police यह लिखेगी कि हम investigation नहीं कर रहे है इसमें चारपाट चीज़े हो सकती है या तो magistrate का भी वह opinion होगा जो police का है कि हाँ यार क्योंकि FIR की copy उनके पास भी गई है उन्हें भी लगता है कि यार फरजी है यह तो कोई मतलब नहीं case का तो वो उस opinion को मान सकते ह है और फिर आगे कुछ नहीं होगा या फिर magistrate ने जो FIR की copy पड़ी उनको लगा है कि police ने कुछ कारे करम कर दिया है धार पर तो police ने डंसे काम ने किया है और यह भाल तो investigation नहीं करनी कि इनोंने मिर को report भेज दिया जबकि हूना चाहिए investigation in that case under 159 या तो investigation order करेंगे या तो inquiry क को बोला के complaint case की तरह proceedings आगे बढ़ा दी जाएंगी इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है या फिर हो सकता है कि he is also opinion of the police उनका भी same opinion ना तो फिर खतम बाती खतम हो गई फर तो मान लीजी police ने यह occurrence report भेजी और endorsement भेजा और magistrate ने भी कुछ नहीं किया तो informant के पास क्या option है कुछ भी वीडियो देख रहे है YouTube कित्ती होती है उत्तर प्रदेश में जच की salary बेरोजगारी के दिन में यह वीडियो मत देखा पड़ाई देखा वाई तो आप फिरी है जीवन मजिस्ट्रेट थोड़ी है फिरी उनके पास काम है इसलिए हो पहले authenticity चेक करेंगे कि देखन अब इस case में क्या होगा कि जब आप वहां या तो complaint case की तरह चाली हो सकता है या फिर मालेजे अगर magistrate का भी वह opinion है कि नहीं करना है case में कुछ लेकिन जो informant है वो कहता है साहब इनने नहीं से कुछ किया ही नहीं है आप तक भी गलत information को चाहिए ऐसे case में वह application magistrate को दे सकता ह है वोई बताएगा इस application को क्या केते हैं yes yes that's correct इसको केते हैं protest petition that's very correct इसको क्या केते है protest petition इसको केते हैं protest petition इन्फर्मेंट अगर मालीजे देखिए आप 157 में देखो अगर police investigate नहीं कर रही है जो प्रवाइजो का clause भी है अगर उसको exercise कर रही है तो वहां लिखाए कि informant को भी आपको notify करना है जहां आपने informant को notify कर दिया कि आप investigation नहीं करेंगे उसका option खुल गया वो सिधे magistrate के पास मुचेगा आप application लेके इसको केते हैं protest petition इसी लिए मैंने कहा था कि थोड़ा detail में जाएंगे दरपन क्योंकि अगर इतनी detail में नहीं जाएंगे तो यह सब प्री के सवाल भी आपसे बनेंगे नहीं और बात सिर्फ प्री इस चैनल पर आपको ऐसे वीडियो नहीं मिलेंगे बिल्कुल मिलेंगे बाई हमें भी यूज चाहिए अब आपको अगर वी देख रहा है तो वह भी दना देंगे कोई दिकत थोड़ी आसप है आप देखिये बीकिन एक सही हिदायत देना भी मुझे लगता है मेरा काम है आ ठीक है तो यह हो गई आपकी प्रटेस्ट प्रटेशन और यह इंपॉर्टन कॉंसेट्स है इसके बाद आईए जरह 158 देख लिए बहुत ज्यादा सिग्निफिकन्ट प्रविजन नहीं है रिपोर्ट हाउ सब्मिट यह जो अकरेंस रिपोर्ट की बात चल रहे है कैसे सब् इसके बाद आईए अब आईए 161 62 159 154 55 56 59 नॉन कोगनिजबल में इंफरमेशन कैसे रिकॉर्ड होगी उसमें इंवस्टिगेशन कैसे चालू होगा यह क्लियर है कोगनिजबल किसमें इंफरमेशन कैसे रिकॉर्ड होगी इंवस्टिगेशन कैसे चालू होगा नहीं अगर इंवस्टिगेशन हो रहा है तो क्या होगा यह सब क्लारिटी है आपको इस अप क्लियर है तो अब अपन बात करेंगे फिर 160, 162 यह ग्रुप फ्रविजन की तरह आप देख सकते हैं कॉन-कॉन से 160, 161, 162 अब हमने अभी तो पड़ लिया कि इंवस्टिगेशन चालू कैसे होगा शुरू कैसे हुआ कोगनिजबल की किसमें नॉन कोगनिजबल की किसमें जब investigation होगा इस chapter में तो अब करेगा कौन police तो police जब investigate कर रही है तो उसके पास क्या-क्या power कैसे करेंगे वह पूच्थाच करेंगे तो बुलाएंगे वेप्ति को किसको बुला सकते हैं, कैसे बुला सकते हैं, क्या पूछताज करेंगे, statement अगर record हो रहा है, तो उसकी evidentiary value क्या है, पुलिस को दी हुए statement की evidentiary value क्या है, ये सारी बाते हैं आपको मिलेंगे, 160, 160, तीन provision में तो आईए जरा इनको देखते हैं, 160, देखिए, police officers power to require attendance of witnesses, police officer witness के attendance require कर करवा सकते हैं, क्योंकि उन्हें investigate, भाई, बात चीत करेंगे, पूछेंगे, दो चार लपाड़े चिपकाएंगे, तब तो सामने वाला कुछ बोलेगा, और तब तो कुछ आगे कारे करम बढ़ेगा ना, police का, so इसमें, दो तीन बाते हैं, जानने लाया कि इस 160 provision में, section number या है, वो इसके, section 1 के provisor को आप पूरा mark कर लिजे, किन लोगों को आप ठाने या police station नहीं बुलाएंगे, उनके घर जाके पूछताज करेंगे, उसमें ध्यान रखियेगा, male अगर है, तो 15 साल तक का, up to 15 years, और above 65, 15 साल तक का male या 62 साल से उपर का कोई male है, तो उसके घर जान है आपको, उसको बोलाना नहीं है, अगर कोई भी female है, female को बोलाना ही नहीं है, घरी जाना है, अगर कोई disabled person है, उसको भी नहीं बोलाना है, उसके भी घर जाना है, physically या mentally disabled अगर पर्सन है फिजिकली और मेंटली डिसेबल्ड विप्ती है इनको आप नहीं बुलाएंगे पंदरा से 65 के बीच के जो मेल हैं उनको आप बुला सकते हैं तो अगर आप भारत में हैं और पंदरा से 65 की एज के मेल हैं तो आप समझ लीजिए कि कितनी इज्जत है आपकी इस देश में एस पर दिस प्रविजिन तो भाई फीमेल्स को इमीरिटी मेल हें पंदरा साथ के मेल और के उपर इसे बल्ड वक्ती को नहीं बुला ना यह इंपोर्टन है प्री के लिए बहुत इंपोर्टन सवाल है यह प्री के लिए में बता दीजिए बेटा यह मैं अल्रेडी डील कर चुका हूं आई पीसी के लेक्टर देखो तर आप इसी क्रैश कुर्स की सीरीज में उसमें मेरे ख्याल से सेंड क्लास होनी चाहिए फाइम नौट रॉंग आई पीसी की सेंड क्लास बहुत अच्छे से क्रमिनल अक्ट समझ अच्छा दिया है सेक्शन 34, 35, 37 सब समझाया है उदर 149 कामन इंटेंशन बहुत अच्छे से महां डील किया है एक बार आई पीसी के लिए उसके भी तो व्यू बढ़ा हो रहा है इतने कते मतलब ही हो रही है कि वीडियों सब बता दो दूसरे के वीडियों के भी बढ़ाई मैं भी यहां रात को 9-11 पढ़ा रहा हूं क्योंकि मुझे व्यूस चाहिए इसके बाद सबसेक्शन 2 तो यह भी कहता है कि अगर कोई पूछता आज के लिए अगर आप कहीं बोला रहे है तो उसके जो reasonable expenses है वो भी पे करने है लिखा हुआ है practical तो आप ही समझते है कि क्या है नहीं है है ना तो पस लिखा है धर पर यह कि अगर police officer आपकी attendance require कराता है कहीं पर तो आपको reasonable expenses उसके pay करेगा बहुत important नहीं है section number याद रखिएगा किनको नहीं बुला सकते that is the important question इसके बाद आईए 161 examination of witness by police अब investigation के दौरान in the course of investigation police examine करेगी एक्जामिन करेगी तो लिखेगी उन चीज़ों लिख सकते हैं इसा नहीं कि mandatory है कि writing में ही लेना है statement इसा mandatory नहीं है क्योंकि 161 में भी लिखा है में लेकिन आपके पाश ऑप्शन है आप लिख सकते हैं statement एक्जामिनेशन of witness by police any police officer making an investigation under this chapter or any police officer not below such rank as the state government may by general or special order prescribed on this behalf acting on the requisition of such officer officer may examine orally any person supposed to be acquainted with the facts and circumstances of the case कोई भी असा व्यक्ति जो नहीं लगता है इस case के बारे में जानकारी रखता है उसका examination करेंगे और आगे के subsections ये बताते हैं subsection 2 बहुत important है 161 का जरा इसको देख लेना 161 का subsection 2 कहता है कि जब भी police officer पूछताच करेगा जो भी सवाल पूछे है except those questions जो उसे खुद कर सकते हैं ऐसे सवालों के जवाब देने के लिए आप बांड नहीं है जिससे आपकी कोई criminal liability arise हो जाए या आपके against ये कोई crime proof हो जाए ऐसे सवालों के जवाब के अलावा बाकी सारे सवालों के जवाब आपको सही सही देने है police officer को ठीक ये 161 subsection 2 कहता है ऐसा similar provision आपको एक मिलेगा 132 of Indian evidence act अगर आप मेंसे कोई जानकारी रखता है इसकी तो वहाँ लिखा है कि जो भी सवाल आपसे किया जाएगा during trial आपको सई-सई-जवाब देना है सबके देना है वहाँ ये exception भी नहीं है कि जिससे आप criminate हो जाए उसके नहीं देना उसका भी जवाब देना है लेकिन 132 में एक proviso दिया हुआ है कि यहाँ पूछेगा सवालों कि जब आप मतब वो particular इस पे applicable नहीं it is not during investigation और उस समय जब आप से सवाल पूछा जा रहा है आपको हर सवाल का सई-सई-जवाब देना है proviso ये कह देता है बस एक immunity ये देता है proviso कि यहा इन्वेस्टिगेशन पूलीस को दिये जा रहे है इस रिगार्डिंग ट्राइल लिटर स्टेजिस की बात है ठीक बट थोड़ा correlation है इसलिए साथ में class के बाद बेरेट उठाके देखते जाए इस सब correlation भी आपको थोड़ा समझना पड़ेगा provisions का इसके बाद subsection 2 important है subsection 3 कहत है कि writing में भी लिख सकते हैं आप देखिए the police officer may reduce into writing जरूरी नहीं कि आप जो statement ले रहे हैं उसको लिख नहीं है लिख सकते हैं लेकिन अगर लिख रहे हैं तो फिर separate record बनाई है उसके लिए अलग से आपको register maintain करना पड़ेगा जिसमें आप statements लिखेंगे जिन भी लोगों के आपने लिए अगर लिख रहे हैं तो बात समझें जरा 160 और 61 160 में आप attendance require करवा रहे हैं अचा एक चीज़ और यह बताती है यहां पेश होने का अगर वो नहीं होता है अगर वो आपके order को comply police officer के order को comply नहीं करता है तो कोई consequential action इधर तो दिखा नहीं 160 में अपने को यहां कोई consequential action दिखा क्या आपको 160 में यह 161 में तो कोई consequential action यहां नहीं है और yes ने जैसा लिखा है very correct IPC का 114 यह punishable होगा 174 of IPC हो कहता है कि कि किसी public servant ने आपके attendance require कर आई है अगर उसके order को comply नहीं करोगे तो it's a punishable offense कहा punish है बला है 174 IPC में punishable है all right good good चलिए इसके बाद आते हैं 162 पर अब यह जो police को during investigation statement मिले 162 में जो भी statements दिये गए कि कुसी भी ऐसे वक्ती से statement लिया जा सकता है जो acquaintance रखता हो case के बारे में वो victim भी हो सकता है वो accused भी हो सकता है वो independent witness भी हो सकते है जो खड़े हो की तमशा लिख रहे थे कोई भी हो सकता है इन में से इन सबके statement लेने का अधिकार है इसकी evidentiary value की बात 162 में बताई गई है 161 में तो statement कि आप ले सकते हैं इसकी evidentiary value 162 यह बहुत important है थोड़ा सा अपने दिमाग पे जौर दीजेएगा क्योंकि इसमें भी थोड़ा सा मुझे समझाना है कि चल क्या रहा है 162 में जो language लिखी है तो थोड़ा ध्यान से सुनियागा अगले पांच से आठ मिनट मेरी बात 162 यह statements to police not to be signed use of statements and evidence सबसे पहले यह समझे जो head note में लिखा है कि आपने police को जब statement दिया है during investigation उसको sign करने की जरूरत नहीं है यह clearly 162 कहता है पहले subsection 1 में लिखा है no statement made by any person to a police officer in the course of an investigation under this chapter shall if reduced to writing be signed by the person making it आपने जो statement दिया है police को अगर उसे reduce किया गया है in writing वो भी जरूरी न को sign करें आपको sign करने की कोई जरूरत नहीं है क्यों ऐसा हो रहा है sign क्यों नहीं करने को बोला है अगर आप sign कर देंगे तो फिर जब अभी तो क्या है investigation चल रहा है अभी आप जो statement देंगे अब इस कहानी को समझना आप police को जो statement दे रहे हैं यह कब दे रहे हैं यह आप दे हैं investigation के दौरान investigation के दौरान अब बाद में यह होगा कि हो सकता है विटनस आपको बुलाया जाए कब इंक्वाइरी आपको बुलाया जाए अब यहां आपने जो statement दिया आपको sign करवा लिया गया तो फिर जब आप इधर जाएंगे और यहां पर आपसे दुबारा कोर्ट में magistrate साब पूछेंगे कि अच्छा बताओ क्या क्या हुआ था यहां पुलट नहीं सकते क्योंकि आपने इधर sign करवा आप बाउंड हो जाएंगे और statement किसको दिया है आपने पुलीस को दिया है तो पूरा possibility इधर है कि हो सकता है पुलीस जबरजस्ती statement ले ले आपसे यह हो सकता है इसे लिए जो भी पुलीस को statement दिया जाएगा उसको sign करने की ज़रूरत नहीं है statement के बारे में एक case और लिख लेजिए ज़रा बलदेव सिंग वर्सिस स्टेट आफ पंजाब केस का नाम लिख लेजिए पुलीस को जो investigation के दौरान दिया जाता है बलदेव सिंग वर्सिस स्टेट आफ पंजाब इसमें यह held हुआ था कि यह जो statement हम ले रहे हैं जो पुलीस साइन करा लिया गया तो फिर उदर भी आपको वही बोलना पड़ेगा इसलिए 752 क्लियर ली कहता है साइन करने की जरूरत नहीं है यह तो सिंपल सी बात है आगे है तहानी में उसकी एविदेंशली वैल्यू की आगे देखिए नौन शायल एनी सच स्टेटमेंट और एनी वेदर इन पुलीस डाइरी और अधर्वाइस और एनी पाट अफ सच स्टेटमेंट और रिकॉर्ड अंडलाइन कर लीजिए वी यूज़ फॉर एनी पॉपस सेवाज हेर इन आफ्टर प्रवाइड आपने यह जो स्टेटमेंट दिया है न पुलीस ऑफिसर को प्यूरिंग लेकिन आगे लिखा है सेवाज घर इन आफ्टर प्रवाइड यहां जो यूज़ बताया गया है प्रवाइजों में सिर्फ वो यूज़ है उसके अलावा कोई यूज़ नहीं है इसका मतलब जनरल रूल है कि जनरली यह स्टेटमेंट कामका नहीं है इसकी एविदिंशरी प्रवाइजों में बताया है तो अब वो देखिए आगे आप इसके बाद इसको जरूरी क्या है जो विटन से उसको प्रॉसेकूशन की तरफ से बुलाया गया हो कहां बुलाने की बात चल रही है इधर इंक्वाइड आट्राई त्राई नहीं है प्रॉसेकूशन की तरफ से हूना चाहिए व क्रॉसेकूशन की तरफ से होना चाहिए थिर आगे लिखा है any witnesses called for the prosecution in such inquiry or trial whose statement has been reduced into writing as a person, any part of his statement if duly proved, second essential है, it should be duly proved अब ये बात आप थोड़ा evidence में जादा समझेंगे कि कभे एक statement duly proved होता है, वो statement duly proved होना चाहिए, may be used by the accused, इसको use कौन करेगा statement को तो इसका जो use होगा वो करेगा by the accused accused use कर सकता है इसे ये पूरा मैं आपको बता हूँगा essential आपको बता दिलने दीजिए यहां से, फिर मैं बता हूँगा एक चीज़ है क्या and with the permission of the court by the prosecution, पहले आप कह रहे हैं कि use accused करेगा इसी के साथ एक चीज़ आपने ये भी कह दी कि prosecution भी कर सकता है prosecution भी कर सकता है लेकिन court की permission से करेगा court allow करेगा तब करेगा prosecution फिर आगे लिखा है to contradict such witness in the manner provided by section 154 of the Indian Evidence Act किस purpose के लिए यूज करेंगे statement को आप ये बहुत ही जादा important है contradiction के लिए use होना है ऐसे contradiction contradict करने के लिए करेंगे contradict का मतलब समझते हैं ना section 145 of evidence ये बात करता है कि आपने writing में कोई statement पहले दिया है उस statement के basis पे trial के दौरान आपको contradict किया जा सकता है उधर कुछ और बोला था इधर कुछ और बोल रहे हैं अगर आप तो आपने जो writing में पहले statement दिया है उसको as an evidence हम use कर लेंगे उसका trial में हम use करेंगे किसलिए करेंगे या तो cross examination 145 दो parts में है Indian evidence act का या तो cross examination के लिए use करेंगे या contradict के लिए और ये जो provision 162 ये कौन सा usage बताता है contradiction का से रफ या contradict करने के लिए आप use कर सकते हैं ठीक तो contradict करने के लिए इसको use किया जा सकता है and when any part of such statement is so used any part thereof may also be used in the re-examination of such witness but for the purpose only of explaining any matter referred to in cross exam इसको मैं भी बाद में बताता हूँ पहले आप इस कहानी को समझना ये जो आपने लिखा है लोगो भाई पढ़ने के ना दो तरीके हैं या तो इस बात को रट लीजिए आप यहां से उठाके कि कोई भी पुलिस को दिया हुआ statement को यूज होगा तो आप याद कर लीजिए कि अगर prosecution witness है तो accused उस statement को use कर सकता है for the purpose of contradiction और with the permission of court prosecution भी कर सकता है एक तो ये तरीका दोसरा तरीका समझिए इस process को समझ लीजिए आपको रट नाना करें चल क्या रहा है देखो पुलिस को किसी वक्ती ने investigation के दौरान एक statement दिया हमने कहा उसको sign नहीं करना है अब हम कह रहे हैं general 162 में general बात हमने बता दी कि इसका कोई use नहीं है लेकिन ये भी लिख दिया कि जो यहां बताया गया है वो use होगा बताया क्या गया है कभ यूज हो सकता ये statement तो उसके लिए बात समझना जिस भी person का ये statement है जिस भी person का क्योंकि 161 में लिखा है पुलिस उस वक्ती का statement ले सकती है जो भी acquaintance रखता है केस के fact के साथ जिसको कोई भी जानकारी ये fact के बारे में उसका आप statement ले सकते हैं तो भाई ये जो statement पुलिस ने investigation के दौरान इस वक्ती का लिया अगर इस वक्ती को during inquiry or trial as a prosecution witness पेश किया जाता है भाई ये कब होगा prosecution witness कब अगर मान लिजे इस person ने पुलिस के favor का statement दिया accused के पुलिस के favor का या prosecution के favor का अगर statement है तो सरा common sense लगा के बताईए वो किस के against होगा accused के against दो ही पार्टी है criminal case में prosecution एक accused और हम कह रहा है कि अगर ये prosecution के witness की तरह आ रहा है भाई ये prosecution क्यों बुलाएगा as a witness किसी को ट्राइल में क्योंकि वो उसके favor की बात करें कोई भी व्यक्ति अपनी तरफ से witness क्यों लाता है ट्राइल में ताकि वो उसके favor की बात करें तो अगर ऐसा कोई statement इसने दिया है तो prosecution उसको वहाँ as a prosecution witness बुलाएगा ट्राइल में और अगर इस person को as a prosecution के लिए करेगा contradiction contradiction का मतलब क्या accused ये बोल सकता है जब इस विक्ति को ऐसा witness बुलाया गया prosecution witness accused ये बोल सकता है कि साब अभी ये जो statement दे रहा है और इसने police को जो statement दिया था जिसे writing में लिखा गया था इधर दोनों में contradiction है विपरीत बाते कर रहा है ये आदमी पहले statement में बोला था रात को मडर हुआ है इधर के राज सुबह हुआ है इस purpose के लिए आप इस written statement को यूज कर सकते है कौन करेगा अब क्यूज करेगा बहुत obvious सी बात है जब वो prosecution witness है तो दूसरी party adverse party ही तो उसको contradict करेगी न भाई तो यही बात यहां पर लेकिन फिर साथ में यह भी लिखा है कि prosecution भी कर सकता है with the permission of court अब जरा एक बात यह बताईए जो विक्ति witness बुलाता है वो तो इसलिए बुलाता है कि मेरे favor की बात करें वो विक्ति खुद वो party खुद prosecution खुद इसको और अगर आप पलट गए आपने हमारे अगेंस्टी स्टेटमेंट दे दिया तो आप hostile हो गए और उस case में evidence भी कहता है कि with the permission of court आप उस वक्ति का cross examination कर सकते हैं आपके पास वो सारे सवाल पूछने का धीकार आजाता है ऐसे witness से आपके पास वो सवाल पूछने का अधीकार आजाता है जो आप adverse party के witness से पूछते है वो अधीकार आपके पास आगया क्योंकि आपका witness पलट यह ना अब आपको उसको जूटा सावित करना है इस आप यह जूट बोल रहा है इसलिए prosecution उसको इसलिए लिखा है कि अगर यूज करना है उसके प्रीवेस स्टेट्मन को इसलिए उसको पर्मीशन की जरुबत नहीं कि वो तो वैसी यूज इन दी री एक्जामिनेशन ऑफ सच विटनेस बट फॉर पर्पस उनली ओफ एक्स्प्लेइन अनी मेटर रिप्ट ने को इन क्रॉस एक्जामिनेशन तो भाई साब अगर मान लिजे किसी भी पाई, that is examination in chief जब आपने अपने विटनेस को एक्जामिन कर लिए अब adverse party को chance दिया जाएगा दूसरी party को chance दिया जाएगा कि आप भी इसको एक्जामिन कर लेजे, उसको हम कहते है क्रॉस एक्जामिनेशन अगर क्रॉस एक्जामिनेशन मेर कोई नहीं बात है hotel जिसको witness धंग से बता नहीं पाया तो फिर पहली party को दुबारा opportunity दी जाती है जिसने उसको बुलाया मैंने बुलाया witness मुझे दुबारा opportunity दी जाएगी cross examination के बाद कि आप फिर से examine करिये अपने witness को अगा कोई बात वो explain नहीं कर पाया है cross examination की तो उसको हम कहते हैं re-examination इसको हम क्या कहते है re-examination और इसमें जो सवाल पूछे जाएंगे वो focus होने चाहिए cross examination में उठाई हुई नहीं बातों को जनरले है तो अब इस बात को आप समझे ज़रा इदर कि जब हमने contradict करने का अधिकार दे दिया उस party को जिसका o witness prosecution का बेसे के लिए तो ये usage है इस 162 के statement का और मेरे ठाल से आज के बाद आपको इसको रटने की ज़रुवत ना पड़े तो बहता है समझ गए ना कहानी आप कौन क्यूं कर रहा है कैसे कर रहा है अब बढ़ते हैं अपन इसमें आगे अभी और अभी खतम नहीं हुआ है 162 अब इसका subsection 2 है बट वो बहुत ही general सी बात है उसको में ज़्यादा discuss इधर नहीं करूंगा तो कि अभी evidence भी तो पढ़ाना है इसी trash course में उसमें ज़्यादा बात करेंगे subsection 2 और देखेजे nothing in this section shall be deemed to apply to any statement falling within the provisions of clause 1 of section 32 of the Indian Evidence Act or to affect the provisions of section 27 of the Act subsection 2 कह रहा है कि यह जो statement था 161 का जो statement है इसके effect के बारे में इसके usage के बारे में जो 162 subsection 1 में लिखा है अभी जो आपने पढ़ा कि जनरल बात क्या पढ़ी इसका कोई use नहीं है अब 162 का subsection 2 यह कह रहा है कि यह applicable नहीं है कहां जहां वो statement 32 clause 1 या section 27 of Indian Evidence Act के तहत आ रहा है यह होता है डाइंड देक्लेरेशन यह है discovery statement इसके बारे में आपने evidence में पढ़ेंगे अगर इस category में फॉल कर रहा है वो statement तो उस पे यह provision applicable नहीं है यह applicable नहीं है का मतलब उसका use होगा inquiry trial में क्योंकि 162 का subsection 1 कहता है कि इस statement को generally use नहीं करेंगे exception वो था contradiction वाला जो मैं आपको बताया but subsection 2 clearly कह रहा है कि अगर इसमें fall कर रहा है evidence act के तब यह applicable नहीं है इसका मतलब वहां usage है I hope that is clear explanation में simple सी बात बताई है contradiction का मतलब omission भी होगा जैसे माल लीजिए जब police को statement दिया था व्यक्ति ने 6 बातें बताई और जब वही statement उसने trial या inquiry में दिया तो 4 ही बताई 2 बात ने गयब कर गया हो व्यक्ति that can also amount to contradiction omission can also amount to contradiction that is 162 I hope that is clear इसके बाद आईए 163 पे no inducement to be offered simple provision है ज्यादा कुछ है नहीं statement लेने के लिए कोई inducement offer नहीं करना है police officer को that's it तो inducement तो वैसे भी कहां ही offer करती है police लापाड़े जरूर लगा देते है inducement तो वैसे ही नहीं देते हो देखिए simple है 163 no police officer और other personal authority shall offer or make or cost to be offered or made any such inducement threat or promise as is mentioned in section 24 Indian evidence act का 24 भी यही कहता है कि confession लेने के लिए threat promise या inducement का use नहीं करना है यहाँ भी police के लिए same बात लिखी है threat promise या inducement का use नहीं करना है statement लेने के लिए बस बाकी कुछ नहीं लेकर अपनी free will से अगर वो दे रहा है तो आप record कर लेजे इसके बाद आईए 164 this is again very important जानते ही है आप इस section का importance अगर कभी भी CRPC के बारे में थोड़ा बहुत भी सुना पड़ा है आपने तो 164 का importance आप समझते है confession और statement जो magistrate को दिये जाते है during investigation यह कब दिया जा रहा confession अभी पूरी बात किसकी चल रही है ध्यान दगना अभी investigation चल रहा है अभी cognizance नहीं लिया गया है trial trial अभी दूर है this is about investigation investigation के दौरान भी आप statement दे सकते है magistrate को confession हो सकता है और पूरी guideline 64 में बहुत important है 164 की काफी questions बनते है आईए पड़ते है 164 recording of confession and statements any metropolitan magistrate or traditional magistrate may whether or not he has jurisdiction and the case record any confession or statement made to him in the course of an investigation under this chapter or under any other law for the time being enforced और at any time यह time देखना कौन से time की बात चल रही है और at any time afterwards before the commencement of the inquiry or trial तो तीन बात नहीं दो एक question है subsection मन में सबसे पहला यह कि 164 में confession या admission sorry confession या statement कौन सा magistrate लेगा तो इधर पर तो लख्खा लिखा है any metropolitan magistrate or judicial magistrate but इसके लिए case का नाम लिखिया तुरंट कोई बता सकता है किस case में कहा गया था रिखर जमेफ सी इंटाइडल है record करने के लिए confession not the JMSC judicial magistrate second class नहीं यहां any magistrate है but case में हिल्ड हुआ था judicial magistrate first class ही confession record करेंगे confession JMSC record नहीं करता case का नाम लिख लेजे सिंहडा सिंग वर्सेज स्टेट आफ उत्तर प्रदेश केस का नाम लिख लिजिए सिंहडा सिंह वर्सेज स्टेट आफ उत्तर प्रदेश येस करेक्ट दुचार्ट में आपने लिखा रहे है लिख लेजिए भाई केस का नाम सो जेमेफसी ही कनफेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं कनफेशन जेमेफसी रिकॉर्ड नहीं करते हैं इसके बाद आईए एक और बाद जो 164 में इंपॉर्टन्ट है वो यह कि यह स्टेट्मेंट कब तो लिखा है दूरिंग इन्वेस्टिगेशन बाद समझना थोड़ा है दूरिंग इन्वेस्टिगेशन होगा यह रेकॉर्ड या फिर आफ्टर गाथ लिखा है आगे उसमें आप देखेंगे तो यह भी लिखा था met to him in the course of an investigation under the stepter or under any other law for the timing in force or at any time afterwards या फिर इन्वेस्टिगेशन के बाद इन्वेस्टिगेशन के बाद लेकिन किस से पहले inquiry या trial के commence होने के पहले afterwards before the commencement of the inquiry or trial investigation के बाद लेकिन before before the commencement of inquiry और trial यह शुरू होने के पहले इधर पे भी चलेगा investigation खतम हो गया है लेकिन inquiry trial शुरू नहीं हुए है तो इस duration में भी statement 164 में record होगा during investigation या investigation के बाद लेकिन inquiry या trial commence होने के पहले यह मतलब है उस भयानाक अंग्रेजी का जो subsection 1 के आखरी में लिखी है और at any time on whom any power of magistrate has been conferred किसी police officer पर magistrate के power conferred किये गए है तो उसके पास अधिकार नहीं है confession लेने का confession कभी भी police को दिया हुआ validity नहीं होता यह आप चांते होंगे subsection 2 देखिए यह भी important है यहां लिखा है कि magistrate को यह ensure confession record करने के पहले magistrate को यह ensure कर लेना है कि जो accused confession दे रहा है वो voluntary है भाई देखिए इन सब चीजों में तो आपको समस्या नहीं है कि confession होता क्या है कोई विक्ति अपना guilt मानता है that is confession उसको define नहीं किया इदर recording के बारे में guideline से confession कहीं define है ही नहीं तो accused जब अपने guilt को मान लेता है that is confession तो जब magistrate के सामने कोई accused confession के लिए आएगा तो magistrate को पहले यह ensure करना है कि वो voluntary confession है ऐसा तो नहीं कि police ने मारा पीटा हो फिर confess करवाया है यह नहीं होना चाहिए यह ensure करना magistrate की जिम्मेदारी है उसके बाद confession record किया जाएगा confession कभी भी दो चार बाते important है तो समझ लीजे confession कभी भी oath पे नहीं होगा क्योंकि अगर oath पे होगा तो फिर bound हो जाएगा व्यक्ति उससे oath पे confession ने लिया जाएगा वो self-incriminatory statement होता है उसमें व्यक्ति अपना guilt मानता है तो oath नहीं होगा क्या confession पे sign कराया जाएगा yes signed होना चाहिए confession यह clearly यहां लिखा है इसके बाद आप आई है subsection 3 पे if at any time before the confession is recorded the person appearing before the magistrate states that he is not willing to make the confession the magistrate shall not authorize the detention of such person in police custody this is very very important subsection 3 कहता है अगर किसी व्यक्ति को magistrate के सामने और यह सब कभ हो रहा है यह ध्यान रखना यह हो रहा है during investigation investigation कौन कर रही है police accused अभी किस के पास है police तो जब भी during investigation magistrate के सामने किसी accused को लाया जाए यह बोलके कि साब यह confession करना चाहता है और magistrate के सामने आने के बाद अगर वो accused deny कर देता है confession करने से तो subsection 3 कहता है अब उसको police custody में आपको नहीं भेजना है किसी भी condition में क्यों नहीं भेजना है simple सी बात है police बोलके लाई है कि confession करने आया है साब के सामने आके वो पलड गया क्योंकि magistrate तो ensure करेंगे ना कि भाई यह voluntary कर रहा है नहीं कि magistrate जो record कर रहे है confession को अपना designation बताना है उनको accused को समझाना है कि तुम bound नहीं हो किसी pressure में हो तो हमको बताओ हम है आपके रक्षक करो मत police से police को बाहर करा करना है अलग कमरे में confession लेना है यह सब बाते है guide ले पूरा ensure करना है कि वो कहीं डरा धमका के तो नहीं लाया गया है और अगर वहां क्यों मना करते था है कि साब मेरे को confession नहीं करना है जवर जस्ती लिया है अब police का study में नहीं भेज सकते ऐसे accused को यह कहता है subsection 3 subsection 4 देखिए sign करने वाली बात any sub confession shall be recorded in the manner provided in section 281 for recording the examination of an accused person and underline करने जाए shall be signed by the person making the confession जसने confession किया है वो sign करेगा shall be signed mandatory sign होने चाहिए confession इसके बाद subsection 4 यह भी कहता है कि magistrate भी एक note उसमें लिखेंगे जो आगे लिखा है and the magistrate shall make a memorandum at the foot of such record of the following effect क्या लिखा है memorandum basically बस यह लिखा है कि मैंने इसको समझा दिया है कि आप bound नहीं है यह confession करने के लिए कोई जरूरी नहीं है कि आप confess करें आप देख लीजी अपनी free will से करना चाते है लेकिन उसके बाद भी यह वक्ती करना चाता है free will से यह लिखके magistrate भी साइन करते हैं अपने इस memorandum पे magistrate साइन करेंगे कि इसको मैंने समझा दिया है कि confess करना जरूरी नहीं है इसके बाद subsection 5 देखिए any statement other than a confession subsection 5 किसकी बाद कर रहा है any statement other than a confession क्योंकि not only confession दूसरे statement भी record होते जिए विक्टिम का statement कि अगर रिप विक्टिम है तो as soon as possible उसका statement record करा है 164 में police magistrate के सामने as soon as possible statement record करवाईए क्योंकि आपके सामने दियो statement की तो कोई value नहीं होगी evidentially इसलिए magistrate के सामने जरूरी है so any statement other than a confession made under subsection 1 shall be recorded in such manner here and after provided for the recording of evidence as in the opinion of the magistrate best protect to the circumstances of the case and ये important point है इदर and the magistrate shall have power to administer oath to the person whose statement is so recorded जिस भी विक्टि का statement record किया जा रहा है उसको oath दिलाने का power magistrate के पास है देखिए confession में oath नहीं दिलाई जाएगी लेकिन other than confession अगर कोई statement लिया जा रहा है by the magistrate in that case oath दिलाने का power है the magistrate shall have a power to administer oath वहाँ तो authenticity देखेंगे ना confession में आपको bound नहीं करना है विक्ति को but other statement में तो आग कर सकते हैं या करना है है आप हो इसके बाद subsection 5A तो normal सी बात करता है कि अगर वही जो हमने F.I.R. वाले provision में भी पढ़ लिया sexual offenses के victim को लाया गया है तो as soon as possible record करना है उस case में statement जल्दी record होना basically speedy सब कुछ होना है उन में तो ठीक और वही अगले provision में temporary mentally ill है तो उसकी कहानी देदी गई है बहुत important नहीं है शाल भी video graph ये भी important नहीं है लेकिन इस प्रवाइजों का जो बी point उसके बाद लिखा है प्रवाइजों के बाद जो बी point लिखा है वह important है statement recorded under clause A of a person who is temporarily or permanently mentally or physically disabled शाल भी considered इसको underline कर लीजे शाल भी considered a statement in lieu of examination in chief अगर किसी rape victim जो की temporary या permanently disabled है उसका statement 164 में अगर record कर लिया तो इसी statement को examination in chief मान लिया जाएगा अब ये तो investigation के दौरान हो रहा है trial के दौरान उस victim को दुबारा सताया नहीं जाना चाहिए इसलिए यहाँ जो statement दे दिया वो ही in lieu of examination in chief use हो जाएगा this is very important प्रिका question है ये भी और subsection 6 कहता है कि magistrate confession record करने के बाद इसको forward कर देगा उस magistrate के पास जिसको inquiry करनी है इसलिए जो magistrate confession record करता है वो उस case की trial नहीं करता जनरली ऐसा क्यों तो कि confession record करते समय accused का demeanor भी देखा है और उसके सामने accused ने खुद कभूला है कि उसने वो offense commit किया है अब जब आप अगर खुदी trial करेंगे तो there is possibility कि आप prejudice रहेंगे तो कि आपने उस व्यक्ति का confession देखा है लेकिन अगर मैंने confession record किया बिंगा magistrate और एक दूसरे वो सिरिफ written document वो confession जो लिखा हुआ है बस वो मैंने forward कर दी है एक magistrate के पास जिसको आप trial करने है और उसके सामने accused को पेश किया जाएगा तो वहाँ इस prejudice होने की संभाबना नहीं है वो statement ज़रूर देखेंगे लेकिन वहाँ cross check करेंगे कि आभी भी वो वही बात कह रहा है कि नहीं सही है इने इसलिए जो magistrate confession record करता है generally वो trial नहीं करता है इसके बाद आजाईए 164A पे medical examination of the victim of rape simple है हमने medical examination of accused of rape पढ़ाता है प्रोविजन बता दो जाड़ा section number तुरंट section number बताईए भाई तुरंट medical examination of rape accused 53A that's correct 53 में evidence collection के लिए किसी का भी 53A में rape के accused का यहाँ है rape के victim का तो victim का भी medical examination होना है as soon as possible with the consent of women होना है 24 hours के अंदर जैसे 164A में बस यह धान रखियेगा rape victim का medical examination 24 घंटे में होना है उसके consent से consent के बिना नहीं किया जाएगा इसके अलाबा कुछ जानने लायक नहीं है 165 पे आ जाईए search by police officer तो simple power दियेगा है police officer को search करने के बस section number पूछा जाता है इधर से कि police officer के पास during investigation यह कब चल रहा है यह पूरा कारेकरम कब चल रहा है यह तो ध्यान रहेगा यह पूरा कारेकरम चल रहा है investigation के दौरान तो investigation के दौरान police officer के पास अधिकार रहेगा search करने का किसी confined place की search करनी है तो उसके regarding guideline वो सभी तर पे भी applicable होंगे, that's it, बस section number ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यदा technical कोई, इसमें चीज नहीं है, as such, इसके बाद 66 important नहीं है, 66 A important नहीं है, B important नहीं है, उत्तर फ्रोदेश में पहले एक बार ये सवाल जरूर पूछा गया है, कि letter of request to competent authority for investigation in a country or place outside India, भारत के बाहर investigation होना है, तो क्या बेज़े जाएगा, letter of request, बस ये सवाल ध्यान रखिएगा, बाकी पढ़ने की जरूरती नहीं है, आपको, 166 B, इसके वाईसेवर सा बात बताता है, किसी को इधर करवाना है, तो क्या होगा, तो government की permission से similar procedure होगा, that's it, ब आईए, बहुत important provision पे 167, बहुत important provision है 167, और जैसा मैंने कहा, आज मैं 173 तक कराना है मुझे, और मुझे लगता है, अगर आप 15 मिनिट और शानती से बैठ गए 11 बजे के बाद, सबा 11 था, तो मैं आपको ये पूरा concept समझा दूँगा, और मेरे हिसाब से इसको एक गोमी प करवादू मैं, चलिए, ओल्राइट, इसके बाद मैं आपको सीधे मिलू मैं मंडे को, Saturday, Sunday, ये वाली class नहीं होगी, बाकी होगी, सोबा PIL की है, GS का live है, और PIL Public International का live है, CRPC अप सीधे मंडे होगा, इसलिए ये वाला, साथ में हैं आप, कर लिजए, 12 बज़े तक ले जाओ, first time taking your class, और समाच चीए, 12 बज़े तक तो ज्यादा हो जाए, एक्चुली क्या है कि इस class के पहले मुझे foundation batch की भी class लेनी होती है, और अभी MPCJ के interviews program भी, interview program भी चल रहा है, तो since morning I have been taking that, फिर पांसे साथ की class और उसके बाद 9 से 11 ये session है, तो थोड़ा सा इसलिए हिसाब से द होता है, इधर पर combination भाना पड़ेगा थोड़े आपको provisions के, एक हमने पढ़ा 154 से लेके 159 तक, इसमें हमने पढ़ा recording, information की, cognizable, non-cognizable की, उसके investigation की बाद करी, क्या-क्या procedure होगा, investigation नहीं होगा, तो क्या होगा, वो सब, फिर हमने पढ़ा 160 से लेके 162, कि investigation के दौरान, police कैसे बुलाईगी, कैसा examine करेगी, record करेगी, उसकी evidentiary value क्या होगी, यह सब हमने पढ़ा, यह सब हमने कहां पढ़ा, 162 में पढ़ा, इसके बाद, यह एक set of provisions होगया, 164 एक अलगी कहानी है altogether, यह बिलकुल अलग कहानी, अब अपन आ रहे है, 167 पे, और यहां से पूरे provision connected आपके चलेंगे, यहां से 167 के साथ, जो important important है, 167 के साथ 169 important है, 170 important है, और उसके बाद 173, यह सब एक combination में चलेगा, क्या-क्या है कहानी, समझते हैं, एक-एक करके, सबसे पहले आईए, 167 की तरफ, 167 देखिए, procedure when investigation cannot be completed in 24 hours, 24 घंटे में जब procedure complete ना हो पाए investigation का, तो क्या करेंगे, इसके language को मैं पढ़नी रहा हूँ, बहुत simple सी बात हैं, वो मैं कहानी के form में आपको बताऊँ हुआ, उसको ज़रा ध्यान से सुन के समझने की कोशिश करना, तो फिर मैं provision बता दूँँगा, कहा कौन सा connect होता, देखिए, होता क्या है, investigation चाले हुआ, FIR lodged होई, और investigation चाले इसको ज़रा थोड़ा साब समझिएगा, अब मान लेजे, इस point of time पे एक वेक्ति को arrest किया गया, accused को arrest किया गया, जब police arrest करेगी, section 57 पढ़ा था arrest में, ज़रा बताईए क्या था 57, section 57 क्या था arrest वाले chapter में, fundamental right भी है, arrested person का, क्या है बाई, 24 घंटे के अंदर magistrate के सामने पेश कर आपने arrest किया है, तो 24 घंटे से ज़्यादा आप अपने पास नहीं रख सकते हैं, वो अभी police custody में है, आप उसको 24 घंटे से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं, 24 घंटे में, लेके जाना है उसे आपको, इसलिए 167 के head note में लिखा है, procedure when investigation cannot be completed in 24 hours, 24 घंटे तो आपके हैं, आप what if आपका investigation 24 घंटे में complete नहीं हुआ, अगर 24 घंटे में investigation complete नहीं हुआ, मानलेजे यह हो गए आपके, इस point पे 24 hours, लेकिन इस 24 घंटे में आपका investigation complete नहीं हुआ, आप क्या करना है, आपको magistrate के सामने पेश करना पड़ेगा, लेके जाना पड़ेगा आपको magistrate के पास, आप 167 कहता है, किसी भी magistrate के पास ले जा सकते हैं arrested person को, भले उसका jurisdiction हो या ना हूँ, ऐसा जरूरी नहीं है कि जिसका jurisdiction है, इसको trial करना है, उसके पास ही ले जाना, आप किसी के भी पास ले जाईए, बिल्कुल जरूरी नहीं है, क्योंकि आपको तो आगे custody चाहिए, आगे की custody ज सामने, subsection 2 केता है, आप maximum custody extend कर सकते हैं, magistrate, यहाँ पे कौन आ गए, यहाँ आ गए, magistrate साथ, यहाँ magistrate आ गए, magistrate ने अगर custody authorized करी है, तो पहली बार में कितने दिन की custody देंगे, magistrate, maximum 15 days, यह हो गया आपका, 15 days, ठीक है, 15 दिन की custody, आप देंगे, यह 15 दिन की custody कैसी होगी, तो it can be police custody, और it can be judicial custody, it can be either police custody, it can be either judicial custody, दोनों में difference क्या है, कल भी बात करी थी, पुलिस custody होती है, जो पुलिस के पास स्थाने में रखा जाता है, judicial custody में prison भी जाता है, जो court के supervision में होता है, interrogate आप वहाँ भी करेंगे, बट वो जो accused है, वो रहता किदर है, prison में रहता है, जो jail होता है, जो जिल होता है, जिल होता है, जिल होता है, वहाँ उसको रखा जाएगा, और police custody, तो फिर वो पुलिस वाली, जैसे 24 घंटे रखा था, वैसा ही आगे, उसको मिल लाएगा, अब इस 15 दिन के बाद नहीं दी जाएगी, इस 15 दिन के बाद आगे अगर further extend करना है custody को, तो वो custody का भी police custody नहीं होगी, police custody सिर्फ इस initial 15 दिन में दी जाएगी, एक और सवाल जो कुछ student के जहन में था, कई बार शायद ये आया, बट शायद clear हो नहीं पाया, या मुझ से miss हो गया कि इस 15 दिन में ये 24 घंटे included है, कि the answer is no, ये 15 दिन वहां से है, जब magistrate के सामने उसको पेश किया जाएगा, यहां से 15 दिन, तक पहली बार में रखा, जिस दिन, जिस समय magistrate के सामने ले जाया गया, वहां से 15 दिन तक की custody, वो पहली बार में maximum दे सकते हैं, जरूर नहीं कि 15 दिन देंगे, maximum 15 दिन दे सकते हैं, और इस ये बात आपके समझ में आगे, अब मान लेजे, पुलिस का इंवेस्टिकेशन अभी भी complete नहीं हुआ, नॉर्मली नहीं हो पाता इत्ती जल्दी, 24 घंटर में तो नहीं हुआ, 15 दिन की custody में भी नहीं हुआ, अब क्या करेंगे व 60 days, total either 60 days, or total 90 days, 60 या 90 दिन की total, और ये total जब मैं कह रहा हूँ, तो उसमें 15 दिन भी included है, ये धान रखियेगा, इसके लिए आप देखेंगे, 167, subsection 2 का proviso, वो कहता है, 15 दिन से बढ़ा के, total 90 दिन तक किया जा सकता है, if the offense is punishable with imprisonment for a term not less than 10 year, कम से कम 10 साल तक punishable अगर offense का accused है, serious offense है, कम से कम punishment 10 साल होना चाहिए, कि 10 साल तक का punishment at least उसमें हो, ऐसे case में 90 दिन की custody total, और इसके अलावा, 10 साल से कम imprisonment के लिए punishable offense है, तो 60 दिन की custody total, लेकिन ये total कौन सी है, ये मिला के, यहां से, 15 दिन मिला के, ये total होगा 60 और 90, कहने का मतल पंगरा दिन तो already हो गए, अब it will be either 45 और 75 देज, ये further extend होगा, क्योंकि investigation अभी भी complete नहीं होगा, और investigation complete कैसे होता है, report file करेगी police, अभी बताया था 173 की report, police report file करेंगे, यहां पर, तब complete माना जाएगा, अब 167 का subsection 2, proviso और आवगी की जो कहानी लिखी है, उसमें ये लिख है, कि अगर इस 90 दिन में भी investigation complete, देखो, अब ये होगा, इधर पे, या तो यहीं कहीं, किसी भी point पे investigation complete हो सकता है, या तो यहीं होगा, तो आगे की custody की बात ही नहीं आई, या मान लीजे, इस point पे complete हुआ, complete कैसे होगा, जब police अपनी police report file करेगी, police report क्या file करेगी, या तो charge sheet होगी, charge sheet का file की जाती है, जब accused guilty हो, उसके again sufficient evidence हो, जब sufficient evidence होंगे police के पास, तब 173 subsection 2 में वो charge sheet file करेंगे, कि हाँ साहब, यह जो accused है, हमें लगता इसी ने किया, और यह सबूत है हमारे पास, charge sheet बना के file कर दी जाएगे, या तो फिर यह होगा, कि accused को arrest किया, investigation किया, पूरा जितने दिन भी चला, और police ने यह find किया, that the accused is not guilty, यह भी हो सकता है, that the police is, sorry, the accused is not guilty, in that case, police क्या file करती है, उसको कहते है, closure report, if the accused is not guilty, तो क्या file होगा, closure report, कि साहब, इस accused के अगे, sufficient evidence नहीं है, बंद करिए, इसको छोड़ दीजिए, दोनों में से कुछ भी एक होगा, या तो sufficient evidence होंगे, या तो sufficient evidence नहीं होंगे, अगर sufficient evidence है, तो, charge rate file होगी, otherwise, closure report, अब जारा, एक बार, 169 और 70 पढ़ लिजे, इसी के साहर, 169 पर आईए, सीधे, वेरिट में 169 देखिये, यहां लिखा हुआ है, release of accused when evidence deficient, if upon an investigation under this chapter, it appears to the officer in charge of the police station, that there is not sufficient evidence, or reasonable ground of suspicion, to justify the forwarding of the accused to a magistrate, क्या, अगर police officer in charge को लगा, कि justified ground नहीं है, magistrate को forward करने के इस accused को, such officer shall, if such person is in custody, अगर वो custody में हैं और, release him on his executing a bond, with or without sureties, as such officer may direct to appear, if and when so required, before a magistrate in power to take cognizance of the offense on a police report, and to try the accused or commit him for pride, अब 169 तो कह रहा है, कि police वाला उससे bond भरवा के उसको छोड़ सकता है, कि जब magistrate साब बुला है, तब आ जाना, बाकी जाओ, क्योंकि अभी sufficient evidence नहीं है, ये जो 169 का power है, police officer in charge का, ये time exercise होगा, ध्यान लगना, खुद से जब ये छोड़ सकने की बात कर रहे हैं हम, कि खुद से छोड़ सकते है, bond भरवा के police officer in charge, वो है इस 24 गंटे के लिए, कि 24 ग करने के लिए, इस वक्ति को, 24 गंटे में आप अपना ये, description exercise कर लिए, 24 गंटे आपके हैं, आप investigation खतम कर दीजे, अगर आपको लगता है नहीं, accused guilty, आप छोड़ दीजे, लेकिन अगर, लेकिन अगर, within this 24 hours, आप उसे magistrate के पास ले गए, और magistrate से आपने custody, आगे authorize करवाई है, चाहे वो ये शुरू की 15 दिन वाली हो, या उसके बाद की 45 ये, 65 दिन वाली हो, अगर magistrate से custody authorize कराई है, तो एक बात ध्यान रखना, उसके बाद, 169 के तहट, पुलिस खुद से नहीं छोड़ सकते, उसके बाद, आप closure report फाइल करिये, और फिर magistrate देखेंगे, क्या करन है, तो फिर उनके अपने power, फिर वो 156 subsection 3 में investigation order कर सकते हैं, जो अभी पढ़ा था, 156 subsection 3, अगर closure report से satisfied नहीं है, magistrate, यहां 159 नहीं आता, यह ध्यान रुखिये, क्योंकि अब inception के लिए है 159, के शुरू में investigation नहीं कर पढ़ी, यहां closure report फाइल करी, अब अगर further investigation कराना है, यहां reinvestigation, यह सब कहा होगा, 156 subsection 3 में, जो magistrate cognizance लेने के लिए unpower है, उनके पास power है, यह investigation order करना है, तो भाई साब, यहां तो closure report file होगी, और वो दो बाते ध्यान रखना, कि अगर पहले 24 गंडे है, तब तो police खुद से छोड़ सकती है, bond भरवा के, लेकिन अगर custody authorize, आप आपने magistrate से करवा ली है ना एक बार, अब आप खुद नहीं छोड़ सकते, तो कि magistrate से custody लिए, अब आपका description खत्म, अब it is to be decided by the magistrate, तो यहां तो यहां closure report file होगी, यह होगे कहानी closure report की, अब कहानी समझ यह जरा IC में, चार sheet की, तो भया, अगर आपको sufficient evidence लगते हैं, उसके evidence हैं, तो आप case किस को भेजेंगे, magistrate को देगे, subsection 1 पढ़ यह 170 का, if upon an investigation under this chapter, it appears to the officer in charge of the police station that there is sufficient evidence or reasonable ground as a force said, such officer shall forward the accused under custody to a magistrate empowered to take cognizance, तो investigation में के बाद अगर लगता है police को, कि sufficient evidence हैं, तो accused को forward करिये आप, magistrate के पास, और क्या, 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 लेके जब आओगे, accused को magistrate के सामने, तो क्या file होगा फिर, फिर charge sheet file होगी, क्यों होगी charge sheet file, क्योंकि आपके पास sufficient evidence हैं, इस बात के, कि इसी person ने offense commit किया है, ज़रा एक बार 173 भी देख लेजे, report of police officer on completion of investigation, every investigation under this chapter shall be completed without unnecessary delay, subsection 1 यह कहता है, 1A, drafts are related, इस context में important नहीं है, इसलिए अभी skip करा रहा हू important है, परी के लिए, subsection 2 देखिये, as soon as it is completed, the officer in charge of the police station shall forward to a magistrate empowered to take cognizance of the offense on a police report, a report in the form prescribed by the state government, जैसा भी format है, उस format में आप report forward करेंगे, उसके सारा content इसर पर दिया हुआ हुआ है, उसके बाद, the officer shall also communicate in such manner as may be prescribed by the state government, the action taken by him to the person, if any, by whom the information related to the commission of the offense was first given, और यहाँ आप file कर रहे हैं, या नहीं charge sheet, इस बात की information police को किसको देनी है, उस informant को जिसने FIR लिखवाई थी, उस गरीब को छोड़ मत दीजी आप ऐसे, वो आया था जान के खेल के information लिखवाने, अगर आप investigation नहीं कर रहे हैं, तो भी आप उसको notify करेंगे, अगर आप investigation करक चार्ज़ीट फाइल करने जा रहे हैं, जो भी report आप file करने जा रहे हैं, आप चाहे charge sheet फाइल करिए, आप चाहे closure report फाइल करिए, उस गरीब को inform करिए, जो information देने आया था, उसको notify करना है आपको, तो कि आगे का course of action वो देखेगा ना भाई, यहाँ भी आप लगर खेल गय कि इसमें कहानी है, तो जैसे इसका subsection 5 आप देख लेजे, when such report is in respect of a case to which section 170 applies, 170 applies मतला है, sufficient evidence है, अगर the police officer shall forward to the magistrate along with the report, यह सारे documents भी देंगे, जब आप accused को guilty माल रहे है, 170 मतला है, जहाँ sufficient evidence है, तो 173 की report में, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, या तो वो closure report हो सकती है, या त sufficient तो charge sheet, sufficient evidence नहीं है, तो closure report, इस बीच में अगर आपका investigation complete हो रहा है, इसमें से कुछ भी कहानी है, आप करेंगे, generally, इसके बाद भी हो रहा है, तो भी लेकिन उसके पहले कि एक कहानी 167 में उसको समझे, अब आपस आईए ज़र आपने 167 की तरफ, तो यह तो बात हो गई, क जब आपका इस 15 दिन में जो आपने custody लिए है, उसमें, या फिर फर्दर जो आपने extend कराई है, 60 दिन या 90 दिन, उसमें आपका investigation complete हो गया, investigation complete हो गया, तो दो में से कुछ एक होगा, या तो आपको sufficient evidence मिलेंगे उसके आगें, या तो नहीं मिलेंगे, मिल गए तो charge sheet फाइल कर ये, आपका investigation complete है, मान लीजिए, कि 60 या 90 दिन में भी आपका investigation complete हो पाया, आप report ही नहीं फाइल कर पाए, इस case में, जैसे ये 90 या 60 दिन expire होंगे यहां, इधर पे एक अधिकार आ जाता है, किसका, उस arrested person का, उस accused का, बेल का अधिकार, इसको कहते है, default bail या mandatory bail, इसको क्या कहत इसको कहते है, default or mandatory, क्यों कह रहे है, इसको default या mandatory, क्योंकि ये देना ही है, भाई ऐसा थोड़ी कि अब आप उसको investigation चल रहा है, तो जनम जनमांतर आप उसको रखे रहेंगे, जिल में, पोलिस का तो चलता ही है, पोलिस पे भी तो कोई check होना चाहिए, कि भाई, टाइमली का दो, mandatory right है उसका बेल, ये एक tricky सवाल, कुछ अच्छे exams में पूछा गया है, जोडी शरी के, कि non-bailable offense के case में, normal क्या होता है, बेलेबल में matter of right होता है, non-bailable में it is a description of court, ये सवाल पूछा रहता है, कि non-bailable offense के case में कहा, accused का right बन जाती है, बेल, वो कुन सी condition है, जहां non-bailable में as a matter of right, claim कर सकता है, accused bail, तो वो है भईया, ये, 167, कि अगर 60 या 90 दिन में investigation complete नहीं हो, आप आपको, bail देना ही देना है, security जरूर, आपके पास security furnish करने के पैसे नहीं, तो जरूर आप पड़ेर होगे, लेकिन otherwise, अगर आप security furnish करने को ready है, तो फिर आप बिलकुल कर सकते हैं, ये है आपका mandatory bail का provision, और बीच में आपने कहा नहीं समझी ली, investigation complete हो गया, तो 173 के report फाइल करिया, बिलकुल सही conversation था कि final report है, बट भाई, वो दोनों तरीक की होगी, it can't be either charge sheet और जोजा, तो that's the whole story around 167, और थोड़ा बहुत इसमर 169 और 17, सब आ जाता है, इसमें अगर police charge sheet फ फिर वो 15-15 दिन की रिमांड लेते रहते हैं, वो होता है आपका 309 सबसेक्शन 2, अभी पढ़ानों आगे CRPC का, अगर आपने इस दौरान कर ली charge sheet फाइल, तो फिर आपको आगे भी, charge sheet फाइल, 173 के report फाइल करने का मतलब ये नहीं है, कि उसके बाद आप investigate नहीं करेंगे, हाँ, लेकिन एक substantial case बना के आपने फाइल कर दे, उसके बाद भी अगर आपको कोई नए evidence मिल रहे हैं, तो आप बिलकुल लाइए, और फिर से एक supplementary charge sheet उसको कहते हैं, अगर कोई नए evidence रैसा नहीं कि police ने 173 में report फाइल कर दी, तो आप investigation बंद करते हैं, उसके बाद भी police report file करने के बाद भी police के पास अधिकार है, अचा 173 subsection 8 अधिकार नहीं देता, investigate करने का अधिकार तो 156 subsection 1 में है police का, 173 subsection 8 सिर्फ इस बाद का declaration है, कि वो जो अधिकार आपको मिला था, वो continue हो आगे भी, और आप बिलकुल ये काम कर सकते हैं, चीक, तो आगे भी आपको अ कि इसके अलाबा 167 में कुछ दो-चार question और important है, उनको जारा mark कर लेजिए, कहानी तो मेरे खाला आप समझ गए होंगे, तो अब आप provision पालेंगे, तो आपको ज्यादा समस्या नहीं होनी चाहिए, बाकि एक दो बाते हैं और इसमें important है, जैसे वो प्रवाइजो जो था subsection 2 का, उसका जो B clause है, और C clause है, वो भी important है, कि भाई, police custody, जो है, C clause आप लेंगे, no magistrate of the second class, not especially empowered in this behalf by the high court, shall authorize detention in the custody of police, magistrate of second class, police custody नहीं देंगे, generally police custody बहुत rare दी जाती है, judicial custody में भीजा जाता है, ठीक, special reasons हो, तभी police custody दी जाती है, otherwise नहीं दी जा सकती, और इसका जो B clause है, यह भ produced before him in person, जब तक personally present ना किया जाया, उस लक्ती को, तब तक police custody नहीं दी जा सकती, judicial custody दे जाती है, अगर वीडियोग्राफी के तुरू भी आप present कर दे रहे है, तो भी extend करते जाते है, custody, इसके अलावा एक चीज़ और इधर जो important है, वो है आपका subsection 2A, कि अगर executive magistrate के माल सकते हैं, यह बात आपको मिल जाएगी, subsection 2 के last paragraph में, अगर executive magistrate के सामने पेश किया गया है, arrested विक्ती को, custody extend कराने के लिए, तो वो सिरफ 7 दिन करेगा, 15 नहीं, यह एक important सवाल है, preka, subsection 3 भी important है, अगर आपने police custody में भेजा है, तो reason record करने में ने का ना, बहुत exceptional cases में होता ह जनरली नहीं होता है, subsection 5 से भी preka question आता है, यह भी important है, in any case, tribal by a magistrate as a summon case, यह बहुत important question है preka, as a summon case, the investigation is not concluded within a period of 6 months, तो case बंद हो जाएगा, summon case का investigation 6 में में complete होना चाहिए, यह subsection 5 में दिया है, this is an important question for the prelims examination, और आगे further उसको extend कराया जा सकता है, session जचके थू, वो भी पढ़ि provisions को नहीं आएगी, 168 जैसा मैंने कहा, बहुत important नहीं है, आगे आ जाईए अगले section पर, report of investigation by subordinate police officer, तो भाई वो अपने senior officer के पास forward करेगा, बस, जादा important नहीं है, 169 में आपको बताई दिया, 170 में आपको बताई दिया, 169 तब है, जब sufficient evidence नहीं है, magistrate के पास forward करने के, तो उसके बाद release करना है, तो magistrate के order पे होगा, 170 कहता है, sufficient evidence है, sufficient evidence है, तो चार्शीट फाइल करेए, अक्यूस को लेके जाईए, 170 में अगर आपको sufficient evidence है, तो आप अक्यूस को magistrate के सामने पेश करिए, और साथ में करिए चार्शीट फाइल, जो 173 subsection 5 में दिया हुआ है, 171 इसको कहते है, पुलीस डाइरी, यह एक important provision है, कई सारे questions यहां से बनते हैं, तो इसको देखिए, पुलीस डाइरी, बिसिकली होता कि है, एक investigating officer है, तो उसको अपना जो day-to-day वो करता है, एक particular case में investigation, उसको अपनी memory, अपने purposes के लिए लिए लिखना होता है, उसके पास multiple cases है, मान लिए एक investigating officer के पास, और investigation लंबा चल रहा है, अब हर चीज वो याप तो नहीं रख सकता, इसलिए वो चीजों का record रख लेता है, यह उसके अपने purposes के लिए जनरल ही होता है, पुलीस डाइरी, कि वो day-to-day की proceeding, जो भी उसने investigation के लिए किया, वो note-down करता जाता है, अब य time at which he began and closed his investigation, the place or places visited by him and a statement of the circumstances ascertained through his investigation, कहा कहा किया, क्या क्या किया, सब लिखना है, उसको day-to-day, रोज की proceeding, investigation से related, subsection 1, यह कहता है, the statements of witnesses recorded during the course of investigation under section 161, shall be inserted in the case diary, वो इन्वेस्टिकेशन के दौरान, police officer ने statement लिए है, उनको भी case diary में, यहाँ उसको summarized form में आप लिख सकते हैं, क्योंकि उसका separate record बनना है, यह 161 में लिखा है, separate record detailed होगा, यहाँ आप summary के form में लिख लिएजे, 1B कहता है, volume नस होगी और, duly paginated number होना चाहिए, page number, ऐसा नहीं कि किसी दिन, 2-4 दिन का उड़ा दिया बात में, किसी particular person के अगें साधा evidences थे, उसके अगें serious evidences थे, उससे पैसे मिल गए तो आपने पन्ने भाड़ दिये हो वाले, ऐसा नहीं होगा, इसलिए page number होना चाहिए subsection 2 देखे, any criminal court may send for the police diaries of a case under inquiry or trial in such court and may use such diaries, this is very important, यह वो usage बता रहा है, कि इस police diary को कौन use करेगा, तो यह बहुत important is subsection 2, any criminal court may send for the police diaries of a case under inquiry or trial in such court and may use such diaries, not as evidence in the case, but to aid it in such inquiry or trial, court अपनी help के लिए मंगा सकता है, as an evidence नहीं मंगा रहा है, क्योंकि वो, क्या था, case diary basically है, जो police officer investigate कर रहा है, उसने अपने personal usage के लिए basically बनाई है, वो, रोज की proceeding लिखने के लिए है, तो उसको एजने evidence यूज नहीं करेंगे, लेकिन court अपने सहूलियत के लिए बुला सकता है, ताकि court को पता चले कि क्या किया investigation में, क्योंकि वो बताएगा तो उसको सभीयाद तो रह early biggest, they are referred to by the court, अब क्योंकि court उस diary को refer कर रहा है, यहां से accused का right derived नहीं होता, that यह police किस की तरफ से है, prosecution, तो police, जो diary है, जो investigating officer की, अगर court ने अपने reference के लिए बुलाई है, तो इससे accused का कोई right नहीं हो, accused उस diary को, ना तो मंगवा सकता है, ना कोई use कर सकता, accused को देखने को नहीं मिलेगी हो, police diary, आगे लिखा है सब section 3 में, but, but, exception इधर भी है, but if they are used by the police officer, who made them to refresh his memory, और if the court uses them for the purpose of contradicting such police officer, the provisions of section 161 or section 145 as the case may be of the Indian Evidence Act shall apply, दो बातें ध्यान रखिये, सबसे पहले तो यह, कि accused को generally वो police diary देखने को नहीं मिलेगी, general rule would be that, लेकिन अगर मान लिजे, court को अपने reference के लिए use कर रहा है, अब मान लिजे, court के पास police diary, magistrate साब तो police diary लेके बैठें, और statement चल रहा है, मान लिजे, investigating officer का, अगर magistrate को court को लगता है, कि अभी यह जो बोल कुछ और रहा है, खड़े होके और लिखा कुछ और है, तो court यहाँ उ case में, और साथ में यह भी लिखा है, अगर police officer ने अपनी memory refresh करने के लिए use किया, Indian evidence act का 161 बात करता है, refreshing memory के बारे में, कि अगर memory refresh करने के लिए use हुआ है, तो फिर adverse party के पास भी अधिकार आ जाएगा, basically उस diary को use करने का, accused के पास भी अधिकार आ जाएगा, basically यह बात है, तो चाहे court करे contradiction के लिए use उस police diary को, या फिर वो police officer अपनी memory refresh करने के लिए करे, in that case adverse party के जो right Indian evidence act में दिये है, वो इधर भी मिलेंगे, that सब्सक्राइगा, आप अपने से use ने करेंगे, accused, लेकिन अगर court ने contradict किया, सिर्फ aid करने के लिए use किया, police officer, investigating officer को contradict नहीं किया है, उस case में 14 145 आएगा इनी scene में, वहाँ कोई right नहीं है आपका, लेकिन अगर contract करने के लिए उसके है, तब 145 applicable है, और उसने refresh करने के लिए, जो 159 में दिया है, refreshing memory, अगर refresh करने के लिए किया है, तो 161 भी applicable होगा, फिर आपका Indian evidence act का, so ये basically evidentiary value है, इस police diary की, और इसके बाद आता है, section 173 जो मैंने आपको बताया, अब इसको दुबारा पढ़ेंगे, उतने से काम नहीं चलेगा, अभी एक बार तोड़ा detail में पढ़ते हैं 173, वो तो मैंने जो connection आया था, वो बताया, एक दो points important है, इसके बाद देखिए 173, report of police officer on completion of investigation, investigation complete होगा, तो without unnecessary delay, तो आपको investigation complete करना है, व इसके बाद subsection 2 हमने पढ़ी लिया, कि जैसे complete होगा, officer in charge उसको forward करेगा, investigation जैसे complete होगा, police officer उसको forward करेगा, magistrate के पास, जो भी format state government ने दिया है, उसके according, subsection 3 देखिए, where a superior officer of a police has been appointed under 158, the report shall in any case, in which the state government by general or special order, so direct, be submitted through the officer, जो officer appoint किया गया है, report आगे बढ़ाने के लिए, 158 में आकरेंस report की बाद, वो ही officer इदर सीन में आएगा और magistrate तक पहुंचाएगा, इसके बाद, subsection 4 देखिए, whenever it appears from a report forwarded under this section, that the accused has been released on his bond, the magistrate shall make such order for the discharge of such bond, और otherwise as he makes things fit, अगर मान लीजे, report आई है, क्योंकि investigation close हुआ है, तो report तो magistrate के पास आईगी, और वहाँ magistrate को पता चलता है कि या accused को उसके bond पे छोड़ दिया गया है, तो magistrate चाहे तो वो bond cancel कर दे, या फिर उसको continue करे, otherwise direction, तो कि 169 में आपने पड़ा, police चाहे तो उसको खुद के bond पे छोड़ सकती है, लेकिन आप जानते है, वो कब इप्लिके बले है, शुरू के 24 बंटे, subsection 5 important है, इदर, when such report is in respect of a case, to which section 170 applies, आगर report किसमें फाइल होई है, 170 जहां अपलाए होता है, 170 कह है, जहां sufficient evidence है, the police officer shall forward to the magistrate along with the report, तो उस report के साथ ये documents भी submit करने है, 161 के जो statement है, वो, प्लस बाकि जो दूसरे relevant document है, investigation से related हो, जब आप accused को forward कर रहे है, sufficient evidence है, बिसे चार्च रिपाइड हो रही है, इसके बाद, subsection 6, देखिए, if the police officer is of opinion that any part of any such statement is not relevant to the subject matter of the proceedings or that it is, that its disclosure to the accused is not essential in the interest of justice and is inexpedient in the public interest, he shall indicate that part of the statement and append a note requesting the magistrate to exclude that part from the copies to be granted to the accused, अब ये जो सारी copies, जो investigation के accused को भी forward होनी है, अगर police को ऐसा लगता है कि उसमें कोई ऐसी information है, कोई इसी बात है, जो accused तक नहीं जानी चाहिए, या justice require नहीं करता कि public हो, तो उसको वालक से note बाना देगा and magistrate will take care of that कि वो part forward ना हो, 7 देखिए, where the police officer investigating the case finds its convenience, so to do, he may furnish to the accused copies of all or any of the documents referred to, और accused को भी उसकी copy दी जा सकेंगी, subsection 8, जिसके बारे मैं आपको बताया, कि further investigation कर लेंगे, देखिए, subsection 8 कहता क्या है, nothing in this section shall be deemed to preclude further investigation, in respect of an offense after a report under subsection 2 has been forwarded to the magistrate, भले आपने subsection 2 में magistrate को report forward कर दी है, इसका मतलब यह ने कि आप further investigate कर नी सकते हैं, आप बिल्कुल कर सकते हैं, आपका अधिकार investigation, भले आप report file कर दी है, उसके बाद भी आप continue करेंगे, और जैसा मैंने बताया, अगर कोई new evidences मिलते हैं, कुछ और मिलत 173 subsection 8 ये power नहीं देता, सिर्फ इस बाद का declaration है, कि क्योंकि आपने report file कर दी है subsection 2 में, तो आपका investigation का अधिकार खतम नहीं है, क्यों मैं continue with that, बस ये बात नहां बताई गई है, so that's all for 173, ये majorly पूरा investigation है, इसके बाद एक चीज और है, 174 से लेके 176, inquest बोलते हैं, इसको आ पस्ता मेरा वो ये था कि ये पूरी process एक बार में हो जाए, एक बार दुबारा, before we leave, एक बार दुबारा थोड़ा सा वो connection समझ लीजिए, 154 से 159 एक पार्ट, जिसमें हमने information और investigation का commencement देखा, 161, sorry 162, 162, यहां हमने police का power देखा, investigate करने का attendance require करिए, examine करिए, statement record होगा, उसकी बाद 164, एक independent provision, जो magistrate के सामने, during investigation, statement या confession record होना है, और उसके बाद एक important provision, 167 देखा, उसी के साथ हमने 169 देखा, 170 important और 173 की report, यह एक combination of sections हमने देखे, तो भाई, I hope यह कहानी आपके समझ आए, और एक बाद जरूर आप ध्यान रखिएगा, before you leave, यह चीज़े आपको सारा हो, उसको समझी है, तोगि यहाँ से technical सवाल बनते हैं, अच्छे technical सवाल बनते हैं, इसके तुरूर से पढ़ना सब्री है, चल यह स्टार्ट करते हैं, हाज की class, अपन 174 से स्टार्ट करता हैं, investigation का core आप अल्री पढ़ चुके हैं, अब देखिए, 174 CRPC से, 174 से 176 जो ह कहां-कहां से बनते हैं, प्री के, तो inquis basically यह है कि आपने देखा होगा, सलक पे कोई सश्पीसियर स्टेट में, या किसी, एक dead body आप encounter करते हैं, मान लीजए, किसी वक्ती ने suicide कर ली है, किसी machine से accident हुआ, किसी एनिमल ने किसी वक्ती की death calls कर दी है, इस तरीके से जड़ी किसी वक्ती की death होती है, कोई dead body पाई जाती है, तो obviously बात है, ऐसे कि इसमें एक investigation और inquiry होना चाहिए, आप देखते होंगे, सलक पे कई बार आपने देखा, निकलते होगा, एक dead body पाड़ी होई है, समझ में नियारक कैसे हो, या तो हो सकता है, किसी जानवर ने उसकी death calls कर दी हो, या फिर मान लिजे, कोई accident हो गया, किसी machine पर इसे कोई उपर काम कर रहा था, नीचे गिर गया, छट से, इस तरीकें से कहीं पर अगर कोई death cause होती है, तो उसमें एक investigation और inquiry करी जाती है, यह majorly police का काम है, और साथी साथ executive magistrate इसमें involved है, इस cause of death को चानने में, समझने में, उस related provision है, 174 से 176, इसको हम कहते हैं, inquest, inquest basically is knowing the reason of death, cause of death, okay, so that's how it has to be done, 174 देखिया, police to inquire and report on suicide, etc, तो यह वही सारे cases है, जो मैं आपको बता है, किसी ने suicide करी है, machinery से किसी की death होगे, animal के through किसी की death होगे, किसी भी इस तरीके की state में किसी वेक्ती की death होती है, procedure क्या है, जो subsection 1 मे दिया है, police officer, जो भी वहाँ का, जिसका भी jurisdiction है, जिस भी police officer का, वो police officer आएगा, उस तरफ move करेगा, जहां से भी इसको information मिली है, कि ऐसी कोई death होई है, वो वहाँ जाके investigation hold करेगा, लेकिन साथी साथ, वो inform करेगा, जब भी वो इस तरीके की चीज में investigation करेगा, police officer, वो inform करेगा उस magistrate को, जो inquest hold करने के लिए entitled है, और ये entitlement कहां दिया हुआ है, so 174 में ही, subsection 4 में दिया है, कि कौन-कौन magistrate है, जो inquest hold करने के लिए entitled है, इसमें होता है, DM, SDM, और other executive magistrate, अगर वो empowered है to hold inquest, तो कोई भी दूसरा executive magistrate, ये जो सारे executive magistrates है, ये entitled है, inquest hold करने के लिए, और जै प्रीके की, वो जाएगा उस spot पे पहले inform करेगा, उस magistrate को, जो inquest hold करने के लिए entitled है, और उस place पे जाके inquiry करेगा, वहाँ जाके independent witness से बात करेगा, कोई दो witness बुलाएगा, उनसे पूछेगा कि क्या circumstances थी, कैसे ये death cause है, और पूरी एक report तयार करके, उस executive magistrate के पास submit करेगा, और ये कौन होता है, executive magistrate, इसके बाद इसका subsection 3 है, जो important है, कुछ specific cases या categories बताएगा है, subsection 3 में, that you must remember, so ये है when the case involved suicide by a woman within 7 years of our marriage, 7 साथ साल, शादी होने के 7 साल के अंदर अगर किसी woman ने suicide करी है, दूसरा है, अगर 7 साल के अंदर, marriage के 7 years के अंदर, किसी woman की death cause हुई है, और cause of death suspicion है, ये ऐसा अंदाजा है, कि किसी offense के त्रोस के death cause हुई है, किसी रेक्ती ने कोई offense उसके against किया है, इस तरीके का अगर suspicion है, 7 साल basically ध्यान रखिएगा, marriage के बाद, within 7 years, किसी woman की death हुई है, so उन cases पे, ये subsection 3 applicable है, इसके बाद आप 3rd point देखेंगे, तो अगर 7 साल में किसी woman की death हुई है, after her marriage, और उनके किसी relative में request करी है, अभी आगे अपन समझेंगे, ये बात किस बारे में चल रही है, 7 साल हुए है, शादी को, woman की death cause हुई है, और किसी relative में woman के request करी है, या फिर 4th है, there is any doubt regarding the cause of death, किसी भी रख्ती की death हुई है, और उसकी cause of death से related doubt है, समझ में न नहीं आ रहा कि death कैसे हुई, और फिफ्ते दा पुलीस ओफिसर फॉर एनी आदर रीजन कंसीडर एकस्टीन तूस, बात समझें कि सब्सेक्शन 3 में ये conditions क्यों बताई रही है, ये conditions इसलिए बताई रही है, कि अगर जिस वेक्ती कि हम बात कर रहे है, जिसकी death cause हुई है, मॉटम होगा cause of death जानने के लिए, ये responsibility है इन केसे में जो सब्सेक्शन 3 में है, examination होने है dead body का पूरा properly, इसके अलावा ये जो condition सब्सेक्शन 3 में दी हुई है, जो पहली दो condition है, कि marriage के बाद किसी वोमन ने 7 साल के अंदर या तो suicide करी है, या फिर इस तरीके से उसकी मृत्य ह हुई है कि एक suspicion है कि उसके against किसों ने offense commit किया हो, अगर ये दो situation है, तो अब ध्यान से सुनना, आगर जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये बात करता है section 176, तो 176 ये बताता है कि अगर 174 के subsection 3 के clause 1 और 2 के अंदर death हुई है, 7 साल के अंदर married woman की death हुई है, या तो suicide करी है, या है कि जो भी executive magistrate inquest hold करने के लिए entitled है, वो खुद भी inquiry कर सकता है, देखिए, बाकी कोई भी case है, जहाँ पर death है, और cause determine करना है, police officer उस executive magistrate को inform करेगा और जाके खुद investigate करेगा, लेकिन अगर वो cases ये हैं, ये दोनो, SMA 176 कहता है कि executive magistrate के लिए mandatory है, कि उसे separate inquiry करनी है, भाले police officer का investigation चल रहा है, या तो उस investigation की जगा ये inquiry करे, या साथ में कि वो investigation भी हो, executive magistrate अपनी inquiry भी करे, तो नो हो सकता है, इन cases में mandatory है, जब death इस circumstances में हुई हो, और बाकी cases के लिए section 176 कहता है, कि executive magistrate चाहे तो कर सकता है, मे cases में, वो खुद भी inquiry कर सकता है, cause of death में, लेकिन इन दो cases में mandatory है, ये है आपका 174 और 176 का subsection 1, इसके बाद 176 के subsection 1A पे आई है, तो this is also very important, so जो 1A है, ये बात करता है कि judicial magistrate कभी ये inquiry करेगा, cause of death में, दो conditions है, 176, जो subsection 1A है, ये बात करता है, JMD, judicial magistrate कभ करेगा inquiry, तो 2 conditions हैं, देखिए, 1A में लेका है, where, any person dies or disappears, और, rape is alleged to have been committed on any woman, या फिर ये alleged है कि, rape commit हुआ है, किसी woman पे, ये सब कहा हुआ है, while such person or woman is in the custody of the police, or in any other custody authorized by magistrate of the court, custody में, चाहे police किया, judicial custody में, अगर किसी woman का rape हुआ है, या फिर कोई person disappear हुआ है, या उसकी death हुई है, basically custody में, police custody है, judicial custody, किसी भी तरीके की custody में, अगर किसी वेक्ती की death हुई है, वो वहाँ से disappear हुआ है, rape commit हुआ है, in that case, ये जो inquiry है, ये कौन करेगा, ये JM करेगा, judicial magistrate, ये ध्यान रखिएगा, inquest के बारे में, तो ये है आपका 174 और 176, जो काफी important है, 175, power to summon person है, ब के लिए तो summon बेच सकता है, बहुत important नहीं है, 174 और 176, ये दो provision काफी important है, I hope you got that, चीक, पस कितना ही पढ़ने लायक है, जैसा मैं आपको 174 बताया, एक बार फिर से मैं summarize कर दे रहा हूं, 174 आपके लिए, कहीं पे भी death होती है, unusual condition में, तो वहाँ का जो police officer है, वो executive magistrate को inform कर करने, फिर subsection 3 में कुछ specific conditions है, जिन में से ये दो बहुत important है, one or two, कोई किसी ऐसी woman की death हुई है, जिसकी शादी के, within seven years, उसने या तो suicide commit करी है, या उसकी death हुई है, in that case, it is mandatory for the magistrate, जो inquest hold करने के लिए entitled है, उसे inquiry खुद भी करनी है, investigation के अलावा, या उसकी जगे, और बाकी cases में ये discretion होगा, उस magistrate का, और judicial magistrate करेगा, जब custody में कोई विक्ति disappear हो, उसकी death हो, या फिर rape commit हो, in that case, judicial magistrate करेगा, so that's all about inquest, ये कुछ important बाते हैं, inquest से related, इसके बाद, आ जाईए, next chapter की तरफ, that is chapter 13, jurisdiction of the criminal courts and inquiries and trial, ये chapter pre के लिए, बहुत कम important है, बहुत कम provisions है, important तो है, question तो आते हैं, but limited provisions है, जहां से prelims में पूछे जाते हैं questions, majorly जो question आता है, वो ये कि जब दो अलाग अला court का jurisdiction है, एक offense पे, तो कौन उसकी trial करेगा, ये basically territorial jurisdiction की बात करते हैं, कि कि किस particular, अब हमने जैसे power of magistrate section 29 में तो पढ़ लिया, आप इस से related ये पूरा chapter है, ये ध्यान दगी है, जहां दो या दो से जादा magistrate 3-4 जगे का अलग-अलग जगे हो सकता है, offense commit हुआ है, अलग-अलग parts में, simple सा answer बहुत कि ये है, कि उन में से कोई भी magistrate trial कर सकता है, stolen property तो ये से मान लीजे, चोरी हुई भूपाल में, और चोरी का स सामान बेचा गया इन दौर में, दोनों magistrate के पास power आ जाएगा, cognizance लेने का, या trial करने का, inquiry या trial करने का, ये basic बात है इस chapter की, लेकिन provision wise brief में देखता है, कि एक section से क्या important है, चीक? इसके बाद देखिए, अब 177 जो है, ये territorial jurisdiction के regarding, बहुत ही general बात करता है, ordinary place of inquiry or trial, generally किस जगे पर inquiry trial होगी, किसी offense की, तो 177 केता है, जिसके local jurisdiction में, वो offense commit हुआ, वहाँ trial होगी, ये विल्कुल natural common sense की बात है, कि जहाँ पर offense commit हुआ है, वहीं पर inquiry or trial करी जाएगी, जिस भी geographical area म offense commit हुआ है, वही inquiry trial करी जाएगी, that is very simple, 77 एक general rule बताता है, बट आगे आप provision देखेंगे, तो उसमें additional बाते हैं, इस general बात के अलावा, so 178 देखिए, place of inquiry or trial, specific matters में, जहाँ या तो 178 को मैं summarize कर दूँ, ये उसमें deal करता है, क्योंकि 77 ने तो general बात बता थी, कि जहाँ offense commit होग वहाँ उसकी inquiry trial होगी, 178 कहता है, अगर uncertain है, determine नहीं कर पार है कि किस जगे पर हुआ है, ऐसे case में, जिनके बीच में doubt है, जिन दो court के बीच में doubt है, किसी में भी करा जा सकता है, कुछ ऐसे offense है, जो continuing offense है, जैसे kidnapping, abduction बगएर, दोस के लिए separate भी दिया हुआ हुआ है, या cruelty आ सकता है, इसी तरीके से, 178 में, ये भी बताया कि अगर अलग-अलग act मिला के, offense बना है, एक act कहीं किया गया, दूसरा act कहीं और किया गया, उसको मिला के, एक offense constitute किया है, तो वो दुनों जगा है, जहां पर वो separate acts किये गए है, जिस भी court का jurisdiction है, वो inquiry trial कर सकता है, इसके बाद 17 179 बात करता है, offense rival, where act is done, or consequence ensues, 179 देखिए, अब ऐसा हो सकता है, कि act कहीं और हुआ, और उसका consequence, जो actually उसे offense बनाता है, वो कहीं और हुआ, जैसे मान लीजे, गोली मारी गई है, नॉइडा में किसी वेक्ती को, और उसको इलाज कर, वहां पर मौत नहीं हुई, इलाज करव consequence arise हुआ, उस consequence वाली जगे का भी jurisdiction होगा, 180 कहता है, place of trial where act is an offense by reason of relation to other offense, इसको थोड़ा समझ लेना, कई बार confusion होता है, इस particular provision को समझने में, कि एक act कहीं हुआ है, और दूसरा, act किसी दूसरी place पर हुआ है, और दोनों के बीच में connection हो, तो जैसे मान लीजे, आप abattement का example इसक है भुपाल में, उसको बोला है कि तू जाकर एक offense कमिट कर किदर? इन दौर में, offense कमिट होना है इन दौर में, बट abattement मैंने किया भुपाल में, offense का, वो वेक्ति, अब देखिए, जब मैंने भुपाल में abattement किया, अपने आप में abattement एक offense से आप जानते है, section 115 में punishable होगा IPC के वो, अब क्योंकि मैंने abattement किया, वो अपने आप में offense है, separate section उसका deal करता है, तो इसके trial में हो सकती है, अब अगर मान लेचे वो consequence भी हो जाए, जो मैंने बोला, जिस offense को commit करने का, मैंने abattement किया, instigate किया, वो व्यक्ति जाकि इन दौर में, अगर वो offense actually commit करते, तो फि यह collect punishment, एक separate offense हो जाता है, 109 में, तो इस 109 के offense को भी दोनों में से कनी बिटा है, किया जा सकता है, यह बात कहता है आपका 180, अब आप इसको पढ़ेंगे, तो you will get it, क्योंकि 180 दोनों चीजों की बात करता है, when an act is an offense by reason of its relation to any other act, which is also an offense, or which would be an offense if the doer were capable of committing an offense, the first mentioned offense may be inquired into or tried by a court within whose local jurisdiction either act was done, दोनों में से एक जहां भी हुआ, दोनों कोर्ट का jurisdiction आएगा, और आपको सिर्फ प्री के answer अगर देने हैं इस chapter से related, तो mostly questions में यह होता है, कि दोनों कोर्ट का jurisdiction है, जहां act हुआ, जहां consequence arise हुआ, दोनों के बीच में relation है, continuing offense है, अभी आप देखेंगे journey voyage, तो जहा पर court का jurisdiction आजाता है, जहां relation draw हो रहा है, offense का कुछ, इसके बाद 181 में place of trial in cases of certain offense, specific offense के बारे हैं बताया है, जैसे deputy kidnapping, abduction, specific offense का कहां कहा होगा, तो बात सारा का सारा crux होई है, जहां जहां जिस जिस जगे का relation आ गया, उस offense के साथ, वहां पे inquiry or trial हो सकती है, 182 देखेंगे, offense is committed by letters etc, यह separately पूछा जाता है, prelims में section number, इधर से section number, अभी तक कोई important नहीं था, सबसे important section है 182, जो अलग से premium आप से section number पूछा जा सकता है, offenses committed by letters etc, इसमें बात है, कि अगर आप cheating commit कर रहे हैं, इस cases में क्या होगा, जहां से letter लिखा गया, लेटर के थूरू जब कर रहे है, जहा receive किया गया, जहां send किया गया, उस court का भी jurisdiction है, यह बात ध्यान रखियेगा, दोनों court का jurisdiction है, जहां letter send करा गया, और जहां letter receive किया गया, इसके बाद 183 पे आजाईए, offenses committed on journey or voyage, यह section number भी ध्यान रखियेगा, journey or voyage पे जब offense commit होता है, तो उस journey के दौरान, आप जिस जगे से गु जैसे आपने भुपाल से train पकड़ी, और train में बैठके आप दिल्ली गए है, तो बीच में जितने भी जगाहों से आप गुजरे हैं, मालने जिए उस train की journey पे आपका सामान चोरी हो जाता है, कोई दूसरा offense आपके साथ commit हो जाता है, तो इस journey में, जिस जिस jurisdiction से आप गुजर लेते हैं, दो एक अलग-अलग offense हैं, उसकी trial साथ में, एक ही trial हो रही है, combine trial हो रही है, अभी charges में अपने स्टीस को detail में देखेंगे, कि जब अलग-अलग offense commit हो रही है, तो उन में से कोई भी court वो trial कर सकता है, जहां अलग-अलग offense commit हो थे, हर court का jurisdiction है, इसके बाद 185 दूसरे division में transfer करा सकते हैं, transfer of cases के लिए separate अभी provisions है, 186 है, high court to decide, ये थोड़ा important provision है, इसके बाद 186, this is important, अगर अब हमने इतने सारे provision में इस chapter में ये पड़ा, कि हर court का jurisdiction है, जहां से आपने जर्णी करी हर court का jurisdiction है, माल लीजे, गोली मारी गई एक शहर में, बंदे के death हुई दूसरे शहर में दोनों का jurisdiction है, अब माल लीजे, अगर दोनों court ने cognizance ले लिया, और inquiry or trial चालू कर दी, तो फिर ये तो multiplicity of proceeding हो जाएगा, ऐसे case में क्या होगा, तो इस question को, या इस issue को deal करता है, section 186, और 186 इस context में कहता है, कि अगर ऐसा हुआ, कि दो अलग-अलग courts ने cognizance ले लिया है, और inquiry or trial चालू कर दी है, ऐसे में, ये decide करने का power किसका रहेगा, कि किस court में चलेगी, और किसको बंद करना है, तो ये power रहेगा, अगर मान लीजे, वो दोनों court, जिन्होंने inquiry or trial चुरू करी है, अगर वो दोनों court, same high court के subordinate है, उनका high court एक ही है, तो वो high court decide कर द continue करना है, अगर मान लीजे, high court different है, मान लीजे, एक भोबाल के court ने proceeding चालू कर दी है, और एक कर दी है, लखनों के court ने, तो अब decide कौन करेगा, कौन सा high court, मध्यप्रदेश high court है, उत्तरप्रदेश high court, इलाबाद high court decide करे, इसके लिए 186 कहता है, जहाँ पहले proceeding, मान लीजे, अगर वबाल में पहले proceeding चालू हुई थी, तो जबल पर high court decide करेगा, और लखनों में पहले हुई थी, तो इलाबाद high court decide करेगा, कि कहां continue होना है, यह है आपको 186, इसके बाद 186, 187 बहुत जादा important नहीं है, power to issue, summon or warrant for offense committed beyond local jurisdiction, मैं brief बता देता हूं, बहुत जादा important नहीं है यह एक specific power है, जैसे मान लेजिए, अभी हमने कई सारा jurisdiction पड़ा, कि कब कौन से court का territorial jurisdiction offense पर होगा, 187 केता है कि मान लेजिए, किसी एक court के jurisdiction में एक ऐसा व्यक्ति है, जिसने कोई offense commit किया है, लेकिन local jurisdiction के बार, मान लेजिए, भुपाल में एक ऐसा व्यक्ति मौजूद है, जो क shifter के हिसाब से, भुपाल के पास jurisdiction नहीं है, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं हुआ, तो यहाँ act हुआ, ना उसका consequence हुआ, ना continuum offense का कोई effect था, बस वो व्यक्ति यहाँ है, भुपाल में, तो क्या भुपाल के court का jurisdiction नहीं हुआ, तो 187 यह power देता है, भुपाल के court को भी, कि अगर यह है, कि कोई effect आपके jurisdiction में मौझूद है, और उसने offense कहीं और commit किया है, तो ऐसे offense का भी cognizance आप ले सकते हैं, यह act 7 basically बताता है, 188 बहुत जादा important है, offense committed outside India, यह IPC का जब पहला chapter पढ़ रहे थे, तब भी मैंने आपको refer किया था, यह section and this is important, भारत के बाहर अगर होगा, तो या फिर किसी aircraft या ship जो कि भारत में registered है, उसके ऊपर कोई भी person offense commit करता है, तो वो deal होगा, as per IPC Indian laws के हिसाब से, so ए कहता है, by a citizen of India, whether on the high seas or as well, or by a person not being such citizen on any ship or aircraft registered in India, वह दो बात हैं, कि या तो भारत का नागरे कहीं भी जाके offense commit करे, या कोई भी ship या aircraft जो भारत में registered हो, उस प which you may be found, अब भले ही आपने भारत के बाहर offense commit किया है, लेकिन अगर आप भारत के नागरिक में तो आप भारत में जहां भी मिलेंगे, wherever you may be found, मान लिया जाएगा, कि आपने वो offense वहीं commit किया है, और उस court का jurisdiction, trial के purposes के लिए आ जाएगा, जो example था उदर section 4 में, कि एक वक्ती 99 important नहीं है, evidence कैसे लिये जाएंगे, तो central government की help से यह सारा काम होता है, provision बहुत जादा important नहीं है, इस पूरे chapter में pre-K questions कम है, और उसी नजर से हमने इसको देखा है, बस यह ध्यान रखियेगा, general rule यह है, कि जहाँ offense commit होगा, उसका jurisdiction, और कुछ उसके exceptions, जो additional चीज़े हैं, वो थोड़ा सा इस chapter के बारे में जारा समझ लीजें कि इस chapter में हम पढ़ने क्या वाले हैं, क्योंकि अभी आगे और जैसे investigation वाली procedure को थोड़ा सा detail हमने पढ़ा था, क्योंकि वो chain मननी चाहिए concept की, उसी तरीके सा यह है, इसलिए आगे के भी एक-दो chapter mention करके मैं पहले आपको यह समझा दूं कि आगे हम process पढ़ने क्या वाले हैं, so यह जो chapter हम पढ़ने वाले है, chapter 14, condition requisite for initiation of proceeding, तो अभी देखे, proceeding चालो नहीं हुई है, हमने पिछले chapter में investigation पढ़ा, police investigate करके final report submit कर देती है, 173 में, इसके बाद यह जो chapter है specific, यह requisite condition बता रहा है, proceeding शुरू होने के लिए क्या conditions fulfill होनी चाहिए, अभी court के proceedings start नहीं होई है, उस proceeding के पहले क्या compliance होना चाहिए, कौनसी वो conditions है, जो fulfill होनी चाहिए, जिसके बाद proceeding होगी, यह पूरा chapter इस चीज में deal करता है, so अगर यह conditions comply होती है, यह fulfill होती है, तो फिर procedure आगे बढ़ेगा, so देखते हैं, वो conditions कौन कौन इसी है, so 190 सबसे पहले देखिए, cognizance of offenses by magistrate, यह बात मैंने आपसे पहले भी discuss करी है, CRPC के lectures में, कि cognizance का मतलब होता है, judicial notice, magistrate जब किसी भी matter का judicial notice लेता है, इसको हम कहते है, cognizance, कैसे लेता है, तो 190 में तीन तरीके हैं, जिसके बारे मैं आपको पहले भी बताया था, वो य तीनों चीज़ें यहां दी हुई है, दो-तीन question इदर प्रीके important है, सबसे पहले यह जान रखिए कि cognizance of offense by magistrate section 190 में दिया है, कौन से magistrate empowered है, cognizance लेने के लिए, क्या-क्या वो तरीके हैं, जिसके through cognizance लिया जा सकता है, यह तीनों सवाल important है, subject to the provisions of this chapter, any magistrate of the first class, सबसे पहले cognizance लेते हैं, judicial magistrate first class, और judicial magistrate second class ले सकते हैं, if especially empowered in this regard, empower कौन करता है, subsection 2 पे आ जाये तुरन, तो subsection 2 में लेका है, the chief judicial magistrate में empower any magistrate of the second class to take cognizance, empower कौन करेगा, CGM, chief judicial magistrate, यह भी एक प्रीका important question है, generally JMFC entitled cognizance लेने के लिए, और अगर especially empowered है, तो judicial magistrate second class ले सकते हैं, बट यह empowerment करेग अगर chief judicial magistrate, अब देखिए, कैसे कैसे cognizance लिया जाता है, सबसे पहले upon receiving a complaint of fact which constitute an offense, complaint के थुरू हो सकता है, यह मैं आपको पहले ही बताया है, पिछली class में भी जब मैंने 154 वाला provision डिल किया था, तो कैसे एक offense की information आती है, कैसे proceeding start हो सकती है, यह मैंने आपको already बताया हुआ ह चीक, तो complaint पे ले सकते हैं, second है upon a police report of search fact, police report पे, जो हमने पूरा अभी investigation का chapter पड़ा, कि जब information आती है police के पास और वो investigation करके 173 में finally report submit करती है, उस report के basis पे भी cognizance लिया जा सकता है by the magistrate, और तीसरा जो तरीका है यह है, upon information received from any person, other than a police officer, और upon his own knowledge that search offense has been committed, यह है, खुद का knowledge magistrate पुलिस के अलावा या तो किसी वक्ती ना आके inform कर दिया magistrate को, किसा ऐसा ऐसा offense इदर commit हुआ है, बस information दिये, complaint में क्या difference होगा, कि complaint में वो व्यक्ति खुद proceedings में, इस difference को भी समझ लो, B और C, sorry, A और C के, B तो बिल्कुल क्लियर है कि police report आई है, चार्षिट आई हो कि उस पर वक्ती magistrate को inform कर दे, कि साब यही offense हुआ, आप हाग दे रही हो, यह होगा C, या फिर magistrate खुद के knowledge, उसने खुद देखा कही offense होता हुआ, उस पुछ पता चला, ऐसे भी cognizance ले सकता है, तो magistrate इन तीनों तरीके सा cognizance लेता है, complaint पे, police report पे, या फिर, on his own knowledge और information, इसके बाद 191 section काफी important है, pre के लिए, transfer on application of the accused, आप देखिए, हमने बढ़ा कि 190, subsection 1 का, जो clause C है, अपने knowledge पे भी magistrate, या अपनी information पे भी magistrate cognizance ले सकता है, अब इसमें एक likelihood है, कि magistrate अपना personal grudges निकाल सकता है, किसी वक्ती से, मान लिए, जैसे मैं आपको इन classes में regularly, इस बात का, आपकी वेरोजगारी का हिसास, आपको मैं बराबर दिलाते रहता हूं, कि आपको कितनी जरूरत है, सही content to consume करने की, और चल्दी से चल्दी अपने उस judge बनने के सपने, वो साकार करने की, हो सकता है, मेरी बाते हैं, आपक करूं कि साथ, ठीक है, जैसे को लिना, आप ऐसा करिया, ट्राइल किसी दूसरे से, किसी दूसरे बत्ती से करवाई है, लोग इनन अपने knowledge पर कॉगनिसेंस लिया है, कि कुछ ना कुछ गाड़बाद है, तो किसे दूसरे magistrate से आप ट्राइल का मौका मिल जाए, ताकि मेरे क केस inquired into or tried by another magistrate, एक chief judicial magistrate के पास यह matter जाएगा, और फिर वो उसको transfer, यह बात accused को बताई जाएगी, कि जब भी खुद के knowledge पर magistrate ने cognizance लिया है, तो accused को बताया जाएगा, कि उसके पास यह अधिकार है, कि वो case को किसी दूसरे court में transfer करवा दे, क्योंकि यहाँ को यह chances है, कि prejudice हो सकते हैं, unbiased हो सकते हैं, इसके chances ने, इसलिए यह transfer का provision 191 में है, और यह specifically इसलिए आप देखो कि सिर्फ clause C के लिए है, इसके बाद 192 देखिए, making over of cases to magistrate, अब cognizance लेने के बाद inquiry trial के लिए magistrate दूसरे को दे सकते हैं case, इसको कहते हैं making over, यह basically जो senior magistrates है, वो अपने subordinate को inquiry or trial करने के लिए, that is 192, section number याद रखिएगा, this is very important, making over of cases to magistrate, any chief judicial magistrate may after taking cognizance of an offense, make over the case for inquiry or trial to any competent magistrate subordinate to him, सबसे पहले देखिए कौन यह काम कर सकते हैं, empowered कौन है making over के लिए 192 में यह भी question आता है, और making over कि section में है, यह भी problems का question है, so section number is 192, सबसे पहले subsection 1 में CJM empowered है, cognizance लेने के बाद, subordinate को दे सकते हैं, inquiry or trial के लिए, subsection 2 देखिए, any magistrate of the first class, empowered in this behalf by the chief judicial magistrate may after taking cognizance of an offense, make over the case for inquiry or trial to such other competent magistrate as the CJM may by general or special order specified, पाई, JMFC के पास भी यह power है, देखिए, CJM के पास तो है, JMFC के पास भी power है, अगर यह empowered है CJM से, तो making over के लिए CJM ने अगर empower कर रखा है JMFC को, तो वो make over कर सकते हैं, judicial magistrate first class, अपने subordinate को transfer कर सकते हैं, cognizance लेने के बाद, inquiry or trial के लिए, that is 192, यह दो तीन question important है, इसके बाद 193 त बात को बताता है, section number बहुत जादा important है, except as otherwise expressly provided by this code or by any other law for the time being enforced, underline कर लेजे, no court of session shall take cognizance of any offense as a court of original jurisdiction unless the case has been committed to it by a magistrate under this code, अपने से, as a court of original jurisdiction, court of session, cognizance नहीं लेता, cognizance लेने का काम किस का रहेगा, magistrate का, यह basic सी बात समझी है, क्योंकि court of session जो है, वो थोड़े serious matter देखता है, और उनके पास 5 जाद है, proceedings लंबी है, तो cognizance वो नहीं लेंगे, magistrate cognizance लेके, जो primary requirements से वो fulfill करते हैं, document, document furnish करवाना, आपकी उसको यह वो, उसके बाद commit कर देते है, case for trial to the court of session, so 193 basically बताता है, as a court of original jurisdiction, court of session, cognizance नहीं लेंगे, जब तक expressly provided ना हो CRPC में अलग से, ऐसी भी situation अभी आई कि जहाँ expressly यह दिया है, कि इस particular offense का cognizance, court of session को लेना है, आप में से अगर कोई बता पाए, कि वो एक provision यहीं आगे आने वाला है, इसी chapter में, जहाँ court of session, cognizance लेता है, ठीक है, otherwise तो नहीं लेगा, so court of session, generally cognizance नहीं लेता, इसके बाद देखिए 194, additional and assistant session जेट तो try cases made over to them, बहुत important नहीं है, जो भी court of session में, additional and assistant भी ले सकते हैं, 195 is very important, परीका यहां से question आता है, तो cognizance में, जो important है, 190 is important, 191, 192, 193, very important, then 195, this is important, prosecution for contempt of lawful authority of public servant, for offenses against public justice, and for offenses related to documents given in evidence, यह सारे किन offenses की बाद चल रही है, 195 में, जो या तो public servant के against है, public servant ने आपको attendance require करा है, या आप कहुँचे ने, उसकी authority का आपने किसी थरीके से breach की, IPC में हमने separate पूरा चप्तर भड़ा है, इसके regarding, तो public servant के against offense, या फिर court के against, evidences से related कोई offense commit हुआ है, ऐसा case में, 195 केता है, cognizance तब तक नहीं लिया जाएगा, जब तक, वो public officer खुद complaint ना करे, या फिर court खुद complaint ना करे, तब ही कोई court cognizance लेगा, otherwise in offenses का cognizance नहीं लिया जाएगा, ये बात आपको 195 में, subsection 1 के जो clauses खतम हो रहे हैं, अलग-अलग, उसके बाद देखिया, लिखा है, except on the complaint in writing of that court, or by such officer of the court as the court may authorize in writing in this behalf, or of some other court to which the court is subordinate, तो जो public servant है या जो court है, उसकी written complaint पे ही cognizance होगा, ये question पूछा जाता है, कि public servant की authority के अगेंस, offense commit हुआ है, court के अगेंस, तो court या public servant की written complaint पे ही cognizance होगा, otherwise नहीं होगा, ये बात ध्यान रखियेगा, इसके बाद सीधे आजाई है 195 A पर, यहाँ से ये basic questions ही आते हैं, जादा इसके लाव आपको detail पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, 195 A है procedure for witnesses in case of threatening etc, IPC में भी हमने section 195 A पढ़ा था, कि अगर किसी witness को आप threaten करते हैं, evidence देने के लिए डराते धमकाते हैं, तो वो एक offense है 195 A IPC में, उसका जो cognizance लिया जाना है, वो 195 A उसके लिए prerequisite बता रहा है, अब witness और इनी other person में file a complaint in relation to an offense under section 195 of IPC, तो जिस भी witness को इस तरीके से डराया धमकाया गया है, वो एक complaint file कर सकता है, यह section 195 CRPC का कहता है, इसके बाद 196 B important है, prosecution for offenses against the state and for criminal conspiracy to commit such offense, state against जो offenses हमने पढ़े हैं IPC में, जैसे religion के से related to 95 A, 153 A, different groups के बीच में enmity fell आना या उस तरीके का disruption करना, यह जो सारे offenses हैं, in offenses के लिए यहां दिया हुआ है कि पहले आपको respective government का sanction लिना पड़ेगा, central government या state government का sanction लिने के बाद, उसकी sanction के बाद ही, कोई भी court in offenses का cognizance लिनेगा, question क्या बनता है प्री में, section number, कहां दिया है यह और किसका sanction जरूरी है, यह ध्यान रखियेगा, 196 का subsection 2 बहुत important है, 196 का subsection 2, यह criminal conspiracy की बात करता है, 120B जो punishment दिया था, मैंने IPC, जब हम पढ़ रहे थे तब भी आपको बताया था, कि criminal conspiracy जो होती है, वो यह है कि अगर आपने कोई offense करने की conspiracy करी है, तो वो तो ठीक है अपने आपने एक substantive offense है, और उस case में आपको कोई act करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन अगर आपने कोई criminal conspiracy करी है, offense के अलावा कुछ और चीज करने की, कोई ऐसी चीज जो legal है, लेकिन आप उसको illegal तरीके से कर रहे है, इस चीज के criminal conspiracy, तो वहाँ पे mayor agreement जो है, वो अपका punishable नहीं होता, तो criminal conspiracy के ऐसे कुछ cases, जो कि दो साल से कम punishable offense के criminal conspiracy, यह बहुत serious नहीं है, और मैंने वहाँ भी बताया था, इसके cognizance के लिए, एक safe card दिया हुआ है, section 196 के subsection 2 में, तो वो safe card यहाँ दिया हुआ है, subsection 2 में आप देखिए, no court shall take cognizance of the offense of any criminal conspiracy, punishable under section 120B of IPC, other than a criminal conspiracy to commit an offense punishable with death imprisonment for life or regress imprisonment for a term of two years or upward, 2 साल या उससे ज्यादा के offense के criminal conspiracy तब तो ठीक है, बट उससे थाम अगर है, इससे कि इसमें आपको state government या DM की permission चाहिए, कहने का मतलब ठीक है, mayor agreement आपने बले ही punishable बना दिया, लेकिन इतने आराम से उसका cognizance नहीं होगा, क्योंकि आप खुद समझते हैं कि mayor agreement करना उतना बड़ा offense नहीं है, तो बस एक safe guard लगा दिया है कि इनका section लेने के बादा, आप cognizance ले सकते हैं, question वही है, again section important है, 197 बहुत जादा important section है इदर cognizance से related, this is very important, prosecution of judges and public servant, तो judges या public servant का भी prosecution बिना government की permission के नहीं होगा, is or was a judge or magistrate or a public servant not removable from his office saved by or with the sanction of the government is accused of any offense at least to have been committed by him, ये भी important है कि किस दौरान commit किया हो offense, while acting or purporting to act in the discharge of his official duty, no court shall take cognizance of such offense except with the previous sanction, अगर किसी public servant या judge ने कोई offense commit किया है, while discharging official duty, तो वह जिस भी government के अंडर आता है, वो public servant, अगर वो central government के अंडर आता है, तो central government की permission, अगर state government के अंडर आता है, तो state government की permission चाहिए, उस offense का cognizance लेने के पहले, ये sanction जरूरी है, central या state government का, बस ये ही important है इदर, इसके लावा इस पूरे section में, और कुछ important नहीं है, एक explanation दिया हुआ है, आप चाहें तो उसको भी mark कर सकते हैं, अब एडल्टरी तो offense रहा नहीं, बट बाइगेमी इस चिल देर, बाइगेमी हैं और दूसरे भी offenses हैं, वहाँ उस chapter में, तो उसका जो cognizance लिया जाएगा, अगरीवड परसन द्वारा ही complaint उसकी होनी चाहिए, subsection 1 में ही clearly ये बात लिखी है, अगरीवड वक्ति जो अगरीवड पर्टी जो अगरीवड पर्टी, जो अगरीवड वक्ति में है, जब तक वो complaint ना करें, जैसे कई बार ये question कुछ लोग पूछते हैं कि, उन्होंने अपनी colony में, अपने vicinity में देखा है, कि कोई person है, जो कि हिंदू है, जहां personal law में allowed नहीं है, polygamy है, अंकल ने दो शादियां करी हुई है, दो नो वाइफ रह रही हैं साथ में, तो उनका ये question होता है, कि ये bygamy क्यों नहीं है, अंकल को punishment क्यों नहीं मिल रहा है, यहां आपका subsection 1 में answer है, कि जो agreed bygamy, जो पहला वाला जो partner है, वो agreed person है, उसकी complaint होनी चाहिए, उसके द्वारा complaint करी जानी चाहिए, तब ही जाके उस offense का cognizance हो, और आपको इस बात से समस्या है, तो वो आपकी समस्या है, अगर उस वक्ति को problem नहीं है, तो cognizance नहीं लिया जाएगा, बाकि फिर provisor में दिया हुआ है, कि कुछ ऐसी circumstances है, जहां उस agreed वक्ति के अलावा, तूसरा वक्ति भी complaint कर सकता है, चीक, इसके बाद 198 अगें, section number बहुत important है, prosecution of offenses under section 498A of IPC, 498 आप जानते है, cruelty या harassment से related है IPC में, उसका भी cognizance कभ लिया जाएगा, जब aggrieved वक्ति कम्प्लेंट करे, या फिर यहां लिखा है, उसके relatives close जो है, इसमें father, mother, brother, sister, या paternal uncle, ये आजाते हैं, जो है जिसके अगेंस्ट 498 है कमिट हुआ, वो या फिर वाइफ के बहाफ पर, ये लोग भी कर सकते हैं, with the permission of court, section number basically, जादा important है दर, 198 B में भी section बहुत important है, हमने रेप के offenses, जो IPC में पढ़े, उसमें पढ़ा था 376 B, जहां husband rape कमिट करता है, wife के उपर during separation, तो इसका भी cognizance किसकी complaint पे लिया जाएगा, aggrieved wife की complaint पे लिया जाएगा, ये clearly 198 B में लिखा है, section number का question यहां से पूछा जाता है, generally, इसके बाद है 199 prosecution for defamation, now this is important, जो मैंने अभी आपको session court की, बात बताई है, session court generally cognizance नहीं लेता, but 192 में ऐसी situation दी हुई है, जहां court of session cognizance लेगा, तो देखिए सबसे पहले, subsection 1 देखने है इसका, no court shall take cognizance of an offense, punishable under chapter 21 of IPC, except upon a complaint made by, some person aggrieved by the offense, defamation की बात चल रही है, defamation का cognizance तभी लिया जाएगा, जब aggrieved वेक्ती इस बात की, complaint करेगा, तभी cognizance लिया जाएगा, इसके बाद जो, इसका subsection 2 है, this is very important, subsection 2 कहता है, कि अगर किसी public servant के, against defamation हुआ है, अगर किसी public servant, vice president, president, minister, इनके against अगर defamation हुआ है, तो यहां भी cognizance, उस वेक्ती की, complaint पे लिया जाएगा, sorry, public prosecutor की complaint पे लिया जाएगा, और इसका cognizance कौन लेगा, तो cognizance लेगा, court of session, यह दो बातें ध्यान रखियेगा, 199 subsection 2 की, अपन बात कर रहे हैं, 199 subsection 1 तो simply defamation की बात करता है, कि जिसके against defamation हुआ है, उसकी complaint पे, cognizance लिया जाएगा, लेकिन 199 subsection 2 कहता है, किसी government official, उसमें सब list दी हुई, आप देखेंगे, president, vice president, ministers, और कोई भी दूसरा, public servant, अगर उसके official discharge of duty में, उसका defamation किया गया है, तो इसकी complaint कौन करेगा, तो यह ध्यान रखियेगा, public prosecutor की complaint पे होगा, जो की writing में करी जाएगी, और इसका cognizance लेगा, court of session, हमने 193 में पढ़ा, कि court of session, as a court of original jurisdiction, cognizance नहीं लेता, लेकिन वहाँ यह भी लिखाता, कि अगर otherwise provided है, CRPC में तब लेगा, so that is that condition, है ना, कि यहाँ expressly provided है, कि इसका cognizance, जो है वो, court of session लेता है, तो यह बात आप ध्यान रखिएगा, काफी important provision है, अभी जब court of session का, trial का procedure अपन देखेंगे, वहाँ भी इससे connected provision है, और वो भी बहुत जादा important है, तो इसके बाद, इसका subsection 4 भी important है, कि यह जो complaint करी जाएगी, इसमें previous sanction होना चाहिए, state government का, central government का, जिसका भी वो public servant employee है, उस government का sanction भी होना चाहिए, इसके बाद, इसका subsection 5 बहुत important है, 199 का, कि यह जो defamation का, cognizance लिया जाना है, यह within 6 months लिया जाना है, complaint कितने दिन में होनी चाहिए, offense होने के बाद, 6 मिने के अंदर अगर complaint हुई है, तब ही cognizance लिया जाएगा, देखे, subsection 5 में लिखा है, no court of session, shall take cognizance of an offense, under subsection 2, unless the complaint is made, within 6 months from the date, on which the offense is at least to have been committed, जब offense कमेट हुआ है, उसके 6 मिने के अंदर, cognizance लिया जाना है, this is important, तो यह हुआ आपका एक chapter, जिसमें हमने यह देखा, कि cognizance लिने के लिए क्या के जरूर है, proceeding करने के लिए, क्या conditions नेसेसरी हैं, यह यह chapter था पूरा, अगला जो chapter है, that is chapter 15, complaints to magistrate, इसका थोड़ा सा overview समझ लेजे, तो आपको provision समझने में, मैंने आपको पहले भी बताया, कि जब भी कोई offense होता है, जब भी कोई offense commit होता है, उसकी information दी जानी है, तो किसको आप information देंगे, या तो आप police को दे सकते हैं, जाके, ठीक, police को आप information दे रहे हैं, तो उसमें देखा जाएगा, cognizable case की information है, non-cognizable की, पुलिस रपोर्ट सब्मिट करेगी, वो तो हो गया simple की, जब आप police के पास पहुँचे थे, इसके अलावा, अगर कोई agree with वेक्ती है, या कोई informant है, वो सीधे magistrate के पास जाता है, अपनी complaint लेके, अब देखिए, magistrate के साथ की, जो मैंने आपको बताया, दोनों मैंसे कुछ भी चीज हो सकती है, एक तो हो सकता है, कि magistrate को कोई वेक्ती, सिरफ एक information दे, कि साथ ऐसा ऐसा हुआ है, बस, और वो interested नहीं है, complaint करने में, या आगे proceed करने में, उसने बस information दी, और वो निकल लिया, तो ऐसा में जो cognizance लेगा, magistrate वो किसमें लेगा, तो वो लेगा, 190 सब सेक्षिन 1 के, C clause में, खुद की information पे, या कहीं और से, पुलिस के अलाबा कहीं से मिली information पे cognizance, लेकिन अगर मानली जो informant है, वो complaint लेके आया है, और वो खुद proceeding में participate करना चाहता है, in that case, it will be treated as a complaint case, और उसका procedure अपन अभी पढ़ने जा रहे हैं, और इसका जो cognizance लिया जाएगा, इस complaint पे जो cognizance लिया जाएगा, ये लिया जाएगा आपका section 190, subsection 1 clause पे, ये A में लिया जाएगा, complaint पे, जो 190 में clearly लिखा हुआ था, ठीक तो ये basic difference यहाँ पे होता है, कि सिर्फ information है, तो फिर वो cognizance अलग है, और ये है complaint case, अब जो हम procedure पढ़ने जा रहे हैं, देखिए, अगर आप police के पास गय थे information लेके, तो फिर police investigate करेगे, और वो पूरा procedure हम पिछली class में पढ़त चुके हैं, कि कैसे investigation होता है, कप police ठोड़ देती है, कब आगे बात बढ़ती है, 173 में report फाइल होती है, उसके बाद cognizance लेता है magistrate, complaint के case में क्या करेगा, तो simple सी चीज है, इस complaint बले case में, जो section 200 से start हो रहा है, इसको देखिए ज़रब, so chapter है आपका, complaint to magistrate section 200, examination of complainant, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है, कि magistrate का time इतना free नहीं है, तो complaint लेके, अगर कोई directly magistrate के पास जाता है, तो दोसों में वो examine भी करेगा, उसके बाद further process की तरफ जाएगा, जैकि ये cognizance लेना है या नहीं, वो तो प्राइम आफेसी case देखके, complaint की complaint देखके, magistrate decide करता है, अगर वो cognizance ले रहा है उस matter का, तो फिर वो examination करेगा, उस complaint का और witness का, जैसा की section 200 में दिया है, पुलिस रिपोर्ट पे अगर cognizance ले रहा है, तो 173 में जो report file हुई, थोड़ा सा इस difference को समझ लेना, 173 में जब report file हुई investigation के बाद, police के, magistrate के पास, अगर वहाँ cognizance ले रहा है, report देखेगा, charge sheet basically file होगी, उस charge sheet को देखके, magistrate को decide करना है, और अगर magistrate cognizance लेता है, तो अगला step क्या होगा, issue of process होगा, जो भी हम थोड़ी तेर में पढ़ेंगे, issue of process हो मानली, जब cognizance ले रहा है, अगर proceed करना है magistrate को, police ने investigation करके, report बना के भेज़ दी, तो logically पहला step magistrate का, या जो भी code trial करना है, इंक्वाइडी ट्राइल जो conduct करा रहा है, logical step यह होना चाहिए, कि भाईया accused को बलाईए पहले तुब, और accused को बलाने के लिए, आप क्या करेंगे, summon या witness, summon या warrant बेज़ेंगे, जो भी connected लोग है, जो जानकारी रख रहे हुं, उन सब को बुलाना पड़ेगा, बुलाने के लिए क्या करना पड़ेगा, summon या warrant भेजना पड़ेगा, इसी को हम कहते हैं, issue of process, तो यह होगा किस case में, जहां police report पे case हुआ है, अगर मालने चे complaint case है, सीधे वेक्ती informant magistrate के पास आया है complaint लेके, तो magistrate प्राइम अफेसी complaint देखेगा, और यह decide करेगा, मुझे cognizance लेना है या नहीं, और अगर पता कैसे चलेगा complaint case में, कि magistrate cognizance ले रहा है, अगर वो दोसों का examination कर रहा है, complaint को oath पे examine कर रहा है, मतलब cognizance ले लिया, और फिर यह सारा examination करने के बाद, एक power magistrate के पास 203 में आएगा, जिसमें वो इस complaint को चाहे, तो सारी चीज़ें देखने के बाद, dismiss भी कर सकता, और अगर dismiss नहीं करेगा, तो फिर बाकी procedure सेम होगा, फिर इस वा प्रोसेस से सारी कहानी, चालू होगी, अब देखिए ज़रा आप section 200, अगर magistrate टेकिंग कोगनिजन्स ओफिन ओफिन सान कम्पलेंट, अपन ओथ, तो कम्पलेंट को ओथ पर एक्जामिन करना है, और विटनेस को भी एक्जामिन करना है, दोनों को आपको एक्जामिन करना है, अगर विटनेस प्रेजन्ट है, तो उनको और कम्पलेंट तो होगे, तो कम्पलेंट को आपको ओथ पर एक्जामिन करना है, क्यों कि अब authenticity देखेंगे, आगे ठीक है, कॉपनेसंस हमने लिया, प्राइम आप वैसी, कम्पलेंट में दम लगी आपके, लेकिन आगे करना है, या आगे dismiss तो नहीं करना है, इस सब के लिए, ओथ पर एक्जामिन किया जाएगा, कम्पलेंट को, और इस इग्जामिनेशन का पूरा सब्स्टेंस लिखा जाएगा, और सब उस पर साइन करेंगे, इसका प्रवाइशो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री में यहां से भी थोड़े से टेक्निटल क्वेशन बनते हैं, कि कौन से वो लोग हैं, जो खुद कम्पलेंट लेकर अगर मजिस्टरेट के पास जाते हैं, तो वो कौन सी कंडिशन हैं, जहां मजिस्टरेट ओथ पे एक्जामिन नहीं करेगा कम्पलेंट को, उसके लिए प्रोवाइशो देखिये, यहां लिखा है, अगर राइटिं में कम्पलेंट करी गई है, तो इसकेस में ओथ पे एक्जामिन करने के जरूरत नहीं है, क्यों नहीं है, बाइट सिंपल सी बात है, कि अल्रेड़ी वो पब्लिक सर्वन्ट है, या कोट ने खुद कम्पलेंट करी है, तो ऑथेंटिसिटी पे ज्यादा डाउट नहीं है, इसलिए यहां ओथ पे एक्जामिन करने की जरूरत नहीं है, अभी हमने पड़ा इसके पहले प्रोविजन्स में, प्रिरेक्विजेट वाले चैप्टर में, कि अगर किसी पब्लिक सर्वन्ट की लॉफुल अथॉरिटी के अगेंस्ट ओफेंस हुआ है, या कोट से रिलेटेड कोई ओफेंस कमेट हुआ है, अगर स्पेसर्वन्ट की कम्प्लेंट पे या उस कोट की कम्प्लेंट पे, तो जब कोट या पब्लिक सर्वन्ट कम्प्लेंट लेके आएंगे, तो उनको ओथ पर एक्जामेन करने की जरूरत नहीं है, यह लिखा है इस प्रवाइशो में इसके बाद भी देखिए if the magistrate makes over the case for inquiry or trial to another magistrate under section 192 या फिर magistrate खुद नहीं कर रहे हैं inquiry trial वो cognizance लेके making over कर रहे हैं जो अभी अपने 192 में पढ़ा कि CGM empowered है making over के लिए अपने subordinate को दे सकते हैं कि जैम FC अगर especially empowered है CGM से तो case make over कर सकते हैं देखिए making over अगर आपको करनी है अगर आप दे रहे हैं किसी और को तो आपको complaint को ओध पर examiner करने की जरूरत नहीं है यहाँ पर भी logic है क्या logic है कि आप जिस magistrate को दे रहे हैं जिस subordinate को दे रहे हैं आप making over के बाद case जिसे inquiry trial कर दी है वो examiner करेगा और वो करे कर लेता है उसके बाद make over करता है case तो जिसके पास subsequently पहुँचा उसे फिर दुबारा ये काम करने की जरूरत नहीं है यह main इस proviso का सार है यहाँ से प्रीमे questions पूछे जाते हैं we should have clarity on these basic points इसके बाद देखिए provided further that if the magistrate makes over the case to another magistrate under 192 after examining the complainant and the witnesses the later magistrate need not re-examine वो ही जमना आपको बताया कि जहां making over हुई है उस magistrate को फिर दुबारा एक्जामिन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जिसने cognizance लिया उसने खुद एक्जामिन करके दिया है इसके बाद देखिए दोसो एक procedure by magistrate not competent to take cognizance of the case आगर मालनीचे आप complaint लेके किसी magistrate के पास बहुच गाए जिसका जि ऐसे केस में उस magistrate का की responsibility है कि वो सही जाएगे पहुचा है इसके बाद आईए जरा दोसवक्त हो अब जरा शांती से सुनिएगा यह जो 202 provision है इससे questions कुछ questions अच्छे टेकनिकल बनने की संभावना होती है और जहां तक मेरा experience है कि इसकी जो कुछ बाते हैं उसको समझने में थोड़ी सी problem होती है लोगों को तो थोड़ा सा अपन इसको देखेंगे अच्छे से कि यह provision बात क्या कर रहा है अब अगर कोई विटनेस मौजूद है उसके साथ उन विटनेस इसको भी और उसका सारा रिकॉर्ड बनाएगा अब आगे फुर्दर बढ़ना है मजिस्ट्रेट को अब आपने कंप्लेंट पर लिया लेकिन इतने से बात तो बनेगी अब आगे आप क्या चाहेंगे या तो आप चाहेंगे कि इंवस्टिगेशन करा दिया जाए या फिर आप फुद इंवस्टिगेशन करना चाहेंगे या आपने किसी सबॉडिनेट से इंवस्टिगेशन करने की ज़रूरत है या इंवस्टिगेशन करने की ज़रूरत है या इंवस्टिगेशन करने की ज़रूरत है या आपने देखा इस complaint वाली प्रोसीजर में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ complaint सीधे पहुचा complaint पड़ी cognizance ले लिया उसके बाद आपने ओध पर एक्जामिन कर लिया लेकिन अभी satisfaction हो उस चीज से related facts के बारे में जानकर ही ज़रूरी नहीं है अब अगर magistrate in complaint case में investigation order करते है तो वो investigation कि section के तहत है 202 के तहत है और चेप्टर 12 का investigation नहीं होगा यह ध्यान रखना और क्योंकि वो चेप्टर 12 का investigation नहीं होगा तो ऊधर के जो provision है वो applicable नहीं हो इस investigation पे section 160 applicable नहीं होगा कि police attendance require कर आएगी 161 162 यह सब यह अलग से पावर है इस पर्टिकुलर प्रोविजन में यह वह इन्वेस्टिकेशन नहीं है क्योंकि वह अलग इन्वेस्टिकेशन है जा पॉलिट पॉलिस रेपोर्ड बनाके भेजाएगी और उसके बाद असना कोईशन वहुत रेक्र हैं वह दिया है 202 में पहली चीज आप ये समझ यह कहां इन्वेस्टिकेशन करा सकते कहां कर and shall in case where the accused is residing at a place beyond the area in which he exercises his jurisdiction इस बात को समझना यह जो में और shall लिखा है यह किसली है तो यह जो मैं investigation की बात कर रहा ही कि magistrate को ढीड लगे तो issue of process postpone करके वो क्या कर सकता है या तो inquiry या investigation करा सकता है अभी issue of process ना करे तुरंट उसको postpone करे और पहले investigation या inquiry इसके लिए एक discretionary एक discretion बताया है एक जगे लिखा है में और एक लिखा है shall में लिखा है किसे भी case के लिए यह जो shall है और यह उन cases में है जहां accused magistrate के jurisdiction के बाहर रहता है जहां accused magistrate के jurisdiction के बाहर reside करता है अगर ऐसा complaint case है तो mandatory है उसके लिए shall लिखा है कि magistrate को investigation या inquiry कराना ही है यह बात जरूर समझी है आप यहां यह language समझने में थोड़ी problem होती है area in which he exercises the jurisdiction postpone the issue of process against the accused and either inquire into the case himself or direct an investigation to be made by a police officer or by such other person as he thanks but जरूर नहीं कि police officer से investigation करा है और यहां यह भी ध्यान रखियेगा दोसोदों में या तो police officer से investigate करा सकता है magistrate या किसी दूसरे परसं से भी investigation करा है मेरे कहला बात समझ गए कि issue of process को postpone करना कहां mandatory है issue of process को postpone करके inquiry या investigation या तो आप खुद inquiry करिये या फिर investigation कराईए यह कराना जरूरी कहां है जहां और बाकि जहां आपके एरिया में रहता है वहां आपके लिए discretion है आप चाहें तो यह issue of process postpone करके inquiry investigation कराएं चाहें तो ना कराएं दोनों option है आपके पास ठीक तो यह है आपका subsection 1 अब इसके बाद further provisors हैं जो कुछ और बातें कहते हैं इनको भी जारा ध्यान से सुनियेगा provided that no such direction for investigation shall be made अब एक condition और लगा दी कि हमने अभी तो बोला कि issue of process आप postpone करके inquiry करा सकते हैं या investigation अब यह जो प्रवाइश हो यह कह रहा है कि वो cases बता रहा है जहां आप investigation नहीं करा सकते यह कौन सी cases है तो यह देखिए where it appears to the magistrate that the offense complained of is tribal exclusively by the court of session अगर वो matter exclusively tribal है by court of session भाई cognizance तो magistrate ही लेगा यह आपन ने पहले ही देख लिए 193 में भी clearly लिखा है कि as a court of original jurisdiction court of session cognizance नहीं लेता लेना तो magistrate को यह माली जे complaint आई है court case भाले ही exclusively tribal by court of session है तो ठीक है trial court of session करेगा लेकिन फॉक्रिस तो हम लेंगे न उस case के लिए हैं लिखा है कि जहां matter exclusively tribal by court of session हो वहाँ investigation order आप नहीं करेंगे ठीक भी देखिए where the complaint has not been made by a court unless the complainant and the witnesses present if any have been examined on oath under section 200 इस सवाले B point को जरा समझेगा अगर आप बगले पांच मिनट मेरी तीन मिनट दो तीन मिनट आप अगले मेरी बात धान से सुनेंगे तो यह सवाल पूछा जाता है कि 202 में कहां investigation order नहीं कर सकता magistrate तो अब अगर आपने बहुत तेजी में यह सब पड़ा है तो आपने याद किया होगा जैसे अभी भाई साब कहा रहे थे कि बहुत slow पड़ा रहे हैं तो उसका परपस है ताकि चीज समझ में भी आई है याद ही ना हो जाए खेर सबका अपना opinion है यहां देखिए कि यह जो भी पॉइंट आपसे कहना चाहरे है एक तो matter exclusively tribal by court of session है वहां आप investigation order नहीं करेंगे दूसरा लिखा है where the complaint has not been made by a court court ने complaint नहीं करी दूसरे लोग court के अलावा कौन-कौन complaint करता है जरा समझ ना एक कोई प्राइवेट इंडिविज्वल कंप्लेंड क या फिर court तेन लोग करते हैं अगर जब 200 का प्रोवाईशो पड़ा तो हमने देखा oath पे examine करने की जरूरत किसको नहीं है आपको इन दोनों को आपको oath पे examine करने की जरूरत नहीं है private individual को आप करेंगे अगर वो public servant है court लेके आया है complaint तो oath पे examine करने की जरूरत नहीं है अब ज servant या private individual तो आप तब तक investigation order नहीं करेंगे जब तक इनको oath पे examine नहीं कर लेंगे आप तब तक investigation order नहीं कर सकते issue of process को postpone करके जब तक आप section 200 में इनको oath पे examine ना कर लें तो जो public servant को हमने immune कर दिया था प्रोवाईजों में उसको भी oath पे इसका तो हमेशा ही होना है इसका तो anyways ह होना है तो इसको तो हटाई दो यह तो घरीब जखती है लेकिन यह जो public servant है यह फस जाता है मामलाइद है यहां पर clearly लिखा हुआ है B में कि अगर आप इसको oath पे examine नहीं करना तो आप इस case में investigation order नहीं कर सकते तो अगर investigation order करना है magistrate को issue of process को postpone करके in that case oath पे examine करना पड़ेग तभी आप investigation order करेंगे otherwise that's the crux of this 200 का proviso read with section 202 subsection 1 clause B अब यह सब कुछ technicalities है जिनके करन वाइप प्री के एक सवाल नहीं बना तो दो नंबर से प्री रुख गया तिन नंबर से प्री रुख गया इसलिए इस crash course को थोड़ा सा detailed बनाया गया है I hope you understand the purpose of this कि वह जो दो नंबर से प्री रुख रहा है और आप महले में जवर जस्ती की इच्छद बटोर रहा हैं कि भाईया आया दीदी तो बस बहुती कम नंबर से रुख एंवो सिरफ संतना है बेटा उसे कुछ भाला नहीं होना है इस बार हमको वह दो नंबर भी निकाल के आना ह इस बहर हमको means में बैठना ही है, that's the purpose, छेकर, अब आई ये subsection 2 पे, in an inquiry under subsection 1, the magistrate may, if he thinks fit, take evidence of witness on, oath provided that, if it appears to the magistrate that the offense complaint of his tribal exclusively by the court of session, he shall call upon the complainant to produce all his witnesses and examine them in oath, अब ये भी है कि जो witnesses है, उनके evidences भी oath पे लिये जा सकते हैं, ये subsection 2 कहता है, और subsection 2 ये भी कहता है, if the matter is exclusively tribal by court of session, वहाँ तो mandatory है, compliment को भी बुलाओ, और सारे witness भी बुलाओ, और उनको mandatorily oath पे examine करना है आपको, subsection 3 बताता है, जैसा मैंने कहा, कि investigation जो है, वो या तो police से कराया जा सकता है, किसी दूसरे वेक्ती से भी कराया जा सकता है, तो जब किसी दूसरे वेक्ती से कराया गया तो उसके पास सारे power होंगे, इंवेस्टिकेशन के accept arrest, यह सबसेक्शन 3 बताता है, बहुत important नहीं है, दोसो तीन बहुत ज़्यादा important है इसके बाद, दोसो तीन बात करता है, अब यह जो investigation या inquiry आपने करा लिया न, issue of process postpone करके, यहाँ आपके पास अधिकार है, उसके बाद आपको लगता है, कि यार बक So, 203 देखिए, if after considering the statements on oath, if any of the complainant of the witness and the result of the inquiry or investigation, if any under section 202, the magistrate is of opinion that there is no sufficient ground for proceeding, he shall dismiss the complaint, and in every such case, he shall briefly record his reasons for so doing, आपने जब को ले चुके है, मैंने कहा है, जैसी complaint है, प्राइम अफेसी देखके को अगनिसंस अगर आपने ले लिया है, तो आप section 200 का examination करेंगे, complainant का और witness का, वो examination करने के बाद ही आपको लगया कि complaint में कोई दम नहीं है, आगे investigation inquiries दो छोड़िये, कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो भी आप 203 में complaint dismiss कर सकते हैं, या फिर आपने issue of process postpone किया है, और inquiry या investigation कराया है, उस inquiry या investigation के बाद आपको लगता है कि complaint में आगे बढ़ने लायक नहीं है, त भी आप complaint 200, 3 में dismiss कर सकते हैं, so that is 203, which is very very important, बहुत जादा important है 203 में, इसके बाद आजाईए, chapter 16 की तरफ, commencement of proceedings before magistrate, अब देखिए भाई, हमने अभी recently क्या क्या क्या, देखो, मैं बढ़ना, CRPC में आपको provision याद करने में, या literal meaning derive करने में, बहुत ज़दा समस्या नहीं है, समस्या उस connection को दिमाद में बिठाने में, यह चल किया रहा, किदर से कहा complaint आ गई, कहा conditions आ गई, to initiate proceedings, or to start with proceedings, इस connection को थोड़ा आप समझ लोगे, तो यह subject आपके लिए काफी easy हो जाएगा, और इसलिए मैं आपको recommend किया था, कि एक already video इस channel पर पढ़ा हुआ है, कि CRPC पढ़ने उस पूरी कहानी में हमारी, यह जानना बहुत ज़रूरी है, तो अभी हमने देखा कि requisites क्या क्या है सबसे पहले एक chapter में, कि भाई, cognizance की requirements क्या क्या है, जिसकी complaint पर गई, वो सब देखा, उसके बाद हमने section 200 से 203 तक यह देखा, कि complaint case कैसे initiate होगा, अब हम आ रहे हैं chapter 16, commencement of proceedings before magistrate, magistrate के सामने proceeding चालू कैसे होगी, अब वो चाहे cognizance police report पे लिया गया हो, चाहे cognizance complaint पे लिया गया हो, कैसे भी cognizance लिया गया हो, अब आपने cognizance तो ले लिया, अब आप करोगे क्या, cognizance लेने के बाद, तो उसके लिए आगे यह दिया गया है, कि cognizance लेने के बाद आ करना क्या है तो उसके लिए लिखा है 204 में issue of process करना है अभी ट्राइल चालू नहीं होई है यह सब inquiry का कारेकरम चलेगा अभी मैं expressly ट्राइल पर होंगा तो आपको वो distinction बताऊंगा कि कहा inquiry खतम होती है और कहां ट्राइल चालू होती है तो 204 है issue of process जैसा मैंने आपको बताया कि हमें बहुत natural सी बात है जब आप cognizance ले रहा है आपको प्रसीड करना है तो आप accused को और बाकी विटनेस को बुलाएंगे कोट में यह वो ही है issue of process so सबसे पहले subsection 1 में देखिए if in the opinion of a magistrate taking cognizance of an offense there is sufficient ground for proceeding अगर लगता है cognizance लेने के बाद की sufficient ground है प्रसीड करने के and the case appears to be for a a summon case he shall issue his summons for the attendance of the accused अगर summon case है तो accused को summon भेच के बलवाएंगे आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं और warrant case के बीच क्या difference तो summon case आपको पता है दो साल तक punishable उसके उपर warrant चीक तो summon case अगर है तो accused को summon बेच के बुलाना है और अगर warrant case है तो warrant या summon दोनों में से कुछ भी बेच के आप बुला सकते है बी में लिखा है अब warrant case ही में issue a warrant or if he thinks but a summons for causing the accused to be brought or to appear at a certain time before sir such magistrate तो basically issue of process म क्या है अब क्यूस को बुलाना है तो कि अब आगे का खारकरम चालू करना है हमने बाकी कर लिया पूलिस रपोर्ट आगे है कोगनिजन से ले लिया है या कंप्लेंट के बिसस पे कोगनिजन से ले लिया है नाव वी हाफ तो मूव फर्दर साब सेक्शन टू से प्री के question आ जब तक prosecution witness की list file नहीं होगी issue of process नहीं होगा this is very important question इसके बाद देखिए subsection 4 सीदे when by any law for the time being enforced any process fee और other fee are payable no process shall be issued until the fees are paid जब अगर कोई fees prescribed है उस case के लिए तो आपको वो fees भी पे करनी है उसके बाद issue of process होगा ये प्री का question बनता है कि issue of process के पहले क्या-क्या condition fulfill होनी चाहिए तो prosecution witness की list file होनी चाहिए और अगर कोई fees required है तो वो pay होनी चाहिए उसके बाद ही issue of process होगा accused को बुलाया जाएगा ये होगा आपका further proceeding आगे बढ़ाने की कहानी issue of process अब इसी से related कुछ provision है इस chapter में जैसे आप 205 देखिए magistrate में dispense with personal attendance of accused हम कर के आ रहे है issue of process में basically accused को अपने स dispense भी कर सकता है चोड़ सकता है चोड़ सकता है चोड़ मताओ pleader भेज़ दू ये कहानी आधियर दी होई है तो 205 में देखिए whenever a magistrate issues a summons he may if he sees reason so to dispense with the personal attendance of the accused and permit him to appear by his pleader अगर magistrate को लगता है कि जरुरत नहीं accused को personally बोला ले की तो उसकी attendance dispense करके pleader को आप भेज सकते है ये permission दे सकता है magistrate 205 में subsection 2 कहता है but the magistrate inquiring into or trying the case में in his discretion at any stage of the proceeding directly personal attendance of the accused अगर माननी के पहले dispense भी कर दी है आपके attendance बाद में लेकिन magistrate को लगता है कि नहीं बुलाना है accused को तो बुला भी सकते है 205 basically discretion है आप चाहें तो accused की presence को dispense करके pleader की presence sufficient मान सकते है इसके बाद देखिए 206 बहुत ज़्यादा important है for problems 206 बाद करता है special summons in cases of petty offenses इसका subsection 1 जारा समझ लीजिए petty offenses की बाद चल रही है कि petty offenses के case में आपकी personal attendance भी required नहीं है pleader को भी भेजने की ज़रुरत नहीं है petty offense होते क्या है पहले यह समझ लीजिए उसके बाद इस procedure पर आते हैं तो petty offenses के लिए आपको आना पड़ेगा subsection 2 पे इस section के 206 के subsection 2 को ज़रा देखिए for the purposes of this section petty offenses means यह भी important question है प्रीका petty offenses means any offense punishable only with fine not exceeding 1000 rupees but does not include any offense so punishable under the motor vehicle act कोई भी ऐस offense जो सिर्फ fine से punishable है और fine भी कितना 1000 रुपे तक का so वो offense जो fine से punishable है up to 1000 rupees वो petty offense माना जाएगा for the purpose of 206 और ऐसे petty offense के case में ना तो मतब court चाहे तो presence dispense कर सकता है व्यक्ति की वो चाहे तो यह option देदे accused को कि ना तो खोद आओ न प्लीडर भेजो आप तो guilty plead कर लो कि हाँ हमने offense commit किया है Summon में यह लिखके दे दिया जाता है जो summons बेज़े जाती है इस case में उसमें लिखके दे दिया जाता है कि आपके उपर अगर आप guilty plead करते हैं तो सीधे fine विजवा दीजिए ना आपको आने की जरुवत है ना pleader को किसी का समय खराब नहीं करेंगे आप तो पैसे विजवादो बस यह यह fine से परिशे बाले और इतना हमने petty offense declare कर सकते हैं not only this इसके अलावा यह भी सवाल प्री में पूछा जाता है तो subsection 3 देखिए the state government made by notification specially in power any magistrate to exercise the powers comfort by subsection 1 in relation to any offense underline कर लिजे which is compoundable under section 320 or any offense punishable with imprisonment for a term not exceeding 3 months this is very important this को underline कर लिजे कोई ऐसा offense जो compoundable है 320 में या फिर जो punishable है 3 months तक imprisonment से और with fine और with both where the magistrate is of opinion that having regard to the facts and circumstances of the case the imposition of fine only would meet the ends of justice अगर इस तरीके का कोई offense है जो की compoundable है या मान लिजे 3 मेन तक imprisonment से punishable है और magistrate को लगता है कि fine लेने से इसमें काम बन जाएगा तो वो भी petty offense बना के मान के ऐसी summons भेज सकते हैं जिसमें सीधे fine बुलवा लिया जाए अक्यूस से उसे बुलाने की जरूरत नहीं है that is 206 which is very very important इसके बाद आईए 207 पे supply to the accused of copy of police report and other documents आप देखे वाई प्रसेडिंग में आगे बढ़ेंगे तो अब विसी बात है कि accused को सारे document supply आपको करवाने पढ़ेंगे so 207 जो बात करता है वो है in any case where the proceedings has been instituted on a police report, police report पेगर case institute हुआ है 173 में police report file हुई है उसके बाद magistrate ने cognizance लिया है और proceeding आगे बढ़े बढ़ेंगे ऐसे में 207 applicable है magistrate क्या करना है magistrate को FIR की copy 161 में जो statement लिये पुलिस ने उसकी copy plus 173 में जो report file हुई है इन सब की copies दिलवानी है किसको accused को यह लिखा है list of documents आप देंगे बहुत ज्यादा important नहीं है section number important है कि जहां police report पे case file हुआ है documents accused को दिलवाय जाते है that is 207 ठीक इसके बाद देखिए 208 supply of copies of statements and documents to accused in other cases tribal by court of session अब इसके अलावा वो offenses जो tribal by court of session है cognizance to magistrate ने लिया है लेकिन tribal by court of session है तो यह जो छोटा मोटा काम है यह magistrate करवा के देंगे पहले court of session सीधे main proceeding चालू करेगा यह document document furnish कराने का magistrate करेंगे इस दर लिख हुआ हुआ है where in a case instituted otherwise then on a police report it appears to the magistrate issuing process under section 204 that the offense is tribal exclusively by the court of session the magistrate shall without delay furnished to the accused free of cost a copy of each of the following अगर complaint case है तो 202 में जो examination हुआ वो 200 में जो examination हुआ complaint or witness का वो document की copy 202 जो inquiry वागेरा कराई गई है या investigation 164 का कोई statement लिएगा यह सारे document submit कराना है यह की copy accused को मेलना चाहिए तो उसको भी अपना defense तैयार करना है तो उसके पास यह सारे documents पहले से होने चाहिए जिसके basis पे basically accused अपना defense तैयार करेगा तो यह है 207 और 208 free of cost दिलवानी है accused को यह magistrate की responsibility है इसके बाद 209 बहुत जादा important है commitment of case to court of session when offense is tribal exclusively by it यह बहुत important है जैसे हमने 193 पढ़ा था कि court of session cognizance नहीं लेता as a court of original jurisdiction magistrate cognizance लेके commit करेंगे तब आगे proceed करेगा court of session वो committal 209 में दिया हुआ है when in a case instituted on a police report or otherwise the accused appears as is brought before the magistrate and it appears to the magistrate that the offense is tribal exclusively by the court of session we shall commit after complying the provisions of section 207 or 8 as the case may be the case to the court of session तो 207-208 जो भी applicable है वो comply करने के बाद आप committal करेंगे court of session के पास इसमें बच जानने वाली जो बात है वो यह है इसका जो D clause है वो देख लीजे notify the public prosecutor for the commitment of the case to the court of session magistrate जब committal कर देंगे court of session के पास भेज देंगे case cognizance लेने के बाद documents की copy accused को furnish कराने के बाद जब court of session के पास कहुचेगा case committed हो जाएगा तो public prosecutor को भी inform किया जाएगा इस बात के लिए ठीक इसके बाद 210 के आईए this is again very important procedure to be followed when there is complaint case and police investigation in respect of the same offense देखिए 210 में आपको समझा देता है हो क्या रहा है कि एक offense commit हुआ उस offense में complaint आई magistrate के पास और magistrate ने अपनी proceedings चालू कर दी complaint के basis पे जो हमने पढ़ा section 200 से 203 तक जो हमने पढ़ा वो कारेकरम चालू हो गया magistrate ने complaint case की तरह उसको करना चालू कर दिया अब इन बिट्वीन पता चलता है कि भाईया पुलिस ने भी खॉपनेजन से ले रखा इस case का और वो भी investigation कर रहे हैं इन दाट केस magistrate क्या करेगा अपनी जो proceeding है वो जो complaint proceeding कर रहा है उसको वह वहीं पर रोक देगा और पुलिस जो investigation कर रही है उसको बुलाएगा उसकी report बुलवाएगा और उसके बाद अगर वो same offense से related investigation है जिसका यहाँ complaint case चल रहा है अगर वो same offense से related investigation police का है तो फिर magistrate उस investigation के basis पे दोनों cases को merge करके आगे बढ़ेगा as if the case is instituted on a police report अगर police ने भी investigation किया है magistrate ने भी complaint case की तरह है तो complaint case को postpone करके magistrate बुलवाएगा देखेगा आगर same है दोनों को merge करके कैसे treat करेगा आगे as if the case was instituted on police report that is important about 210 इसके बाद आते हैं अगले chapter की तरफ तो यह normal चीज है थी कैसे proceedings start होंगी magistrate के सामने proceedings comments कैसे होती है तो आपने देखा issue of process है attendance dispense करने से related चीज़े हैं अगर investigation या और complaint दोनों साथ साँ चल रहे हैं तो क्या होगा वो आपके 210 ने बता दिया magistrate ने cognizance लिया लेकिन exclusively tribal by port of session है तो वहां transfer कर दिया जाएगा कमिटल हो जाएगा case का 209 के तहर तो यह basic चार्ज है accused को जब भी आप ट्राइल करेंगे अभी जब आगे अपन process पर जाएंगे accused की ट्राइल होगी आप देखिए इसमें पूरा एक fair process चल रहा है कि भाई आपने जो examination किया जो F.I.R. सबकी copy हमने दिलवाई accused को so that he can also prepare his defense उसको समानिया वारंट भेज के पहले तो हमने बुलवाया इशू अपना defense ले पाएगा अगर accused को यह पता ही नहीं कि उसकी गलती क्या है तो वह गरीब क्या अपना defense करेगा जैसे एक husband के साथ जो होता है कि उसे पता ही नहीं होता उसकी भाईब को समस्या क्या है तो ऐसे में वह husband गरीब क्या ही solution करे रहा है क्या ही अपने आपको defender justify करेगा पहले पता तो हो भाई कि समस्या क्या है आप court wife तो है नहीं जो बताएगी नहीं court तो court है इसलिए वह बहुत तरीके से समझाता है कि क्या समस्या आपने क्या गुना किया है जिसके लिए आपको यहां लाया गया और जिसके लिए आपके ऊपर यह चल रही है और जिसमें आपको अपना defense present करना यह पूरा परपस है चार्जस को frame करने का और उन्हें properly explain करने का कि जिसके अगेंस्ट आप proceed कर रहे है उस गरीब को पता तो हो कि उसमें करा क्या है अब देखिए अलग अलग पार्ट में डिवाइड है यह चैप्टर जैसा आप देख पा रहे हैं 211 के उपर लिखा है ए पार फॉर्म आफ चार्जस उसके बाइद बी पार आप देखिए 218 के उपर लिखा हुआ है जोइंडर ऑफ चार्जस को जोइन किया जा सकता है उसक चीज आएंगी क्या कंटेंट होता है किस तरीके से चार्जस फ्रेम करने तो बहुत सिंपल है 211 पढ़ने की भी जरूरत नहीं से सेक्शन नंबर का क्वेशन आता है कंटेंट ऑफ चार्ज के सेक्शन में दिया है तो अब बात है चार्ज में किसी ऑफेंस में उस पर्टिक चार्जस फ्रेम करने के बाद उस अक्ट्यूस से पूछा जाता है अगर वो गिल्टी प्लीट करता है तो देर में भी कन्वेक्शन और नहीं तो फिर आगे प्रोसेस बढ़ेगा तो यह बहुत इंपॉर्टन स्टेज है और यह बहुत इंपॉर्टन एस्पेक्ट का क्यों उस वक्ति को पता होना चाहिए कि किस चीज़ के अगेंस्ट उसको अपने आपको डिफेंड करना है तो इस तरीके का अगर कोई उफेंस है तो वो नाम लिखी है वो section लिखना है उसमें किस law के तहते उस law का नाम लिखना है इस तरीके से वो पूरा यह content के बारे में बताया ज्यादा प्री के लिए इंपॉर्टन नहीं है बस इत्ती बात ध्याम रखिएगा 211 में content लिखना है फिर आपको चार्जिस में यह भी बताना पड़ेगा किस की अगेंस्ट आपने offense कमिट किया किस जगे पे करा किते बजे करा यह सारी बात में आप 202 में बताएंगे किस ताहीं पे आपने कमिट किया क्योंकि वैप बेसिक परपस क्या है उस घरीब को जिसको पुलिस अक्यूस बना के लाई है पकड़ के लाए है उसको बताना है कि तुम्हें क्यों लाया गया है किस पूरा प्रपरल्य में चाहि अब आपने offense का नाम बता दिया, किसके against commit किया, वो बता दिया, किस जगह पे किया, वो भी बता दिया, वाट कुछ ऐसे offense होते हैं, जिसमें manner भी बताना पड़ेगा, क्या आपने आपने बंदे को डिसीव किया है, कहां ये allegation है, कि आपने कोई ऐसी information communicate करी है, जिससे deception caused हुआ ह वो समझाना भी पड़ेगा, manner भी explain करना पड़ेगा, तो nature of offense अगर ऐसा है, तो उसमें manner भी लिखा जाएगा, चार्ज में, बेसिकली आप ये बात समझिए, हर वो चीज इंक्लूडिड होनी चाहिए, चार्ज में, जो ज़रूरी है, किसी भी व्यक्ति को ये समझने के है, कि उसके against, क्या allegations लगे है, that is the basic purpose behind all this, 214 बहुत important नहीं है, language की बात करता है, कि जो word यूज हो रहा है, उसको उस context में, जो उस law में दिया है, उसके according की words आप use करिये, basic purpose समझ लीजे इन सब का, तो 211 से 214 तक का basic purpose यह है, इस तरीके से आपको charges frame करने है, कि उस accused को समझ में कि किसलिए उसे यहां लाया गया है, accused बना के, इसके बाद 215 बहुत ज़्यादा important है, प्री में अगर charges से ज़्यादा chances है आने के, तो वो 215 से है, effect of error, एक तो 211 important है इदर, content of charge, उसके बाद 215 effect, और उसके बाद 216 बहुत ही ज़्यादा important है, alteration of charges, देखिए, 215 को समझते है क्या है, effect of error, मालने चे चार्ज फ्रेमिंग में कोई error हो गया, इंकल है, चार्ज फ्रेम हो गया, तो क्या इस बैसे पर पूरी ट्राइल विशेट हो जाएगी, so the answer is no, section 215 कहता है, no error in stating either the offense or the particulars required to be stated in the charge and no omission to state the offense or those particulars shall be regarded at any stage of the case as material, कोई भी error हो जाए चार्ज में, वो जब तक material नहीं होगा, तब तक उसका कोई impact नहीं होगा, जब तक आगे पढ़िये कामा के बाद, unless the accused was in fact misled by such error or omission and it has occasioned a failure of justice, charges में अगर कोई error हो गया है, charges फ्रेम करने में, तो वो error material तभी होगा, वो substantive तभी माना जाएगा, जब उस error की वजह से accused mislead होगा है and there was a consequential failure of justice, accused mislead होना चाहिए, उस गलत framing of charges की वजह से और failure of justice होना चाहिए, तभी उसका कोई substantive effect है, otherwise error का कोई effect नहीं है, इसमें सारे illustration आप पढ़ेंगे, तो you'll get it, जो question आता है वो D और E से आता है, बहुत ज़्यादा important है, कई state के problems में questions आया है, जो illustration D और E है, so सारा D देखिए, A is charged with the murder of Khud on 21st January, in fact the murdered person name was Heather Bukh and the date of the murder was 20th January 1882, A was never charged with any murder but one and had heard the inquiry before the magistrate which referred exclusively to the case of Heather Bukh, the court may have inferred from these facts that A was not mislead and that the error in the charge was immaterial, जहाँ पे misleading impact नहीं, error का, वहाँ कोई समस्या नहीं, इस illustration से expressly questions आये है, इसलिए उसको मैं, आपको बता रहा हूँ, इसमें हुआ क्या है, कि एक व्यक्ति ने actually, जिस व्यक्ति का murder किया है, उसका नाम है Heather Bukh, Heather Bukh का actually murder हुआ है, और date of murder जो यहाँ illustration में दी हुई है, that is 28th January, 20th January को murder हुआ है, Heather Bukh का हुआ है, that is the fact, that's true, लेकिन हुआ क्या है, court ने charge किसके लिए कर दि इस चार्ज विद्धी murder of खुदा बख्ष on 21st January, चार्ज क्या बन गया है, चार्ज बन गया है, खुदा बख्ष का, कि आपने खुदा बख्ष का murder किया है, और किस दिन किया है, 21st of January को किया है, यह चार्ज actually बन गया है, अब अगर circumstances यह हैं, कि वो जो accused है, उसने आज तक ज inquiry हुई है, magistrate के under those accused पे, वो इसी murder की हुई थी, हैदर बख्ष, यह actually murder उसने किया, इसी की inquiry हुई थी, इसी का सब कुछ चला था, लेकिन चार्ज प्रेमिंग में लिखा गया, खुदा बख्ष लिखा गया, और 20 की जगा, 21st, तो इस और कोई case नहीं है, और कोई proceeding उसके against हु इसी लिए इस error का कोई substantial impact नहीं होगा, फ्रोसीडिंग पे, लेकिन substantial impact कहा होगा, वो अगले illustration में बताया है, email, A was charged with murder, with murdering Heather Bucks and 20th January, अब देखिए, charge देख लितने हैं पहले कि charge क्या लगा है इस illustration में, तो charge लगा है कि आपने Heather Bucks को मारा है, किस दिन मारा है, 20th January को आपने Heather Bucks को मारा है, A is charged with murder, with murdering Heather Bucks on 20th January and Khuda Bucks, who tried to arrest him for that mother on 21st January, दोनों charges है, Heather Bucks को 20 को मारने के और दो मारा है इसने, Khuda Bucks को 21 तारिक को मारा है, जब वो उसको arrest करने की कुशिश कर रहा है, Khuda Bucks arrest करने गया, तो उसको भी मार गया, ये charges frame हुए है, फिर आगे लिखा है, when charged for the murder of Heather Bucks, he was tried for the murder of Khuda Bucks, जब charge लगे थे Heather Bucks वाले, उस समय उसके trial किस पे चल गई, Khuda Bucks वाली trial चल गई, दोनों murder उसने actually करे हैं, लेकिन जब Heather Bucks वाले जो charges है, जो कहा गया था कि तुमने Heather Bucks को मारा है 20 जनवरी को, charges ये लगा है, और trial कौनसी conduct हो गई, Khuda Bucks वाली, अब आप बताईए वो जो accused है, इस trial में जब वो आया था, वो अपना defense के सहसाब से तयार करके आया होगा, वो तो अपना defense इसके हिसाब से लेके आया था, क्योंकि charges तो ये थे ना, Heather Bucks को मारा है 20 जनवरी को, उसके charges लगे थे, तो भाई, उसने जो witness evidence लाया होगा, वो इसके हिसाब से, और अगला दिया हुआ है, कि इसकी जब trial होनी थी, charges इसके लगे थे, और trial उनने इसके कर दी, खुदा बक्षवाली, तो यहाँ mislead होने का पूरी संभावना है, और यहाँ यह माला जाएगा कि mislead हुआ है, and the error was material, I hope you got this, इस illustration से पहले कई बार questions उचे गए हैं, इसके बाद अगला provision, that is 216, court may alter charges, court चाहे तो, charges कभी भी alter कर सकता है, section number का question आता है, alteration of charge किस section में दिया है, इसके अलावा सवाल, पूछा जाता है कि किस stage पे charges alter हो सकते हैं, तो देखें, यहाँ लिखा है, subsection 1 में, any court may alter or add to any charge at any time before judgment is pronounced, judgment pronounce होने के पहले, कभी भी charges alter हो सकते हैं, या add किये इसके बाद आगे के जो subsections हैं, वो यह बताते हैं, कि अगर माल लिजिए, alteration या addition हुआ है, charges का, और अगर court का ये opinion है, कि इस alteration या addition होने की वज़े से, accused prejudice होगा, तो proceeding postpone कर दी जाएंगी, या नई proceeding start कर दी जाएंगी, fresh, ठीक, वो depend करेगा, court यह देखेगा, कि accused इससे prejudice तो इसको खड़ा किया गया है, ताकि वो अपना defense walk properly कर पाएं, अब आपने बाद में किसी stage पर जाके alter कर दी है, charges है, नए add कर दी है, और उससे यह लगता है कि accused prejudice होगा, तो उसको chance देना है, दोबारा अपनी बात रखने का, that is the basic conclusion of this section, ठीक, प्री के लिए वो दो question जादा important है section number और किस stage पर alteration हो सकता है, 217, recall of witnesses when charge alter, जब भी आप charge alter करेंगे, तो parties को मौका देना है, अपने witnesses को दुबारा बुलाने का, या नए witnesses call करने का, यह 270 कहता है, बहुत ही natural सी बात है, आप अपने prudence से भी यह बात समझ सकते हैं, कि अगर charges बदल दिये गए हैं, नए लगा द सकते हैं, इसके बाद इसका B part भी बहुत important है, joinder of charges, अब यह joinder of charges है, basically बात यह होगी कि कब अलग-अलग charges join करके साथ में trial चला दिया जाए, सबसे पहले आप ज़रा general provision पढ़िए 218, तो आपके आगे की कहानी समझ में अच्छे से आईगी, 218 कहता हो, separate charges for distinct offenses, for every distinct offense of which any person is accused, there shall be a separate charge, and every such charge shall be tried separately, 218 जो एक general rule बताता है, वो कहता है कि हर offense का, एक separate charge होगा, और हर charge की जो trial है, वो भी separate होनी है, तो हर offense का separate charge और उसकी separate trial, यह तो general rule है, इसके exceptions हांके बहुत सारे दिया है, इसे में प्रवाइजो देखे, provided that, where the accused person by an application writing so desires, and the magistrate is of the opinion that such person is not likely to be purchased, thereby the magistrate may try together, all or any number of the charges frame against such person, अब general rule तो यह है, कि हर offense के लिए separate charge और separate trial, लेकिन प्रवाइजो में यह बात बता दी गई है, कि अगर कोई person desire करता है, कोई चाहता है कि उसके against जो भी charges है, उसके उनको trial एक साथ कर दिया जाए, उनकी trial मान लिजे एक वक्ति के against multiple charges है, मुझ आता है कि सब single trial में हो जाए, तो यह करा जा सकता है, magistrate अलाओ कर सकता है, वो application देगा accused में, magistrate चाहे तो कर सकता है, अब देखें कहां-कहां generally यह चीज होती है, आगे दिया हुए, जैसा कि subsection 2 भी इसका कहता है, यहां separately यह बात बताई गई है, कि कहां आप single trial लेने के लिए है, आपके पास right है, जहां आप multiple charges को combine करा के single trial करवा सकते हैं, यह देखें 219, three offenses of same kind within year may be charged together, where a person is accused of more offenses than one of the same kind committed within the space of 12 months, from the first to the last of such offense, whether in respect of the same person or not, he may be charged with and tried at one trial for any number of them not exceeding three, एक वेक्ती ने अगर अलग-अलग लोगों के against B, same kind का offense commit किया है, 219 का subsection 1 किसकी बात करता है, कब आपको combined trial का मौका मिल जाएगा, 219 subsection 1, same kind, एक जैसे offense, अगर पिछले 12 मेने में आपने कोई तीन, आप combine करा जग सकते हैं, same kind होता क्या है, उसके लिए आके बताया, same kind मतलब same section में punishable हो वो IPC के, जैसे मान लीजे theft ही आपने तीन बार करा है, पिछले एक साल में, भले अलग-अलग person के अगेंच करा हो, लेकिन आपने theft करा है, same section में punishable हो, और जिसका punishment same हो, पहले तो वो बताया है same kind, उसके अलावा भी बताया है same kind, वो देखिए, subsection 2, offenses are of the same kind when they are punishable with the same amount of punishment under the same section of the IPC, or of any special law, provisor में अलग से बताया है, कि 379 और 80 को भी same, पहले तो यह लिख दिया है, कि same section में punishable, तब तो same ही होगा, लेकिन उसके लिए provisor में एक चीज यह भी बताई है, कि जो 379, अलग punishment अलग है, और 380, इनको भी same kind माना जाएगा for this purpose, तो same kind के offences अगर आपने कोई team पिछले 12 माईने मां कर रहे हैं, तो उसकी trial आप combine करवा सकते हैं, इसके बाद 220 बहुत important है, trial for more than one offence, वही अलग-अलग offences को और कहां combine करा सकते हैं, तो 220 का subsection 1 देखिए जरा, 220 का subsection 1 बात करता है, जहां same transaction में आपने offence commit किये, 220 का बन बात कर रहा है, same transaction, जैसे मान लीजिए एक बत्ती चोरी करने घुजा किसी के घर में, तो अब पहले तो उसने जाके property में तोड़ खोड़ करी, खिड़की दरवाजा तोड़ा कुछ, उसके बाद वो अंदर enter हुआ, तो trespass भी commit किया, mischief भी commit किया, क्योंकि property तोड़ी है, उसके बाद वो अंदर गया, तो trespass commit किया, फिर अंदर गया, तो छोरी तो करी, साथ में जो वहाँ का occupier था है, जिसका वो घर था है, उसमें दो चर्लापड़ी भी लगए दी है, तो hurt भी cause किया, उसके बाद वो बहार भागा, इस same transaction में multiple offenses, तो इन सब की trial combine हो सकती है, ये 220 का subsection 1 कहता है, subsection 2 specifically कुछ offenses की बात करता है, जिनकी trial same joint हो सकती है, यह criminal breach of trust, dishonest misappropriation of property, इसके multiple incidents अगर हुए हैं, तो इनको भी आप combine करा सकते हैं, इसके बाद, third बताता है subsection, if the acts elish constitute an offense falling within two or more separate definitions of any law enforce, आपने कोई ऐसा act commit किया है, जो अलग-अलग act के या same act की अलग-अलग definition में fall कर रहा है, कई बार यह होता है, आपने जो act commit किया, उससे related दो offenses है, दोनों की definition दो act fall कर रहा है, तो charges दोनों के बनेंगे, उसकी भी trial आप combine करा सकते हैं, क्योंकि 218 जनरल ही यह कहता है, कि हर charge के लिए separate trial, यहां आप combine करा सकते हैं, if the act falls within two different definitions, 4 कहता है, अगर कोई ऐसा offense है, जो अपने आप में एक offense है, और आपने दोतीन अलग-अलग act किया, उनको मिला के एक separate अलग offense बन रहा है, जैसे माल लेज़े, आपने decoity भी commit करी है, और आपने murder भी करा है, तो separate भी हो सकता है, और मिला के अलग offense भी बन रहा है, तो ऐसे case में भी सबकी joint trial आप करवा सकते हैं, single trial में सारे चाहते हैं, इसके illustration भी यहां पर दिये हुआ है, एक चीज़ और important यहां जो note करने वाली है, वो है, इसका subsection 5, nothing contained in this section shall affect section 71 of IPC, कोई बताया का 71 क्या है IPC का? कुशान का doubt है, अगर साथ बार किया हो, तो तीन trial will be done, अगर तीन offenses combined होंगे, same kind के कुशान, बस, उससे साथ आप combined नहीं करेंगे, 219 के subsection 1 में, so 71 बात करता है, punishment की, जहां आपने इस तरीके का offense commit किया है, जो अलग-अलग definition में जा रहा है, या छोटा offense, अलग के दोनों को मिला के separate offense, तो punishment जो है, वो किसी एक offense का ही मिलता है, यह IPC का 71 कहता है, इसलिए यहां subsection 5 में लिखा है कि उसको affect नहीं करेंगा, आप charges अलग-अलग बनाई है, आप trial same चला ही है, लेकिन punishment single ही देना है, as per 71, अगर 71 applicable है, तो it will be there, multiple acts का same punishment, correct, इसके आप illustration पढ़ेंगे, तो बड़े आराम से समझ जाएंगे, कई बार illustration based question यहां से आते हैं, illustration पढ़ने के बाद last line बस देख लीजेगा, जो लिखा है, the separate charges refer to an illustration A to H, respectively may be tried at the same trial, तो उन्होंने बताया है कि यह जो सारे clauses है 220 के, इसके examples बताया है कि कौन से ऐसे offense है कि same act, दो अलग-अलग definition का fall करा, वो से, end में लिख दिया कि इन सब में trial single हो सकती है, वो इक रक्स था 220 का, इसके बाद आजाएंगे, दोसो, वहाँ punishment आपको lowest वाले का देना होता है, 221 बात करता है, charges frame करने, तो 221 केता है, ऐसे में आप सबके लिए charges frame कर सकते है, alternative तरीके से भी कर सकते है कि breach of trust, या फिर theft, या फिर misappropriation, so alternatively आप charges frame कर सकते है, 221 देखिये, if a single act or series of act is of such a nature that, it is doubtful, which of several offenses, the facts which can be proved will constitute, the accused may be charged with having committed all or any of such offenses, and any number of such charges may be tried at once, or he may be charged in the alternative with having committed someone of the said offense, या तो सारे के लिए charge करके आप सिंगल ट्राइल चला दीजिए, या alternative में चार्ज करने जिए, कि हमने चार्ज कर दिया है, आपको या तो breach of trust के लिए, theft के लिए, misappropriation, जो प्रूफ वजा है, 5 से, इसलिए subsection 2 में लिखा है, कि चार्ज भ होगा, ये subsection 2 कहता है, इसका, इसके बाद, 222 देखिए, when offense proved included in offense charged, ये भी बहुत important provision है, कि जो offense proof हुआ है, और जिसके लिए आप charge हुए थे, वो अलग था, और proof अलग हुआ है, तो कि separate charge frame करने की ज़रूँ थे, या conviction आप कर दीजिए, जो proof हुआ, तो 222 का, जो crux है, वो य जरूरत नहीं होती, so 222 में देखिए, when a person is charged with an offense consisting of several particulars, a combination of some only of which constitute a complete minor offense, and such combination is proved, but the remaining particulars are not proved, he may be convicted of the minor offense, though he was not charged with it, मान लिजे आपने जो offense commit किया है, जिसके लिए आप charge हुए, कुछ particular proof हुए, कुछ नहीं हो, जैसे मान लिजे आपको robbery के लिए charge किया गया, अब robbery में theft भी होता है, और मान लिजे theft के साथ आपने violence किया था, ये आपने charges लगे, लेकिन proof सिरफ theft हो पाया, तो आप तरफ theft के लि major offense के लिए charge हुए थे, लेकिन proof हो रहा है minor, तो minor के लिए convict हो सकते हैं, without alteration of charges, जैसे मान लिजे grievous hurt के लिए charge किया था, जैसे proof हो पाया है, सिर्फ hurt, तो आप hurt के लिए convict हो जाएंगे, कोई समस्या नहीं है उसमें, इसी के, जैसे subsection 3 कहता है, कि अगर आपको किसी offense के commission के लिए charge किया गया था, लेकिन proof हुआ है, सिर्फ attempt, commission proof नहीं हुआ, सिर्फ attempt तो आप उसके attempt के लिए भी convict हो सकते हैं, without alteration of charges, लेकिन subsection 4 केता है, अगर minor offense के लिए, आपको convict मान लिजे, आपको charge तो एक major offense के लिए किया गया था, लेकिन जैसा हम 222 में पढ़ रहे हैं, कि proof minor offense हो रहा है, तो उस case में आपको convict किया जा सकता है, तो subsection 4 केता है, अगर उसके लिए कोई sanction बगेना required है, तो लेना पड़ेगा, before conviction, तो subsection 4 बहुत important नहीं है, अबर 222 important है अपने आप में, इसको ध्यान रखे हैं, इसके बाद आईए 220, बहुत जादा important है, प्रलिम्स के लि joint trial कब चलाई जा सकती है, अब 223 बता रहा है कि कब अलग-अलग लोगों की joint trial हो सकती है, यह बताता है 223, so what persons may be charge jointly, the following persons may be charge and tried together, namely यह बहुत important है, इसके किसी भी clause से question आ सकता है, तो यह देखिए, persons accused of the same offense committed in the course of the same transaction, same transaction में same offense commit किया हो, तो जितने भी लोगों ने वो offense commit किया है, सबकी same trial हो सकती, इसी से related D है, पहले D देख लेजे, before BNC, D देख लेजे, D केता है, persons accused of different offenses committed in the course of the same transaction, same transaction में अलग-अलग लोगों ने offense committed, जिसा मैं आपको भी example बता है, घर मे चोरी करने वाला, आप माल लीजे, तीन लोग गए थे, एक ने दरवाजा तोड़ा, सब के सब अंदर गए, उसके बाद किसी ने पिटाई कर दी, एक ने सामान चुराया, तो same transaction में अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग offense करें, इनकी joint trial हो सकती है, इसके बाद B देखिए persons accused of an offense and persons accused of abattment or attempt, एक वेक्ती है, जिसके उपर commission के charges है, और एक वेक्ती है, जिसके उपर उसी offense के attempt या abattment के charges है, दोनों के साथ में trial जल सकती है, C कहता है, persons accused of more than one offense of the same kind within the meaning of section 219 committed by them jointly, 290, वजो same kind के offense वाली बात थी, एक साल के अंदर, अलग-अलोगों ने भी अगर commit किया है, तो उनकी भी joint trial हो सकती है, इसके बाद E, persons accused of an offense which includes theft extortion, cheating, कहने का मतलब property serrated offense है, जिस वेक्ती ने offense commit किया, और जो वेक्ती उस stolen property के साथ deal कर रह भी है, extortion हुआ है, यह वो property stolen property हो गए, जो वेक्ती हो stolen property के साथ deal कर रहा था, वो अलग offense commit करता है, IPC में बने पड़ा है, 411, तो ऐसे persons को भी साथ में trial किया जा सकता है, इसके बाद F, 411, 414, वो stolen property में deal, अलग-अलग लोगों ने किया है, same property में deal, तो उनका भी same trial चल सकती ह है, इसके अलावा जी, एक additional चीज आपको बता रहा है, कि chapter 12 of IPC में counterfeiting coin वगेरा से related, तो उस process में माल लीजिये, counterfeiting of coin में अलग-अलग लोग involved थे, अलग-अलग stages पे, तो उन सबकी भी joint trial चल सकती है, यह तो expressly provided है कि किन लोगों की joint trial हो जाएगी, इसके अलावा प्रोवा की permission चाहिए, बस court की permission ले लीजिये, वो भी किया जा सकता है, यहां लिखा है provisor में, provides that that where a number of persons are charged with separate offenses and such persons do not fall within any of the categories specified in this section, the magistrate or court of session में, if such person by an application in writing, writing में वो लोग एक application दे दें, so desires and if he or it is satisfied that such person would not be prejudicially affected thereby and it is expedient so to do, try all such persons together, अगर उसको लगता है कि इस ते कोई prejudice नहीं होगा, और कोई ऐसी समस्या नहीं है, ट्राइल करने में, तो court of session या magistrate को जब multiple लोग application लिखके दें in writing कि हमारी joint trial करा दीजे, तो magistrate या sessions court करा सकता है, तो अगर आप उस पेकरी में नहीं भी फॉल करने हैं, that case also you have an opportunity of joint trial, 223 बहुत important है और उसके clauses से भी questions आ जाते हैं, इसके बाद यह 224, withdrawal of remaining charges on conviction of one of several charge, अब मान लीजे, अलग-अलग charges लगाए गए हैं और एक के लिए आप convicted हो गए हैं, बाकि अब automatically मान लिया जाएगा कि withdraw हो गए हैं, देखिए, subsection, sorry, 224 का जो content है वो देखिए, when a charge containing more heads than one is framed against the same person, and when a conviction has been had on one or more of them, the complainant और the officer conducting the prosecution में with the consent of the court, यह भी question आत withdraw करेगा कौन, multiple charges लगाए गया थे, एक के लिए convection हुआ, बाकि का नहीं हुआ, तो जो prosecution है, वो या complainant है, वो दोनों में से कोई भी withdraw कर लेगा, withdraw the remaining charges, charge or charges, or the court of its own accord, may stay the inquiry into a trial, यह अपने से भी, आगे inquiry trial पर इस्टे लगा सकता है, तो जब आपको multiple charges लगाए हैं, आपके against trial मे और एक में या कुछ charges में आपका conviction हो गया है, बाकि को automatically, खतम कर दिया जाएगा, जो question आता है इदर से, एक तो section 224, कौन ये काम करेगा, तो court खुद भी कर सकता है, complainant की application, complainant withdraw कर सकता है, या prosecution, अगला जो important question है, कि 224 में जो withdraw होता है, उसका effect क्या माना जाता है, dismissal या equitable, that is a very important question, last fourth line, it shall have the effect of an equitable, इसको mark कर लेजे, equitable का effect होता है, अभी ये discharge और equitable में क्या है, difference trial में मैं बता हूँगा आपको, कि how they are different, तो ये effect का question नेमली इदर आता है, तो वो आप ध्यान रखिएगा, कि 224 में withdrawal होता है, charges का, कौन कर सकता है, और उसका impact क्या है, that is an important question, so that's all, about the chapter charges, कुछ question important है इदर से, जो आने के chances होते हैं, इसलिए थोड़ा सा, उन portion पे specifically अपन ने emphasize की, अब जो अगला chapter है, इसको हम start करेंगे कल, कल से अपन पढ़ेंगे, trial before quote-off session, और हर तरीके की trial के बारे में, अब trial में से ज्यादा pre-question बनते नहीं, section action number, especially section number आपको ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कुछ specific, एक दो section है, जो important है, वो मैं आपको अलग से mark करा दूँगा, कौन से आपको बढ़ने हैं, बाकि summary trial, plea bargaining, इन से question ज़्यादा बनते हैं, प्री में, चलिए, स्टार्ट करते हैं, आज का session, trial before a court of session, section 225 पर आजाईए, सीधे बेरेट में, ये जो chapter 18 है, trial before a court of session, आप देखिया, अब trial शुरू हो रही है, हमने बहुत सारी चीज़े पढ़ लिए पहले, initiation कैसे होता है, proceeding का, वो हमने देखा, एक बात आपको समझना है, तीन चीज़ों में difference, कहां क्या खतम हो रहा है, कहां क्या चालू हो रहा है, investigation, inquiry, और trial, ये तीन terms आपने सुने हैं, CRPC के context में, investigation वो है, जो police ने किया, पूरा chapter अपन निपता चुके हैं, उसका, chapter 12 था, 154 से ल जानता है, police report summit होती है, वो माना जाता है कि investigation complete हो गया, तो that is altogether a different element, investigation बिल्कुल या लगए, अब inquiry आप जानते है, code या magistrate करता है, और inquiry के definition, जो अपने definition clause में पढ़ी थी, वहां clearly लिखाता है कि anything done by the magistrate और code other than trial, वो inquiry है, code या magistrate जो भी करता है, matter में other than trial, वो सब inquiry है, तो अब अगर आपन ये समझ लें कि ये trial कहां शुरू हो रही है, ये trial कब शुरू हो रही है, अगर आप ये समझ लेंगे, तो उसके अलावा जितना काम किया magistrate में, वो सब आता है inquiry के अंदर, ये तीन basic processes है, inquiry के अंदर वो सब आएगा, जो trial में नहीं है, तो trial कहां शुरू होती है इशू of process postpone करके थोड़ी बहुत processes है, वो मैंने आपको समझा दी, ये सब और चीज़े आपन खतम कर चुके है, जो बहुत important सी, इन चीजों से related, अब जो यहां लिखा हुआ है, आप chapter के अंदर देख रहे है, trial before a court of session, it is not technically trial, अभी technically trial है, नहीं start नहीं हो, ये मैं आपको ब इसलिए prosecution की तरफ से case start वही करता है, 226 अब इन provisions को पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक flow chart आपको दिमाग में बिठाना है कि trial का process क्या होता है, specific section number जो important है, free के लिए वो मैं अलग से mark कराऊंगा, सारे section इदर याद रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आपको case for prosecution, prosecution सही case start होता है, court of session में, जो public prosecutor है, वो charges बताता है, allegations बताता है, accused के against और ये बताता है कि उन charges को support करने के लिए उसके पास क्या-क्या evidences है, evidence state करता है, अभी explain नहीं होगा, evidences का examination नहीं होगा, सिर्फ state करेगा, वो सिर्फ बताएगा कि ये जो accused है, इसके उपर यह allegation हमने लगाए हैं और उसको support करने के लिए हमारे पास ये evidences है, that's it, that's how the case will start in the court of session, अब ये सुनने के बाद, prosecution की ये बात सुनने के बाद की जो उसने allegation लगाए है और उनके पास supporting evidences क्या है, इसके बाद court के पास एक मौका होता है to discharge the accused, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, वेरिट और acquittal दोनों अलगे, क्योंकि acquittal तब होता है, जब actually trial चालू होती है, उसके पहले discharge को अभी trial technically चालू नहीं हुई है, जैसे ही अपने evidences बताए कि क्या evidence है और क्या allegations accused के against, उसके बाद अगर court को नहीं लगता है कि case में आगे proceed करना चाहिए, तो वो accused को discharge कर सकते हैं, लेकि charge frame, court करेगा, कल जो पूरा chapter आपको मैंने charge पढ़ाया था, वो framing of charges के regarding था, वो हमने आपको बताया था, कि जो charges frame करने उसका purpose क्या है, accused को आपको समझाना है, बहुत अच्छे तरीके से कि कि किसलिए उसे यह accused बना के खड़ा किया गया है, क्या allegations है उसके against, इसलिए यह purpose होता है charge frame करने का, तो अब properly, formally charges frame करे जाते हैं, अगर prosecution के evidences देखने के बाद quote को लगता है, कि यहीं discharge करना है, तो दोसों सकता इसमें discharge कर दीजे, लगता है, आगे बढ़ना है, तो charges frame करिए, यह जो framing of charges है, यह actually वो transition stage है, जहाँ inquiry खतम होती है, और trial चालू होगी, यह transition stage है, जाएगी, accused को कि आपके against यह charges है, उसके बाद देखे 229, 229 कहता है, conviction on plea of guilty, charges explain करने के बाद, उस accused से पुछा जाता है, do you plead guilty for these charges, क्या आप मानते हैं, कि आपने यह सब कुछ किया है, अब यहाँ दो मैसे कुछ एक चीज़ होगी, या तो वो accused मान लेगा, या तो नहीं माने करें, और evidences को examine करे, so the answer is, it is completely the discretion of the court, 239 में आप पढ़ेंगे, यहा लिखा है, if the accused pleads guilty, the judge shall record the plea, उस plea को आपको record करना है, and may in his discretion, convict him, thereon, discretion है, यह important सवाल बन सकता है, कि क्या plea of guilt के बाद, bound है court, convict करने के लिए, तो नहीं, यह discretion है, तो अगर accused guilty plead करता है, उसके बाद भी, ऐ जैसा क्यों होगा, क्योंकि अगर court को लगता है, कि voluntary नहीं कर रहा है, कोई दबाव है इसके उपर, तो इस case में court आगे proceed करेगा, और वहीं पर conviction नहीं करेगा, लेकिन discretion है, तो either ways the court can move, चाहिए, अब अगर मान लीजिए, यहा conviction हो गया, तो फिर बहुत आगे की कहानी, फिर examination witness का नहीं होगा, लेकिन अगर conviction नहीं होता है, यहाँ पर मान लीजिए, वो guilty plead नहीं करता है, और conviction नहीं होता है, तो फिर आगे बढ़ा जाएगा, अब आगे बढ़ाएंगे, तो 230 में आप देखिए, date for prosecution evidence, अब पहले किसके evidences examine करे जाएंगे, prosecution के, कि भाई, आप date fix कर द दिया जाएगा, 231 में देखिए, evidence for prosecution, फिर उनका examination होगा, देखा जाएगा कि कितने evidence, कितने अच्छे हैं, कितने effective evidence हैं, वो सारे, उनका analysis किया जाएगा, उस चीज का, ठीक, appreciation of evidence अगेरा जो होता है, वो सारा process फिर किया जाएगा, यहाँ जो मैं आपको बता रहा था, कि य ऐसे हमने, अक्यूस से पूछा, do you plead, charges of framing, framing of charges हुआ, और framing of charges के बाद, जब अक्यूस से पूछा गया, do you plead guilty, technically इधर से trial चालू हो जाती है, तो trial जो चालू होती है, वो technically यहाँ से होती है, और इसलिए, इसके पहले आप जो देख रहे हैं, 227 में, जो छोड़ा जा रहा है, अक्यूस को, वो discharge है, वो acquittal नहीं है, तो कि trial चालू ही नहीं हुई, framing of charges, transition stage है, और उसके बाद से आपकी trial चालू होती है, उसके पहले जितना कारेकवरम किया गया, वो सब आता है inquiry के अंदर, उसके बाद trial शूरू हुई है, I hope that is clear, अब इसके बाद देखिए, 231 में evidence for prosecution ह हो गया, अब ये unique feature, exclusive feature है, court of session की trial का section 232, बहुत important है, प्री में पूछा गया section है, अगर इधर trial से कोई section पूछा जाना है, तो उसमें सबसे important, अगर आप से कोई number पूछा जा सकता है, तो वो 202 सी है, क्योंकि 202 से गालत power है court of session का, कि prosecution की witness, chain समझना, case start करा prosecution ने, start करने के ब आगे बढ़ना है, in that case court क्या करेगा, उसके बाद charges frame करेगा, charges frame करने के बाद, accuse से पूछेगा, do you plead guilty for the charges, अगर वो guilty plead करता है, तो वहाँ उसका conviction हो सकता है, या फिर आगे बढ़ा जा सकता है, आगे बढ़ेंगे तो फिर क्या करेंगे, prosecution से कहेंगे भया, लाव अपने evidences ल सकता है, कि case बेकार है, इसमें आगे बढ़ने लायक नहीं है, accused के against proper evidences नहीं है, तो यहाँ court acquittal कर सकता है, यहाँ discharge नहीं होगा, 227 में हुआ था discharge, यहाँ होगा acquittal क्योंकि आप trial चालू हो गई है, तो that's called acquittal under 232, यह section number pre में उचा गया है, इसको ध्यान रखियेगा, इस अगर acquittal नहीं हुआ है, तो फिर क्या होगा, prosecution के evidences already, prosecution के evidences थे, उसका examination already हो चुका है, उसके बाद हमने देखा कि acquittal करना है, अगर acquittal करना है तो वहीं खतम, और अगर acquittal नहीं करते हैं, तो फिर आप defense में enter होगा, अब accused को बोला जाएगा, defense को बोला जाएगा, आप अ evidences के examination के बाद arguments होंगे, और फिर final judgment होगा, 235 केता है, judgment of acquittal or conviction, argument होने के बाद, या तो acquittal होगा, case में, या तो conviction होगा, and that's how it will come to an end, और अभी इसके बाद भी दो-तीन चीज़े होंगे, या खतम नहीं हुआ है, तो acquittal या conviction decide हो जाएगा, whether the accused is found guilty or not, ये decide होगा, sentence के लिए लग से hearing होती है, तो फिर आप देखेंगे, 236 दिया है, previous conviction, फिर देखा जाएगा, कोई previous conviction तो नहीं है, अगर previous conviction है, तो enhanced punishment के लिए liable हो सकता है, बनना दूबग होगा, उसके बाद 237 देखिए, this is very important for pre, pre में अगर section के question आने है, तो 232 और उसके बाद 237 भी important है, 237, procedure in cases instituted under section 199 subsection 2, जरा comment में बताईए, section 199 subsection 2 में क्या था, क्यों ये court of session की trial के अंदर लिखा हुआ है, 237, session court की trial पढ़ रहे हैं अपन, उसमें ये provision आया है, 199 subsection 2 CRPC के बारे में बात चल रही है, क्यों हो रही है या बात, क्या था 199, 199 subsection 2 क्या था, तो ये था भाई, defamation के case में, cognizance लेने की बात, कि defamation अगर public servant का किया गया है, उस case में court of session cognizance लेता है, court of session cognizance लेता है और trial में करेगा, इसी लिए, इस court of session की trial में 237 को रखा गया है, और ये बताया गया है, कि जब उन matters का cognizance court of session लेता है और फिर trial करता है, तो कौन सा procedure adopt किया जाएगा, बस subsection 1 पढ़ना है, बाकी इसमें important नहीं है, subsection 1 देखिए 237 का, a court of session taking cognizance of an offense under subsection 2 of section 199, shall try the case in accordance with the procedure, underline कर लीजे procedure for the trial of warrant cases instituted otherwise than a police report before a court of magistrate, तो वो जो defamation के case होंगे public servant के against, उसका cognizance भी court of session को लेना है, उसकी trial भी करने है, तो उस trial के लिए ये procedure नहीं अपनाया जाएगा, जो अभी हमने पढ़ा, court of session की trial का, उसके लिए कौन सा procedure अपना जाएगा, warrant trial का procedure अपनाया जाएगा, जो magistrate की warrant trial होती है, otherwise than on police report केने का मतलब complaint वाली जो trial होती है, वो procedure अपनाया जाएगा, इन matters को dispose of करने के लिए, कौन सी matters, defamation of public servant, ये 237 है, बहुत important question है, प्री का, 232 important है, 237, प्री के लिए, बाकि तो सिर्फ chain समझना है, इसके बाद आजाएगे next chapter पे trial of warrant cases by magistrate, अब magistrate की trial की बात, और दो तरीक के case होंगे, आप जानते हैं, warrant case और summon case, तो warrant case में भी दो तरीके के होंगे, warrant case on police report, क्योंकि cognizance या तो police report पे लिया गया होगा, या फिर complaint पे या अपने knowledge पे, इसलिए divided है, दो अलग-अलग parts में, गी part देखिए, cases instituted on a police report, जब 173 में police report file होई है, उस पे cognizance लिया है, magistrate ने, और warrant trial करनी है, तो क्या procedure होगा, अब ज्यान रतना procedure exactly same होगा, जैसे session का है, वैसे ही, the only difference में भी, कि ये जो एक अलग से, equitable का power था 232 का, ये power अब magistrate के ट्राइल में, magistrate के पास नहीं रहेगा, बाकि सब सेम है, prosecution शुरू करेगा, उसके बाद discharge का option इनके पास भी रहेगा, उस के बाद, defense के evidence के evidence के एगजामेन होंगा, और argument के बाद, finally, आपका conviction ये, equitable, बाकि सब कुछ सेम रहेगा, almost, इसलिए, यहां से question भी, prelims में, generally, पूछे नहीं जाते, बस head notes दिखते जाहिए, section के 238, compliance with section 207, तो magistrate जब अपनी trial start करेंगे, पहले वो ensure करेंगे, 207 का compliance, 207 क्या थ उसके बाद 239, when accused shall be discharge, अब वो कहानी, prosecution ने शुरू किया, उसके बाद अगर लगता है, कि accused को discharge करना चाहिए, तो कर सकते है, 240 में framing of charge, अगर discharge नहीं किया, तो charges frame कर दीजिए, उसके बाद 241 में conviction on plea of guilt, accused के पूछा जाएगा, do you plead guilty, अगर guilty plead करता है, तो convince कर सकते हुए, 42 में evidence for prosecution, अगर वो conviction वहाँ नहीं हुआ है, अगर वो guilty plead नहीं करता है, तो फिर पहले prosecution के evidence बोला के उनको examine किया जाएगा, और 243 में देखिए evidence for defense, फिर defense के evidence का examination होगा, अब यहाँ पर break इसलिए लग गया है, क्योंकि B part आ गया, अभी equitable conviction, simultaneously बताया जाएगा, इसके C part में, जो conclusion of trial head लिखा हुआ है, उसके अंदर, इसके बाद आप सीधे देख सकते है, 243 के बाद, 248, equitable or conviction, यह argument वर वोन होने के बाद, अभी आतो, equitable or conviction, बी पार्ट जो बात कर रहा है, इस बेरिट में वो देखिए, cases instituted otherwise than on a police report, अब police report के अलावा, मैकलब complaint या information पे, magistrate ने cognizance लिया था case नो discharge कर दिया जाएगा accused को, 246 से procedure where accused is not discharge, discharge नहीं किया, तो फिर अब आप क्या करेंगे, अब आप charges frame करेंगे और उससे पूछेंगे, do you plead guilty, अगर वो guilty plead करता है, तो वहीं conviction, नहीं तो फिर आगे बढ़ेंगे, और आगे बढ़ेंगे तो आएगा 247, evidence for defense, defense के evidences examine होंगे, उसके बाद end में फिर कहानी 248 पर या आईगी, दोनों की चाहे police report पर institute हुआ हो या otherwise institute हुआ हो, कहानी end कहा हो कि 248 पर equitable conviction किया जाएगा, अब इतर पे जो important question आ सकता है pre में, वो है आपका 249, और यह जो magistrate की warrant trial है, इसमें question जो important बनता है, वो 249 section number भी पूछा जा सकता है, और इसका effect भी, देखिए है क्या ही है, absence of complainant, मान लिजे complaint पे case institute हुआ था और जो date decide हुई थी, जिस दिन accused को बुलाया जाना था, उस दिन complainant ही absent है, हमने पढ़ा है section 200 में complaint case कैसे शुरू होता है, अगर complaint के basis पे cognizance लेने लाएक case लगता है magistrate को, तो complainant को on oath examine किया जाता है, और क अगर complaint absent है, in that case, यह case dismiss हो सबता है, यह लिखा है इदर, when the proceedings have been instituted upon complaint and on any day fixed for the hearing of the case, the complaint is absent, अगर complaint ही absent है, and the offense may be lawfully compounded, offense कैसा है, compoundable offense है, और is not a cognizable offense, या तो cognizable offense नहीं है, non-cognizable, तो किन-किन cases में यह dismissal होगा, non-cognizable offense में होगा, या फिर compoundable offense में, the magistrate may in his discretion, notwithstanding anything, hearing before contained at any time, before the charge has been framed, charge frame होने के पहले अगर किसे दिन, hearing वाले दिन, complaint absent हो जाता है, और जो case है, वो case है, non-cognizable है, या फिर compoundable है, उस case में क्या होगा, discharge the accused, accused को discharge किया जा सकता है, तो यह एक additional provision है, जो आपको ध्यान रखना चाहिए, 249, complaint absent है, तो फिर आगे का जादा मतलब नहीं, और case कैसा है, या तो compoundable, या non-cognizable, मतलब तोड़ा less serious case है, तो फिर magistrate अपना समय खराब नहीं करेगा, ऐसे में वो चाहतो accused को discharge कर सकता है, 250 भी important है, pre के लिए, 250, compensation for acquisition without reasonable cause, चाहे वो police report पे case आया हो, या complaint पे case आया हो, दोनों cases में अगर magistrate को लगता है इंड में, मान लीजे, discharge हुआ है, या equitable हुआ है, accused का, और magistrate को लगता है, या फर्जी complaint थी, फर्जी information दी गई थी, police को कुछ दम ने, without reasonable ground दिया गया था ये, ऐसे case में compensation लिया जा सकता है, किस से, जस वक्ती ने complaint फाइल करी है, या जिसने police को information दी है, उससे compensation लिया जा सकता ह है, जितना fine लगाने के लिए empowered है magistrate, उतना compensation ले सकता है, ये बात आपको मिल जाएगी, subsection 2 में, और subsection 3 केता है, कि अगर आपने वो compensation का payment नहीं किया, तो आपको imprisonment में भी डाला जा सकता है, not exceeding 30 days, subsection 3 की last line, चेक तो अगर बिना reasonable cause कि आपने complaint करी है, या police को information दी थी, in that case पढ़ना इसमें, लेकिन section number important है, इसके बाद अगली ट्राही पे आईए chapter 20, trial of summon case by magistrate, तो ये तो था warrant case, अब आते हैं summon case, अब आप जानते हैं summon case, बहुत ही less serious offenses होते है, punishable up to 2 years, बास, दो साल से कम के जो है, वो है summon case, तो इसमें जो procedure होगा, वो छोटा होगा, obviously, court of session का सबसे लेंदी है, warrant trial by magistrate, उससे थोड़ा कम बट लेंदी है, और summon और कम, छोटा process है, less serious offense है, तो इधर देखिए 251, substance of acquisition to be stated, क्या accusations है, ये state करा जाएगा accused को, क्या allegations है तुमारे against, ये सब बताया जाएगा उस accused को, यहाँ 251 मे, एक बात जो बहुत important है, जो free का question आता है 251 से, वो कौनसे trial है, जिसमें formally charge framing करना जरूरी नहीं है, दिनना answer है, summon case, यहाँ लिखा है, आप देखिए, when in a summons case, the accused appears or is brought before the magistrate, the particulars of the offense of which he is accused, shall be stated to him, उसको बताया जाएगा कि किसलिए तुमें accused किया गया है, क्या allegations है तुमारे against, and he shall be asked whether he pleads guilty or has any defense to make, और उससे पूछा जाएगा क या आप guilty plead करते हैं, या फिर आप आगे defense करना चाहते हैं, अगर आप guilty plead करते हैं, तो यहीं सजावजा देकर खतम करते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि हम guilty नहीं है, तो फिर defense enter होगा, बहुत important बात इस last line में लेखिए, but underline कर लिजे, but it shall not be necessary to frame a formal charge, यहाँ formal charge framing की जरूरत नहीं है, जो पूरा charge chapter पढ़ाना हमने, उसमें पढ़ा था content of charge कैसे कैसे charge, उसकी यहाँ formal charge framing की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत चूटा offense है, समझा दिया लाता है, उसको state कर दिया लाता है, बता दिया लाता है, उसको कि यह allegation है, formally charge framing की जरूरत नहीं है, उसके बाद का process बिल्कुल सेम है, 252 में देखिए, conviction on plea of guilt आ जाएगा, 53 conviction on plea of guilt in absence of accused and petty cases, जो 206 पढ़ा था, कि जो petty cases है, एक हजार तक punishable, punishable with fine only, up to 1000 rupees, 206 में जो पढ़ा था, कि आने की जरूरत भी नहीं है, pleader भी भेजने की जरूरत नहीं है, आप तो सीधे summons में आपको जब भेजी जात है fine का, वो भीजवा दो, बात खतम, यह उसके procedure की बात करता है, अगर आपने fine भीजवा दिया, तो माम लवाई खतम, लेकिन section conviction इदर से important नहीं है, pre में question generally, पूछे नहीं जाते हैं, उसके बाद आगे का process similar होगा, अगर वहाँ convict नहीं होए, तो आगे पूरी process होगी और उ महां से pre के question पूछे जाते है, 256, 257, 258 और 259 यह है important pre के लिए, तो देखिए non appearance और death of complainant, अब यह समन के इसकी बात चल रही है, complainant यह तो appear नहीं हुआ या उसके death हो गई है, ऐसे case में भी acquittal हो सकता है accused का, तो यह ध्यान रखिएगा कि acquittal हो सकता है, बस subsection 1 important है, if the summons has been issued on complaint, and on the day appointed for the appearance of the accused, or any day subsequent thereto, to which the hearing may be adjourned, the complainant does not appear, complainant ही absent हो जाता है, वो नहीं आता है, the magistrate shall notwithstanding anything hearing before contained, underline कर लेजे, accurately accused, यहाँ दो तरीके के सवाल पूछा जाते हैं, एक तो आप से section number पूछा जाएगा, और दूसरा पूछा जाएगा, कि effect क्या होगा, discharge होगा, acquittal होगा, इस case में तो ध्यान रखिएगा, acquittal होगा, चीक, इसके बाद 257, withdrawal of complaint, अब complaint को लगता है, समन केसे, less serious है, complaint को अगर किसी भी stage पर लगता है कि withdraw कर लेना चाहिए और magistrate satisfied है, तो withdraw करने का भी option है, complaint चाहिए तो अपनी complaint withdraw कर लेगा, उसका effect क्या होगा, वो देखिए, if a complaint at any time, before a final order is passed, final order passed होने के पहले, कभी भी, in any case under this chapter satisfies the magistrate doubt, there are sufficient grounds for permitting him to withdraw his complaint against the accused, or if there be more than one accused against all or any of them, the magistrate may permit him to withdraw the same, तो magistrate permit कर underline करिए, shall there upon acquit the accused, complaint withdraw करके, accused का acquital हो जाएगा 257 में, इन से section number पूछा जाता है कि किस section किस में deal करता है, और effect क्या है, 257 में भी क्या होता है, acquital होता है, इसके बाद 258 ये भी important है, power to stop proceeding in certain cases, अब समन केस चल रहा है, अगर magistrate को लगता है कि रोक देना चाहिए, proceeding कोई हैं, तो proceeding stop भी कर सकते हैं, इसका impact क्या होता है, effect क्या होता है, यहां से भी प्रीमे question बनते हैं, तो यह देखिए, in any summons case instituted otherwise than upon complaint, complaint के अलावा, मतलब police report पे, a magistrate of the first class or with the previous sanction of the CGM, any other judicial magistrate may for reasons to be recorded by him, stop the proceedings at any stage without pronouncing any judgment, बिना, judgment pronounce करे, वो इस proceeding को रोक सकते हैं, and where such stoppage of proceeding is made after, अब यह से important question चालू होता, इसको अंडरलाइन करिए, where such stoppage of proceeding is made after the evidence of the principal witnesses has been recorded, अगर principal witness, जो उसमें main witness थे, उनके evidences की recording हो गई है, अगर उसके बाद यह process stop किया गया है, उस case में effect क्या होगा, तो देखिए, pronounce judgment of acquittal, यह ध्यान रखना, प्रीमें सवाल पूचा जाता है, कि summons case है, और अगर proceeding stop करी है, magistrate ने, और principal witness का examination हो गया है, तो उसका effect होगा acquittal, और अगर principal witnesses का examination नहीं हुआ है, तो उसका effect होगा discharge, आगे लिखा है, and in any other case, release the accused, and such release shall have the effect of discharge, यह दोनों question इदर, काफी important है, इसके बाद देखिए 259, this is again important, power of court to convert summons cases into warrant case, अब अगर ऐसा लगता है, कि summons case क trial चल रही है, लेकिन इस matter को warrant trial की तरह treat होना चाहिए, मतलब वो पूरा process होना चाहिए, लंबा process चलना चाहिए इस case में, तो यह option भी है, कि summon case को convert किया जा सकता है, warrant case में, यह देखिए, when in the course of the trial of summons case related to an offense, underline कर लीजे, किन में होगा यह, punishable with imprisonment for a term exceeding 6 months, 6 मेने से जादा, punishable offense का अगर summon case है, तो उसको convert किया जा सकता है, warrant case में, आगे लिखा, it appears to the magistrate that in the interest of justice, the offense should be tried in accordance with the procedure for the trial of warrant cases, such magistrate may proceed to rehear the case in the manner provided by this code for the trial of warrant cases and may recall any witness who may have been examined, तो अब आप क्या कर सकते है, 6 मेने से जादा punishable offense है, summon trial सल रही थी तो उसको किसमें convert कर सकते है, warrant trial में convert कर सकते हैं, और दुब number बहुत important है, इसके बाद आई ये next chapter 21, summary trial, यहां से भी pre के question पूछे जाते है, it is again important, कई सारे questions pre में, summary trial से पूछे जाते हैं, जो specific है, वो में बता दूँ कि summary trial करने के लिए कौन-कौन entitled है, एक question ये, दूसरा question किन-किन cases, में किन offenses में, कि summary trial हो सकती है, दूसरा question वो, और तीस इसरा 260, power to try summarily, अब देखिये, हमने पढ़ा पहले, court of session की trial, फिर हमने पढ़ी, magistrate की trial, warrant, वो भी detailed होती है, उसके बाद हमने थोड़ा छोटा procedure पढ़ा, that is summary trial, ये उससे भी, sorry, summons trial हमने पढ़ा, summons case की trial पढ़ा, और ये सबसे छोटा procedure, summary, यहां और ही brief procedure अपनाया जाएग चेप्तर नंबर भी पूछा जा सकता है इदार की summary trial के इस chapter में है, तो वो भी ध्यान रखियेगा, it is 21, power to try summarily, notwithstanding anything contained in this code, any chief judicial magistrate, ये सब इंडरलाइन कर लीजे, कौन-कौन करेगा, summary trial, so CJM कर सकता है, metropolitan magistrate कर सकता है, और JMFC कर सकता है, अगर high court से especially empowered हो, तू, generally नहीं करेगा, जनरली तो सरफ CJM और MM करेगा, अले के नहीं कर हाई court से especially empowered है, तो JMFC करेगा, अब एक सवाल आता है, क्या JMFC कर सकता है, judicial magistrate second class कर सकता है, तो उसके लिए provision है 261, ज़रा सी दे, इसी के सांट 261 देख लीजे, तो पहले इस पे clarity हो जाए कि कौन-कौन summary trial करेगा, तो 261 कहता है, summary trial by magistrate of the second class, JMFC को भी अगर high court empowered कर दे, in that case, वो summary trial करेगा, किन offense की कर सकता है, वो भी देख लीजे, तो 261 देखिए, the high court में confer on any magistrate invested with the powers of a magistrate of the second class, power to try summarily any offense, underline करेगे, which is punishable only with fine or with imprisonment for a term not exceeding six months, या तो fine से punishable offense, या up to six months, imprisonment से punishable offense, इनी cases में JMFC को summary trial करने का मौका मिलेगा, उसी claim पार किया जा सकता है, और कौन करेगा, high court करेगा, ये important questions है, तो मेरे खाल से आपको इस पर clarity हो गई कि कौन-कौन summary trial कर सकता है, ये एक important question है, इसके बाद देखिए, यहां, आगे लिखा है, 260 पे मैं वापस आ रहा हू इसका सार थोड़ा सा समझ लीजिए, generally वो offenses जो दो साल तक imprisonment से punishable है, या फिर ऐसे offenses जो property से related है, और property की value 2000 है, दो साल तक imprisonment या property से related, जिस property की value 2000 है, 2000 तक है, 2000 से जादा नहीं है, generally इन cases में summary trial होती है, इसके आलावा भी कुछ provisions है, जैसे IPC का 454, 456, 506, 504, criminal intimidation, ये कुछ offenses ह जिनकी summary trial होती है, इस list को आपको जरूर दिखना चाहिए, यहाँ से question बनते है, प्री में, किस की summary trial होगी, किस की नहीं, ये भी एक important सवाल है, तो एक और important सवाल 262 से आता है, section number number नहीं पूछा जाएगा, लेकिन procedure for summary trial में procedure कौन सा adopt होगा, क्योंकि धर अलग से procedure तो दिया न this code for underline कर लेजे, for the trial of summons case shall be followed except as here and after mentioned, कौन सा process follow होगा, जो procedure होगा, वो कौन सा होगा, summons case में जो किया जारा है, जो अभी पड़ा, आमने पिछला, वही procedure होगा, इसका subsection 2 बहुत जादा important है, ये सबसे important question है, इस chapter का, subsection 2 देखिए, no sentence of imprisonment for a term exceeding 3 months shall be passed in the case of any conviction under this chapter, इस chapter में, trial में अगर किसी वक्ती का conviction हो रहा है, तो 3 मेने से ज्यादा करें, नहीं दिया जाएगा, that is the most important question, बाकि जो record in summary trial है, ये सब important नहीं है, जज़मेंट in cases of trial summary नहीं है, इसके बाद आईए अगले chapter की तरफ, that is chapter 21A, अब plea bargaining का concept थोड़ा सा brief में समझ लीजे, तो बाकि चीज़े समझने आसान हो जाएगा, plus इससे related, हमेशा debate रही है, इसकी constitutional validity को लेके, तो इसके origin और इससे related भी प्रीमे questions पूछे जाते हैं, वो additional information में आपको अभी communicate कर देता हूँ, तो वो आप चीज़े note down ज़रूर कर जेगा, चीक है, सबसे पहले इस plea bargaining के concept को समझेए, ये mainly उन offenses में हैं, जो 7 साल तक punishable है, या फिर socio-economic नहीं है, या women के against नहीं है, चोटे बच्चों के against नहीं है, इसमें होता क्या है, कि accused अगर चाहे, तो वो खुद guilty plead कर ले offense के लिए, और सजा में रियायत मिल जाए, कम बचुरा है, भाई, plea bargaining का क्या पूरा purpose है, कि जो इतनी लंबी trial चलती है, उसके बाद सारा conviction होता है, अगर accused agree है, वो अपने को, वो acceptance mode में है, कि हाँ भाई, मैंने ये कर दिया है, अगर वो accept कर रहा है, खुद का guilt, in that case, ये चीज़, plea bargaining का option उसके पास होता है, कि accused application दे सकता ह कि plea bargaining के लिए मुझे जाना है, और वो अपने guilt को accept कर सकता, यहाँ पे basically एक mutual settlement करा दिया जाता है, victim और accused के बिच, compensation, compensation दिलवाना है, तो victim को दिलवा देंगे, prosecution का भी important role रहेगा इधर पे, prosecution भी रहेगा, victim भी रहेगा, accused भी रहेगा, तीनों रहेंगे, और mutual settlement इधर पे हो जा है, कि यह plea bargaining सही है, यहाँ से question क्या-क्या बनने है, prelims के, वो समझेए, सबसे पहले तो chapter का number याद रखिएगा, 21A, सीधे सवाल यह पूछ लिया जाता है, कि किस chapter में दिया है, plea bargaining, फिर एक सवाल यह आता है, कि वो कौन से cases है, जिसमें plea bargaining allowed है, या वो कौन से cases है, जिसमें plea bargaining allowed नहीं है, दोनों तरीके के सवाल यहाँ, पूछे जाते है, prelims में, तो देखिए ज़रा provision, अगर आप देखें, 265A, section number भी याद रखिए, कहां शुरू हो के, कहां खतम हो रहा है, plea bargaining, यह भी सवाल पूछा जाता है, प्री में, so application of the chapter, सबसे पहले बताया है, कि कि किन offenses पे जादा नहीं है, not exceeding seven years है, उन पे applicable है, A और B दोनों में वो ही बात है, same बात लिखिए, A डील कर रहा है, police report पे जो start हुआ है case, और B बात कर रहा है, complaint पे, बस सार वही है, 7 साल तक punishable जो offense है, वही applicable है, पी बारगे ने, उस से जादा जो serious offenses है, उस पे applicable नहीं है, जैसा कि for which the punishment of death or imprisonment or life or imprisonment for a time incident seven years has been provided, उसके अलावा, 7 साल से जादा है, तो उसको plea bargaining applicable नहीं है, तो पहला, क्या point निकला, कहाँ applicable है, जहाँ 7 साल तक punishable है offense, इसके बात, जो A और B के बात का paragraph है, वो बहुत important है, वहाँ लिखा है, but does not apply where such offense affects the socio-economic condition of the country, ऐसे offenses, जो country की socio-economic condition को affect करते ह है, उस case में plea bargaining नहीं होगी, भले ही उसका punishment 7 साल से कम हो, तो यह सबसे important question है, कि यह chapter कहा applicable है, तो पहली चीज़ तो यह धान रखिये, कि 7 साल तक punishable होना चाहिए, उससे ज़्यादा है, तो फिर plea bargaining applicable नहीं है, उन offenses के case में plea bargaining applicable नहीं है, जो country की socio-economic condition affect करते हैं, आगे लिखा है or has been committed against a woman, woman के against जतने भी offenses हैं, उसमें plea bargaining available नहीं है, फिर लिखा है, और a child below the age of 14 years, या फिर 14 साल से कम के बच्चे के against, जो offense commit हुए है, उसमें plea bargaining applicable नहीं है, तो सबसे पहले आपको यही समझना है, कि plea bargaining कहा कहा applicable नहीं है, 7 साल तक punishable, socio-economic condition अगर affect हो रही है, उस पे नहीं है, तो 7 साल से ज्यादा punishable जो offense उन पे applicable नहीं है, अगर socio-economic condition effect हो रही है, उस पे applicable नहीं है, वोमन के against offense है, तो applicable नहीं है, 14 साल तक के बच्चे के against अगर offense है, तो भी यह chapter उस पे applicable नहीं है, इसी के साथ एक चीज, दो चीज़ें और है जहाँ applicable नहीं है, वो आप expressly देख लेज अगर previous conviction है, जो accused plea bargaining मांगने जा रहा है, एक condition ये भी है, कि उसका previous conviction नहीं होना चाहिए, अगर previous conviction है, तो भी plea bargaining applicable नहीं है, इसी के साथ एक चीज़ आखरी में लिखी हुई है, सबसे आखरी section देखिए, इसका ज़रा, 265L, non-application of the chapter, यहां लिखा है, juvenile और child पे applicable नहीं है, इ इसके लावा जो plea bargaining से important सवाल पूछे जाते हैं, कि यह जो concept है, जो यहां add किया गया है, कौन से amendment से किया गया, यह भी important सवाल है, तो वो भी आप मेरे ख्याल से देख पा रहे होंगे, अपने बेरट के footnote में, 2006 के amendment से इसको add किया गया है, इसके लावा किस commission की recommendation पे, तो 142nd, 154th और मलेमत कमिटी की recommendation पे इस chapter को insert किया गया है, इसको और law commission ने भी recommend किया था, 142nd commission और 154th law commission, यह आप note down कर लिजे अलग से, और मलेमत कमिटी भी note down कर लिजे, इनकी recommendation पे यह तारिकरम हुआ है, add यहां, ठीक, तो यह एक important है, और 2006 का amendment है, यह भी ध्यान रखिए यह important question है, इस plea bargaining से related, इसके बाद अब इसमें पूरा process बताया है, सारे section important नहीं है, इसके, एक section आप mark कर लिजे, 265G, कौन सा section mark कर लिजे, 265G आप mark कर लिजे, finality of the judgment, कि plea bargaining में जो judgment, क्योंकि अब भया, mutual settlement से है, यह, accused ने application दी थी, और फिर mutual settlement से हुआ है, अच्छा एक चीज इस और mark कर लिजे, before 265G, एक चीज़ आप 265B में और mark कर लिजे, 265B देखिये ज़रा, और कहला, सब section इसका important है, law commission, बिटा, 142nd और 154th, 142nd और 154th law commission, और मलिमत कमिटी, यह ध्यान रखियेगा, इसके बाद जो आपको बता रहे हूं, 265B में देखिया, person accused of an offense, may file application for plea bargaining in the court, in which such offense is pending for trial, एक सवाल यह भी आता है कि plea bargaining की application कौन देगा, तो ध्यान रखियेगा, accused देगा, accused की application पर होगा, यह भी एक सवाल है, prelims का, तो यह भी ध्यान रखियेगा, इसके बाद जैसा मैंने कहा आजाए, 265G पेस ही दे, बाकि बीच में सब कहानिया है, जो मैंने आपक मती से हुआ है, इसलिए उसके against को या आगे, भाई, परपाजी यही है, कि लंबा ट्राइल ना चले, उसको cut shot करना है, अब उसमें आप अपील का option देंगे, तो परपाजी forfeit हो गया, यहां पे सर्फ special appeals allowed है, जैसे 136 SLP, special leave petition, और इसके अलाबा 226 और 227 जो high court का writ jurisdiction, सिर्फ general appeal नहीं होगी, यह ध्यान रखिए, यह 265G इसलिए important है, और 265L मैंने आपको already बता दिया, 265K भी आपको देखना चाहिए, कि यहां जो भी statement accused का, उसका कोई और use नहीं होगा, क्योंकि plea bargaining के लिए वो मानेगा अपना guilt है, तो यह जो statement है, यह कहीं और इस्तेमाल नहीं किया ज्यान रखिए, कि 265K से L तक है, chapter number ज्यान रखिए, कहा applicable है, कहा applicable नहीं है, किसकी application पे होता है, किस committee की recommendation पे, यह important सवाल इस chapter से आते हैं, so that's about plea bargaining, इसके बाद अगले chapter पे अगर आपना 22 तो यह पढ़ने की जरूरती नहीं, फोर आप chapter छोड़ दीजे, कुछ पढ़ने की चल रही है, evidence and inquiry and trial, अब हमने trial का procedure देख लिया, कि court of session में trial कैसे होगी, हमने देख लिया, magistrate के court में warrant trial कैसे होगी, summon trial कैसे होगी, summary trial के बारे में हमने पढ़ लिया, यह chapter क्या बता रहा है, तो यह बता रहा है कि evidences कैसे लिये जाएंगे, inquiry और trial में evidences कैसे लिये जाएंगे, examination कैसे होगा, though Indian evidence act is there for that, वो detailed में बात करता है, हर चीज की, लेकिन कुछ इस से related की recording कैसे होगी, evidences की, किस form में record किया जाएगा, यह सारी बातें अदर बताई गई है, सबसे पहले 272 देखिए, यह prelims के लिए important है, language of court, तो language of court के जिसमें recording होना है, वो decide कोन करेगा, state government section number का सव बाले दर पूछा जाता है, important section में आपके लिए लिखते जाता हूँ, यहाँ, where it follow करते रही है, साथ-साथ, 272 सबसे पहले, section number भी पूछा जा सकता है, language of court, कौन determine करेगा, तो high court, sorry, state government करती है, इसके बाद 273 है, evidence to be taken in presence of accused, general rule यह होगा, कि जो भी, जितने भी evidences लिये जाए क्या admissibility, कौन से relevant, वो सब तो Indian evidence act deal करेगा, 273 आपको सिर्फ यह बता रहा है, evidence to be taken in presence of accused, जितने भी, general rule यह होगा, कि जो भी evidences लिये जाएंगे, वो किस की presence में लिये जाएंगे, accused की presence में लिये जाएंगे, यह बात यहाँ पर लिखी हुई है, 273 का proviso आप देखोगे, तो उससे influence होगा, ऐसे cases में उसको वहाँ से हटाया जा सकता है, यह बहुत important नहीं है, जिर्फ आप section number याद रखिए, कि general rule कहां दिया है, accused की presence में सारे evidences लिये जाने, इसी के साथ पहले आप सीधे एक section देख लिजिए, 273 से जो connected provision है, वो है 299, so 273 के साथ, आप connected देख लिजि accused की presence में, अब कब बिना accused की presence के भी evidences लिये जा सकते हैं, वो बताया है 299 में head note देखिए, जरा record of evidence in absence of accused, कब absence में भी लिये जा सकते हैं, तो simple सी बात यह है, कि अगर मान लिजिए accused पकड़ा नहीं गया, arrest ही नहीं हुआ है, और inquiry तो चालू हो गई है, अभी accused नहीं हुआ है किसी witness का statement अगर record हुआ है, तो वो माना जाएगा, वो evidence admissible होगा, और मान लिजिए जिस वक्ति का वो evidence है, अगर during trial, मान लिजिए later on accused पकड़ा गया, लेकिन जिस वक्ति का statement तो, जिसका वो evidence था, अब वो available नहीं है, उसकी मौत हो गई है, या वो आन नहीं सकता court में कुछ ऐ किसी circumstances है, in that case, वो जो in the absence of accused, जो evidence record किया गया है, वो भी valid माना जाएगा, अब भाया, आप पकड़े नहीं रहे थे, आप भाग रहे थे, तो इसमें court की डलती नहीं है, वो evidence माना जाएगा, या पता ही नहीं है कि offense किसने commit किया है, और inquiry तो चल रही है, magistrate की, तो वहां उसने जो evidences record करें, वो valid माने जाएंगे, अगर बाद में ये circumstances है कि जिस वक्ती का वो evidence है, वो आ नहीं सकता, तो वो जो statement record किया गया है, वो माना जाएगा valid, ये बताता है 299, इसलिए उसको किसके साथ हमने देख लिया, 273 के, क्योंकि 273 general rule है, 99 उसका exception है, छीक, इसके बाद आ ज इसके बाद 277 है, language of record of evidence, ये pre के लिए थोड़ा important है, 200 सकता है, 272, 273, उसके बाद 77 सीदे देखिए, language of record of evidence, अब मान लेज़े, जो वक्ती evidence दे रहा है, वो language of the code के अलावा, जो code की language है, उसके अलावा किसी language में दे रहा है, तो simple general, जो 2 rule है, इस पूरे को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, crux मैं आपको बता दू, simple rule ये है, कि के recording करिए, अगर उसी भाषा में record नहीं किया जा सकता, वो कोई दूसरी भाषा बोल रहा है, code की language अलग है, तो या तो उसी language में, अगर recordable है, तो उस language में record कर लिजे, अगर aware है, सब लोग उससे तो और नहीं, तो फिर translate करके, और अगर मान लेजे, किसी वक्ती ने English में दि अगर, otherwise translate करके होगा, इसके बाद, next जो provision important है, वो है 280, इसके बाद सीधे आप देखिए, 280, ये pre में पूछा जाने वाला section है, 280, 280 कहता है, remarks respecting demeanor of witness, जब witness का examination हो रहा होगा, तो जो judge है, वो demeanor भी देखेगा witness, demeanor मतलब उसका लहजा, body language, ये सारी चीज़े, यहां लिखा है, when a presiding judge or magistrate has recorded the evidence of a witness, he shall also record such remarks, if any, as he thinks about material respecting the demeanor of such witnesses, built under examination, तो उसका जो demeanor है, वो भी रिकॉर्ड करेगा, statement जो रिकॉर्ड होई रहा है उसका, वो जो रिकॉर्ड होई रहा है, वो तो होई रहा है, उसका demeanor भी, confident था, less confident था, body language कैसी थी, ये बाते भी, ताकि अपने reference के लिए, क purpose के लिए, basically, करा जाता है, 281, record of examination of accused, सिर्फ section number याद रखिएगा, कि accused का examination के section में record होता है, 281 में, accused का examination record किया जाता है, इसके बाद सीधे आ जाईए, 284, 84, 85, बहुत important है, pre के लिए, 84 और 285, commission issue करने की बात करते हैं, इसके कहानी समझ लीजे, brief में, कि ये होता क्या है, दे किसी case में, एक witness को बुलाया जाना है, उस witness की testimony होनी है, लेकिन, संभावने ऐसी है, कि वो witness आनी सकता, उसको बुलाया नहीं जा सकता, अगर उसको बुलाया जाएगा, तो unnecessary expense होगा, या inconvenience होगा, मान लीजे कोई ऐसा व्यक्ति, मान लीजे आपको, मोधी जी को बुलाना है, किसी case में, एक witness, तो अब उनको बुलाने में, जितना ताम जाम होगा, जितनी गाड़िया, एलिकॉप्टर ये सब लेगा, इससे अच्छा भईया, उनको ना बुलाओ, लेकिन ना बुलाओ, तो करें क्या, उनका evidence कैसे लिया जाएगा, तो इसके लिए commission issue होती है, एक person authorize क पर दिया जाता है, जो वहाँ जाएगा, उनको court में नहीं बुला जाएगा, वो उनके पास जाएगा, और उनका examination करके उसको record कर लेगा, और इस record को forward कर देगा, उस court के पास जहाँ ट्राइल चल रही है, जो भुपाल में ट्राइल चल रही है, मोधी जी को बुलाएंगे, तो दोबारा रोड बनवा नहीं को लेगी, वो पाल भी कर लेगा, तब आई ही है वो, इतनी समस्या से बचने के लिए better क्या है, कि भाईया, यहां से किसी को दे दिया जाए, कमिशन मोलते है, उसको कमिशन इशू कर दिया जाए, नॉर्मली CGM को किया जाता है, जो वहाँ ह होता है, यह उस adverse party को कुछ सवाल जवाब करने थे, विटनेस का examination कैसे होता है, विटनेस आता है, पहले उसका examination in chief होता है, फिर cross होता है, फिर रही होता है, अब adverse party कैसे मौका मिलेगा, क्या क्या हम बुलवाना था उस witness से, यह सब कैसे होगा है, तो यह interrogatories के थ्रू होगा, ज the permission of that person, जिसको commission issue किया गया है, जो CGM को, उनकी permission से यह वहाँ जाके examine भी कर सकते हैं, विटनेस को, यह भी procedure यहाँ दिया हुआ है, अब यह थोड़ा सा scattered है, मैं specific provision आपको बता देता हूँ, so 284, simply यही बात करता है, जो मैं आपको समझा है, subsection 1 देखिये, whenever in the course of any inquiry, trial or other proceeding, under this code it appears to a code or magistrate that the examination of a witness is necessary for the ends of justice, and that the attendance of such witness cannot be procured without an amount of delay, expense or inconvenience, इसके बिना, उनकी attendance नही करा ही जा सकती, under the circumstance of the case, would be unreasonable, the code or magistrate may dispense with such attendance and may issue a commission for the examination of the witness, तो उनकी attendance को dispense करके, commission issue कर दिया जाएगा, प्रवाइशो इंपोर्टन है कि इन लोगों के case में करना ही है, provided that where the examination of the president, vice president, और the governor of a state or the administrator of a union territory as a witness is necessary for the ends of justice, a commission shall be issued, इन लोगों के case में mandatory है, और बाकी की case में अगर court को लगता है, कि inconvenience होगा, फिर से road बनवानी को लेगी बवापाल की, तो ही रहन दो, सच्छा, मद विलफाइगा, चीक, तो 285 है, commission to whom to be issued, अब किसको भेजेंगे ये commission, तो उसके directed to the, underline कर लेजे, chief metropolitan magistrate और chief judicial magistrate, वहाँ के CMM को या CJM को, जहाँ वो witness महजूद, as the case may be, within whose local jurisdiction, the witness is to be found, witness जहाँ मिलना है, वहाँ के CMMM या CJM को बेज दिया जाएगा, ये commission, और वो फिर ये examination करेंगे, अब जो बात मैंने आपको बताई कि भईया, पार्टी तो इसमें 287 देखिए, इसमें लिखा है, आप interrogatories देजिए, वो पूछी जाएंगी, और इसके लावा आप चाहें, तो आप जाके examine कराऊ वहाँ, भया, उनको बोलाने है, इमें समस्य है न, आप तो गरीब गरती है, आपको क्या है, चले जाओ मा, तो आप चले जाईए, और आप examine कर क्या है, आप cross examination करके आजाईए, अपना, कोई समस्या ने उसमें आलाव कर भी आजाएगा, अगर, ठीक लगाएगा तो, ठीक, cross examination बगेरा भी हो जाएगा, सब section 2 में दिया है, 287 के, इसके अलावा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यही सार है, इस commission का, इसके बाद सी public servant के against allegation लगाने है, तो वो कैसे देने होंगे, वो effidifit पे देने होंगे, देखिए, यह सब miscellaneous provision है, यह अपन किस chapter के तहत पढ़ रहे हैं, कि inquiry और trial में evidences कैसी लिये जाएंगे, तो अगर आप एक public servant के against allegation लगा रहे हैं, तो वो effidifit पे लिये जाएंगे, यह लिखा है 29 295 में, फिर 296 है, 296 कहता है, evidence of formal character, formal character के जो evidences होंगे, वो भी effidifit पे लिये जाएंगे, इसके बाद 298, previous conviction और acquittal how approved, यह एक important question है, जो pre में पूछा, जा सकता है, during inquiry or trial, अगर किसी विक्ति का previous conviction proof होना है, तो वो previous conviction कैसे proof किया जाएगा, या कैसे proof किया जा सकता है, तो उसके लिए पूरा पढ़ने की जरुरत नहीं है, दो बात समझ लीजिए, बस, एक, note down कर सकते हैं आप इसे, the certified copy of the sentence, जो भी उसको sentence दिया गया था, उसकी certified copy से, या फि certificate signed by the officer in charge of the jail, अगर वो विक्ति convicted है, और उसने कोई imprisonment काटा है, किसी जेल में, सजा काटी होगी, convicted होने के बाद, तो वहां का जो officer in charge है, जेल का, वो एक certificate बना के देदे, sign करके, कि हाँ साब ये विक्ति, यहां पे सजा काट चुका है, ये evidence होगा, इसी विक्ति के previous conviction का, ची उसका एक certificate, जो वो sign करके देगा, दोनों में से किसी से भी प्रूफ किया जा सकता है, previous conviction, so that is another important provision, 299 में ने आपको बताई दिया, as an exception to 73, that's all for this chapter, इसके बाद, अब आते हैं अपन अगले chapter पर, अब इसका भी थोड़ा सा वो समझ लीजिए, ये साब miscellaneous provisions चल रहे हैं, जो ह magistrate की trial, warrant trial हो, या फिर summary trial हो, summon trial हो, वो सब detailed provisions थे, ये miscellaneous बाते हैं, उन trial से related, तो अभी बिछले chapter में हमने पढ़ा कि evidences कैसे लिए जाएंगे, recording कैसे होगी, और अगला जो chapter हम पढ़ने जा रहे हैं, chapter 24 ये है general provisions as to inquiry and trial, inquiry और trial से related कुछ general provisions, इसमें कुछ important बाते हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत सारे provision है, जनसे pre में सवाल बनते हैं, इसलिए थोड़ा सा detail में अपने इसको पढ़ेंगे, क्योंकि ये एक important chapter है, चिक, और आज का जो मेरा target था, वो ये chapter ही था, जो हम बड़ा अराम से conveniently खतम करेंगे, और कल CRPC की आखरी class है, कल आपको मैं appeal और bail, वो major चैप्टर्स हैं, जिन में थोड़ा बहुत अपने को समय लगेगा, वो और बाकी पूरा CRPC कल में आपका complete करा दूँगा, आज मुझे ये 300 से 327, तो अब इन provisions को जड़ा इत्मिनान से डंग से देखी करा, जो किधर से काफी questions है, परी के जहां-जहां important है, बस उस पर ही में emphasis डालूँगा, बाकी जगे पर अपन ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, जैसे general provision asked to inquiry trial में सबसे पहला provision है section 300, अब 300 बहुत important है, question कहां से बनते हैं, वो थोड़ा समझना 300 में, 300 deal करता है double geo party में, head note देखिए, ज़रे person once convicted or acquitted not to be tried for same offense, एक वेक्ति का अगर किसी matter में conviction हो गया है या equitable हो गया है, तो उसकी दुबारा trial नहीं करी जाएगी, यह क्या होता है principle of double geo party, यह समविधान में भी आपने पड़ा है, भारत के समविधान में कहा है, ज़रा बता दीजिए, comment box में आप ज़रा बता दीजिए, double geo party, भारत के समविधान में किदर है भाई, article 20, चीखे, article 20 बात करता है, correct, article 20 clause 2, double geo party की बात करता है, लेकिन 300 का scope थोड़ा वाइडर है, क्योंकि article 20 clause 2 कहता है, कि ऐसा व्यक्ति जिसका already conviction हो गया है, उसको तुबारा prosecute नहीं किया जाएगा, तो वो limited है towards conviction, लेकिन 300 कहता है कि चाहे conviction हुआ हो, चाहे equitable, दुबारा trial नहीं होगी, तोनों में deal करता है ये, और इसके लिए, दो term use करे जाते हैं, इस section 300 के लिए, इसको भी आप ज़रा लिख लीजिए, क्योंकि ये भी सवाल पूछे जाते हैं, ये भी important questions हैं, equipped, concealed, convicted, दोनों पर applicable है, इसके अलावा, जो important सवाल, अब है, तो ये section बहुत बढ़ादे, ये general rule तो ये है, इसका, कि एक व्यक्ति, जिसका एक matter में, equitable, conviction हो गया है, उसको दुबारा trial नहीं किया जाएगा, उसकी दुबारा trial नहीं होगी, ये, but there are certain exceptions, basically, वो explanations है, एक बार आप illustration पढ़ेंगे, तो you'll understand, बहुत ज़्यादा प्रीमे question, later part से पूछे जाते नहीं है, एक दो basic बाते में उससे related आपको बता दूँ, जैसे मान लीजिए, अगर एक व्यक्ति की trial हुई है, और उसको accuse किया गया था, ग्रीवियस हर्ट कॉल्स करने के लिए, एक ने पिटाई कर दी किसी वक्ति की भयानत तरीके से, तो ग्रीवियस हर्ट के लिए मान लीजिए, कन्विक्शन होने के बाद, उन्हीं इंजिरीज की वज़े से, उस वक्ति की जिसकी पिटाई हुई थी, बाद में death हो गई, उसको कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, करेक्ट तन्वीर, तो यही बातें यहां दी हुई हैं, कि कहां वो होगी दोबारा और कहां नहीं होगी, क्योंकि अब वो अलग consequence हो गया, भले, fact same थे, बट उसका जो consequence था, वो अलग हो गया, change हो गया, in that case किया जा सकता है, ऐसी principle of double jeopardy पे based है, इसके तलावा, यह rest duty cutter के principle पे based भी माना जाता है, rest duty cutter भी same है, कि एक civil matter already decide हो गया है, तो दुबारा, उसे decide नहीं किया जाएगा, ची, तो यह उससे related भी माना जाता है, principle of rest duty cutter, उसी के साथ एक होता है, principle of issue stopple, that is also important, principle of issue stopple and principle of rest duty cutter, और इनको पहली बार recognize किया ग Supreme Court, case का नाम लिख लिजिए, यह भी important है, यह भी important है, case, पृतम सिंग वर्सेस state of Punjab, 1956, पृतम सिंग वर्सेस state of Punjab, 1956, इसमें यह principle recognize करे गए थे, इस तरीके के सवाल 300 से जादा आते हैं, rather than the content of the section, तो यह important details हैं, कुछ जो आपको जाननी चाहिए, इसके बाद आईए, section 301 के appearance by public prosecutor, इधर से section number पूछे जा सकते हैं, 301, 302, 3, 4, चारो section important है, 27 तिप में 300 से 327 में कुछ ही ऐसे section है, जो important नहीं है, वो मैं expressly skip करा दूँगा, बट 301 important से appearance by public prosecutor, कुछ technicality नहीं है, बस इतनी सी बात लिखी है, कि कोई भी public prosecutor, जो की case में in charge है, वो बिना किसी permission के appear हो सकता है, ठीक, बिना किसी written authority के appear हो सकता है, court के सामने, बस, कोई private individual अगर assist करना चाता है, तो इस public prosecutor के direction में वो assist कर सकता है, इसके बाद 302, permission to conduct prosecution, this is also important, public prosecutor के हलावा, कोई और विक्ति अगर prosecution करना चाता है, तो with the permission of magistrate, वो ऐसा कर सकता है, चिक, with the permission of magistrate, कोई और person भी prosecution conduct कर सकता है, यह 302 में लिखा है, अगर police officer conduct कर रहा है, तो he should not be below the rank of sub inspector, और उसने investigation में participate ना किया हो, तभी कर सकता है, चिक, इसके बाद 303, यह भी important है, right of person against whom, proceedings are instituted to be defended, अब जिसके against proceeding, accused, accused, accused को भी अपना defense करने का अधिकार है, यह बात 303 में लिखी है, any person accused of an offense before a criminal court, और against whom proceedings are instituted under this court, may of right be defended by a pleader of his choice, अपनी choice के pleader से defend करने का right है, तो 301, 302, 303 और 304, 301, normal public prosecutor की बात करता है, कि आपको किसी return authority की जरुवत में, court में appear हो सकता है, 302, बात करता है, कि कोई over person अगर prosecution करना चाहिए, तो with the permission of the court कर सकता है, 303 कहता है, कि जो accused है, उसको अपनी choice के lawyer से, खुद को defense करने का अधिकार है, defend करने का अधिकार है, 303 में, 304 कहता है, कि अगर वो accused सक्षम नहीं है, अपने आपको defend करने के लिए, तो state के expense पर उसको वकिल दिलवाया जाएगा, ये free legal aid से related provision है, 304, legal aid to accused at state expense in certain cases, जहां वो खुद को defend करने की हलत में नहीं है, किसी pleader के थुरू, तो ये सरकारी खर्चे पर कराया जाएगा, state के expense पर ये काम कराया की जरूरत नहीं है, सीधे आईए 306 पर, अब जरा 306, 307 और 308, ये similar provision है, इनको समझिएगा, pardoning से related है, 306, 307 और 308, basically देखिए, pardoning का मतलब क्या होता है, कोई ऐसा व्यक्ति जो acquaintance रखता है, fact से या माली जे वो accomplice था, basically कोई ऐसा व्यक्ति जो accomplice, accomplice आप समझते हैं, main accused है उसके साथ कोई assist कर रहा था, या वहां मौजूद था, ऐसा व्यक्ति, आपने movies में, web series में ये देखा होगा, कि ऐसे व्यक्ति को police offer करती है, या prosecution offer करता है, कि तुम सरकारी गवा बन जाओ, सरकार की तरफ से prosecution की तरफ से गवा दे दो, गवा बन जाओ, तुमारी सजा हम माफ करा देंगे, तो आपने सिर्फ सांत दिया था, आप में अक्यूज नहीं है, तो अगर आप पूरा, जो भी offense कमिट हुआ, जो भी में अक्यूज नहीं है, अगर आप सही बात court के सामने पेशो के, पूरी बता दोगे, तो आपकी सजा माफ कर दी जाएगी, इसको कहते है, tender of pardon, इसमें deal करते हैं, तीन प्रविशन, 306, 7, 8, approver भी कहते हैं, that's correct क्रती, जो बनाने की बात होती है, वो है, तो देखिए, अप difference क्या है, थोड़ा सा डीटेल में देखेंगे, 306, 307, इन में difference क्या है, 306 एक अलग stage की बात है, और 307 एक अलग stage की बात है, ट्राई stage की बात करता है, 307, उसके पहले की बात करता है, 306, tender of pardon to accomplice, with a view to obtaining the evidence of any person supposed to have been directly or indirectly concerned in, और privy to an offense to which the section applies, underline कर लीचे, कौन-कौन कर सकता है 306 में, pardon, किस stage पे, ये important सवाल बनते हैं, क्योंकि आप UP के previous year उठा के देखिए, थोड़े technical अंदर से सवाल पूछे जाते हैं, और भी जो exams औ DJS VJS आप देने जाएंगे, थोड़े technical detail में सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए सिर्फ section number से काम नहीं बनने वाला है, the chief judicial magistrate और metropolitan magistrate, ये दोनों कब entitled है pardon करने के लिए, chief judicial magistrate और metropolitan magistrate, underline कर लीजे, at any stage of the investigation or inquiry into or the trial, ये तीनों में कभी भी कर सकते हैं, CJM और MM, ये investigation के दोरान, inquiry के दोरान, trial के दोरान, तीनों में कर सकते हैं, तीनों स्टेज में कर सकते हैं, आगे लेखा है, trial of the offense, the magistrate of first class, JMFC जो है, magistrate of first class, inquiring into or trying the offense, at any stage of the inquiry or trial, इतना underline कर लीजे, JMFC कब कर सकता है, inquiry or trial के दोरान, CJM और MM कब कर सकते हैं, investigation, inquiry, trial, तीनों स्टेज में से कभी भी, लेकिन JM FMFC कब कर सकते हैं, pardon, inquiry or trial के दोरान, ये एक important सवाल है, इसके बाद subsection 2 कहता है, कि कहां कहां ये applicable है, किन किन cases में ये partnering applicable है, ये भी important सवाल है, इधर पे, तो subsection 2 देखिए, this section applies to A है, any offense tribal exclusively by the court of session, exclusively जो tribal है, by court of session, उन पे applicable है, या फिर कोई special judge appoint हुआ है, किसी criminal law में, उससे tribal case है, तो applicable है, इसके बाद B, any offense punishable with imprisonment, which may extend to 7 years, और with a more severe, 7 साल या उससे ज्यादा punishable जो offense है, उन पे applicable है, exclusively tryable by court of session, या फिर 7 साल या उससे ज्यादा punishable, उस पे applicable है, ये partnering, ठीक, किस stage में आप देंगे, कौन देगा, वो हमने, पहले पढ़ लिया, subsection 1 में, इसके बाद इसका subsection 4 भ detail में पूछे जाते हैं, so subsection 4 देखिए, every person accepting a tender of pardon made under subsection 1, shall be examined as a witness in the court of the magistrate taking cognizance of the offense and in the subsequent trial if any, so as a witness उसको examine किया जाएगा, जिसको भी आप सरकारी गवा बना रहा है, उसको as a witness examine किया जाएगा, उस magistrate के court में, जो magistrate cognizance ले रहा है, offense का, भी देखिए, shall unless he is already on bail, be detained in custody until the termination of the trial, और अगर वो already bail पे नहीं है, तो उसको custody में रखा जाएगा, जब तक trial complete नहीं होगी, तब तक custody में रखा जाएगा, अगर वो already bail पे नहीं है, तो in that case, इसके बाद देखिए, अब subsection 5 बस simply बताता है कि ये pardon वाला कारेकरम ये करने के बाद, trial के लिए भेज दिया जाएगा, तो ये कौन कर रहा है, magistrates कर रहा है, अलग-अलग magistrate के power है, CJM या MM है, तो तीनों stage में कर सकते है, investigation inquiry, trial और JMFC अगर है, तो वो सिरफ inquiry और trial की stage पर pardon करेंगे, किन offenses के case में ये pardoning होती है, वो आपने देखिए लिया, इसके बाद 307 देखिए, अब 307 एक अलग stage की बात है, यह है, power to direct tender of pardon, at any time after commitment of a case, case का committal हो गया है, already, cognizance लिया, उसके बाद committal हो गया, court of session को magistrate cognizance लेने के बाद, magistrate cognizance लेने के बाद, court of session को case commit करता है, कौन से section में ज़रा बताईए तो, ज़रा बताईए, कुशान, obviously judicial custody, इसमें कोई सवाल ही नहीं होना चाहिए, कल 167 वाली class में बता है था न, arrest होने के बाद, सिरफ शुरू के 15 दिन में मिलती है, पुलिस का study, उसके बाद, जो है, सब judicial है, 209, that's correct, 209 तन्वीर, that's correct, वहाँ होता है committal, तो देखिए, at any time after commitment of a case, but before judgment is passed, case का committal ह हो गया, लेकिन judgment नहीं हुआ, trial की stage है, the court to which the commitment is made, may, with a view to obtaining, at the trial, the evidence of any person supposed to have been directly or indirectly concerned or privy to, any such offense tender a pardon on the same condition to such person, यह during trial यह बात reveal हुई, कि यार इसको जानकारी है, यह खुद भी दोशी है और इसको जानकारी है, यह अगर साईसाही बात बता देगा, तो case बन जाएगा, कमिटल के बाद और final judgment होने के पहले इस दौरान किसी भी court को लगता हो कि आदमी सभी सही बात बता सकता है तो उसको pardon grant किया जा सकता है कमिटल के बाद इसलिए court of session बाद में कर सकता है अब 308 देखिए this is very important इसकी detailing से भी question आते हैं जैसा मैंने कहा अब section number से काम सिर्फ चलने वाला नहीं है इधर अंदर से भी सवाल आएंगे 308 में भी बहुत सारे questions हैं जो important है trial of person not complying with conditions of pardon अब एक व्यक्ति court को बेफ़ बना रहा है उसने ये बोल के pardon तो ले लिया कि मैं सही सही बात बताऊंगा सरकारी गवाब बन गया लेकिन जोड बोल रहा है तो पॉबलिक प्रसेक्श्चिटर इस चीज़ को रिपोर्ट करेगा और प्रसेक्श्चिटर कोड से करेगा कि साब जोड बोल रहा है इसकी pardon cancel करी जाए pardon cancel होगी और अब जो इसकी trial होगी वो separate होगी अब accused के साथ नहीं होगी इसकी separate trial होगी ये भी सवाल prelims में पूछे जाए है तो आई ये subsection 1 पढ़ते है where in regard to a person who has accepted a tender of pardon made under subsection 306 और section 307 underline कर ली जाए the public prosecutor certifies that ये कौन certify करेगा कि जिस वक्ती ने pardon obtain कर ली वो जोड बोल रहा है public prosecutor certify करेगा ये भी सवाल prelims में पूछा जाता है the public prosecutor certifies that in his opinion such person has either by willfully concealing anything essential or by giving false evidence not complied with the condition on which the tender was made such person may be tried for the offense in respect of which the pardon was so tendered or for any other offense of which he appears to have been guilty in connection with the same matter and also इसको underline कर लीजे and also for the offense of giving false evidence तो अब जो आपको pardon दिया जा रहा था जिस particular offense के लिए आपको pardon दिया जा रहा था अब आपको उसके लिए भी try किया जाएगा और साती सात आपके उपर एक trial और चल सकती है कि जिस वक्ति को pardon दी गाई थी लेकिन उसकी pardon cancel करी जा रही है अगर इसलिए कि वह जूट बोल रहा है तो अब उसकी जो trial होगी वह दूसरे accused के सात नहीं होगी अलग trial होगी that is very important question इस प्रवाइजो को माग कर लीजे provided that such person shall not be tried jointly with any of the other accused ठीक बाकी फिर अगला प्रवाइजो उतना important नहीं है और बाकी फिर evidences से related बाते हैं तो वह उतनी important नहीं है लेकिन 309 का subsection 2 बहुत important है 309 का subsection 2 हमने 167 पड़ा है और वहाँ default bail पड़ा है और custody की बात करी थी 167 में हमने पड़ा था कि कोई भी व्यक्ति arrest हो के आता है तो 24 गंटे स्यादा उसको रग नहीं सकते नहीं है पहले 15 दिन और उसके बाद 60 या 90 दिन अब आपके दिमाग में वहाँ सवाल आया होगा कि 60-90 दिन के भीतर अगर चार्शीट फाइल हो गई है investigation complete हो गया है तब तो फिर cognizance ले लिया जाएगा उसके बाद उस बंदेगा क्या होगा तो वह रहेगा custody में ही और वहाँ अलग-अलग 15-15 दिन की रिमांड मिलती रहेगी custody extend होती रहेगी वह किदर होती है 309 subsection 2 क्योंकि 167 सिर्फ कब applicable है जब तक investigation चल रहा है 167 किस chapter के तहता है investigation के तहता है तो वह सिर्फ होतीनी ही बात करता है अब जब चार्शीट फाइल हो गई है तो एक तरीके से investigation complete हो गया है उसके बाद फिर कहानी inquiry और त्राइल की है और उस दौरान अगर custody मिलनी है फोल इसको रिमांड लेनी है तो वह कहां ली जाती है 309 subsection 2 देखिए जरा 309 power to postpone or adjourn proceedings in every inquiry or trial the proceedings shall be continued from day to day until all the witnesses in attendance have been examined unless the court finds the adjournment of the same beyond the following day to be necessary for reasons to be recorded तो generally रोज proceeding होनी है जब तक को इल sufficient ground ना हो postpone करने के बड़ आपको पता है postpone होता है इसके बाद rape cases से related है कि charge sheet file होनी चाहिए within a limited period ये भी एक important question है प्रवाईजू इसके बाद आईए subsection 2 पे if the court after taking cognizance if the court after taking cognizance और 167 में जो custody ले रहे थे आप वो कब ले रहे थे during investigation और ये cognizance के बाद की बात है so if the court after taking cognizance of an offense or commencement of trial finds this necessary or advisable to postpone the commencement of or adjourn inquiry or trial it may from time to time for reasons to be recorded postpone or adjourn the same तो आप trial postpone or adjourn कर सकते है that's all right the same on such term as it thinks but for such time as it considers reasonable अब लखिए अपने काम की बात आखरी में and may by a warrant remand the accused if in custody तो यहाँ पर remand मिल सकती है अगर उसको custody में रखा गया है तो police को remand मिल सकती है कर सकते हैं 15 15 दिन की remand police को दी जाती है तो अब यह जो दी जाती है custody तो अब जुडिशल ही चल रही है यह 15 15 दिन की एक बार में remand ली जा सकती है यह भी सवाल आता है subjection 2 से कि एक बार में कित्ते दिन की remand मिलती है तो 15 दिन ठीक बस बाकी कुछ और इसमें इंपोर्टेंट नहीं है 310 इंपोर्टेंट नहीं है 311 पे आई यह बहुत जादा जाता है अब बाई कोर्ट है वो चाहे कर सकता है अगर को लगता है कि किसी विटनस का examination already हो चुका है आगर को लगता है कि को बुलाए नहीं कि लेकिन को लगता है कि इसको बलवा लेंगे कोई असा वेक्ति जो कॉर्ट में मौझूद है और को लगता है कि इस वक्ति का examination होना चाहिए तो इसको भी कर सकते है तो इसको अपन कहते है court witness court चाहे जिसको examine कर सकता है जविटनेस ठीक यह 311, section number important है और court के क्या-क्या power है 311 में दोनों सवाल important है यहाँ इसके बाद 311a देखिए, 311a भी important है, power of magistrate to order person to give specimen signatures on handwriting जो magistrate है वो किसी विक्ति को signature का specimen देने को बोल सकते हैं, handwriting का specimen sample देने को बोल सकते हैं यह 311a, if a magistrate of the first class कौन करेगा यह सब भी ध्यान रखना, if the judiciary, sorry, if a magistrate of the first class is satisfied that for the purposes of any investigation or proceeding under this court, it is expedient to direct any person, underline कर लीजे, including an accused person, accused के भी लिए जा सकते हैं, अब यहां एक सवाल ही आता है कि क्या यह self-incrimination में आएगा, accused से sign करवाना, बताईए आएगा क्या, आकरेट कृति 165 of evidence act, word question, विटनेस बुलाने का अधिकार 311a में, उससे कुछ भी सवाल पूछने का अधिकार evidence act के 150 में हैं, यह बताईए तरह, अगर accused से sign करवाया जा रह है, तो क्या यह self-incrimination हो सकता है, so the answer is no, यह self-incrimination नहीं है, क्योंकि यहां आप वोई उससे guilt accept नहीं करवा रहे हैं, आप सिरफ evidence ले रहे हैं, ठीक है, तो accused से भी लिए जा सकते है, to give a specimen signature on handwriting, he may make an order to that effect, and in that case, the person to whom the order in it shall be produced or shall attend at the time, आके वो अपना specimen देगा, प्रवाइशो भी important है, provided that no order shall be made under this section, this is very important, provided that no order shall be made under this section, unless the person has at some time been arrested in connection with such investigation or proceeding, यह जरूरी है, कि जिसको आप यह order कर रहे हैं, वो कुछ समय के लिए arrest हुआ हो, उस particular investigation proceeding में, arrest होना जरूरी है, तभी आप यह order subsection 1 का देंगे, उस वेक्ती के against, यह भी important question है, इस तरीके के सवाल भी, prelims में आपको देखने को मिलेंगे, इसके बाद आईए 313, बहुत ज़्यादा important है, 313, इसमें एक mandatory examination है, एक discretionary examination है, दोनों जानना बहुत जरूरी है आपके लिए, क्योंकि इसके content से भी अलग-अलग question पूछे जा सकते हैं, power to examine the accused, होट के पास power है accused को examine करने का, इसमें दो examination की बात है, जो आप subsection 1 में, दो अलग-अलग clauses देख रहे हैं, A और B, A की starting देखिए में से हो रही है, और B की starting शाल से हो रही है, तो जो A में दिया है, वो discretionary करना चाहे तो करिए, नहीं तो मद भी करिए, लेकिन जो B में ल करशन आता है कि 313 का जो accused का examination है, उसका purpose क्या है, यह सवाल भी prelims में पुछा जाता है, Purpose क्या है, क्यों court accused को examine कर रहा है, ताकि accused को एक opportunity मिले, अपना बक्ष रखने की, उसके against evidences आ रहे हैं, तो court चाहता है कि accused को भी एक मौका दे अपनी बात court के सामने रखने की, इसलिए accused को court examine करता है, तुम बताओ शानती से तुमारा क्या opinion यह तो allegations लगा रहे है, तुम बता तुमारी क्या आए, यह purpose है, ताकि उसको एक opportunity मिले, अपनी बात निश्कच होके या निडर होके वो court के सामने रख पाई, ठीक है, तो purpose of enabling accused personally to explain any circumstances appearing in the evidence against him, the court may at any stage without previously warning the accused put such questions to him as the court considers necessary, बिना warning दिये, trial की कि किसी भी stage पे court question कर सकता है, यह discretion है, यह discretionary है, कि आप जिस stage पे चाहे अक्यूस से पूस सकते हैं कि भाईया, आप बताओ, आपके against evidence आ रहे हैं, आपका क्या मनना है, यह discretionary examination है, बी में mandatory है, यहां लिका है, शाल after the witnesses for the prosecution have been examined, and before he is called on for his defense, question him generally on the case, समझना यह किस stage की बात चल रही है, mandatory वाला कहा है, purpose क्या है, ताकि accused उसके against जो evidence आ रहे हैं, उससे related information communicate कर पाए, अपनी बात रख पाए, तो accused के against evidence का बाज आते हैं, prosecution witness का examination, अभी मैंने try की stages आपको बताई, charge frame हो गए है, accused अगर guilty plead नहीं करता है, तो आगे trial बढ़ती है, date decide होती है, किसलिए prosecution के evidence लाने के लिए और prosecution के जो witness है, उनका examination होता है, उसके बाद हमने session वाले में देखा कि 232 में equitable का अधिकार है, बाकी में यह अधिकार नहीं है, तो फिर क्या होता है, defense एंटर कराया जाता है, उसके बाद accused को मौका दिया जाता है, कि लाओ भाई तुम अपने evidence लिया, उनका examination होगा, तो prosecution के evidence का examination हो चुका है, और अभी defense एंटर नहीं हुआ है, defense के जो witnesses है, उनका examination नहीं हुआ, उसको examine करने के पहले, court mandatorily, क्योंकि यहां shall लिखा है, mandatorily examine करेगा किसको accused को, अब उससे पूछेंगे कि तुम मताओ, तुम personally explain करो, यह जो तुम्हारे against evidence आए है, उस पे तुम्हारी क्य examination भी वहाँ नहीं होगा, provided that in a summons case where the court has dispensed with the personal attendance of the accused, it may also dispense with the examination under clause B, अब आपने personal attendance से dispense कर दी है, इसके भी हमने चीज़ें पड़ी है, तो dispense करने के बाले, क्योंकि आपने attendance से dispense कर दी है, तो ऐसे case में आपको examination भी करने की ज़रूरत नहीं है, चीग? इसके बाद देखे, करती कट आउट है, गिल्टी प्लीट कर दिया है, फिर भी after prosecution, बिटा अगर गिल्टी प्लीट कर लिया है, उसने पहले ही framing of charges हुआ, उसके बाद ही guilty plate करके conviction हो जाएगा, तो फिर ये कहानी नहीं आईगी, फिर ये कहानी होगी नहीं, गिल्टी प्लीट हो गया, framing of charges के बाद ही, तो guilty plate हो जाता है, अभी prosecution के evidences को examine कहा कर आपने, framing of charges के बाद ही guilty plate हो गया, तो बहाँ तो फिर conviction हो जाता है, और अगर court आगे बढ़ रहा है, prosecution के witness ले रहा है, in that case ही आएगा, अब इस से related और भी जो subsection है, they are also important, subsection 2 देखिए, no oath shall be administered, ये बहुत important question ह है, pre के लिए, कि 313 का जो examination है, क्या वो oath पे होगा, so the answer is here, no oath shall be administered to the accused when he is examined under subsection 1, subsection 1 में जब उसका examination किया जा रहा है, तो ऐसे case में, oath deliver नहीं करी जाएगी, कृति का doubt है, अगर फिर भी plea नहीं मानी है, तो, हाँ नहीं मानी है, आगे बढ़े हैं, तो अगर आपने plea of guilt को नही इसके बाद देखिये, इसके बाद देखिये, subsection 4, this is also very important, इसका subsection 4, the answers given by the accused may be taken into consideration in such inquiry or trial and put in evidence for or against him in any other inquiry into a trial for any other offense which such answers may tend to show he has committed, तो इस trial में भी उसका इस्तेमाल होगा और इसके अलावा किसी दूसरी inquiry or trial में भी इन answers का use हो सकता है, जो accused से पूछे गए है, चीक तो ये भी important है, इसके बाद 314 छोड़ दीजे, सिधे आजाईए 315, 315 important है, बहुत जादा important है, accused person to be competent witness, क्या एक accused person, क्या accused भी competent witness होता है, the answer is yes, इधर से 2-3 अलग-अलग सवाल पूछे जाते हैं, सबसे पहले section number पूछा जाता है, which is very important, फिर य एकिये जरा, any person accused of an offense before a criminal court shall be a competent witness for the defense and may give evidence on oath, in disprove of the charges, ये भी ध्यान रखिएगा, कैसे देगा evidence, may give evidence on oath, in disprove of the charges made against him, और any person charged together with him at the same trial, आपने against the allegation लगे हैं, उनको disprove करने के लिए, ये ओध पे भी examine करवा सकता है, खुदको witness बन सकता है, competent witness होता है, प्रोवाइज जो इसका बहुत important है, provided that he shall not be, ये important है, इसको underling करीजे, इससे questions बनते हैं, provided that he shall not be called as a witness except on his own request in writing, 315 में अगर accused को witness बनाना है, competent witness, तो ये कब किया जाएगा, जब accused खुद in writing ये request करे, लिखित application वो देगा, लिखित में ये request देगा, लिखित में ये request देगा, अक्यूस को, तभी उसको witness बनाया जाएगा, भी देखिये, his failure to give evidence shall not be made the subject of any comment by any of the parties, or the court or give rise to any presumption against himself, or any person charged together with him at the trial, और अगर कोई चीज़ में नहीं बताता है, evidence देने सम्माना करता है, तो उसके evidence कोई presumption draw नहीं किया जाएगा, important बात, 315 में ही जो प्रीमे question बनते हैं, वो दो-तीन यही है, कि क्या accused competent witness होता है, answer is yes, किस section में 315, कब वो witness बनेगा, क्या necessary condition है, तो जब accused in writing देगा, request करेगा, तब ही witness बनेगा, इसके बाद 316-18 important नहीं है, 18 में बस यह है procedure where accused does not understand proceeding, तो high court, अगर ऐसा लगता है कि वो accused proceeding समझ ही नहीं पाया, और लगता है कि prejudice हो रहा है, तो फिर high court के पास बेज दि 19 important है, 319 इसके बाल important है, 319, power to proceed against other persons appearing to be guilty of offense, अब जिनको accused बना के लाया गया है, वो तो ठीक है, उसके अलावा अगर court को लगता है कि कोई और person guilty है, उसको भी बुलाया जाना चाहिए, उसके अगेंस भी प्रसीड करना चाहिए, तो court यह काम भी कर सकता है, 319 में, बहुत important है अब देखिए, अब देखिए, अगर वो आजूद है, तो तो वहीं पकल दिया जाएगा, नहीं है, तो arrest warrant warrant भी जा सकता है, subsection 2 देखिए, where such person is not attending the court, he may be arrested और summoned, summon बेच के बुलाया जा सकता, अर्श कराया सकता, बस, इससे जादा बाकी detailing पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं है, बस इतना ध्यान रखिएगा, कि यह 320, कई सारे सवाल बनते हैं, एक सवाल ये भी बनता है, कि इन में से कौनसा offense compoundable है, कौनसा नहीं है, लेकिन इस सवाल को करने के चक्कर में, अगर आप ये table याद करने बैठेंगे, तो I won't advise you for that, थोड़ा से glance ले ले लेना, बाकि उसके चकर में ज़्यादा मट पढ़ना, इ victim and accused mutual settlement जहां कर सकते हैं, अब criminal case से जनरल ये सानी होता, तो compoundable जिनको बना दिया गया है, यहाँ पर table दिया हुआ है, जिन offenses को compoundable बना दिया गया है, दो तरीके के compoundable offenses हैं, इस बात को समझना, compoundable offenses भी दो तरीके के, एक वो offenses जो with the permission of court compound on it, और एक वो offenses जिसमें बिना पर्मिश के बिना ही आप compounding कर सकते हैं, दो अलग-अलग table इसलिए दिये हुए हैं, compounding मतलब क्या, mutual settlement between the victim and accused, तो देखिए, the offenses punishable under the section of the Indian penal code specified in the first two columns of the table, next following may be compounded, underline कर लिजे, may be compounded by the persons mentioned in the third column of that table, तो इस table में जो दिया है, वो compound हो सकते हैं, चीक, इसके बाद subsection 2 देखिए, अब ये जो subsection 1 के बाद जो table दिया है, इसमें court की permission भी नहीं चाहिए, मिना court की permission के compoundable है, लेकिन आप subsection 2 देखिएंगे, तो इसमें लिखा है, the offenses punishable under the section of the Indian penal code specified in the first two columns of the table, next following, underline करिये, may with the permission of the court, before which any prosecution for such offenses pending be compounded, ठीक तूप, ये जो subsection 2 के बाद जो table दिया है, उसमें जो नोफिंस की list है वो with the permission of the court compoundable है, अब जैसा मैंने कहा, इसको याद करना संभव नहीं है, एक बार देख लिएजएगा, by chance question आता है, बन गया तो ठीक, नहीं बना तो ठीक, उसके चक्कर में इतना दिमागपन नहीं लगाईए, इससे बाकी question भी आते हैं, 320 से, तो subsection 4 और 5 इसके important है, underline करिए, is under the age of 18 years, or is an idiot, or lunatic, तो उसके बहाफ पर कौन कमपाउंड कर सकता है, जो वेक्ति कमपाउंड करने के लिए entitled है, अगर वो वेक्ति 18 साल से कम उमर का है, या फिर वो lunatic या idiot है, insane है basically, तो उसके बहाफ पर कौन करेगा, तो यहां लिखा है, any person competent to contract on his behalf, उसके बहाफ पर जो वेक्ति contract करने के लिए entitled है, वो with the permission of the court, उस offense को compound कर सकता है, इस तरीके के सवाल यहां पूछे जाते हैं, कि कोई वेक्ति जो compound करने के लिए entitled है, अगर 18 साल से कम है, तो उसके बहाफ पर कोई भी ऐसा वेक्ति compound कर सकता है, जो उसके बहाफ पर contract करने के लिए entitled है, with the permission of court or without the permission of court then the answer is without with the permission कोई दूसरा वक्ति अगर कर रहा है तो with the permission of the court करेगा इसके बाद भी देखिए when the person who would otherwise be competent to compound in offense under this section is dead अगर मर चुका है जिसको compound करना तो वक्ति मर चुका है तो उसकी जगे पर कौन करेगा एंडरलाइं कर लीजे लीगल रप्रेजेंटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे appeal is pending no composition for the offense shall be allowed without the leave of the court to which he is committed or as the case may be before which the appeal is to be heard अगर decide हो गया है appeal में pending है उस case में without permission आप compound नहीं कर सकते सबसेक्शन 7 भी important है इसका no offense shall be compounded if the accused is by reason of a previous conviction libel either to enhance punishment or to a punishment of a different kind previous conviction के कारण अगर आप enhanced punishment के लिए liable है तो भी offense compounded नहीं होगा सबसेक्शन 8 से भी question पूछा जाता है compounding का effect क्या होता है अगर एक offense को compound कर लिया गया है तो उसका effect क्या है तो सबसेक्शन 8 में लेखा है उसका effect होता है equitable यह भी important सवाल है the composition of an offense under this section shall have the effect of an equitable यह important है यह question तो 4 से लेके 8 तक में जो मैंने आपको बाते बताई इनको ज़रूर ध्यान रखिएगा they are very very important इसके बाद आईए 321 this is again very important 321 बात करता है withdrawal from prosecution prosecution withdraw कौन कर सकता है तो अब इससी बात पे जो prosecution कर रहा है public prosecutor कर रहा है वो ही withdraw करेगा अब withdraw करने में effect क्या होगा यह important है तो 321 का content है वो देखिए the public prosecutor और assistant public prosecutor in charge of a case में underline कर लिजे with the consent of the court case अगर withdraw करना है with the consent of court होगा section number आता है कौन withdraw कर सकता और withdraw करने का effect क्या होगा discharge होगा एक्विटल होगा तो उसके लिए a और भी दिया हुए उसको पढ़ते हैं with the consent of the court and any time before the judgment is pronounced कब withdraw किया जा सकता है judgment प्रनाउंस होने के पहले कभी भी withdraw किया जा सकता है case by the prosecution withdraw from the prosecution of any person either generally or in respect of anyone or more of the offenses for which he is tried and upon such withdrawal effect क्या होगा वो देखिए a में लिखा है if it is made before a charge has been framed charge framing के पहले अगर withdraw कर लिया है तो अब आप बताईए मैं आपको class के पहले बता दिया था जब 332 बता रहा था मैं चार्ज framing लिए अगर withdraw किया तो उसका effect क्या होगा discharge क्योंकि चार्ज framing नहीं होई है तो अभी trial start technically नहीं होई है वहाँ पे भी अपन ने देखा उस पूरे वह उनके लिए है कि अगर कोई ऐसे offenses है जो government के sanction से करे गए तो फिर withdraw करने में लगेगी बहुत important नहीं है 322 देखिए this is important procedure in cases which magistrate cannot dispense of magistrate dispense of नहीं कर सकता उस case में क्या करेगा if in the course of any inquiry into an offense or a trial before a magistrate in any district the evidence appears to him to warrant a presumption that he has no jurisdiction to try the case or committed for trial अगर उसके jurisdiction के बाहर का case है और भी that the case is one which should be tried or committed for trial by some other magistrate in the district अगर उसे लगता है किसे किसी दूसरे magistrate के पास दिया जाना चाहिए और C that the case should be tried by the CJM या फिर उसे लगता है कि यह case किस से try होना चाहिए CJM से jurisdiction या उसे लगता है किसी और रीजन से कि दूसरे magistrate से try होना चाहिए या CJM से ऐसे में वो case transfer कर सकता है he shall stay the proceedings अपनी proceedings टे करेगा question ही आता है किस के पास भेजेगा तो यह ध्यान रखिएगा and submit the case with a brief report explaining its nature to the chief judicial magistrate किस के पास भेजेगा CJM के पास chief judicial magistrate इसके बाद आजाईए सीधे 323 पे procedure when after commencement of inquiry or trial magistrate finds case should be committed inquiry trial शुरू होने के बाद अगर लगता है कि case का committal होना है तो देखिए if in any inquiry into an offense or a trial before a magistrate it appears to him at any stage of the proceedings before signing the judgment, judgment sign करने के पहले that the case is one which ought to be tried by the court of session अगर उसे लगता है कि case ऐसा है जिसकी trial किसे करनी चाहिए court of session को तो वो case transfer कर देगा he shall committed to that court under the provisions here and before content and there upon the provisions of chapter 18 shall apply to the commitment so made अब ये 323 बहुत जादा important है जब आप से सवाल पूछा जाए कि magistrate case का committal किन provision के तहत session को करता है तो answer क्या होगा 209 तो है ही साथ में 303 209 में तो करता ही है committal इसके अलावा judgment pronounce करने के पहले कभी भी ये लगता है किसी भी stage पे अगर ये लगता है magistrate को कि इसकी trial session को करनी चाहिए तो committal हो सकता है 323 में उस case का court of session के पास बेजा जा सकता है 323 बहुत important है ध्यान रखिएगा 209 के साथ इसको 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 इसके बाद 324 ज्यादा important नहीं है trial of person previously convicted जो पहले भी convicted हुए उनकी trial और उस से related bond bond की बात एक बर रीट करीए और ये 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 बहुत जादा important नहीं है सेक्शन 29 में हमने पुड़ा था magistrate का power sentence देने का अब magistrate ने trial तो करी है लेकिन उसे लगता है कि adequate sentence में pass नहीं कर सकता तो किस के पास transfer कर देगा case cjm के पास subsection 1 की last line underline कर लीजिए to the chief judicial magistrate to whom he subordinate us अगर आपको लगता है कि आपने trial तो करी है लेकिन adequate sentence जो मिलनी चाहिए इस case में वो pass करने के लिए आप entitled नहीं है तो case transfer किस के पास करेंगे cjm के पास यह ध्यान रखिएगा 326 conviction or commitment on evidence partly recorded by one magistrate and partly by another this is also important पुछा जाता है मान लीजे एक magistrate है जिसने trial करी है आज ही चली है उसके बाद उस magistrate का transfer हो गया कोई दूसरा आ गया उसकी जगे तो वो magistrate क्या करेगा उसके पास दोनों option है या तो वो सारे evidences फिर से ले सकता है या जो already recording हो चुकी है वहीं से आगे बढ़ सकता है दोनों option है बस यही लिखा है 326 में चीक इसके बाद 327 court to be open तो जहां judgment जो court होगा criminal court होगा वो generally open होगा open मतलब जहां public आ सकती है लेकिन कुछ specific trials है जो इन camera चलती है तो subsection 1 देखिए 327 का the place in which any criminal court is held for the purpose of inquiring into or trying any offense shall be deemed to be an open court to which the public generally may have access so far as the same can conveniently contain them जनता जनारदन जाके बैठ सकती है open court के मतलब यह है लेकिन subsection 2 आप देखेंगे तो जो rape की trial है इट शाल भी conducted in camera रेप की ट्राइल शाल भी conducted in camera जोकि विक्टिम की identity रिवील नहीं होनी है जर आई पीसी का provision बदा तो comment में कि identity of rape victim रिवील नहीं करना है punishable कहा है आई पीसी में रेप विक्टिम की identity रिवील करने का punishment वैसे connect करके अगर आप नहीं पढ़ेंगे प्रोविजन तो याद करना मुश्किल होगा आपके लिए और एक प्रोवाईज्वा सब्सेक्शन टू का यह भी कहता है कि यह जो ट्राइल है जो इन camera करी जा रही है इसके बाद अगला जो चेप्टर है 25 यह पूरा चेप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है पूरा चोड़ दीजिए कुछ नहीं आता इसमें से इसके बाद अगला जो चेप्टर है 26 प्रोविजन सास्टू अफ्टेंस अफ्रेक्टिंग दी अड्मिनिस्ट्रेशन आप जस्टेस यह भी आज सच इंपोर्टेंट नहीं है बिल्कुल छोड़ दीजिए कल से जो हम कल सिर्फ मजे आपको वे डिटेल बताना नहीं है कि प्री में क्या क्वष्चन आते हैं जोड़ा प्रयास हम ये भी कर रहे है कि चैप्तर का सेक्शन 327 तक कम्प्लीट किया था और उसके बाद जैसा मैंने आपको बताया था कि दो जो चेप्टर हैं वो इंपोर्टेंट नहीं है बहुत ज्यादा पूछा जाने की संभावनाएं वहाँ नहीं होती है बग कुछ प्रोविजन उसके हैं जो आप सिर्फ माक कर लेजे अगर बाकी चीज़ें आप पढ़ ले और याद कर ले उसके बाद आपको लगता है कि आपके पास समय है और आपकी रीटेल करने की केपास है तो आप इन प्रोविजन को भी पढ़ सकते हैं प्रेपरेशन तो चैप्टर जो 25 है जनरली स्टेट्स में इससे नहीं आता है फिर भी मैं कुछ इंपोर्टेंट सेक्शन बस आपको माक करा दे रहा हूं अगर आप जैसा मैंने कहा भाई देखिए जब आप पहली बार कर करिए अपने माक सेक्योर करने के लिए अगर आप दूसरी तीसरी वार पढ़ रहे हैं बहुत सारे प्रीमेंस दे चुके हैं आप थोड़ा अपने नॉलेज़ पूल को बढ़ाते जाए फिर थोड़ी तोड़ी एडिशनल चीज़ें और एड़ करते जाए उस अपने नॉल 30, 334, 335 और 339, 334, 335, 339 इनको आप देख लिजे अगर आपने बाकी सब याद कर लिया है उसके बाद का काम है यह इसके बाद अगला चेक्टर देखिए 26 persons asked to offenses affecting the administration of justice इसमें भी कुछ section आप माक कर सकते हैं जो आपको अपने नॉलेज में आड कर लेना चाहिए that is section 340, 41, 345 और 344, इसके अलावा 349, 349 थोड़ा ज्यादा इंपर्टेंस है कोई witness अगर प्रोड्यूस होता है और वो जवाब देने से कोई सवाल उससे किया जा रहा है वो जवाब देने से मना करता है तो उसका क्या consequence होगा that is given under 349 तो इसको भी देखिए इसके बाद 350, 350 और 351 इन प् additionally और पड़ सकते हैं बाकि जो last हमने पड़ा था है that was 327 जो criminal court होगा वो open court होगा और उसी जैसा अगला provision है अगले chapter पर आईए यहां से कई सारी चीज़ है important है जो पूछी जानी है प्री में so next जो chapter है that is 27 the judgment तो जो judgment लिखा लाता है जज़्मेंट बनाउंस होता है criminal proceeding में उस section 353 judgment इसमें सबसे पहले section number का question आता है कि judgment कि section में दिया गया है so याद रखिएगा 353 इसके बाद देखिए subsection 1 the judgment in every trial in any criminal court of original jurisdiction underline कर लीजिये shall be pronounced in open court by the presiding officer open court में pronounce होगा criminal case का judgment इसी की तरह 327 था 327 लेकिन क्या कहता होगा कि criminal court shall be open जो proceedings से open होगा यह judgment की बात कर रहा है criminal court का judgment open court में pronounce किया जाएगा और पिछले provision में हमने पढ़ा था open court का मतलब क्या होता है open court का मतलब है जहां जनता को access मिले होता है open court तो दूनों में difference याद रखिएगा 327 और 353 इसके बाद content दिया हुआ है आगे कि क्या क्या चीज़ है मदब उससे related information दी हुई और अगले section मे 354 में language and content of judgment दिया है इसके पहले 353 में एक subsection और जो आपको पढ़ना चाहिए वो है इसका subsection 7 तो subsection 1 important है उसके बाद एक subsection 7 आप पढ़ लीजिए जो की important है subsection 7 केता है no judgment delivered by any criminal court shall be deemed to be invalid by reason only of the absence of any party or his pleader on the day or from the place notified for the delivery thereof or of any omission to serve or defect in serving on the parties or their pleaders or any of them the notice of such day and please अब ये कहा गया है general बात कि judgment जब pronounce होगा तो दोनों parties मौजूद होगी judgment प्रनाउस होते समय लेकिन अगर माल लेजए किसी judgment का pronouncement हुआ है और कोई party absent है तो merely इस बात से कि जब judgment प्रनाउस हुआ था कोई party absent थी या उसके पास इस बात का notice नहीं पहुचा कि judgment प्रनाउस होगा इस बात से उस judgment की validity effect नहीं होगी ये बात subsection 7 कहता है ये धान रखियेगा इस बात से वो judgment invalid नहीं हो जाएगा कि जब judgment प्रनाउस हुआ था कोई party court में absent की that is important इसके बात सीधे आईए आईए आप 354 पे language and content of the judgment तो जो court की language होती है उसी language में judgment भी लिखा जाता है content के बारे में detail दी हुई है तो जब भी decision दिया जाता है तो point of determination में बनाया जाते है criminal judgment में कि किस basis पे जो judge है वो conclusion तक पहुचे है जो decision उन्होंने दिया है बाकी बहुत ज़्यादा detailing इसमें important नहीं है इसका subsection 5 जरूर आप याद रखिएगा एक section number याद रखिएगा कि 354 में दिया है content और language और court की language जो है उसी में judgment लिखा जाता है subsection 5 कहता है कि अगर किसी को death sentence दिया गया है तो वहाँ यह चीज़ direct करी जाएगी कि death sentence execute कैसे होगा hang करके hang till death तो आपने picture या web series में भी देखा होगा movies में web series में कि जब death sentence दिया जाता है तो यह direct किया जाता है that the person shall be hanged till death nexus को hang किया जाएगा basically बात यह है कि death penalty execute को execute करने का mode क्या होगा भारत में तो वह तांग दिया जाता है फासी पे that is the mode of execution of death penalty यह दिया हुआ है subsection 5 में इसके बाद सीधे आ जाईए 356 बहुत जादा important नहीं है 356 ब्रीफ में समझ लीजिए बात क्या करता है तो 356 कहता है order for notifying address of previously convicted offender अब देखे कुछ specific offenses की बात करी गई है 356 में जैसे offenses related to counterfeiting इन सब यह जो counterfeiting से related coin या बाकी documents या currency note वगेरा की जो counterfeiting से related offenses है अगर किसी वेक्ति ने एक बार वो वेक्ति अल्रेड़ी convicted हो चुका है तीन सालिया उससे आदा punishable offense के लिए दुबारा उसका conviction अगर होता है for similar sentence तीन सालिया उससे ज्यादा के लिए एक बार पहले भी इन offenses के लिए वेक्ति convicted हो गया दुबारा इन offenses के लिए अगर convicted होता है तो जब वो दूसरी बार convicted हो रहा है उस समय जो presiding officer or adult judge है ज इसके बाद अगले 5 साल तक वो कहां कहां रह रहा है इस बात को notify करेगा court को क्यूं कर रहे हैं ऐसा बहुत simple सी बात है इस तरीके का एक chapter हमने पहले भी CRPC में पढ़ा है good behavior वाला ये उसी की तरह है कि आप similar type के offense के लिए convicted हो हैं दूसरी बार हो हैं तो आगे भी पूरे संभा जावना है कि आप ये हरकतने दुबारा repeat करेंगे इसी लिए release होने के बाद अगले 5 साल आप कहां कहां रह रह रहा है इस बात को आप notify करिए that is 356 इसके बाद आ जाईए 357 पे now this is important 357 देखिए 357 बात क्या करता है order 2 पे compensation compensation दिलाने की बात करता है 357 विक्टिम को compensation दिलाया जाएगा जो भी offense commit हुआ है कोई crime हुआ है जो विक्तिव है उसको compensation दिलाया जाएगा CDC बात है अब आप मुझे बता दीजिए कि हमने ये भी पढ़ा है कि जहां groundless complaint करी गई है किसी वक्ति के against उसको prosecute करवाने के लिए information दी गई है या complaint करी गई है groundless उसका उस case में भी compensation दि किस section में हमने पढ़ा था वैसाब यह सब याद रखना बहुत जरूरी है आपके लिए क्योंकि यहां आके मैंने आपको बार बार बताया है कि यहां के सिर्फ कहानी सुनके चले जाने से काम तो नहीं हो पाएगा यहां के सिर्फ कहानी सुनने से काम नहीं चलेगा करेक्ट 250 तो जहां without reasonable cause कोई complaint करी गई है या information दी गई है police को किसी वक्ती के against और उसके against prosecution होता है तो ऐसे case में उसको compensation दिलाया जा सकता है वो बात 250 में दी हुई है यह बात करता है 357 compensation victim के respect में offense होने के बाद अब एक सवाल 357 से जो important पूछा जाता है वो यह कि यह proceeding होने के बाद conviction के सम compensation है दिलाया जाता है तो 357 से एक सवाल पूछा जाता है कि 357 सिर्फ conviction के case में compensation दिलाता है या otherwise भी दिलाया जा सकता है compensation under 357 आप में से कोई बता सकता है जो 357 में compensation की बैचलरी है वो क्या सिर्फ conviction के case में दिलाया जाएगा या otherwise भी दिलाया जा सकता है आप बताईए तब तक मैं आपको section summarize कर देता हूँ 357 का जो subsection 1 है वो कहता है when a court imposes a sentence of fine or a sentence of which fine forms a part the court may when passing judgment order the whole or any part of the fine recovered to be applied subsection 1 बताता है कि जब भी किसी व्यक्ति को convict किया जा रहा है जब भी किसी व्यक्ति को convict किया जा रहा है किसी offense के लिए और जो sentence है जो punishment दिया जा रहा है उसमें एक part fine भी है अगर तो उस fine को कैसे appropriate किया जाएगा उस fine का क्या किया जाएगा वह fine लेगा court तो क्या जब साब के gym में जाएंगे पैसे ऐसा थो नहीं होगा तो जो fine लेवाई किया जाएगा उसका appropriation कैसे होगा कहा कहा जाएगा तो इसके regarding यहाँ A, B, C, D में बताया है मैं आपको brief कर देता हूँ सबसे पहले court क्या करता है अपने expenses जो हुए उनको निकाल लेता है सबसे पहले court अपने expenses निकालता और उसके बाद victim को as compensation देता है ठीक तो पहले court अपने expenses निकालेगा उसके बाद देगा वो victim को उसके rehabilitation और बाकी चीजों के लिए देगे मैं हमेशा कहता हूँ कि selflessly इस दुनिया में कुछ नहीं होता है जैसे अभी interviews भी चल रहे है MPCJ के तो बहुत सारे student आके कहते हैं कि सर ये free क्यों है program ये flash course को है मैं हमेशा कहते हम कुछ selfless नहीं होता सबकर सहर चीज में self interest है ऐसे ही आप ध्यान दखिए वाई इस appropriation में कि court भी ना पहले अपने expense निकालता है उसके बाद victim के rehabilitation या उसके लिए वो पैसा utilize किया जाता है ये बाद subsection 1 क्लियर नी समझाता है आपको इसके बाद आईए subsection 2 और आगे के subsections पे वो important है subsection 2 देखिए if the fine is imposed in a case which is subject to appeal no such payment shall be made before the period allowed for presenting the appeal has elapsed or if an appeal be presented before the decision of the appeal अब अगर किसी व्यक्ति पर fine लगाया गया है तो वो fine तब तक लिया नहीं जाएगा जब तक appeal का time खतम नहीं हो जाए या तो तो कि भाई chances है अभी वो appeal में चला जाए और appeal में रिवर्स हो गया judgment तो इसलिए जब तक appeal का time lapse नहीं हो जाए तब तक ये payment नहीं होगा फाइन नहीं लगाया गया है sentence तो impose करी गई है लेकिन fine उसका part नहीं है तब court may when passing judgment order the accused person to pay by way of compensation such amount as may be specified in the order जो सवाल मैंने आप से कहा तूछा था कि क्या सिर्फ conviction के case में fine लगाया जाएगा या otherwise भी लगाया जा सकता है तो ध्यान रखियेगा ये है तो सिर्फ conviction के case में 357 लेकिन ये जरूरी नहीं है कि उस sentence में fine impose किया ही गया हो अगर fine impose किया गया है तो subsection 1 उसको deal कर लेता है subsection 1 कहता है अगर fine लगाया गया है तो पहले भईया court के expenses निकाल लिए उसके बाद rehabilitation के लिए victim के amount use हो जाएगा उसको as compensation दे दिया जाएगा subsection 2 कहता है sentence दिया गया है लेकिन fine नहीं दिया गया sentence दिया गया लेकिन fine नहीं लगाया गया in that case also compensation दिलाया जा सकता है fine भले ही नहीं आपने लगाया लेकिन फिर भी victim को compensation दिलवाया जा सकता है DJS के previous year paper अगर आप उठाके देखेंगे prelims के तो वहां आपको इस type के घुमाने वाले questions बोलोंगो अब है बात इधर पर ये कि भाया sentence तो दोनों में है आप अगर subsection 3 भी देखेंगे तो लिखाए वेना court imposes a sentence sentence तो impose किया है आप नहीं लेकिन fine उसका पाइट नहीं था फिर भी आप compensation दिला सकते है that's the conclusion of this provision इस तरीके के सवाल आपको DJS का previous year paper देखिएगा prelims का उठाके है वहां आपको मिलेंगे इसलिए मैं कहता हूँ कि DJS का और मेंस अगर आप देने जाएंगे तो मेंस में तो जो आप कोड़के जाते हैं वह question में लिखा रहता है उसके आगे से सवाल चुरू होता है इसलिए यह जो आप लोगोंने आदर डाल ली है ना कि बस सिरफ प्रोविजन याद कर लो या क्या direct question है वो इससे आप काम होगा नहीं बहुत जाला इसको जाला समझी है इसके बाद आजाए यह सब सेक्शन 5 important है इदर at the time of awarding compensation in any subsequent civil suit relating to the same matter the court shall take into account any sum paid or recovered as compensation under this section अब देखिए आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि compensation बगेरा के लिए civil suit file होता है यह remedy जो है compensation की damages provide करने की civil remedy है यह काम criminal court का तो है नहीं लेकिन ऐसा ही हमने maintenance भी पढ़ा है कि भया 125 में maintenance दिला देता है criminal court क्यों ताकी speedier process हो वो सब हमने पढ़ा है वहां भी यह चीज लिखी थी कि अगर civil court में आपने already कुछ ले लिया है तो accordingly 125 का जो amount है वो vary कर जाएगा वही बात यहां भी लिखिए कि अगर आपने किसी civil proceeding में already damage या compensation ले लिया तो यहां का जो amount है वो गटा दिया जाएगा नहीं लगा जाएगा दोनों जगे से फाल थोड़ी उठा हुगया इसके बाद आजाएए next section पर that is very very important 357A victim compensation scheme बहुत जादा important provision है 357A victim compensation scheme दो-तीन question पूछे जाते हैं सबसे पहले कौन सा section है किस amendment से आया यह भी ध्यान रखिएगा 2009 commitment से यह आड़ किया गया है यह भी प्री का सवाल बनता है every state government in coordination with the central government shall prepare a scheme for providing funds for the purpose of compensation to the victim or his dependents who have suffered loss or injury as a result of the crime and who requires rehabilitation लेखिये बाई अब एक बात समझेए कि 357 में हमने already बात करी है कि fine लगाया जाएगा तो उसका expense निकाल के court का बाकी हमें as compensation दे देंगे अलग से compensation भी दिया ज सकता है लेकिन क्या है कि यह compensation आप किस से लेते हैं क्यों से लेते हैं जिस जो यह convicted विक्ति से लेते हैं मानलीच यह fine लगाया गया as a part of sentence लेकिन वो fine देने में default कर दे fine भी ना दे उसके लिए आपने provision पड़े है IPC में भी और CRPC में भी कोई विक्ति अगर fine देने में default करता ह तो उसके बदले भी उसको imprisonment दिया जाता है जेल में रखा जाता है लेकिन उसको अगर आप जेल में रख देंगे उस fine के बदले तो यह तो एक तरीके का बदला तो हो गया लेकिन भाया इससे victim का क्या धला होगा उसको ठीक है आपने जेल में डाल दिया जिसने offense commit किया लेक के लिए प्रपर एक scheme बनाई जाए I hope you're getting this तो subsection 2 देखिये कहता है whenever a recommendation is made by the court for compensation underline कर लीजिए बहुत important है कि quantum कौन decide करता है compensation का the district legal services authority or the state legal services authority as the case may be shall decide the quantum of compensation to be awarded under the scheme referred to in subsection 1 quantum of compensation कितना compensation दिया जाना है यह कौन decide करेगा यह important question है प्रिम्स का district legal services authority या फिर state legal services authority यह decide करती है कि कितना compensation दिया जाना है और 2009 के amendment से यह add हुआ है इसको भी बहुत अच्छे से ध्यान रखियेगा इसके लाब आप subsection 5 पढ़ सकते हैं इसका जो important है थोड़ा subsection 5 कहता है कि जब भी application दी जाएगी inquiry करने के लिए किसी case में की victim को compensation दिलाना है इस inquiry को आपको complete करना है within 2 months यह बात subsection 5 में आप underline कर लिए यह last slide में लिखी है यह जो compensation दिलाने की inquiry है यह दू महीने के अंदर complete करनी है और जैसा मैंने कहा purpose क्या है fine वाला ठीक है यहां लेकिन मान लिजे fine में भी default कर दे बंदा तो jail भेजना तो ठीक है victim का rehabilitation भी ज़रूरी इसलिए आपको याद होगा IPC है मैंने punishment की theories भी आपको पढ़ाई है इसी course के अंदर YouTube पे वो अगर आप देखेंगे तो यह will understand जो उससने में आपसे बात convey करना चाह रहा था कि punishment किन theories पे based है इस इसे लिए punishment सिर्फ बदला या deterrent नहीं होता उसके अलावा भी usage है punishment का इसके बाद आईए 357B बहुत ज्यादा important नहीं है बस इत्ता ध्यान रखिएगा कि IPC के 326A या 376D gang rape या acid attack जो है IPC में उनमें लिखा हुआ है कि जो भी fine लगाया जाएगा offender के उपर वो use होगा for the treatment or rehabilitation of the victim तो यहां जो compensation हम दिला रहे है यहां जो compensation हम दिला रहे है वो in addition होगा वो जो compensation वाला होगा वो अलग होगा उसके अलावा compensation दिलवा जाएगा इस compensation victim compensation scheme में वो भी मिलेगा ये भी मिलेगा ये बताता है 357B बहुत जादा important नहीं हैそうだ one है for the purpose of prelims examination 357C section number याद रखिएगा treatment of victim की बात करता है asset attack या rape का कोई victim है अगर उसे किसी भी hospital में hospital में ले जाया जाता है चाहे सरकारी हो चाहे private जिम्मेदारी है उस hospital की first aid और treatment देने की victim को मना नहीं कर सकते deny नहीं कर सकता कोई भी hospital चाहे सरकारी हो या private rape victim asset attack victim को treatment देने से मना नहीं कर सकता जिम्मेदारी है देना पड़ेगा यह लिखा है 357C में अब जरा IPC आपने पढ़ा है जरा बता दीजिए अगर इस provision का compliance नहीं करता है कोई hospital तो उस hospital के in charge के लिए punishment है वो हमने 36 B of IPC that's correct इसके बाद आ जाई है 358 compensation to persons groundlessly arrested जैसे अपने देखा 250 में कि बिना sufficient cause के अगर आपने information दी या complaint file करी थी तो वहां compensation देना पड़ता है यहां 358 बात करता है compensation to persons groundlessly arrested बिना किसी sufficient reason के अगर किसी वक्ती को arrest कर लिया गया है तो in that case also उसको compensation दिलाया जा सकता है इसमें लिखा है whenever any person causes a police officer to arrest another person जब एक वक्ती ऐसी circumstances पैदा करता है कि कोई police officer arrest कर ले किसी बेगुना को जिस वक्ती ने arrest कर वाया पुलिस नहीं मालो पुलिस को information जिस वक्ती नहीं दी किसाभ यही suspect इसको arrest कर यह जिसकी वजह से 1,000 रुपीज हजार रुपय तक का फाइन उसको दिलाया जा सकता है जिस भी वक्ती को groundlessly arrest किया गया है इसके बाद 359 order to pay cost in non-cognizable cases अब देखिए यह किन non-cognizable cases की बात करता है 359 यह भी important है 358 important था अपनने पड़ा 359 non-cognizable offense की बात है complaint case की क्योंकि complaint case में सारा procedure कौन करता है देखिए police report पे जब होता है तब तो prosecution करता है complaint case में तो complainant खुद करता है तो जहां non-cognizable offense है और complainant की complaint पे case हुआ है ऐसे case में cost दिलाई जा सकती है जैसे civil proceeding में cost दिलाई जाती है ना civil suit का judgment आने के बाद जो भी party जिसका खर्चा हुआ है उस proceeding में उसको cost दिलवाई जाती है दूसरी party से similar provision यहां criminal proceeding में है कि जिस complaint जो था जिसने proceeding file करी उसको compensation दिलाया जाएगा from the person who was guilty of the offense that's what 359 says इसके बाद आईए 360 यह बहुत ज्यादा important provision है 360 दो चीजों की बाद basically 360 करता है एक है आपका probation और दूसरा है admission probation और admission में deal करता है 360 पहला थोड़ा से इसका brief समझ लीजिए कि यह section बात क्या करता है देखिए जब भी किसी वेक्ति को convict किया जाता है offense के लिए तो आप जानते है criminal remedy क्या है उसको punishment दिया जाता है जनरली उसको imprisonment दिया जाता है यह जो provision है 360 क्याता है कि conviction होने के बाद instead of सीधे imprisonment देने की बजाए उसको probation या admission देके छोड़ा जा सकता है good behavior के probation पे छोड़ा जा सकता है without giving sentence at once कोई वक्ति convict पाया गया सीधे इसको सजा मत दे दो आप imprisonment मत दो उसको पहले आप probation पे छोड़ सकते हो या फिर admission देके छोड़ सकते अब देखिए बाद की technical details के है कि कि किस तरीके से होता होता क्या है उसको समझते कि कौन लोग entitled है यह लेने के लिए तो जैसे कि आप देख पारें 360 का सब section 1 यह बात करता है probation का good behavior पे प्रोबेशन दिया जाता है यह simply कहता है कि at once sentence देने की बजाए उसको पहले probation पे छोड़ा जा सकता है bond बरवा लिया जाएगा कि भया आप अपना conduct future में सही रखेंगे तो हम आपको punish नहीं करने आप आगे जीवन में बढ़िया शरीफ जख्ती की तरह रहें अगर यह बात अगर आप हमें दे दें लिखके तो हम आपको छोड़ देंगे चीक मनोरमा ने डाउट कुछा है कि पेरोल और प्रोबेशन में क्या difference है बहुत difference है बेटा पेरोल तो तब होता है जब आप sentence काट रहे हो कुछ दिन के लिए आपको बाहर कर दिया जाता है आपको imprisonment मिला है कुछ दिन के लिए आपको छोड़ दिया जाता है जैसे आपने किसी convicted वक्ति की शादी है तो उसको पेरोल मिल गया परिक्षा देने जाना है तो पेरोल मिल गया वह already आप sentence काट रहो कुछ दिन के लिए आपको छोड़ दिया जा और प्रोबेशन यह है कि आप गिल्टी पाएगा है आपको हम sentence नहीं रहे सीधे हम आपको good behavior के छोड़ रह सकता है सब्सक्शन वन में उसमें दो तीन बातें समझने लाया कि एक वह विक्ति हूँ इस अबव 21 यह एकिस सल से जादा का विक्ति है तो उसको प्रोबेशन किस केस में दिया जा सकता है जब उसने कोई ऐसा offense commit किया हो which is punishable with less than 7 years of imprisonment तो यहां सब्सक्शन वन में लिखा ह है when any person not under 21 years of age is convicted of an offense punishable with fine only or with fine or with imprisonment for a term of 7 years or less so up to 7 years 7 साल या उससे कम imprisonment से punishable offense अगर किसी 21 साल से उपर के व्यक्ति ने किया है तो उससे probation में लेगा अगर उसने 7 साल से उपर 7 से ज्यादा imprisonment के साथ punishable offense commit किया है तो ऐसे case में 21 साल से उपर के व्यक्ति को probation नहीं दिया जाएग 21 साल से उपर के व्यक्ति को तब दिया जाएगा जब उसने आपको 7 years किया हो इसके अलावा अगर under 21 age या फिर woman इनने उन्हें अगर offense commit किया है तो सिरफ death या imprisonment for life इससे punishable offense नहीं होना चाहिए बाकी हर case में आपको probation दिया जा सकता है देखिए इसके आगे और when any person under 21 years of age or any woman is convicted of an offense not punishable with death or imprisonment for life and no previous conviction is proved against the offender if it appears to the court before which he is convicted regard being had to the age character or intercedence of the offender and to the circumstances in which the offense was committed that is it is expedient that the offender should be released on provision of good conduct the court may instead of sentencing him at once to any punishment direct that he be released on his entering into a bond with or without sureties to appear and receive sentence when called upon during such period not exceeding three years as the case as the court may direct and in the meantime to keep the peace and be of good behavior देखिए तो एक तो ये बात हो गई जो 21 से उपर का वेक्ति उसने कैसा offense अगर इन्होंने पनिशेबल विद डिद या फिर इंप्रेजनमेंट फॉर लाइफ ऐसा कोई offense ना कमिट किया हो अगर ये कमिट किया है तो प्रोबेशन आपको नहीं मिलेगा इसके अलाबा कोई भी offense आपने कमिट किया है आप प्रोबेशन लेने के लिए इनको इस बार इस बच्चे से गलती हो गई है या इस वोमन से offense हो गया वैसे ही अच्छा आदमी है पढ़ा लिखा है कॉलेज जाता है कुचिंग जाता है पढ़ाई करता है civil judge का एस्पिरेंट है आप देखियो पढ़ाई कर रहा है इसका conduct वैसा नहीं है एक बार हो गई गलती त क्या है प्रोबेशन में जो मैंने आपको बुला at once आपको imprisonment ना देके हम आपसे security ले लेंगे यह assurance चाहिए हमें कि आगे आगे आपका conduct बढ़िया रहेगा तीन साल तक का assurance हम आपसे ले सकते हैं यह bond भरवा सकते हैं तीन साल तक का कि आप अपना conduct अच्छा रखेंगे अग आपको छोड़ दिया जाएगा या आपको बुलाके sentence दे दिया जाएगा that's what subsection 1 talks about I hope that is clear यह है आपका probation यहां से free में सवाल जो पूछे जाते हैं वो जरूर ध्यान रखिये कि किन लोगों को मिलेगा probation किस case में मिलेगा होता क्या है तो security furnish करा ली जाती है for three years ने कि I hope I have answered your question जो तुम तीन साल पूछरो वो उसके लिए है जो three years not exceeding three years कि आप जो security furnish करा रहे हो कितने दिन के लिए करा रहे है जिसे उधर chapter ना कड़ा था ना 106 से 110 वाले में भी तीन साल तक की security आप मानते है तो that is about provision इसके बाद देखिए 303 सीधे subsection 3 देखिए यह बात करता है admonition की admonition basically होता है पश्चा type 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 की चीज और इसमें क्या होता है कि समझा बुजा के डांट डपट के उसको छोड़ दिया जाता है वेक्ती को 360 का subsection 3 देखिए in any case in which a person is convicted of theft यह किन offense पे applicable होता है admonition generally theft चोटे मोटे offenses theft in a building dishonest misappropriation cheating or any offense under the Indian penal code underline कर लीजे punishable with not more than two years of imprisonment or any offense punishable with fine only 2 साल तक punishable जो offense है वो अगर आपने किया है या फिर theft या dwelling house में theft commit किया क्योंकि theft का punishment up to 3 years है इसलिए उसको अलग से लिखा है cheating लिखा है misappropriation लिखा है यह offense आपने कमिट किया या कोई भी ऐसा offense जो 2 साल तक punishable अगर आपने ऐसा offense कमिट किया है तो ऐसे में भी आपको sentence देने की बजाए सीधे सजा देने की बजाए आपकी चीज़ें देखके आपकी age, character, antecedents इन सब चीज़ों को देखके आपको admonition देके छोड़ा जा सकता है बढ़ है तो dishonest intention तो वो thrift तो है ऐसे कि इसमें आपको admonition मिल सकता है चीज़ों, so that's what subsection 3 talks about, I hope that is clear इसके बाद एक चीज़ और इसमें अगर आप universal publications का बेरेक लेके बाटे हैं तो वहाँ footnote में आपको मिल जाएगा कि जो STSC act के तहट जो offenses होते हैं उस पर 360 applicable नहीं है, STSC act के तहट के तहट जो offenses होते हैं उन पर provision और admonition नहीं दिया जाता है जिसने convict किया है वो court देता है admonition और probation यह धान रखियेगा मनुरमा, जिस court ने convict किया है वो इसके बाद आजाएए सीधे 362 पे, this is important, 362 important है इसके बाद, 362 के कहता है quote not to alter judgment, एक बार judgment sign हो गया तो फिर judgment alter नहीं होगा, सिर्फ clerical या arithmetic error correct किये जाएंगे, यह section number भी पूछा जाता है और यह भी पूछा जाता है, कौन से error correct किये जा सकते हैं judgment sign होने के बाद, so clerical और arithmetic error सिर्फ करे जा सकते है, sign होने के बाद बाद बाद, एक बार sign हो गया तो अब alteration नहीं होगा, that is 362, इस chapter में और कोई provision पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसके बाद सीधे आ जाईए, next chapter की तरफ, that is 28, submission of death sentence for confirmation, this is very important, हमने जब section 28 पढ़ा था CRPC का, जहां हमने sessions court का पावर पढ़ा, तो हमने देखा कि session judge और additional session judge, दोनो death penalty देने के लिए, कोई भी sentence देने के लिए, authorized by law, कोई भी sentence देने के लेकिन वहाँ भी यह चीज लिकिती है, अगर death penalty उन्होंने दी है, तो it is subject to confirmation by the high court, so session judge या additional session judge ने अगर death sentence दिया है, जब तक high court उसे confirm नहीं करेगा, तब तक वो execute नहीं होगा, उसी से related यह पूरा chapter है, और उसी से related information इधर पर दी होई है, 366 कहता है sentence of death to be submitted by court of session for confirmation, यहां बस हित्ता लखा है कि confirmation के लिए submit करना है high court के पास, that's it, इसके बाद 367 कहता है power to direct further inquiry to be made और additional evidence to be taken, जब high court के पास confirmation के लिए case submit होता है, तो high court चाहे तो further inquiry order कर सकता है, ज़र उसे लगता है कि और inquiry होनी चाहिए, तो further inquiry order कर सकता है, additional evidences लेनी के लिए बोल सकता है, इसके बाद 368, pre के लिए जो section number important है, वो 368 जादा है, power of high court to confirm sentence और NL conviction, जब confirmation के लिए, दिया किस section के तहट जाएगा confirmation के लिए 366 के तहट, उस पर action किस section के तहट लेगा high court, 368 के अंदर, अब या तो वो confirm कर देगा sentence, या फिर NL कर देगा, cancel कर देगा वो sentence, और अगर high court cancel कर रहा है वो death sentence, त तो फिर से proceeding करा सकता है, यह सारे power यहाँ high court के पास है, आप A देखेंगे, तो यहाँ लिखा है, may confirm the sentence, और pass any other sentence warranted by law, या तो वो ही sentence confirm कर देगा, दूसरा कोई sentence देगे, दूसरा कोई punishment देगे, भी कहता है, may null the conviction and convict the accused of any offense, of which the court of session might have convicted, किसी दूसरे offense के लिए भी convict कर सकता है या फिर यह भी लिखा है, may acquit the accused person, guys, आप death sentence दिया था, session judge ने, high court उसका acquital भी कर सकता है, ध्यान रखिएगा, इस तरीके के कुछ सवाल यहाँ पर प्री में पूछे जाते हैं, तो confused मत होईएगा, high court है, कुछ भी कर सकता है, इसके बाद सीदे आजाईए, next chapter की तरफ, that is 29 appeal, that is also very important, section number important है, किस की appeal, किस केस में कहाँ जाएगी, यह कुछ बाते हैं, इस chapter से, important है, आप सब जानते हैं, जब भी एक judgment आता है, higher court entitled होते है, appeal सुनने के लिए, उस से related पूरा यह provision है, 372 देखिए, यह general बात कहता है, 372, no appeal to lie unless otherwise provided, no appeal shall lie from any judgment or order of a criminal court, except as provided for by this court or by any other law for the time being enforced, इस chapter में अगर mention नहीं है, तो कोई appeal लाई नहीं करेगी, जो सारी चीज़ें इस chapter में दी हुई हैं, कि इस court से, इस case में appeal लाई करेगी, सिर्फ उन ही cases में appeal लाई करेगी, otherwise कोई appeal नहीं होगी, जो भी appeal होंगी, वो सब इस chapter के हिसाब से होंगी, यहां अगर provided नहीं है, उन cases में appeal नहीं करी जाएगी, इसका जो provisor है, वो बहुत जाधा important है, जो pre में पूछा गया है, सबसे पहले आप यह देखिए, किस amendment से add हुआ है, तो धान रखिएगा, 2009 के amendment से यह add हुआ है, तो 372 सबसे पहले general बात बताता है, और इसका जो provisor है, यह बहुत जाधा important है, लेकि प्रवाइजो प्रवाइज दाए, जो विक्टिम शाल हावा राइट तो प्रफर अपील अगेंस एनी ओडर पास्ट बाइद पूट, अब देखिए यह जो provisor बात क्या कर रहा है, विक्टिम के राइट बता रहा है, एक तो accused होता है, वह दूसरा होता है prosecution, विक्ट prosecution के तो अपने right हैं कि prosecution कब अपील करेगा, सरकार कब अपील करेगी, यह accused कब अपील करेगा, higher court में वो सब बताया है, यह provisor बता रहा है कि विक्टिम कब अपील कर सकता है, यह बहुत important question है, यह question पूछा जाता है कि in which of the following cases the victim cannot appeal or the victim can appeal, इसको थोड़ा द्यान से समझेगा, यहां लिखा है, provided that the victim shall have right to prefer an appeal against any order passed by the court, acquitting the accused, सबसे पहले, victim किन case में appeal कर सकता है, जहां accused का acquittal हुआ है, इसके लावा और convicting for a lesser offense, अगर conviction हुआ है, लेकिन lesser offense के लिए हुआ, होना चाहिए था, grievous hurt के लिए हुआ है, हुआ है hurt के लिए, तो अगर victim को लगता है कि grievous hurt के appeal कर सकता है, lesser offense के लिए, अगर conviction हुआ है, in that case कर सकता है, और imposing inadequate compensation, या माल लिजे, compensation लगाया गया, conviction के case में, वो compensation adequate नहीं है, inadequate, कम है, अगर victim चाहता है कि compensation ज़्यादा लगाया जा, in that case, victim में appeal, and such appeal shall lie to the court to which an appeal ordinarily lies against the order of conviction of such court, जहां normally appeal लाय करती है, बस यह बात समझना, victim किन cases में appeal कर सकता है, किस case में नहीं कर सकता, तो किन cases में कर सकता है, अगर equitable हो गया है, accused का, तो victim appeal करेगा, अगर lesser offense के लिए, convict की आगे है तो अपील करेगा या फिर inadequacy of compensation के लिए करेगा किसलिए नहीं करेगा inadequacy of sentence ये सवाल प्री में expressly बनता है inadequacy of sentence को लेके victim अपील नहीं करता जैसे माल लीजे offense था punishable with seven years of imprisonment लेकिन जैसाब ने convict को करवाने के लिए आप कर सकते हैं बड़ inadequacy of sentence को लेके नहीं करेगा ये important बात इस प्रोवाईजों में है इसके बाद आईए 374 पर appeals from conviction 374 किसकी बात कर रहा है appeal from conviction अब आप बताईए conviction से appeal कौन करेगा अगर किसी वक्ति का conviction हुआ है तो conviction अपील उसके इसके बाद देखिए any person convicted on a trial held by a high court in its extraordinary original criminal jurisdiction में appeal to the supreme court अब 74 का आप देखिए कि कहा conviction हुआ तो कहा appeal होगी ठीक है ये होगे आपका conviction ये होगे आपका appeal तो conviction अगर high court में हुआ है तो appeal होगी आपकी supreme court में इसके बाद देखिए any person convicted on a trial held by a session judge और additional session judge or on a trial held by any other court in which a sentence of imprisonment for more than seven years has been passed against him or against any other person convicted at the same trial में appeal to the high court so देखिए session judge या फिर additional session judge इनके conviction का order है तो इसके against high court या फिर कोई और conviction है जहाँ punishment कितना है more than seven years कोई भी conviction जहाँ more than seven years का imprisonment है तब भी high court जा सकते हैं appeal के लिए इसके अलावा subsection 3 कहता है save as otherwise provided in subsection 2 any person convicted on a trial held by a metropolitan magistrate assistant session judge और magistrate of the first class और of the second class और sentence under section 325-325 वो था जहाँ magistrate ने trial किया है और वो inadequate वो sentence देने के लिए competent नहीं है उसे लगता है जितना sentence दिया जाना है उसके लिए competent नहीं है तो case transfer कर देता है cjm के पास see in respect of form and order has been made और a sentence has been passed under section 360 वो provision वाला ठीक तो वो आप ध्यान रखिएगा कि अगर वो security cancel करके sentence किया गया तब भी ऐसे मैं appeal क्या होगी मैं appeal to the court of session तो इनकी appeal जाएगी court of session तो यह जाएगा आपका court of session और किस-किस की appeal जा रहे है court of session में तो भाई magistrates की और assistant session judge की यह भी ध्यान रखिएगा assistant मैंने आपको power में इसलिए hierarchy समझाईती session judge और additional equivalent hold करते हैं बट assistant session judge की जब बात आएगी assistant session judge यह subordinate है इसलिए इसकी जाएगी court of session ठीक अगर assistant session judge ने एक सवाल पूछरा उसका जवाब दीजेगा assistant session judge का power किता है कहा तक imprisonment दे सकता है बताएगे जरा assistant session judge कितना imprisonment दे सकता है maximum as per section 28 कि बताएगे किता दे साल तक दे सकता है अगर assistant session judge ने आठ साल का imprisonment सुनाया है कन्विक किया है आठ साल का imprisonment दिया है तो अपील कहा जाएगी assistant session judge ने आठ साल का imprisonment सुनाया है अपील किदर जाएगी as per 374 अपील जाएगी high court that's correct क्योंकि साथ साल या उस्ते ऊपर किसी ने भी सुनाया हो high court check I hope you got the idea जो है को कन्वे करना चाह रहा था इसके बाद आए 375 अब आते है अपन 375 की तरफ 375 no appeal in certain cases when accused pleads guilty जहां accused ने guilty plead कर लिया है उस पर conviction हुआ है वहाँ generally appeal नहीं होगी तो देखिए notwithstanding anything contained in section 374 when accused person has pleaded guilty and has been convicted on such plea अपने trial में देखाता ना कि accused guilty plead कर लेता है अगर framing of charges के बाद तो conviction हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है अगर conviction होता है तो उसके बाद आपके पास limited rights आपील के there shall be no appeal कहा कहा appeal नहीं होगी A if the conviction is by the high court अगर high court ने conviction किया है तो appeal नहीं होगी और if the conviction is by a court of session metropolitan magistrate or magistrate of first class or second class except as to the extent or legality of the sentence ऐसे में आप कहा appeal नहीं करेंगे सिरफ अगर legality of sentence या extent की बात है तो कर सकते है conviction को basically challenge आप नहीं करेंगे क्योंकि conviction आपने खुद plead guilty करके करवाया है आप इस ground पे challenge कर सकते है कि sentence की legality है या extent है वो जादा है उसके लिए आप अपील कर सकते हैं conviction को challenge आप नहीं करेंगे simple सी बात है क्योंकि आपने खुद guilty plead किया था उसके basis पे conviction हुआ है इसलिए limited rights ने अपील के में जिस भी केस को पेटी केस माना जाता है वहां से अपील लाए नहीं करेगी सो देखिए notwithstanding anything contained in section 374 there shall be no appeal by a convicted person in any of the following cases निमली कहां अपील नहीं होगी conviction के case में where a high court passes only a sentence of imprisonment for a term not exceeding six months or of fine not exceeding 1000 तो सबसे पहले high court के लिए लिए पेटी offense क्या होगा जहां imprisonment दिया है not exceeding six months six months तक का imprisonment या फिर 1000 तक का fine अगर यह लगाया गया है sentence में और high court नहीं conviction किया है in that case appeal लाए नहीं करेगी because it is a petty case for high court भी देखिए where a court of session और a metropolitan magistrate passes only a sentence of imprisonment for a term underline कर लीजे not exceeding three months और a fine not exceeding 200 rupees so court of session या metropolitan magistrate की case में petty case किसको माना गया है हजार रुपे sorry 200 रुपे तक का fine या फिर तीन मैने तक का imprisonment यह ध्यान रखिएगा इसके बाद c है where a magistrate of the first class passes only a sentence of fine not exceeding 100 यहां सब आपको ध्यान रखना है यहां से questions पूछे जाते हैं प्रलिम में 376 बहुत इंपोर्टेंट है बाखी फिर प्रवाइज अगेरा इंपोर्वाइज नहीं करेगी it will be considered as a petty case for that purpose यह सब आपको ध्यान रखना है यहां से questions पूछे जाते हैं प्रलिम में 376 बहुत इंपोर्टेंट है बाखी फिर प्रवाइज अगेरा इंपोर्टेंट नहीं है इसके बाद सीधे आ जाईए 377 अपील बाइदी स्टेट गर्मेंट अगेंस सेंटेंस नहीं इसके बाद समझना प्रोसेक्यूशन किस ने किया स्टे जाए तो उसके अगेंस्ट अपील कर रहे है इसके अगर सेंटेंस इनटेंस लगता है तो उसको बढवाने के लिए यहां क्या कर सकता है, so the answer is no victim, यह काम नहीं कर सकता, save as otherwise provided in subjection to the state government may in any case of conviction on a trial held by any court other than a high court, direct the public prosecutor to present an appeal against the sentence on the ground of its inadequacy, अगर inadequate लगता है कि जो पन्विक्ट तो कर दिया, punishment भी अलेकन punishment sufficient नहीं है, जिसा मैंने बताया, offense punishable up to seven years और जसाब ने सिरफ दो साल का imprisonment दिया है, अगर state government को लगता है कि punishment बढ़ना चाहिए, उसके against appeal कर सकते हैं, यह appeal victim नहीं कर सकता, यह ध्यान रखियेगा, कहा कहा जाएगी, बहुत simple है, a में लिखा है to the court of session, if the sentence is passed by the magistrate, अगर magistrate ने पास किया है, तो court of session जाएगी, और किसी और court ने किया है, मतलब session ने किया है, तो high court जाएगी, simple है एक्दम, बाकि subsection 2 अगरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, sanctions की बात है, वो इतना important नहीं है, 378 पे आईए, इसके बाद, 370 is, 8 is also important, appeal in case of acquittal, acquittal के against appeal, अब अव्यस्सी बात है, acquittal के against appeal भी कौन करेगा, state government, तो यह जो दोनों appeal हैं, किस के द्वारा है, state government के द्वारा है, inadequacy के लिए 377 और अगर acquittal हुआ है, तो उसको reverse कराने के लिए 378 में है, appeal in case of acquittal, यहां लिकाए, save as otherwise provided in subsection 2, and subject to the provisions of subsection 3 and 5, यहां से भी detail में question, पूछे जाने की संभाबना कम है, लेकिन फिर भी, अगर कई बार आप से यह पूछ लिया जाए कि कौन डारेट करेगा, किस case में, यह भी प पूछे जाने की, appeal कहां से कहां लाए करेगी, तो अगर acquittal के against appeal होनी है, तो किस case की, किस court की appeal कहां लाए करेगी, वो उस पर विशेश ध्यान दीजेगा, the district magistrate may in any case direct the public prosecutor to present an appeal to the court of session from an order of acquittal passed by a magistrate in respect of a cognizable non-vailable, अगर माल लेजिये, magistrate ने 378 में, अगर magistrate ने sentence, acquittal दिया है, अगर magistrate ने acquittal दिया है, तो इस acquittal के against जो appeal होगी, वो जाए थी आपकी court of session, और इसके बाद, B कहता है, the state government may in any case direct the public prosecutor to present an appeal to the high court from an original or appellate order of an acquittal passed by any court other than a high court, अब magistrate की जा रही है, court of session, तो court of session की कहां जाएगी, high court जाएगी, चिक, तो court of session की जाएगी, high court, an original or appellate order of an acquittal passed by any court other than a high court, not being an order under clause a, एका नहीं होना चाहिए, एको छोड़के तो वहाँ magistrate की बात होगे, अब magistrate के अलावा जो बचे, तो magistrate के अलावा special court से court of session आ जाएगा, उसकी appeal जाएगी, high court, और an order of acquittal passed by the court of session and revision, तो court of session ने अगर revision में भी कोई acquittal किया है, तो उसकी appeal भी high court जाएगी, तो court of session की appeal जाएगी, high court, that's simple, इसके बात subsection 3 भी देखिए इसका, 378 का, no appeal to the high court under subsection 1 or subsection 2 shall be entertained except with the leave of the high court, appeal सीधे नहीं होगी, पहले leave obtain करनी पड़ेगी, high court को अगर वाका ही लगेगा कि इस case को entertain करना है, तो पहले आप leave obtain करिया, उसके बाद आपकी hearing होगी appeal की, high court जब तक leave grant नहीं करेगा, तबता है, appeal की proceeding नहीं होगी, इसके बाद आजाईए 379, 379 भी important है, 379 क्यता है, appeal against conviction by high court in certain cases, अब high court के against appeal होगी है, यह exceptional case है, जाँ हाई court के against appeal होगी, कहाँ जाएगी high court की appeal, तो बहुत obvious सी बात है, कि high court की appeal उससे higher court में जाएगी, that is supreme court, so, देखिए 379 important provision है, where the high court has, on appeal reversed an order of acquittal, high court ने क्या किया है, appeal में एक acquittal के order court, trial court ने acquittal किया था, accused को, और high court ने उसको reverse कर दिया, conviction में बदल दिया, और conviction भी कैसा, तो आगे दिया है, of an accused person and convicted him and sentenced him to death, or to imprisonment for life, or to imprisonment for a term of 10 years or more, he may appeal to the supreme court, trial court ने एक accused का acquittal किया था, मामला high court में पहुचा अपील में, और high court में reverse कर दिया, उस judgment को, conviction में बदल दिया, और conviction भी कैसा, 10 साल या उससे ज़्यादा था imprisonment, ऐसा अगर high court ने किया है, तो इसके against एक appeal लाए करेगी, कहाँ supreme court जा सकता है, convicted रगती, इसे लिए 379 important है, इसके बाद 380 भी important है, special right of appeal in certain cases, not understanding anything contained in this chapter, when more persons than one are convicted in one trial, and an appealable judgment or order has been passed in respect of any such person, all or any of the persons convicted at such trial shall have a right of appeal, 380 simply ये कहता है, कि अगर मान लेजिए, एक trial में कई लोगों का conviction हुआ है, तीन या चार लोग convicted हुआ है, जिसमें से सिरफ एक के पास right है, appeal करने का as per law, तो अगर उनमें से एक के पास भी right है, appeal में जाने का, तो सब entitled हो जाएंगे, उस order के against, appeal करने के लिए, अगर एक के पास भी appeal करने का right है, तो बाखी लोग जो उसके साथ try किये गए थे, जिनकी try हुई थी, अगर same trial में बाखी लोगों का भी conviction हो, तो उनके पास भी अथिकार आ जाएगा, appeal file करने का, this is 380, ये भी pre के लिए बहुत important section है, कई बार प्रिलम्स exam में ये पूछा गया है, इसके बाद जो 381 है, जहां कैसे सुना जाएगा appeal, important नहीं है, सिर्फ एक section आगे mark करिए summary dismissal of appeal, इसका सिर्फ head note याद रखिएगा, procedure दिया है, summary dismissal आप समझते है, summary trial अपन ने पढ़ा, चोटे में निप्टाते हैं, ज्यादा detail में होगी, concise process होगा, चोटे में निप्टाएंगे, तो appeal का जो summary dismissal है, वो किस section में दिया है, ये ध्यान रखिएगा, बस 384 में, इसके बाद आजाएगे 386, that is important, power of appellate court, 386, तो भाई appellate court क्या कर सकता है, जब किसी एक court से higher court में appeal गई है, तो higher court के पास क्या-क्या power है, जनरल भाद ज्यान रखिएगा, higher court के पास सब power है, वो कुछ भी कर सकता है, एक तो limitations है, उनको open mark कर लेते हैं, इस particular provision में, so 386 आप देखेंगे, power of the appellate court, तो भाई generally power कुछ भी कर सकता है, appellate court, subsection 1 बात करता है, 377 और 378 की, 377, 378 में कौन appeal फाइल करता है, state government करती है, या तो inadequacy of sentence के against, या फिर acquittal के against, कौन करता है, state government करती है, ऐसे case में appellate court क्या-क्या कर सकता है, तो कुछ भी कर सकता है, जो यहाँ 3 points लिखेंगे हैं, वो देखिए आप, एक तो सबसे पहले A में लिखा है, in an appeal from an order of acquittal, वो उसको बदल सकते हैं, reverse कर सकते हैं, acquisitle के order को, conviction में बदल सकते हैं, फिर B में लिखा है in a appeal from a conviction, लेकिन अगर conviction से appeal करी गई है, अगर conviction से appeal करी गई है, in that case, भी कुछ भी करा जा सकता है, reverse करा जा सकता है, equitable करा जा सकता है, discharge करा जा सकता है, findings falter किया जा सकता है बस इसका third point की जो last line है वो याद रखिएगा, जो last line में लिखा है, but not so as to enhance the same, बढ़ाईंगे नहीं चिक, बढ़ाईंगे नहीं, अगर conviction के against, appeal conviction से गई है, तो फिर जो sentence है, उसको गढ़ाया नहीं जाएगा, enhance नहीं किया जाएगा, क्योंकि convict already है, उसके against, appeal file करी है, conviction के against, तो उसको enhance नहीं करेंगे, इसके बाद जो C है, इसका in an appeal for enhancement of sentence, अगर appeal करी गई है sentence को बढ़वाने के लिए, तो हाँ भी, सारी process, कुछ भी किया जा सकता, बढ़ाया भी जा सकता, और यहां ध्यान रखिया, घटाया भी जा सकता है, जो sentence मिला है, अगर आपने उसको बढ़वाने के लिए appeal करी है, कि sentence और enhance होना चाहिए, उस case में कम भी किया जा सकता, यह सारे हेरिंग करी है, और जिस code का order कपील में गया है, higher code के पास, higher code कुछ भी कर सकता है, लेकिन, ऐसा sentence नहीं दे सकता, जो वो lower code देने के लिए entitled नहीं है, उससे ज़्यादा चीजें वो नहीं दे पाएगा, that's what the last proviso says, इसके बाद, एक बहुत important provision है, 389, यहां से majority of time question पूछा गया है, थोड़ा सा इसको brief में समझ लेना, तो जो याद करने वाली चीज़ें वो आपको अराम से याद हो जाएगी, इसका जो head note है कहता है, suspension of sentence pending the appeal, release of appellant on bail, अब मान लिजे, एक व्यक्ति का conviction हो गया, trial court में उसकी trial चल रही थी, trial court ने उस व्यक्ति को convict भी कर दिया है, और sentence भी सुना दिया है, अब यह जो व्यक्ति है, जो convict हुआ है trial court में, वो appeal में जाएगा, appeal में जाने का अधिकार है उसके पास, as per this chapter, जब वो appeal में जाएगा, तो वो यह कोशिश करेगा, कि साहब मेरा sentence का execution है, जो आपने मेरे को punishment दे दी है, उसको stay कर दीजे, और अगर संभ़ हो, तो मुझे bill पे छोड़ दीजे, ताकि मैं properly अपना जो appeal का right है, उसको exercise कर पाऊँ, यह बिंति के लिए आप मेरा sentence जो है, वो suspend कर दीजे, और मुझे appeal पे छोड़ दीजे, एक तो बहुत natural सी बात है, कि जहाँ वो appeal करने जा रहा है, जो appellate court है, जहाँ विट्टी appeal करने गया, यहाँ जा सकता है, appellate court के पास जा सकता है, आपके पास appeal करनी है हमें, और उसकी हमें पूरी proceeding करवानी है, जब तक appeal decide ना हूँ, तब तक जो trial court ने हमको sentence दिया, उसको आप postpone कर दीजे, और हमको bail के छोड़ दीजे, यह बिंति वो इनसे कर सकता है, यह subsection 1 में दिया है, 89 का subsection 1 यह बात करता है, लेकिन subsection 3, इसका बहुत important है, यहाँ से majorly सवाल पूछा जाता है, subsection 3, यह बात करता है, उस court के जिसने convict किया, जिसने convict किया है, यह वक्ति उससे भी यह remedy मांग सकता है, तो यह कौन है आपका trial court, जिसने आपको convict किया है, उस court से भी आप यह बिंति कर सकते हैं कि sentence postpone कर दिया जाए, और मुझे बेल पे छोड़ दिया जाए, सवाल ही आएगा आपको exam में कि यह जो conviction करने वाला court है, यह किन circumstances में postpone करेगा या बेल पे छोड़ेगा विर्ति को, तो उसके लिए subsection 3 पढ़िए ज़रा, where the convicted person satisfies the court by which he is convicted, जिसने उसको convict किया है, अगर उस court को satisfy कर दे, that he intends to present an appeal, कि उसे एक appeal file करनी है, the court shall, first, where such person being on bail is sentenced to imprisonment for a term not exceeding 3 years, तो इसकी conditions क्या है, already on bail होना चाहिए, वेक्ति, पहले से bail पे था, सिर्फ sentence की hearing के लिए लाया गया है, तो उसको convert कर दिया गया, बेल पे था, लेकिन आप convert कर दिया गया, तो बेल पे होना चाहिए, प्लस जो conviction है, वो कैसा होना चाहिए, तो not exceeding, not exceeding 3 years, तीन साल से ज़्यादा का conviction नहीं होना चाहिए, ठीक, already bail पे होना चाहिए और तीन साल से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए तो यही court कर देगा आपको छोड़ देगा, bail देदेगा, release कर देगा, जाओ पील करो, किस ने convict किया, second जो condition है, इसके अलावा और, where the offense of which such person has been convicted is a bailable one and he is on bail, दूसरी condition क्या है, कभी यह आपको bail देगा, bailable offense आपने किया हो, bailable plus आप already bail पे है, in that case यह court आपको छोड़ेगा, otherwise अगर आपको sentence को suspend कराना है और bail पे छूटना है, तो आपको किस की शरण में जाना पड़ेगा, इस court किस शरण में, appellate के पास, वो subsection one में दिया है, जिसने convict किया है, वो limited condition में आपको छोड़ेगा, और यह limitation आपस exam में पोछी जाती है, प्रियम्स में, इसके बाद जो important provision है, इधर वो है 394, इसके बाद आजाईए 394 निकालिए बेरेक्ट में, तो 394 कहता है, abitment of appeal, appeal कब abit हो जाएगी, कब खतम हो जाएगी, अपील, जिसने appeal करी, वो मर गया, जिसके against का appeal करी गई है, वो मर गया, तो अपील करके करूगे, क्या है, वो व्यक्ति तो already ने पढ़ गया, उससे related कुछ provision है, इधर से भी प्रीमे question पूछे जाते हैं, सबसे पहले section number याद कर लिजिए, abitment of appeal कहा है, 394 में, कब कब appeal abit होती है, वो समझ लिजिए, every appeal under section 377 और section 378, shall finally abit on the death of the accused, किसकी बात कर रहा है, 377, 378, कौन करता है appeal, state government करती है, किसके against, accused के against, correct, या तो accused का equitable हुआ है, 378 में उसके against appeal होगी, 377 में appeal होगी, अगर sentence adequate नहीं है, तो उसके लिए लिखाया है कि अगर accused की death हो जाए, इसके against ही तो आपने appeal करी थी, समझ लेना तो याद करने की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी, इसके against आपने appeal करी है, accused की against, अगर accused ही मर गया, तो अगर आप उसका sentence enhance करा के करोगे क्या, या उसका equitable था, उसको conviction में बदल के करोगे क्या वेक्ति तो मर गया, तो accused की अगर death हो गई है, तो appeal अपने आप अबेट हो जाए, ठीक, इसके बाद देखिए आप, subsection 2, every other appeal under this chapter, except an appeal from a sentence of fine, shall finally abate on the death of the appellant, appellant की death होने पे भी appeal खथम, जस वक्ती ने appeal करी है, जिस पार्टी ने, अगर उसकी ही death हो गई है, तो भी appeal abate हो जाएगी, इसका एक प्रवाइजर है, इसको जरा ध्यान से देखिएगा, यहां से प्रलिम्स का question पूछा जाता है, provided that where the appeal is against a conviction and sentence of death or of imprisonment and the appellant dies during the pendency of the appeal, conviction के against appeal थी, जहां sentence of death या फिर imprisonment दिया गया है, conviction के against appeal, अभ ज्यान रखिएगा, appeal है किस चीज़ की, conviction के against, और कौन कर रहा है, appeal conviction के against, भाई conviction के against, appeal कौन करता है generally, against a conviction and sentence of death or of imprisonment and the appellant dies during the pendency of the appeal, यह भी generally, accused ही करे न, conviction के against, appealant की अगर death हो जाती है, ऐसे केस में, during the pendency of the appeal, any office near relatives में, underline कर लेजे, within 30 days, within 30 days of the death of the appellant, apply to the appellate court for a leave to continue the appeal, ऐसे केस में appeal continue करी जा सकती है, अगर conviction के against appeal थी, और जो appellant है, वो मर गया है, तो उसके जो legal representative है, सवाल यह पूछा जाता है, कितने दिन में उन्हें, turbulent court से leave लेनी है, permission लेनी है, appeal को continue करने की, the answer is 30 days, 30 दिन के अंदर आपको leave ले लेना है, court की death होने के, generally accused का ही होता है, तो इस case में near relative जो है, वो ले सकता है, explanation में बताया है कि near relative कौन हो सकता है, वो बहुत important नहीं है, इसके बाद आजाएए next chapter की तरफ, that's all for appeal, इसके बाद आएए chapter 30, reference and revision, नम इन दोनों चीज़ों को समझीएगा जरा, इसमें दो ही बाते है, reference और revision, review नहीं है, CPC में review भी है, civil court के पास review का power है, criminal court अपने judgment को review कर सकता है, क्या answer is no, criminal court review, review का मतलब होता है, अपने ही judgment को दुबारा देखना, यह काम criminal court नहीं करता, reference आप कर सकते है, reference किसको होता है, high court को, lower court को को कोई समस्या आ रही है, के proceeding में, high court को भेज सकता है, revision क्या होता है, higher court, अपने subordinate court के, किसी case के records को मंगा के inspect करता है, that is revision, और reference क्या है, subordinate courts को problem हो रहे है, high court को भेज देंगे matter, that is reference, यह दिया है आपका 395 और 97 में, किन-किन cases में reference होता है, यह भी सवाल important है, section number important है, तो आईए देखते है, 395, reference to high court, करतेता हूं, subsection 1, इसका, कोई भी court, high court को reference में matter भेज सकता है, कोई भी court, अगर उन्हें ऐसा लगता है, कि उनके पास जो case pending है, उसमें किसी ordinance, किसी law, या regulation का interpretation ज़रूरी है, वो interpretation सही नहीं है, या फिर उसको repeal हो जाना चाहिए था, हट जाना चाहिए था, लेकिन वो अभी तक invalid या inoperative declare नहीं हुआ, किया गया है, ऐसे case में, जो court है, वो अपनी proceeding को stop करेगा, और उस matter को refer कर देगा, high court के पास, कि आप इसके कोई decision दे दीजिए, क्योंकि यहाँ ऐसा matter है, जिसमें कोई ऐसा act, ordinance या regulation involved है, जिसे invalid declare हो जाना चाहिए था, बढ़ हुआ नहीं है, उससे matter को कोई भी court refer कर सकता, high court के पास, इसके अलावा, subsection 2, इसमें court of session और metropolitan magistrate, यह underline कर भी जे, subsection 2 में, court of session या metropolitan magistrate के पास power है, कोई भी दूसरा matter, जहां इनको लगता है, कि high court के पास भेजना चाहिए, question of law arise हो रहा है, तो court of session या metropolitan magistrate, किसी भी दूसरे question of law पे, अपने matter को decide करन court कर सकता है, जब किसी ordinance या law की validity पे सवाल हो, court of session और metropolitan magistrate कर सकते है, किसी भी case में, जहां कोई question of law determined हो ना हो, उस case में ये reference कर सकते है, ये 2-3 बात में reference के बारे में important है, इसके बाद 397 देखिए, जो revision की बात करता है, 395 reference, 397 talks about revision, calling for records to exercise power of revision, सबसे पहले section number याद करिए, किस में revision है, 397 में, कौन-कौन कर सकता है, तो high court और session judge, बस, high court और session judge के पास power है, revision करने का, और किसी के पास नहीं है, जैसा मैंने आपको बताया, high court या session judge, अपने subordinate court के, किसी भी case के record को मंगवा सकते है, उसको examine कर सकते है, क्या check करते है, correctness, legality of findings, कोई भी order या कोई भी sentence दिया है, वो कितना legal है, सही है या correct है या नहीं है, यी सब check करने के लिए, revision कर सकते है, कौन-कौन session judge या high court, ये दो-तीन बातें यहाँ important है, सब section 2 भी mark करिए, interlocutory order का revision नहीं होता, final जो judgment है उसका होगा, interlocutory जो बीच में order पास होते है उनका revision नहीं होगा, इसके लाबा 399 सिर्फ section याद रखिएगा, session judge power of revision, कैसे करेंगे revision, क्या process होगा, वो बताया है, अंदर का content बिल्कुल important नहीं है, सिर्फ section number ध्यान रखिएगा 399, इसके बाद 401 important है, high court's power of revision, high court कैसे करेगा revision, उसका procedure बताया है, important सवाल जो दर आता है, section number ध्यान रखिएगा 401, इसके लाबा माक करिया, subsection 3, subsection 3 इसका important है, nothing in this section shall be deemed to authorize a high court, to convert a finding of equitable into one of conviction, equitable की finding को conviction में नहीं बदला जाएगा, revision में, high court revision तो करेगा, लेकिन equitable को conviction में नहीं बदलेगा, that is very important, which can be asked, so that's all about reference and revision, इसके बाद आजाएए, next chapter की तरफ, that is 31 transfer of criminal cases, cases transfer करना है, बहुत ही, बस section number अगर आपने याद कर लिए, तो बाकी तो आप अपने prudence पे चीज़ें बता सकते हैं, देखे भाई, अगर Supreme Court के power की अपन बात करें, जो कि 406 में दिया है, power of Supreme Court to transfer cases and appeal, तो Supreme Court कहां से कहां transfer कर सकता है case, Supreme Court का territorial jurisdiction क्या है, पूरा भारत, तो simple सी बात है कि 406 मे Supreme Court जो है, वो किसी भी एक court से उठा के case को किसी भी तूसरे court में transfer कर सकता है, पूरे भारत में, क्योंकि Supreme Court का territorial jurisdiction पूरे भारत में ध्यान रखियेगा, subsection two important है, कई बार सवाल पूछा जा सकता है इदर से, the Supreme Court may act under this section, only on the application of the Attorney General of India, और of a party interested, Supreme Court ये काम कैसे करता है, application पे करेगा किसकी application, Attorney General of India की, या कोई party interested है, उसकी application पे ही case transfer करेगा, Supreme Court ये ध्यान रखियेगा, बहुत important है, and every such application shall be made by motion, एक effort effort पे signwine करके application होगी, ये भी important question है, एक तो 406 section number याद रखियेगा, Supreme Court का power है case transfer करने का, किसकी application पेगारेगा, party interested है, Attorney General of India, कुछ से नहीं करता, इसके बाद cover of high court to transfer cases and appeal, तो अब्यस्ती बात है, high court कहां से कहां transfer करेगा, अपने state में, जैस state का वो high court है, उस state के एक court से दूसरे court में, वो transfer करेगा, grounds दिये हुए हैं, subsection 1 में, किन ground पे करता है, बहुत important नहीं है, एक बात जो subsection 2 में लिखी है, जो differentiate करती है, 406 में application पे ही होगा transfer, Attorney General की या party interested की, लेकिन high court जो transfer करता है, वो on its own motion भी कर सकता है, खुझ से भी कर सकता है, इसके अलाबा इसका subsection 7 मार्क कर लेजिए, application पे भी होता है, high court से और own motion पे भी होता है, अगर किसी ने frivolous application दी, अचा एक सेकंड, 406 में भी ये चीज़ मार्क कर लेना, 406 में भी subsection 3 मार्क क केस transfer कराने की, बाद में सुप्रिम कोट को substance नहीं लगा, तो 1000 रोपे तक का fine लगाया जा सकता है, ऐसा ही 407 में high court को अगर ऐसी frivolous application दी गई है, तो subsection 7 केता है, यहां भी 1000 रोपे तक का fine लगाया जा सकता है, 408 में दिया है power of session judge to transfer cases, अब 408 में जो power of session judge, तो session judge कहां से कहां रखियेगा, इधर पर अगर frivolous application दी गई, तो subsection 3 की last line में लखा है, 250 रोपे तक का fine लगा सकता है, frivolous application के लिए, तो याद रहेगा 406 supreme court का power, 407 high court का 408 session judge का, बस supreme court जो है सिर्फ application पे transfer करेगा, high court और session judge application पे भी कर सकते हैं, स्यू मोटो भी कर सकते हैं, ठीक, और frivolous application के ल suspension, suspension, remission and commutation of sentence, इधर से बहुत ज़्यादा चीज़े important नहीं है, limited चीज़े है, जड़ा इस chapter का मतलब समझना की पढ़ने क्या जा रहे है, execution, execute कैसे किया जाएगा sentence को, suspension, remission and commutation, suspension, remission and commutation, suspension, remission and commutation मतलब होता है, एक sentence जो दिया गया, उसको या तो खतम कर देना, that is remittance, suspension बदल देना, एक punishment को दूसरे punishment में, ये सारी बातें इस chapter में होंगी, सबसे पहले mark करिये, इसमें 416, 416 सबसे पहले इस chapter में mark करिये, बहुत important सवाल है, postponement of capital sentence on pregnant woman, किसी pregnant woman को अगर capital punishment दिया है, death sentence दिया है, तो क्या होगा, if a woman sentenced to death is found to be pregnant, the high court shall continue the, shall commute the sentence to imprisonment for life, अगर किसी pregnant woman को death penalty दी गई है, तो mandatory है, high court के लिए, कि उसको बदल के क्या कर दे, imprisonment for life, commute में इसलिका था, change of sentence, death को बदल के, imprisonment for life, बहुत obvious सा reason है, pregnant है, अगर woman, तो there is an unborn person, जिसको अभी life देखनी है, उसकी तो कोई गलती नहीं है, तो उस बच्चे की कोई गलती नहीं है, इसलिए उसको सुरक्षित रखा जाएगा, death penalty की जगे, life imprisonment में बदला जाएगा, provision याद रखिएगा, important है, 412, इसके बाद 427, बहुत limited provision पढ़ना है, 427, sentence on offender, already sentence for another offense, अगर आपको already किसी offense के लिए convict करके sentence दिया गया है, फिर आप दुबारा किसी offense के लिए आपको sentence दे द convict किया गया है, तब वो sentence कैसे run करेंगे, जरा comment में बताएगे किस section में पढ़ा था, CRPC के पहली class में पढ़ाया था मैंने, किस section में पढ़ा है, जहां सेम trial में अलग-अलग offense के लिए convict करा गया है, एक के लिए 2 साल का imprisonment दिया गया, एक offense के लिए 3 साल दिया गया, तो एक के दिया है, correct, section 30, that's right, similar बात इधर है, कि आप already किसी trial के बाद convict होके सजा काट रहे थे, दुबारा आपका conviction हुआ है, तो यहां पे भी same चीज लिखी है, concurrently run नहीं करेगा, एक के बाद एक करेगा, general rule हमेशा यही रहेगा, यह बाद 427 आपको बताता है, इसके बाद 428 पे आ अगर माल लेजिए कोई विक्ति जो end में trial के convict हुआ है, convict तो वो हो गया, लेकिन convict होने के पहले, investigation के दौरान, inquiry के दौरान, trial के दौरान, वो already jail में रहा है, कफी time, वो सब हमने पढ़ा है, कब कैसे custody, वो study मिलती है, माल लेजिए किसी विक्ति को final judgment के बाद sentence दिया गया, तीन साल का, लेकिन वो छह मेंने already रह चुका है jail में, ऐसे case में क्या किया जाएगा, तो ये सारी बातें इदर बताई गई है, इसको देखिए, where an accused person has on conviction been sentenced to imprisonment for a term not being imprisonment in default of payment of fine, इसके अलावा उसको imprisonment दिया गया है, the period of detention if any undergone by him during the investigation inquiry or trial of the same case and before the date of such conviction shall be set up against the term of imprisonment, तो तीन सा का, अगर finally उसको imprisonment दिया गया, लेकिन 6 मेंने वो पहले ही jail में रह चुका है, investigation, trial, inquiry के दौरान, तो अब उसको सिर्फ धाई साल काटना है, 6 मेंने वो reduced हो जाएगे, वो set up हो जाएगे, that's what 428 says, section number बहुत important है, इसके बाद आईए सीधे 432, अब देखिए, suspension और remission की बात च appropriate government के पास ये power होता है, power to suspend or remit sentence, when any person has been sentenced to punishment for an offense, the appropriate government may at any time, without conditions or upon any condition, उस sentence को remit कर सकती है, या फिर suspend कर सकती है, या commute कर सकती है, sorry, यहाँ पे remittance और suspension का power है, suspend मतला postpone थोड़े समय के लिए, remit मतला खतम कर सकती है, totally खतम कर सकती है, उस punishment को, सब section 2 कहता है, कि appropriate government इस काम को करने के पहले, उस judge से भी consult करेगी, जिसने उसको सज़स सुनाई है, कि भाई, क्या ऐसे circumstances है, कि इसको कुछ relaxation दिया जा सकता है, यह सब consultation appropriate government करेगी, appropriate government कौन होती है, जरा बताइए, comment box में लोजे, appropriate government कौन होती है, अगर state के lock under comment हुआ है, तो, convict ह हुआ है, तो state government, central के lock under conviction हुआ है, तो central government, ओ, the appropriate government, उसके पास आप जाके sentence को suspend या remit करा सकते हैं, खतम करा सकते हैं, पोस्पोन करा सकते हैं, under 432, आपने देखा होगा, politically यह चीज़, influence रहती है, जिसकी सरकार आ गई, राज में, उस party से related जित्ते offender हैं या उनका जो conviction हुआ है, वो सब माफ कर देती है, सरकार सकता में आते ही, कैसे कर देती है, 432 के power से कर देती है, चीज़, इसके बाद देखिए, 433, so 432 was related to suspension or remittance, 433 is about commutation, commutation का मतलब मैंने क्या बताया, बदल देना, एक punishment दिया, उसको appropriate government में, without the consent of the person sentenced, उसके consent की जरौत निया, बना उसके consent के बदल सकती है, a sentence of death for any other punishment provided by the Indian, अगर किसी को death sentence दिया गया है, तो death sentence को बदल के कोई भी तूसरा punishment जो IPC देता है, वो दे सकते है, भी कहता है, sentence of imprisonment for life for imprisonment for a term not exceeding 14 years, अगर life imprisonment दिया गया है, तो उसको बदल के imprisonment किया जा सकता है, but it should not exceed 14 years, 14 साल से जादा नहीं देना है, यह general route रहेगा, already life imprisonment था, अब उसको बदल के आप बोलेंगे कि 25 साल तुमको जेल में रखेंगे, तो कोई मतलब नहीं है, इसलिए imprisonment for life को अगर बदल रहे है, तो it should not be for a term exceeding 14 years, 14 साल से जादा नहीं होना चाहिए, but अगर regress imprisonment दिया है, तो उसको बदल के simple कर सकते हैं, दी कहता है, अगर किसी को simple imprisonment दिया था, तो उसको बदल के सिर्फ fine लगा सकते हैं, imprisonment खतम करके सिर्फ fine लगा सकते हैं, इसको अपन बहता है, commutation, चिक, इसके बाद देखिए 433A, restriction on powers of remission, or commutation in certain cases, that is very important, 433A is really important, यह एक restriction है, कि जब आप commute कर रहे हैं, कौन सा sentence, imprisonment for life, फोड़ा समझना इस sentence को, क्योंकि language थोड़ी से tricky है, यह करा है, imprisonment of life को आप बदल रहे हैं, लेकिन यह imprisonment of life, जो आपको दिया गया है, यह गद दिया गया थो, यह imprisonment for life, आपको death penalty दी गई थी, उसको commute करके imprisonment for life कर दिया गया, यह करा जा सकता है, 433, 433 के A में यह करा जा सकता है, जगर death sentence है, तो उसको किसी भी दूसरी punishment में बदला जा सकता है, तो किसी बेक्ति को death sentence मिला था, उसको बदलके imprisonment for life कर दिया गया है, या फिर किसी बेक्ती को imprisonment for life मिला है, लेकिन वो offens punishable था with death, कहना का मतलब death से connected होना चाहिए offense, offense was punishable with death as well as imprisonment for life और आपको मिला imprisonment for life, या फिर offense में आपको सजा सुनाई गई थी death की उसको बदल के imprisonment for life कर दिया गया था, ऐसे imprisonment for life को जब बदला जाएगा commute किया जाएगा, तो it should not be less than 14 years, यहाँ कम से कम 14 साल होना चाहिए, क्योंकि आप anyways entitled हो रहे उसको बदल के already imprisonment for life किया है, तो कम से कम 14 साल आपको jail में बिताने पढ़ेंगे, last line देखिये, लिखा है at least 14 years of imprisonment, कम से कम 14 साल jail में रखना है, तभी आपका ये remit होगा या इसको commute किया जाएगा, I hope you got the sense of this, the meaning of 433A, समझ में आए नहीं मीनिंग इसका, किन cases पर applicable है, जहाँ death was a punishment, लेकिन आपको imprisonment for life दिया गया था, या फिर आपको death दिया गया था, उसको बदल के imprisonment for life कर दिया है, इस imprisonment for life को अगर आप चाहते है, commute and remit करना तो कम से कम 14 साल जेल में रखना पड़ेगा, that's what 433A says, इसके बाद 434 देखिए concurrent power of central government in case of death sentence, जैसा आपने governor और president का भी pardoning पार पड़ा होगा, आप जानते हैं कि ये कहा जाता है कि central का law है तो president का power है, state का law है तो governor का power है pardoning का, लेकिन ये कहा जाता है कि अगर death sentence है, तो president हर case में अपना power exercise कर सकता है, similar ये है 434, ये कहता है कि वो सारे offenses या वो सारे convictions जो state के lock ender हुए है, जहाँ appropriate government state है, अगर उसमें death sentence दिया गया है, तो death sentence के case में central government भी power exercise कर सकती है, death sentence के case में central government भी power exercise कर सकती है, ठीक, इसके बाद आईए अगले chapter पे, that is 33, now this is very important, bail, bail is very important, क्या के सवाल पूछे जाते हैं, क्या क्या important चीज़ हैं, इसको देखते हैं, provisions as to bail and bond, अब सबसे पहले तो ये बताईए कि bail और bond में difference क्या होता है, तो जैसा मैंने आपको पहले बताया, bond हमने कई जगे पढ़ा CRPC में bail भी हमने कई जगे पढ़ा, अगर आपने उन provisions को ध्यान से समझा है, तो आप automatically वो difference बता सकते हैं, हमने जब बात करी, section 106 onwards, वहां हर जगे word यूज हुआ था bond, वहां कांसा word यूज हुआ है, bond, क्या कर रहे हैं अपन, assurance ले रहे हैं, कि आगे आप अपनी हरकते सही रखेंगे, तो वहां हमने क्या भरवाया, bond, अभी आपने recently पढ़ा probate, section 360 में, उसमें आपने क्या भरवाय 360 में, प्रोबेशन जब आप दे रहे थे, वहां भी आपने bond भरवाया, तो bond basically is an undertaking, एक assurance है bond, कि आप इसा नहीं करेंगे, अरेस्ट में भी लिखा है, अपने bond पर चोड़ सकते हैं, उसको, on his own bond, या फिर surety, it can be his own bond, और surety, surety मतलब आप पे तो भरोसा नहीं है, किसी दूसरे को लाइए, वो कुछ पैसा यहां जमा करें, assure करने के लिए, कि जो भी condition आप क्यों पर impose करी गई या आप उसका breach नहीं CRPC में जहां भी पढ़ा है, चाहे वो section 167 हो, 167 पढ़ा, वहां भी bail की बात अपने करी, या फिर यहां जो bail की बात हम करने जाने, आप यह देखिएगा, person is in custody, custody से बाहर आने का जो process है, उसको कहते हैं bail, और उसके लिए जो आप security furnish करके under taken देते हैं, उसको कहते हैं bond, I hope you got this, bond is basically an assurance कि आप यह particular चीज करेंगे या नहीं करेंगे, that is bond, वो security के बाता, खुद भी furnish कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं, on his own bond, जब आप खुद कुछ security furnish करते हैं, आप बिलकुल भरोसे के लायाएक आद मी नहीं है, तो court बोलेगा भई यह दूसरा surety लाओ, तुम के तो बेल कब ले जाएगे, बेल कब होगी, custody में से बेल होगी, 436 basically बेलेबल offenses की बात करता है, कि बेलेबल offenses के case में बेल कैसे और कब दी जाएगी, तो इसको देखिये जरा, when any person, other than a person, accused of a non-bailable offense, other than a person, accused of a non-bailable offense, non-bailable के अलावा, तो बचा के बेलेबल, so 436 is related to available, is arrested or detained without warrant, बिन warrant अगर उसको arrest कर लिया गया है, by an officer in charge of a police station, or appears, or is brought before a court, and is prepared at any time, while in custody of such officer, or at any stage of the proceedings before such court to give bail, such person shall be released on bail, तो जहाँ बेलेबल offense है, उस case में police officer जो arrest कर रहा है, वो खुद भी बेल दे सकता है, या court से भी बेल हो सकती है, बेलेबल offense में, bail is a matter of right, तो यह आप police officer को भी security furnish करके ले स किसी से भी आप ले सकते है, इसके बाद ज्यादा कुछ इसमें important नहीं है, वो बताया जा है कि indigent person के बारे में एक बार रीड करना ज्यादा important नहीं है, इसके बाद आईए आप 436A पर, this is very very important, 436A is very important, maximum period for which an under trial prisoner can be detained, under trial prisoner को maximum किते दिन जेल में रखा जा सकता है, जिस duration के बा लिए entitled हो जाएगा, एक mandatory bail है, default bail हमने 167 में पड़ी थी, वो किस stage की bail है 167, बहुत अच्छे से वो सब कहानी मेरे आपको पढ़ाई है पिछले lectures में, तो जरा बताईए कि जो section 167 के तहित mandatory या default bail का concept है, वो किस stage के लिए है, बताईए जरा investigation, correct, वो investigation के दौरान की बात है, अ की बात है, और ये किसकी बात कर रहे हैं, under trial prisoner, उसके बाद, चारशीट बाशीट फाइल होके, अभी भी जेल में पढ़ा है वो वक्ति, तो सिंपल सी बात है 436 के में, अगर किसी वक्ति ने, जिस offense का वो accused है, उसका जो maximum punishment है, अगर उसका आधा duration jail में बिता लिया है, तो फि आधा अगर उसने समय व्यतीत कर लिया है, तो फिर ही शाल भी released on his personal bond with or without surety, छोड़ दिया जाएगा उसको, ये बात आपका 436 के बताता है, प्रोवाईजो भी दिया है इसके बाद, अगर मान लीजे पब्लिक प्रोसिक्यूटर को satisfy कर दे, कि साब इस वक्ति को छोड़ना स साही नहीं है, अभी आधा इसका जरूर हो गया है, ये बात हम मानते हैं, कि मान लीजे तीन साल प्रोसिक्यूटर ये सैटिस्फाय कर दे, तो अभी उसको और रखा जा सकता है, लेकिन कब तक रख सकते हो, जो maximum punishment prescribed है, उस offense के लिए जिसका ये वक्ति accused है, अगर maximum punishment तीन साल ह नहीं नहीं है, पहली बार में आधा, अगर आजे के बात छोड़ सकते हैं, public prosecutor अगर exceptional circumstances रख देता है, कोट के सामने, उस case में उसको और बढ़ाया जा सकता है, बट जिते years के लिए imprisonment से punishable है offense, उससे जादा तो नहीं बढ़ाया जाएगा, क्योंकि अव्यस सी बात है, अगर वो convict भी होगा, तो भी आप उससे जादा jail में उसको नहीं रखेंगे, वो very well already काट चुका है, तो पिर आप कुछ बचा ही भी ना, रखने के लिए, I hope that is clear, इसके बाद आईए 437, this is very very important, 437 is very important, ये magistrate के power की बात करता है, bail देने की non-bailable offense में, जैसा 436 था bailable offense, जहां police officer य लिए, when bail may be taken in cases of non-bailable offense, when any person accused of or suspected of the commission of any non-bailable offense is arrested or detained without warrant by an officer in charge of a police station or appears or is brought before a court other than, क्या लिखा है, court other than the high court or court of session, high court or session को छोड़के किसी दूसरे कोट की बात चल रहे है, इसका मतलब किसकी बात चल रहे है, magistrate courts की जनरली, बात ये चल रहे है, तो magistrate court कब देगा, तो लिखा है, उसको bail पर छोड़ सकते हैं, बट जो लिखा है, उसमें conditions दी गई हैं कि कब नहीं छोड़ना है, तो इसका first वाला है, वो देखिये, such person shall not be released if there appears reasonable ground for believing that he has been guilty of an offense, punishable with death or imprisonment for life, अगर उसने कोई ऐसा offense किया है, which is punishable with death or imprisonment for life, ऐसे cases में magistrate bail नहीं देगे, या फिर देखिये, second इस if such offense is cognizable offense and he had been previously convicted, अब देखिये, यह जो second point है, 437 का subsection 1 का, जो second point है, यह भी अलग-अलग दो parts में divided है, यह बात कर रहा है कि अभी आप guilty है, अभी आप accused किये गए हैं किस offense के लिए, cognizable offense के लिए, तो present में आपने, इस बात को थोड़ा ढंगते समझ ले ना, present में आपने cognizable offense क किया है, plus आपका previous conviction है, अब यह previous conviction किस तरीके का है, उसके बारे में बताया है, so यहाँ देखिये, such person shall not be so released, if such offense is a cognizable offense and he had been previously convicted of an offense punishable with death, imprisonment for life, or imprisonment for seven years or more, 7 साल या साथ से जाला, अभी आपने cognizable offense किया है, plus आपका previous conviction है, कैसे offense के लिए, seven or more, इससे जादे के लिए आप already, ऐसा offense जो punishable था, साथ साल या उससे जादा punishment के लिए, उस offense के लिए आप पहले already convicted हो चुके हैं, और अभी फिर आप cognizable offense के लिए लाए गए है, in that case आपको bail नहीं दी जाएगी, 407 में, in that case आपको bail नहीं दी जाएगी, दूसरी क्या condition है, व two or more occasions, of a cognizable offense punishable with imprisonment for three years, or more but not less than seven years, या फिर इसके अलावा आपका जो previous conviction है, इसके अलावा जो previous conviction है, वो कैसा है, two or more occasions, एक बार नहीं, इसके पहले आप दो या दो से जादा बार already convicted हो चुके हैं, अभी तो आप तीसरी बार आए है, दो या दो से जादा बार आप already convicted होगा, और वो दोनों conviction कैसे है, वो offense कैसे थे, punishable up to three years, तीन साल तक punishable कम से कम होना चाहिए, तो इतर लिखा है, he had been previously convicted on two or more occasions of a cognizable offense punishable with imprisonment for three years or more, कम से कम तीन साल punishable offense के लिए, आप already दो बार punish हो चुके हैं, तो एक conviction दूसरा, और इसमें क्या है, three or more, तीन या तीन साल से ज़्यादा three or more, तीन या तीन साल से ज़्यादा, ये दो बार आपका previous conviction और आप तीसरी बार लाए गए हैं, लेकिन साथ में एक चीज और comply होनी चाहिए, इसमें थोड़ा से कई बार confusion होता है, तो उसको देखिए, more occasion of a cognizable offense punishable with imprisonment for three years or more, फिर लिखा है, but not less than seven years, लेकिन साथ साल से कम न है, ऐसे offenses के लिए, which were punishable for three years or more, लेकिन total मिला के आपका जो punishment है, वो साथ साल या उससे कम है, अगर मान लीजिए, previously एक वक्ती, एक बार convict हुआ, तीन साल के लिए, एक बार convict हुआ, फिर तीन साल के लिए, दो बार previous conviction है, लेकिन तीन-तीन साल का, क्या उसको bail नहीं मिलेगी इस case में तो bail मिल जाएगी, लेकिन अगर वो वक्ती previously convict हुआ है, एक बार तीन साल के लिए, एक बार चार साल के लिए, या एक बार पास साल के लिए, एक बार छे साल के लिए, whatever it is, total मिला के अगर साथ हो रहा है, साथ या साथ से ज्यादा है, but not less than seven years, साथ से कम नहीं होना चलिए, अगर आपका previous दो conviction है, जिसमें एक बार तीन साल, एक बार चार साल आप convict हुए है, in this case, आप bail के लिए entitled नहीं है, in this case, आप bail के लिए entitled नहीं है, अगर previous conviction दो बार तीन-तीन साल का है, in that case, you are entitled, तो कि total मिला के साथ साल नहीं हो रहा है, that's what this second point says, I hope that is clear to everyone, लेकिन इ इसको nullify कर देते हैं आगे कि provisor क्योंकि वो कहते हैं कि in cases में भी bail मिल सकती है, देखिये, provided that the code में direct that a person referred to in clause 1 or clause 2 be released on bail if such person is under the age of 16 years or is a woman or sick or infirm, 16 साल से काम है, woman है, sick या infirm है, तो in cases में भी bail ले सकता है, provided further that the code में also direct that a person referred to in clause 2 be released on bail if it is satisfied that it is just and proper, और second बाले में तो किसी को भी मिल सकती है, जो वो double conviction वाली बात थी, उसमें किसी को भी मिल सकती है, अगर just and proper लगे code को तो, तो यह सब जो गडित था, उसको nullify करती है, नीचे यह लिखके, कि in cases में भी bail दी जा सकती है, बाकि इसके बाद subsection 3 बात करता है, कि जब आप bail देंगे तो कुछ condition impose कर सकते हैं, The trial of a person accused of any non-bailable offense is not concluded within a period of 60 days. Magistrate के trial है, 60 दिन के अंदर conclude नहीं हुई है non-bailable की, from the first date fixed for taking evidence in the case, such person shall, if he is in custody during the whole of the said period, be released on bail to the satisfaction of the magistrate, unless for reasons to be recorded in writing the magistrate otherwise direct. तो generally, अगर trial magistrate के सामने चल रही है, non-bailable offense की, और 60 दिन already हो गए और पिछले 60 दिन से बंदा जेल में है, तो generally उसको bail दे जाएगी, अगर कोई exceptional reason तो नहीं दी जाएगी. इसके बाद आजाईए, एक बहुत important provision की तरफ, that is 438, anticipatory bail, जो की काफी जादा important provision है, इसके बारे में आप सारी चीज़ें जानते हैं, मैं आपको इसकी सारी story बता देता हूँ, कि anticipatory bail basically होता क्या है. जब भी किसी विक्ति को ये apprehension है, कि किसी matter में उसका arrest हो सकता है, अभी arrest हुआ नहीं है, कौन सा offense है, non-available offense है, उस case में उसे ये अंदेशा है, ये apprehension है, कि विक्ति का arrest हो सकता है, तो वो arrest होने के पहले ही, या तो high court चला जाए, कौन-कौन देता है bail इसमें, high court या फिर court of session, session court या high court से, पहले ही एक order ले सकता है, तो high court या court of session के पास वो जा सकता है, एक application लेके anticipatory bail की, और वहाँ जाके, court को अगर वो satisfy कर देता है, कि साब मेरे against जबर जस्ति का एक false case register किया गया है, और उसमें कोई substance नहीं है, मैं बहुत इमांदार और इजदार व्यक्ति हूँ, प पूरा अंदाजा है कि इस case की proceeding में, investigation में, police मुझे arrest कर सकती है, या अंदाजा है, लेकिन ये मेरे against case वाजिब नहीं है, तो आप मुझे ये relief देतें, कि अगर by chance police मुझे arrest करने आती है, तो police को मुझे छोड़ना पड़े, अब एक बात ध्यान रखना है, जो सबसे बड़ा misconception anticipation, anticipatory bail के बारे में है, वो ये कि arrest के पहले bail मिल जाती है, ऐसा नहीं होता भाई साब, arrest के पहले bail नहीं मिलती, anticipatory bail में basically एक order मिल जाता है, कि अगर in this particular case, अगर आप arrest होते हैं, तो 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 आपको bail पे छोड़ दिया जाएगा, basically anticipatory bail का impact या effect क्या है, कि वो non-bailable offense को bailable बना दे कि आपको अगर arrest करने कोई आएगा, तो आप वही security furnish कर दीजे, तो आपका arrest नहीं होगा, आपको छोड़ दिया जाएगा, रिलीस कर दिया जाएगा, anticipatory bail यही करती है, इसलिए anticipatory bail को यह मत समझी है, कि arrest के पहले bail मिल जाएगी, भया, bail तो होती ही custody में से, तो पहले आपको custody में लिया जाएगा, और तुरंट bail के जाएगी, bail पे रिलीस किया ही जाएगा, deny नहीं कर सकते, that's what anticipatory bail is, ठीक, तो देखिए, कोई भी generally क्या होता है, आपने देखा celebrity politicians, यह सब generally इनके against, जादा होता है, इनको जल्दी मिलती है, हम आदमी को भी मिलती है, तर आप court को satisfy कर द के order की, तो वो court क्या करता है, सबसे पहले एक interim order, या तो वो reject कर देगा, अगर आपने जाके लिए बोला कि हमें anticipatory bail चाहिए, और यह सब groundless है, अगर court convinced नहीं हुआ, तो वो altogether reject कर देगा, आपकी application, अगर वो convince हो गया, कि हाँ यार इसको देना चाहिए, prime of AC, लगता है उसको, तो एक interim order pass करेगा, सीधा anticipatory bail का final order pass नहीं होगा, पहले एक interim order pass होगा, अगर आप subsection 1 का last part देखेंगे, तो वहां लिखा है interim order की बार, तो पहले क्या होगा, high court या session court, एक interim order pass करेगा, उसके बाद interim order pass करने के बाद, साथ दिन के अंदर अंदर, SP और public prosecutor को इस बात का notice जाएग जिसमें interim order pass किया गया है, अब आप आके अगर इस इसको oppose करना चाहें, इस interim bail को अगर आप oppose करना चाहें, तो कर लिजिए final order के पहले, ये बात आपको मिल जाएगी, subsection 1A में, साथ दिन के अंदर, public prosecutor और superintendent of police को इस बात का notice बेजा जाएगा, उनको एक opportunity दी जाएगी, कि वो case, anticipatory bail को oppose करें, अगर वो convince कर ले जाएंगे, तो आपका जो interim order है, वो खतम हो जाएगा, और आपको anticipatory bail नहीं मिलेगी, अगर आपने convince कर लिया court को, कि साथ वो भरजी है, आप तो दो, अगर ऐसा हो जाता है, तो फिर in that case, वो जो interim order था, उसको final order में बदल दिया जाएगा, 1 1B जो आप देख रहे हैं, वो कहता है, कि जब final order pass होगा, उस समय पे, जो accused है, जो वक्ति है, जिसको apprehension है, arrest होने का, उसका मौझूद होना जरूरी है, final order pass होते समय, ये 1B कहता है, I hope you want the whole process, क्या होता है, एक order मिल जाता है, कि अगर आप arrest होए, तो छोड़ दिया जाएगा, पहले एक interim order pass होता है, SP और public prosecutor के पास notice जाता है, उसके बाद उस order को, पहले उनको opportunity दी जाती है, पोस्ट करने की, और उसके बाद ये चीज होती है, कि आपको final order उसको, final order में बदला जाएगा, और इसका impact क्या होता है, anticipatory bail का, वो आप subsection 3 में देख सकते हैं, जो मैंने आपक को बताया, subsection 3 में इसका impact है, कि उस case में अगर आपको by chance custody में लिया गया, आपको arrest किया जाएगा, तो तुरंत आपको release कर दिया जाएगा, बेल पे, ये basically यहां दिया है, so that's all about anticipatory bail, इसके बाद एक important question और इधर आगे है, that is 439, 439 is also important, special powers of high court, or court of session regarding bail, देके high court, अभी हमने 437 में क्या पड़ा, high court या session court के अलावा, वाली बात, non-bailable के case में, यहां high court या session court के special power है, bail के regarding, तो इनके पास 2 power है, सबसे पहले आप इसके, जो subsection 1 है, उसकी पहली line पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आएगा, high court or court of session may direct that any person accused of an offense and in custody be released on bail, कोई भी accused है और custody में है, तो उसको bail पे release कर सकता है, कौन, court of session या, high court, इसका subsection 2 के ता है, high court or court of session may direct that any person who has been released on bail, under this chapter be arrested and commit him to custody, कोई अगर bail पे भूम रहा है, तो इसकी bail cancel करके custody में भेज सकते हैं, कोई अगर custody में है, तो इसको bail दे सकते हैं, high court or court of session दोनों में से कुछ भी कर सकते हैं, यह power 439 में दिया है, इस के बाद बहुत ज़्यादा important तो नहीं है, दो provision, लेकिन brief में आप समझ लीजिए, 446 और 446 A, यह दो provision देखिए, 446 बात करता है, procedure when bond has been forfeited, अगर bond forfeit हो गया, bond forfeit कैसे होगा, bond में क्या किया, आपने basically security furnish करके एक undertaking दी है, कि आप यह particular चीज करेंगे, या तो नहीं करेंगे, appear होने का अगर bond है, basically यह 446 उनकी बात करता है, कि appearance या कोई चीज produce करने के लिए आपने bond भराता और वो आपने नहीं किया, देखिए, bond की condition breach कैसे होगी, जो बोला गया था, वो आपने नहीं किया, अगर वो condition fulfilled नहीं हुई है, in that case, bond जो है, वो forfeited मान लिया जाएगा, और आ लिजिये, कोई, आपका कोई bond अगर forfeited कर लिए हो गया है, forfeited कैसा होगा, कि आपने condition को comply नहीं किया, तो अगर आपने ऐसा कुछ किया है, तो उसके बाद, cancellation of bond, वो bond cancel भी हो जागा, cancel हो जाएगा, मतलब अब जिस भी चीज के लिए आपको वो bond दिया गया था, जिस मान ल means, क्योंकि bond cancel हो गया, आप उसकी validity नहीं रही, और हमने आपसे bond इसलिए भरवा के आपको छोड़ दिया था, कि आप हमारे सामने आज आए जब बुलाया जाए, otherwise हम आपको arrest करके रखते, custody में रखते, इसलिए ये है cancellation of bond and bail bond कि अगर मान लिजे, bond forfeit हो गया, condition का breach हो गया, त कोई property court की possession में आती है, during that, तो उसको dispose of करा जाएगा, वो बताता है 452, और इसके बाद आईए अगले, अचा एक provision और इसमें माक कर दीजे, 458, that is also a little important, procedure when no claimant appears within 6 months, कोई property possession में है court के, और कोई उसे claim करने नहीं आए, अच्छे मेने में, तो फिर वो state government के हिजाब से dispose of कर दी जाएगी, यह 458 कहता है, कई बार pre में पूछ ले जाता है, इसलिए माक कर लेजे, इसके बाद next chapter पर आईए, that is chapter 35, irregular proceeding, now this is important for prelims, pre में इससे भी questions पूछे जाते हैं, irregular proceeding से, तो 460 बात करता है, irregularities which do not vitiate proceeding, ऐसी irregularities, जिससे proceeding vitiate नहीं होंगी, cancel नहीं होंगी, वो valid भले, यह irregular irregularities होई है, बट फिर भी proceedings valid रहेंगी, अब अगर आपने मेरे साथ CRPC in previous classes में दंग से पढ़ा है, तो आप इसको याद कर सकते हैं, क्योंकि आपने उन provisions को समझ लिया है, इसलिए आपको याद रखने में थोड़ी help मिल जाएगी, देखिए, कौन-कौन सी वो proceedings है, जिन से vitiate किस तीस से related है, किस तीस का search warrant है, 94, कमेंट में बताईए जरा, 94 section पढ़ा है, हमने search warrant, किस तीस से related search का warrant है, पता है आपको, यह नहीं, नहीं पता है, जहां पे, ना, stolen property या force document वग्यरा रखे हुए है, वहाँ, तो limited magistrate का power है, है वहाँ पे, इसके बाद order under section 155, investigate करने का order, 155, कौन से offences में deal करता है, 154, 155, 156, आप डीटेल में पढ़ाया था, non-cognizable offense, अगर वो किसी incompetent magistrate ने कर दी है, इसका jurisdiction नहीं है, तो भी वो vitiate नहीं होगा, उसके बाद 187, 190, 192, इनको एक बार आप देखिए, recall करिए, क्या थे, तो आपको याद रहेगा, तो आप उसकी seriousness समझ पाएंगे, कि वो irregularity, किस nature की है, और उससे, proceeding vitiate नहीं होगी, इसके अलावा देखिए, 461, irregularities, which vitiate proceeding, कौन सी irregularity है, जिसमें proceeding vitiate हो जाएगा, इसको याद करने का भी तरीका यह है, कि आपको वो provisions पता होने चाहिए, सबसे पहले है, attachment in sale of property 83 में, जब proclaimed person होता है, court में appearance compelled कराने के लिए, property sale और attach करते हैं, वो अगर किसी incompetent magistrate ने करी है, तो वो इस कारण से वो proceeding vitiate, वो order of attachment vitiate हो जाएगा, cancel हो जाएगा, अगर वो competent magistrate का नहीं है, तो तो एसी ही list पूरी आगे दी हुई है, इसको एक बार घंसे पढ़िएगा, इसमें 133 वाला भी है, जो executive magistrate order पास करता है, conditional order, public nuisance को हटाने के लिए, वो भी आएगा, अगर किसी incompetent magistrate ने दे दिया है, तो वो valid नहीं माना जाएगा, ठीक, तो ये 460, 61, दोनों section number भी पूछे जाते हैं, और इसके अंदर से भी सवाल बनता है, इसके बाद आप 462 से लेके 466 देख तक देखेंगे, तो ये कुछ और irregularities की बात करते हैं, यहाँ simple सी एक 466 सब पर ये बात applicable है, तो एक बार read करियेगा, question इदर से भी आते हैं, इसके बाद next chapter पर आएए, तो इस chapter में है limitation for taking cognizance of certain offenses, अब आप जानते हैं कि civil suit file करने की limitation, limitation act में है, criminal code में cognizance लेने की limit है, हमने एक chapter ये भी पढ़ा है कि cognizance लेने के पहले prerequisites क्या है, यहाँ बताया यह बता रहा है, cognizance लेने की limit, किते दिन, offense commit होने के किते दिन के अंदर cognizance लिया जाना है, basic सी बात समझेगा, जो subsection 2 में लिखी है, 468 के, the period of limitation shall be, six months if the offense is punishable with fine only, if the offense is punishable with fine only, तो इसका cognizance किते दिन में लिया जाना है, offense commit होने के, 6 मेने के अंदर, चीछिए? इसके बात देखिए, B, one year if the offense is punishable with imprisonment for a term not exceeding one year, offense अगर ऐसा है, which is punishable with one year imprisonment, तो इसका cognizance एक साल के अंदर लिया जाना है, अगर मान लेजे, offense ऐसा है, three years if the offense is punishable with imprisonment for a term exceeding one year, but not exceeding three years, एक साल से तीन साल तक का imprisonment से punishable offense है, तो ऐसे offense का, जो limitation period होगा, वो होगा three years, तीन साल के अंदर cognizance लिया जाना है, अगर मान लीजे, वो offenses जो punishable है, अब with imprisonment more than three years, उसमें कोई limit नहीं है, ये बहुत important है, तीन साल से ज्यादा, punishment के लिए जो punishable offense है, serious offense है, इनमें कोई limitation नहीं है, चीक, so that's all about 468, इसके बाद आपको पढ़ना है, एक section आप mark कर लीजे, 479, miscellaneous पर आ जाईए, 479, cases in which judge और magistrate is personally interested, कई बार interview, interview में सवाल पूछ लिया जाता है, प्री में भी पूछा जाने की थोड़ी बहुत सम्भाव नाए, 479 is important, अगर कोई magistrate जो case आया है, उसमें वो खुद interested है, खुद party है, या कोई ऐसा व्यक्ति party है, जिसमें वो interested है, ऐसे case में, उसको अपने superior, जिसका भी वो subordinate है उसको inform करना है, और अगर वो allow करेगा, तब ही proceed करना है, otherwise proceed नहीं करना है, यह 479 में लेखा है, क्योंकि आप prejudice हो सकते हैं, और इसके बाद आखरी section जो CRPC में आपको याद रखना है, वो है 482, saving of inherent power of high court, that is very important, 482, high court के पास है, inherent power, inherent power का मतलब होता है, for the ends of justice, यह कोई भी order pass कर सकते हैं, जो expressly यहां ना दिया, वो भी यह कर सकते हैं, कौन करेगा, inherent power exercise, high court के पास होता है, inherent power, so that's how we have completed CRPC, और जैसा मैंने आपको बताया, जहां concept required था, वहां concept की तरह पढ़ा, जहां सिर्टेलिंग required होती है, वहां उस तरीके से पढ़ा,